मैंने प्रोग्राम ओनर्स नहीं मुझे मिला नहीं वो तो मैं बस दिखा रहा था बस यही चीज है चलिए अब हम बात करते हैं कॉस्टिंग की कॉस्टिंग के अंदर सबसे पहले हमें कुछ बातों को समझना होगा फिर हम chapter start करेंगे sir cost sheet हमारा first chapter जो रहने वाला है उस chapter का नाम है sir हमारा क्या हलांकि इस chapter को हम simply बोलेंगे cost sheet और cost sheet को अगर हम पढ़ते हैं आगे और detail में तो हमें क्या पढ़ना पढ़ेगा cost sheet में तो sir इस chapter में सीखने को मिलेगा इसमें सीखने को मिलेगा हमें प्रॉफिट निकालना या फिर लॉस निकालना सर प्रॉफिट और लॉस तो फाइनिंशल में भी निकालना सिखते थे लेकिन इसको निकालना होगा अकॉर्डिंग सर निकालना होगा अकॉर्डिंग टु कॉस्ट बड़ी सीधी सी बात है कॉस्ट के हिसाब से प्रॉफिट या लॉस निकालना होगा यहां पे उसके लिए आपको कुछ बाते पता होना चीए हम पहले क्या करते था सर नॉर्मली यह बनाया ट्रेडिंग पी एंडल और काम स्टार्ट हो गया हमारा यह ट्रेडिंग पी एंडल यहां पे हमारा debit credit का कोई मतलब नहीं रह जाता यहां पे हम जो follow करने वाले हैं न वो करने वाले sheet cost sheet का नाम है तो sheet का मतलब है एक tabler firm है sheet का मतलब है एक sheet होगा और इस sheet पे कुछ ایسे detail हम fill कर देंगा यहां debit credit का कोई देना नहीं है इस तरीके से sheet होगा और यहाँ पे हम हर एक चीज का एक costing बना के एक profit या loss निकाल लेंगे that is इसको बोला गया cost sheet यहाँ पे हम costing के हिसाब से अपना profit and loss निकाल लेंगे तो इसलिए बोला गया sir इसको cost sheet sir अब costing को bifurcation करें न अगर हम अगर according to cost देखें cost का bifurcation करें तो cost को दो भाग में बाटा गया है जो कि हमें इस sheet के अंदर समझाना होगा examiner को sir एक होता है हमारा direct एक होता है हमारा indirect sir direct का मतलब क्या है और indirect का मतलब क्या है direct का मतलब यह है जो apparently दिख रहा है जिसे आप देख के बता सकते हो directly बता सकते हो कि यह है उसे बोलेंगे direct सीधा देख के उसके costing को measurement कर सकते हो उसे क्या बोलेंगे sir direct बिल्कुल यह class भी upload होगी सारी classes upload होगी जैसे कि पहले होती आई है तो direct cost अगर मैं simple सी बात मैंने थोड़ी देर पहले एक example लिया था लेकिन उसके अंदर जो बंद है जो bread है मान लेते हैं 10 रुपए का उसके अंदर जो आलू की टिक्की है मान लेते हैं वो भी 10 रुपए का कितना हद मान के मान लोगे इतना ऐसा तो नहीं है 5 किलो आलू लगा देंगे उसमें तो यह 20 रुपए का और बाकी उसके अंदर पनी डलवा लो, चीज डलवा लो, that is आपका मान लो वो भी 10 रुपए का टोटल पड़ता हूँ, थोड़ा थोड़ा तो डालेंगे वो, तो टोटल आप अंदाजे से ले ले लेते हैं कि सर 30 रुपए का बर्गर है, हमसे 100 ले रहा है, वो कमाई कितना क यानि आप किसी प्रॉडक्ट कों देखके उसका कास्टिंग जज कर लेना, उसको बोलते हैं, आपने पता है, क्या जज जो करते हो, वो कौन सा कौस्ट जज करते हो, डरेक्ट कास्स जज करते हो, जैसे मेर पास ये कैल्कुलीटर सा देशा, जजमेंट लिया, हमने बोला भ इंडारेक्ट कॉस्ट क्या होता है सर जो आप नहीं सोच पाते जैसे फैक्टरी के अंदर या फिर मैं बर्गर की बात करूँ उस जहां पे गये थे आप आउटलेट पे लेने के लिए वहां पे देखो आपका एसी एक ट्यूलाइट जल रहा है दस ट्यूलाइट जल रहा है तो दस ट्यूलाइट का कितना खर्चा आपके बर्गर पे है जो सर्वाइब कर रहा है वहाँ पे जो आपको सर्व कर रहा है जो उसका कितना खर्चा आपके उपर सेलरी आपसे कितना लिया जा रहा है जो क्लीनर है उसका सेलरी कितना लिया जा रहा है गार्ड जो है उसका स in direct expense लेकिं सर डारेक्ट expense में ब्हुट चीजे हैं तीन चीजे हैं basically कि अगर आप डारेक्ट expense में बी जाओ गे तो यहां भी तीन चीजे निकल के आएंगी छार तीन चीजह क्या निकल के आहेंगी यहांपे एक तो आएगा material सर material का मतलब जैसे आप यहाँ पर बर्गर की मैं बात कर रहा हूँ तो बर्गर के अंदर बंध है आपका वो material है टिक्की आपका material है उसमें cheese डला हुआ या पनी डला हुआ है वो क्या है material है लेकिन इसके साथ साथ उसे जो wrapper करा जा रहा है वो भी एक material है रैप करके देते हैं आपको वो भी क्या है एक material है तो एक हो गया वो material उसके बाद आपने सोचा कि किस इस product को बनाने में कितना time लग रहा होगा उसकी salary इतनी हो जाएगी तो आप direct labor भी कही बार पता कर सकते हैं जिसका piece rate wage raise के हिसाब से हमें given होता है तो direct के अंदर आप देखोगे ना मैं direct खर्चे की बात कर रहा हूँ सर मैं बात किस की कर रहा हूँ direct खर्चे की expense की तो अगर मैं direct expense की बात करूँ ना तो direct expense में हमारा material आ जाएगा second one आ जाएगा हमारा labor और third one आ जाएगा हमारा overhead हम पहले basic concept build up कर लेते हैं mind में फिर हम chapter start करेंगे सर material का मतलब समान simple सी बात है labor का मतलब मेहनत जो लग रहा है सर labor तो determine करना बहुत मुस्किल है ऐसा नहीं है कुछ चीज़े product आपका piecewise भी मिलता है उसमें पता कर लेते हैं labor कितना है जैसे मान लेते हैं कि आपने कुछ काम एक specially करवाया अपने लिए तो बोलेगा भाईया समान का तो इतना लगेगा आपका 200 रुपे तो समान समान आ जाएगा आपने कोई मान लेते हैं ऐसा काम decoration वगरे कुछ भी ऐसा काम अपने लिए specially order किया है तो बोला भाईया 200 रुपे तो समान आएगा और हमारी द्यारी दे देना 100 रुपे मेरा labor लगेगा जितने काम करूँ एक घंटा लगे दो घंटा लगे तो 300 हो गया ना तो यह direct है direct के अंदर आपको material भी पता चल गया और labor और overhead क्या होता है खर्चा overhead क्ना खर्चा होता है पहले हम जो accounts में पढ़ते थे थे अकाउंट में खर्चा पी एंडल में debit, direct expense, indirect expense costing बोलता है भाईया direct indirect खर्चे के चक्कर में बत बोड़ो हम खर्चे का नाम एक modern नाम रखेंगा जिसको बोलेंगा overhead तो अगर मैं costing में बोलू overhead मैं बोलू कि तीन ही खर्चे रखेंगा लेबर यानि इसमें wages है और खर्चा मैं बोलू भाईया अगर बोलू मैं for example depreciation का खर्चा सर overhead है बिजली का बिल overhead है पानी का बिल overhead है accountant की salary wage labor में आ जाएगा यानि इसके अलावा जितने apart of खर्चे है न वो सारे के सारे खर्चे आपके किस में आ जाते है overhead में rent मकान का किराया वैसे तो बोलते है rent is an expense लेकिन आप costing में ऐसा नहीं होगा rent क्या है overhead है समझ में आरीए बात आपको ये सारा रहेगा sir indirect का मतलब क्या है बिल लग रहा है ये सब पता कर सकते हो ऐसा भी कर सकते हैं ये एक पीस को बनाने में एक घंटा मसीन चलता है एक घंटे में दो यूनिट लगेगा तो ये क्या होगे overhead direct overhead जिसका पता कर सकते हो लेकिन what about उसका जिसके बारे में पता नहीं है जहाँ पर कोई consider नहीं किया तो बाहर guard खड़ा है वो guard भी तो इसी factory के माल बनाने के लिए खड़ा है तो उसका जो खर्चा है वो indirect expense है सेम ऐसे इसके उपर माल लेते है wrapper वगरा किया जाता है packing किया जाता है तो माल तो बनने के बाद packing हो रहा है बाहर वो indirect expense है सेम माल लेते हैं कि समान को ले जाना ले के आना carriage का खर्चा हो रहा है बन गया तयार एक जगे से दूसर जगा ले जा रहे हैं तो ये भी तो खर्चा company के cost से ही तो recover होगा ये कौन सा खर्चा है indirect expense है तो यहाँ पे भी देखा जाए तो सेम तीन पार्ट आने वाले है यहाँ पे भी आप देखोगे तो तीन पार्ट ही होगे एक होगा हमारा सर material एक होगा हमारा सर labor एक होगा हमारा overhead overhead को न मैं oh लिख दिया करूँ तीन तरीके के हमारे यहाँ पे खर्चे होने वाले simple सी बात है यानि हमारे खर्चे direct और indirect है यह हमारा cost sheet जो रहेगा न cost sheet के अंदर पता हम क्या करेंगे cost sheet के अंदर हम खर्चे को divide कर देंगे हमारा कुछ ऐसे यहाँ खर्चा आएगा फिर इसके बाद कुछ खर्चे को निकल के यह आएगा फिर इस खर्चे को निकल के आएगा फिर हमारा ultimately sales या profit निकल जाएगा भी हम देखेंगे उन चीजों को तो sir हम cost की type की बात करें तो costing को बाटा जाए तो दो पार्ट में बढ़ जाता है हमारा इस वाले पार्ट को हम ध्यान नहीं देते हैं फिलाल के लिए हम इस वाले पार्ट को ध्यान नहीं देते हैं फिलाल के लिए ठीक है यह पार्ट नहीं है हमें सिर्फ उपर वाले पार्ट को ध्यान देना है यह आपकी किताब का ही है हटा ही देते हैं इसको ना कुरापी कर देता है इससे अच्छा तो चलिए अब कहता है क्या सर मटीरियल के बाद हमारा क्या है सर लेवर और एक्सपेंस मटीरियल में देखा जाए तो डायरेक्ट मटीरियल डायरेक्ट भी हो सकता है इंडायरेक्ट भी हो सकता है लेवर भी डायरेक्ट भी हो सकता है और expense, expense का मतलब overhead, ये भी direct भी हो सकता है और indirect भी हो सकता है अब indirect कहां कहां हो सकता है, direct तो माल बनके तयार हो गया indirect कहां कहां हो सकता है, factory में हो सकता है, indirect, office में हो सकता है, indirect और कहां हो सकता है, selling and distribution के एरिये में हो सकता है यानि factory में indirect कहा हो सकता है, जो gate के बाहर guard खड़ा है, उसकी salary जा रही है, that is indirect expense, office में हो सकता है, जहाँ पे sale हो रहा है समान, माल तो बन के तयार हो गया, जहाँ sale हो रहा है, तो sale होगा, distribution point, accountant, salary, यह सारी चीज़े होगा, वो कौन सा होगा, office का, selling and distribution में, free sample दे रहे हैं, ले भा सेम ऐसे अगर देखा जाएना है, तो हमारा labor के अंदर indirect में क्या होगा, जो factory में है, office में, labor हला कि मैंने यहाँ example ले लिया था इसका, तो यह यहाँ factory में हो सकता हो, office में हो सकता है, selling distribution, मैं एक बर material का दुबारा से example ले ले लेता हूँ, जो कि हमारा factory में होगा, जैसे हम sticker वगएरा लगाए जा रहे है, cleaner वगएरा जो लगा रहे है, वो हो गया, या फिर आप finally जो कर रहे हो, labor में क्या हो गया, factory में तो directly जो wage rate लेता है, office में क्या हो गया, जो accountant वगएरा हो गया, उस तरीके से, और इसके selling and distribution में, जो selling agent है, उसके लिए हो जाएगा, सेम ऐसा direct expense के अंदर factory में भी हो सकता है, office में हो सकता है, यानि sir, direct expense स्रिफ factory में ही होता है, ध्यान रखेगा, छोटी सी बात है, direct expense कहा हो सकता है, सिर्फ और सिर्फ, लेकिन indirect तीन जगह चला जाता है, factory में भी हो सकता है, आपका selling and office में भी हो सकता है, और साथ के साथ आपका कहा हो सक सकता है selling and distribution में भी हो सकता है यह तीन चीज़े याद रखना यानि सर डायरेक्ट कहां होगा डायरेक्ट सिर्फ और सिर्फ हमारा सर यह वीडियो अभी नहीं कहीं YouTube पे अपलोड होगी अभी नहीं होगी यह अपलोड तो फिलाल तो डायरेक्ट की हम बात करें ना तो डायरेक् क्या तीन तरीके से होता है अब एक बर हम पड़ भी लेते हैं सर अगर मैं डायरेक्ट मटीरियल की बात करूँ या इंडायरेक्ट मटीरियल की बात करूँ यहाँ एक्जाम्पल भी देखिएगा क्या क्या है कहता है सर डायरेक्ट मटीरियल वो है is आल्सो आपका description as a raw material जो raw material, कच्चा माल जो होता है, direct material है, process में जो भी जाता है, जैसे material हो गया और उसे prime material भी बोला जाता है, इस सब्द को याद रखिएगा, prime material यानि prime cost भी बोला जाता है, production material भी बोला जाता है, store material भी बोला जाता है, आपका जो हमारा use होने होने वाला है construction के लिए cement वगएरा वहां के लिए material बोला जाता है इसके बाद देखा जाए तो वापिंग material भी बोला जाता है या फिर cardboard boxes वगएरा जैसे cardboard boxes के आपके पूरे box में जाता है न वो तो यह क्या है हमारे किसका example है मैंने सिर्फ direct material लिखा और उसके example लिख दिया यहाँ पर अगली बात करता है indirect में क्या होगा sir indirect material consumable store हो सकता है जैसे oil हो सकता है and क्या हो सकता है sir wastage हो सकता है आपका printing हो सकता है indirect material में जो उसके उपर paint करके मतलब stickers वगएरा मान लिजिए few example indirect material के क्या क्या हो सकते है जैसे कि factory, office और selling and distribution तीन जगह पर हमारे हो सकते है यह क्या indirect material कहा कहा हो सकता है हमारा factory में भी हो सकता है office में भी हो सकता है sir labor में क्या होगा sir labor के अंदर material को finish करने के लिए जो effort लगाया जाएगा needed such human effort को हम labor कहेंगे और labor can be direct as well as sir direct labor यह है हमारा direct labor जो production से सीधा-सीधा related होता है कहता है direct labor is also described as a process labor आपका productive labor या फिर कहलो operating labor या manufacturing labor या diet और मैं सीधी-सीधी बात को नो दो पेज पढ़ लिया ना इसका एक conclusion निकालू ना मैं भी उतक वही बोड़ा था direct material कौन सा होगा जो sir सीधा-सीधा-सीधा समान बनाने में use होगा indirect जो कि सीधा नहीं होगा लेकिन use तो हो रहा है वो तीन जगह हो सकता है sir कहां-कहां हो सकता है sir factory में भी हो सकता है और office में भी हो सकता है और selling और distribution में भी हो सकता है labor भी जहम है, ऐसे यह, direct भी हो सकता है, indirect जो हमारा समान बनाने में, जो labor लगा हुआ, I mean, उसे direct labor बोल देंगे और जो office में, अलग-अलग जगह पे उससे क्या बोल देंगे, indirect labor बोल देंगे, example, indirect labor का, maybe related to the factory, office, selling and distribution, तो यह सारे नोट्स आपके अल्रेटी अफलोड़िट हो गए होगे नहीं होगे तो मैं करवा दूँगा अब इसके अंदर इंडारेक्ट में कौन आता है स्टोर कीपर हो गया फॉर्में हो गया जो की समान बना ही नहीं जा लेकिन फॉर्में क्या कर रहा है सिर्फ देख रहा या फिर आपका जो डारेक्शन दे रहा है फिर फी यह सारे चीज़े क्या है हमारे इंडारेक्ट में आ जाता है एक्सपेंस कौन से होते हैं सर डारेक्ट एक्सपेंस हो सकते हैं और इंडारेक्ट और एक्सपेंस को मैंने यहां किलियरली बता दिया इसको क्या बोलेंगे स related to the insurance of factory premises power used to the factory building plant and machinery कहता है कि manufacturing और factory और production से related होगा उसकी बात कर रहे हैं यानि खर्चे भी सर्थ दो ही हैं मिला के हम बात करें office administration में क्या-क्या हो सकता है office में क्या-क्या खर्चे हो सकते हैं यह बस simple सी बात है office का किराया, office में light, heating यानि office के अंदर जो खर्चा है भाई, office का है, मैं अपना printer अपने factory में रखूँगा तो factory का खर्चा है और अपने office में ले जाके यूज करूँगा तो office का खर्चा है आपका वहाँ पे end, telegram बगएरा, postage का, telephone का खर्चा तो यह सारे खर्चे आपके मैंने कुछ एक example दे दिया, clear होगा, लेकिन हम जब practical करेंगे ना अभी तो और ज्यादा clear होगा selling and distribution में कौन-कौन से खर्चे हो जाएंगे, वो list लिखा हुआ है कि sir packing के खर्चे है, loading charge खर्चे है या फिर carriage outward मान लो आप, या collection charges है, bed dates है, ये सारे कहां के खर्चे माने जाएंगे, selling and distribution के खर्चे माने जाएंगे कहता है कि item exclude, ये बड़ी खास बात कही इसने, ये मैं इसी का wait कर रहा था, ये मुझे समझाना था देखो हम costing कर रहे हैं, profit and loss निकालेंगे, यानि sir cost के अंदर हम profit and loss इस chapter में निकालने वाले हैं, तो sir finance में भी तो निकाला था, finance में हम सारे खर्चे दिखा देते थे, सारे लेकिन cost के P&L निकालते time पे बोला गए भाया, ऐसा खर्चा, जो की हमारे product से related ही नहीं है, उसको दूर करो यहां से, यानि जब हम P&L बनाएंगे न, इनका जब statement profit निकालेंगे, loss निकालेंगे, तो ऐसा खर्चा, जो की हमारा related ही ना हो, किस से related ना हो, उस product को बनाने से उ ignore it, तो सर ऐसे कौन कौन से खर्चे हैं, जो की उस से related होता है रहा हमें ignore करके चलना है, वो यहां पे list given है, जिसको ध्यान से देखिएगा, कई बार examiner पूछ भी लेता है, क्या कहता है, there are certain items which are include in the financial account, यह financial account में include होता है, but not in cost account में नहीं होता है, यह पता होना बहुत जरूर जैसे कहता है, appropriation of profit, यानि profit का बटवारा, जैसे दो partner है, दो partner profit बाट रहे हैं, या फिर उसके appropriation मतलब general reserve में पैसा transfer कर दिया है, अब यह general reserve में आप पैसा transfer कर रहे हैं, तो profit का appropriation कर रहे है, उसका product का calorie लेना देना है, जबकि general reserve हम एक तरीके से खर्चा मान के P&L में से debit करत करते हैं, तो यहाँ पर कहता है कि appropriation of, आपका sinking fund, sinking fund का मतलब sir DRR, आपने गर 12th class में पढ़ा हो, या फिर आपने उसमें पढ़ा हो, corporate में तो DRR, तो DRR भी हमारा एक तरीके से खर्चे की तरीके से treat करते हैं profit में से, लेकिन वो sir हमारा finance का खर्चा है, dividend paid कर रहे हो shareholder को, अब मैं बना रहा हूँ यहाँ पर calculator और calculator को बनाने से लेके बेचने तक का खर्चा निकाल रहा हूँ, तो shareholder का dividend से इसका कोई लिए नहीं देना नहीं है, मैं नहीं पे कर रहा है dividend को, कोई फरक थोड़ी पड़ेगा बनाने के खर्चे पर, तो dividend भी किसका खर्चा है, sir हमारा finance का खर्चा है, cost का नहीं है, tax, income and profit पे, जो भी taxes दोगे आप income और profit के उपर, तीन खर्चे होगे, ध्यान दीजेगा है, एक तो sinking fund का खर्चा, dividend paid, taxes जो profit के उपर दोगे, और क्या है sir, transfer to general reserve, अभी जो बता रहा था मैं, transfer, in excess of provision and depreciation, depreciation पे provision बनाना आपका, तो यह sir हमारा इसका खर्चा नहीं है, क्योंकि हम costing बनाते हैं हमेसा actual के हिसाफ से, अगर मैंने कहा कि यह depreciation इतना provision है लग सकता है तो नहीं sir, जितना लगा है उसी के हिसाफ से costing निका लिए, क्योंकि हम customer को ऐसा थोड़ी न बोलेंगे, कि भाई इसका product का price साथ भी हो सकता है और आठ भी हो सकता सर, preliminary expense आपको पता होना, चाहिए share issue करने से पहले, company बनने से पहले खर्चे, इसको राइट आफ किया जाता, वैसे तो accounts के point of view से बोलू तो था, अब बोला गया, राइट आफ का कोई चक्कर नी एक बार में दिखाए, जो नए accounting standard आए, लेकिन costing के अंदर अभी भी पुराने के हिसाब से सूच रहे हैं, कि अगर ऐसा कोई खर्चा हो, तो उसको कहां मानना है, finance का, cost का खर्चा वो नहीं है, chargeable आपका donation, donation अगर देते हो किसी को, charitable donation देते हो, तो वो भी आपका किसका खर्चा है, donation से हमारे product का बनाने का क्या मतलब है, loss sale of investment, आपने investment कर दिया, building खरीद लिए और वहाँ नुकसान होगे, तो product से कोई लेना देना नहीं है, expense on transfer of आपका company's office, office क्या कर आपने transfer कर दिया, company के office को आप एक जगे से दूसरे जगे shift कर रहे हैं, उसका खर्चा हम थोड़ी beer करेंगे, ये नहीं माना जाएगा, आपका क्या है interest on bank, sir, नहीं होता, ये पर रहा हूँ यहाँ पे, जिस खर्चे को हम अपने जो profit and loss बनाएंगे, उसमें नहीं दिखाएंगे, आपका demerge, आपका damage payable आपने कर दिया, किसी का damage कर दिया, जिसे हम बोलते हैं कि compensation पे, कोई मतलब नहीं है, penalties दिया, आपने fine दिया, loss due to आपका, आपका scrapping, machinery, उसका कोई न consider करना, वो जितने भी करें थे, वो क्या थे सर, सारे खर्चे थे, सर एक बार फिर से, मैं पूरा बता दूँगा, direct, indirect, अभी मैं एक बार बस बताने दो, फिर 5 मिनिट के अंदर पूरा हम कर लेंगे, तो सर, interest receive भी हमारा income नहीं है, interest paid जब खर्चा नहीं है, तो interest receive भी income नही ठीक है न, इसके बाद कहता है सर, rent receive income नहीं है, transfer fee receive income नहीं है सर, यह आएंगे आगे आने वाले chapter में, क्योंकि जब मैं करूँगा ना, reconciliation तो यह सारे खर्चे दिख जाएंगे, interest dividend receive नहीं है सर, broking receive कोई भी नहीं है, discount या फिर commission receive करते हो, तो यह भी हमारा खर्च, income नहीं है, यह भी income नहीं माना जाएगा, तो अभी तक फटा फट से अभी तक क्या देखा, बड़ी छोटी सी चीज़े देखिए, मैं एक word में conclude करूँ, कि भई हमारा जो syllabus है, 10-12 chapter का है, उसमें से कुछ हाना है, तो slaver तो अभी क्या करेंगा, जानके जब chapter आएगा, तो देखेंगे, अभी हमने देखा costing सीख रहे हैं, और costing के अंदर कुछ मोटी मोटी बाते सीखना है, एक overhead नाम नहीं आया है, उस overhead नाम को क्या बोलते हैं, हम खर्चे को बोलते हैं, खर्चे को बदल के नाम रख दिया, overhead, और यहां पर खर्चे होते हैं, हमारे direct खर्चे होते हैं, indirect, और मैं कुछ indirect खर्चे होते हैं, जिसको हम calculate नहीं कर पाते हैं, लेकिन बहुत detail में जाएंगे तो calculation होगा और यह तीनों जगह हो सकता है, office में भी हो सकता है, factory में भी हो सकता है, selling and distribution पोइंट पे भी हो सकता है, office का मतलब सर जब product बन के आपके office में चले जाता है, बिखने के लिए जह से showroom से बेचते हो, that is call office, selling and distribution जब आपका market में product जाता है, तो वहां भी खर्चे होते हैं, advertisement वगएरा, वो selling and distribution का part माना जाता है, तो कितने सारे खर्चे office के हैं, selling के वो सारी हम अभी बात करेंगे, और इसके बाद क्या देखा सर हमने कुछ ऐसे खर्चे हैं, जो कि purely किसके है सर, finance के हैं, उस खर्चे को हम क्या करेंगे, ignore करके चलेंगे, और अगर कोई finance का income है, उसको भी ignore करके चलेंगे, यानि cost account करते समय पे इस खर्चे की कोई value नहीं रह जाती, सर, इसके बाद abnormal gain या loss, loss और gain on sale of fixed assets, loss business property account, या फिर आपका theft fire occur, ये भी हमारा abnormal loss gain के example है, जिसको हम consider नहीं करते हैं, लेकिन इस पर मैं star बना देता हूं, कब-कब कुछ time पर करना भी पड़ता है, अब बात आता है, सर, एक word आता है, सर, prime cost, ये वाली theory ना, prime cost वाली ना, जब मैं question करके दिखाऊंगा, तो आपको समझ में आएगा, prime cost क्या होता है, factory cost, आपका क्या होता है, अब देखिए, हम जो सवाल करेंगे ना, कैसे करने वाले मैं बता देता हूं, हलाकि मैंने बना रखा है, लेकिन फिर उसमें, हम जो सवाल हमें पी इंडल बनाना है, तो पी इंडल बनाने का क्या तरीका रहेगा, वो देख लेते हैं, एक बार, यानी, format पी इंडल का, amount, और यहां particular, और इधर cost sheet, इधर लिखेंगे cost sheet, बुक की pdf नहीं होगी अभी, मैं जो notes मैं question कराऊँगा, उनकी pdf होगी, बाकी पढ़ने के लिए reading के लिए book आपको लेना पड़ेगा, सबसे पहले ना, हम यहां पे सारे खर्चे लिखेंगे, सबसे पहले हम लिखने वाले हैं purchase, सबसे पहले हम लिखने वाले हैं purchase, और purchase के अंदर ना, हम खर्चे जोड़ देंगे, कौन से खर्चे जोड़ देंगे, opening stock, opening stock, सर, opening stock, अब मैं stock को थोड़ा सा explain करूँ न, तो stock तीन तरीके के होते हैं, क्योंकि हम costing सीख रहे हैं, पहले तो तीन तरीके के stock को इगनोर करके चलते थे, अब stock सर, तीन तरीके के हैं, एक है हमारा raw material, एक है हमारा work in progress, एक है finished product, finished product, अगर हम बात करें, raw material, finished product, तो बड़ी सी बात है, कच्चा माल, raw material का मतलब कच्चा माल है, जैसे आप example करो, घर में रोटी बगरे बनाते हैं, उसी का example ले ले, तो जो सूखा आटा होता है, वो raw material है, जो गीला आटा होता है, क्योंकि उसको गीले आटे के अंदर एक extra effort और डालना है, क्या डलेगा उसके अंदर, labor डलना है, मतलब कि कुछ थोड़ा सा और काम कर दे तो रोटी बन के तयार हो जाएगी, तो जो गीला आटा है, work in progress है, मतलब अभी इसे हम, मतलब के use भी नहीं कर सकते और छोड़ भी नहीं सकते, ऐसे situation में हो, सुखा आटा तो stock में पढ़ा रहता है, work in progress इसका मतलब ज़्यादा समय लंबे तक हम नहीं रख सकते हैं, इसके बाद क्या बनता है हमारा finally, जब रोटी बन के तयार हो गया तो finished product, तो stages हैं इनके, एक है हमारा क्या raw material, यानि कच्चे माल का opening stock, या closing stock जो भी हो, इसके बाद work in progress का, उसके बाद last में finish goods, finish goods कौन सा होता जो बिकने के लिए हमेसा तयार है, तो यहाँ पे जो मैंने opening stock लिखा है न, raw material को मैं आप पता है किस नाम से बोलूँगा, raw material को RM लिख दूँगा, work in progress को WIP बोल दूँगा मैं, और finished goods को न, मैं थोड़ा FG यूज करा करूँगा, तो opening stock किसका सथ, minus कर देंगे यहाँ, closing stock, यह भी किसका होगा, सर पर्चेस को यहीं लिखिए, opening raw material को यहाँ लिखिए, minus कर दीजे इसको, और इसको minus करके directly आप बाहर लिख दीजिए, यानि इसके बाद और कोई खर्चे हैं, क्या बिल्कुल है, जैसे आपका wages, जैसे की wages, अब wages के भी category हैं, सर wages कौन से वाला, अगर हम wages की बात करें, तो तीन तरीके का wages हैं यहाँ, wages की बात करें, तो तीन तरीके का wages हैं, एक तो आपका होता है, directly productions related, हलागी दो तरीके का ही मान लो, एक तो direct होता है, हमारा productions related, और एक होता है unproductive, यानि सर wages दो है, एक productive और एक unproductive, सर productive कौन सा है, अन productive कौन सा है, वो भी देख लेते हैं, जो एक directly मान लेते हैं, हम salary 8 गंटे की देते हैं आपको, 100 गंटे मान लेते हैं के आपको 800 गंटे मिल रहा है, 100 गंटे की salary है, लेकिन आप बीच में 2 गंटे लंच भी करते हो, तो 2 गंटे लंच कर रहे हैं, तो वैसे productive wages देखा जाए, तो 600 ही हुआ न, आपको काम करने की तनका तो 600 ही हुआ, 2 गंटे का मैं आपको wages जरूर paid कर रहा हूँ, लेकिन वो productions related नहीं, वो कौन सा है हमारा, unproductive wages, समझ महीं बात, आपको ऐसे ढूंडने की जुरत नहीं, यह सवाल अपने आप ही आपको देगा, productive wages हमारा direct expense का part होता है, और यह हमारा factory expense का part होता है, इसके कई नाम हैं, इसके भी कई नाम हैं, हम अभी देख लेंगे theory वाले part में, तो सर, wages कौन से वाला है, productive, wages जो यहां लिखा है, that is productive, इसके बाद हो सकता है, आपका manufacturing expense, manufacturing expense, यानि ये भी direct होना चाहिए, और simple word में बोलू तो सारे direct expense, और यही direct expense है, जो मैंने लिखा है, इससे ज़्यादा नहीं होता कभी भी, अभी लेंगे indirect भी, हर जगे के category अलग-अलग कर रखा है हमने, बस मुझे format वगएरा समझाने दीजिए, कुछ बच्चे doubt भी पूछ रहे हैं, तो मैं इसलिए ध्यान नहीं दे रहा, इसके बाद एक heading generate होगा, उस heading को बोलेंगे हम prime cost, जब इन सभी को total कर लेंगे ना, तो that is prime cost, और sir prime cost ही क्या होता है sir, direct cost, इसको एक नाम और जाना जाता है direct cost, है ना, direct ही तो है, जो product के उपर लग रहा है, तो that is आपका prime cost कह लो, या फिर आप direct cost कह लो, इसको अटा देते हैं, पहला heading हमारा बनके तयार हो गया, और जो पहला heading बनके आया हमारा, that is हमारा prime cost हा गया बनके, मतलब कि कुछ total करने के बाद, जो हमें निकल के आया है prime cost, अब इसके बाद ना, हमें लिखने पता है क्या है, factory के खर्चे, इसके बाद हमें लिखना है factory के खर्चे इसके बाद लिखना है factory के खर्चे दो से एक दो दिन तो आपको लगेगा कि पता नहीं subject कैसा चल रहा है लेकिन उसके बाद सब समझ में आने लगेगा यहाँ पर हम सारे factory के खर्चे लिखेंगे कुछ example अगर मैं लू factory के खर्चे के खर्चे के तो क्या क्या हो सकते है unproductive wages या फिर factory overhead अब बच्चे बोलेंगे सार डारेक्ट expense तो factory में ही होता है डारेक्ट expense यह वो है जो कि सीधा material पे लग रहा है अब supervisor है वो material पे थोड़ी उसका खाम है कोई वो तो बस देख रहा है labor को देख रहा है वो आ जाएगा factory खर्चे में factory overhead में क्या क्या आ सकता है उसकी मैं एक list दे दूँगा जिससे कि आपको clarity मिल जाएगी जैसे ही इनको हम plus करेंगे ना उपर से plus करके यह आए फिर इनको इनको plus करेंगे मैं एक example भी लूँआ तो यह आ जाएगा हमारा gross factory cost क्या आ जाएगा सर gross factory cost gross factory cost के बाद हम आ जाएगे यहाँ पर क्या फिर से इसके अंदर हम plus कर देंगे और minus कर देंगे सर क्या plus करेंगे opening sir opening में WIP और sir minus करेंगे क्योंकि factory के बाद ही बनता है यह आ जाएगा closing यानि sir यहाँ plus minus करके result whatever आए हमारा फरक नहीं पड़ता यह आ गया इसके बाद एक नई heading generate हो जाएगे जिसको हम बोलेंगे net factory cost net factory cost और इसी को पता ही क्या बोलते हैं work cost इसी को बोला जाता है हमारा work cost इसी को बोला जाएगा work cost पूरा practical subject है यह जैसे ही आपका work cost निकलेगा इसके अंदर हमें कुछ चीजों को फिर से minus करना होगा plus करना होगा admin मैंने minus बोल दिया admin expense जिसे administrative expense भी की नाम से बोलेंगे हम sir क्या क्या हो सकता है यानि ये मैं simple सी एक बहुत easy word में बोलू न office के खर्चे factory निकल गया तो factory के बाद किसका नम्मर आता है office office के expense यानि sir office का rent मैं basic सा example ले रहता हूँ office अगर factory के rent की बात करूँ तो यहाँ जाएगा office के rent की बात करूँ तो यहाँ जाएगा है मैंने factory expense लिखा basically क्या लिखा जाता है accounts इसमें overhead लिखा जाएगा तो फटा फट से हमने लिख लिए यहाँ factory का rent office जो भी यह total करके आया हम जैसे ही इसको total करेंगे एक और नई heading तयार हो जाएगी हमारी उसका नाम होगा हमारा factory भी हो गया office भी हो गया माल बन के तयार है तो उसे बोलेंगे cost of production cost of production जो भी total करके आएगा यानि sequence चलता जाएगा उसको क्या बोलेंगे cost of production जैसे ही cost of production होगा इसके अंदर से हमें फिर से कुछ चीज़े minus और plus करनी होगी plus और minus plus करेंगे फिर से हम opening stock अब आपको समझ में आ रहा हूगा आप कौन सा opening stock लेंगे दो तो use हो गया minus करेंगे closing stock तो बचा कौन सा बताओ इसको थोड़ा उपर कर देते हैं यानि सर दो तो use हो गया अब एक ही बचा ना कौन सा finish goods examiner जो है ना आपसे थोड़ा उलजानी की कोसिस करेंगा ना वो यहीं करेंगा मैं जहां जहां examiner आपको परिशान कर सकता है मैं वहां पर star भी लगा देता हूँ यहां परिशान करेंगा examiner इस question में सिर्फ यही वाला point है जहां परिशानी होती है बागी तो कुछ नहीं सब add less करने वाली बात है जैसे ही हम इसको plus कर देंगे minus कर देंगे तो आ जाएगा cost of goods sold आपने बहुत use करा होगा पहले वो तो बड़ा simple सा था हमें सब कुछ मिल जाता था finance यहां पर नहीं मिलेगा इसको बोलेंगे हम cost of goods sold यह सारा उपर से ना add होता हुआ रहा है cost of goods sold के बाद हम यहां minus कर देंगे selling expense सर जो यहां minus करेंगे na selling and distribution expense सर यहां पर selling और distribution expense में क्या आ सकता है अगर मैं selling और distribution expense की बात करूँ तो क्या आ सकता है मैं थोड़ा उपर कर देता हूँ फिर एक साथ दिखा दूँआ selling और distribution expense में आ सकता है सर आपका delivery या carriage out आपका आ सकता है carriage out वर्ड या delivery vehicle charge या selling free sample या आ जाएगा जैसे ही हम इसको यहां पर लिखेंगे नया heading फिर generate अब जो एक new heading generate होगा सर that is आपका होगा cost of sales क्या generate होगा सर cost of sales यानि यह कीमत हमें पड़ेगी और जैसे ही हम इसको minus कर लेंगे किससे minus करेंगे नीचे सबसे नीचे down में लिख देता हूं मैं sales अगर आपको sales पता है और आपको cost of sales पता है तो बीच का difference क्या होगा या तो profit होगा या loss एक्जामनर यही पूछेगा आपसे ज़्याद से ज़्यादा time एक्जामनर आपसे ज़्यादा से ज़्यादा time यही पूछेगा यानि सर यहाँ पे heading थोड़ा सा आपको practice करके याद भी नहीं रखना चार-पांच question करेंगे वैसे याद हो जाना है तो मैं अगर heading को तोड़ू यहाँ पे मैं एक जगा दिखा देता हूँ एक जगा तो possible देखते हैं यह ऐसा करता हूँ चलिए मैं इसको to be continue यहाँ लेके आ जाता हूँ करना कुछ नहीं है basically यहाँ से मैं copy करके वहाँ ले जाता हूँ और इतना enough होगा वहाँ ले जाता हूँ यह ले जाता हूँ यह ले जाता हूँ आमने सामने आपको दिखा दिया है इससे मिटा के हाँ जी अब आपको visual हो जाएगा proper ठीक है यानि इसके बाद continue है जब noting करेंगे न इसके बाद continue है अब मैं heading heading को highlight करूँ एक बार कि सर आपने heading में क्या क्या कराया है तो मैं heading को highlight करने जा रहा हूँ ध्यान से देखिएगा पहला heading ये है first heading की बात मैं करूँ first heading की बात करूँ तो first heading हमारा ये है ये तो highlight ही नहीं हो रहा चलिए हम ले लेते हैं सरकर ले लेते हैं first heading हमारा ये है अगर हम heading की बात करें तो सर second heading क्या है ये रहा third heading क्या है सर ये रहा fourth heading क्या है सर ये रहा fifth heading क्या है सर ये है और six heading क्या है सर ये है यानि अगर मैं cost sheet को determine करने जाओं तो cost sheet कितने heading याद रखने हमें पहला क्या है sir prime cost दूसरा क्या है gross factory cost तीसरा क्या है net factory cost उसके बाद क्या है cost of production फिर क्या है cost of good sold और last है हमारा cost of sales ठीक है न फिर से 5 heading 6 heading देखिए पहला prime cost प्राइम cost को दूसरा नाम क्या कहते हैं direct cost दूसरा क्या है sir हमारा दूसरा factory cost factory cost को हम और क्या कहते हैं work cost भी कहते हैं लेकि net वाले को इसके बाद factory cost के बाद क्या हैगा हमारा net factory cost net factory cost के बाद cost of production माल बनाने का खर्चाव फिर cost of good sold और last में cost of sales यह 6 point आपको याद रखने होंगे जो heading है WIP वाला जो section है na WIP यह बहुत rare use होता है होता ही नहीं मानके चले यह वाला point तो use क्यों नहीं होता sir यह वाला use क्योंकि बहुत कम company में WIP का stock जो रखते हैं वो आपको दिया होगा example question में sir prime cost निकालने से पहले की बात करें prime cost निकालने से पहले की बात करें तो हमें purchase लिखना है opening stock लिखना है minus करेंगे closing stock और यह stock कौन से वाला होगा raw material वाला होगा और plus कर देंगे सारे direct expense wages हो चाए manufacturing expense हो क्या निकल कर आएगा prime cost prime cost के बाद हम factory के खर्चे को अगर हम इसमें add on कर दें तो हमारा क्या निकल क्या जाएगा gross factory cost उसमें WIP को minus plus अगर कर दें तो क्या जाएगा net factory cost और WIP के बाद अगर हम उसके अंदर admin के खर्चे और जोड़ दें जो की office के खर्चे होते हैं तो क्या जाएगा हमारा cost of production उसके बाद हम opening और closing stock minus plus कर दें तो क्या जाएगा हमारा cost of goods sold और उसके बाद cost of अगर selling and distribution minus हम plus कर देते हैं इसके अंदर जो भी होना है क्या आएगा हमारा cost of sales और profit अगर cost of sales में हम add on कर दें तो निकल के आएगा sales अगर sales दे दे तो बीच का difference, profit या loss जो भी निकलेगा वो निकाल सकते हैं तो ये basically हम जब भी कोई भी question करेंगे न वो इस format में करने वाले हैं इसी format को एक मैंने systematic तरीके से कर दिया है अभी फिर से देखते हैं अभी क्या सीखा है देखते हैं इतने बच्चों को याद है नहीं है चलिए देखिए पहले हमने क्या देखा सर cost sheet का format देख रहे हैं सबसे पहले क्या था सर raw material consume raw material देखो एक ना मज़े की बात है raw material consume consume का मतलब पता है क्या होता है opening stock plus में purchase minus में ये होता है raw material consume raw material consume अगर आप लोगे ना तो आप ये वाली चीज़ ध्यान से देखो ध्यान से देखो ये उपर वाली बाते जो लिखिये वही है या तो आपको examiner ये देगा या तो फिर ये देगा समझ रहे बात है क्योंकि इसी को consume के format में भी आपको दिया जा सकता है फिर हमने क्या करा direct wages और direct expense क्या निकल के है पहला topic prime cost prime cost का मतलब वो खर्चा जो की directly हमें पता चल जाता है इसके बाद factory overhead आएंगे factory overhead में क्या क्या हो सकता है वो working note number one में चेक करते हैं तो चलिए हम factory overhead working note number one में देखी लेते हैं सारे list मैंने लिख दिया है factory overhead जब भी आप question करोगे तो परिशानी होने ही वाली नहीं है आपको क्यों क्योंकि सारी चीजे मैं पहले से लेके चल रहा हूँ तो sir factory में क्या क्या आ सकता है sir unproductive wages unproductive wages मतलब वही जो खाली time जा रहा है lunch में इसके बाद sir estimating estimating का मतलब होता है अंदाजा लगाना कि इतना काम करने में कितना खर्चा आएगा यह नहीं planning करना एक तरीके से इसके बाद आपका canteen welfare expense worker वगरा जाते है ना खाना खाने आने के लिए तो canteen वगरा उसका खर्चा हो गया factory में go down का expense यह थोड़ा से space रह गया में जाएगा ठीक है इसके बाद consumable store छोटे मोटे खर्चे ऐसे हो जाते हैं जो कि आफिस में जैसे consumable store की मैं बात करूँ तो जैसे machinery के अंदर cotton लग जाता है machinery के अंदर greasing करनी पड़ जाती है machinery के अंदर oiling करनी पड़ जाती है तो इसको हम consumable store में रख देते हैं ट्रेनिंग worker वर्कर को हम ट्रेनिंग देंगे जब वर्कर को ट्रेनिंग देंगे that is also part of क्या हमारा यह expense है वर्कर को जब कभी भी हम ट्रेनिंग देंगे तो यह भी हमारा क्या माना जाएगा sir ये भी हमारा माना जाएगा expense इसके बाद sir training के बाद क्या है हमारा power जो use होगा मैंने शायद पीछे ना power वहाँ ले लिया था power आपका इसका part माना जाएगा अब ये ध्यान रखना होगा कि direct का है indirect का है मैं देख लेता हूँ एक बार मैंने power कहां consider किया मुझे याद है मैंने यहाँ तो नहीं ले लिया power नहीं यहाँ power नहीं ले लिया मैंने power का discussion ही नहीं किया यहाँ पर चलिए power इसके बाद rent warehouse warehouse का मतलब go down ही होता एक तरीके से जहां माल को रखते हैं loose tools return off अब loose tools देखो preliminary expense return off या underwriter commission return off वो नहीं आएगा लेकिन loose tools return off यहाँ पर आएगा तो कितने खर्चे हो गए हमारे मैंने यहाँ पर लिखे हैं बैसे तो बहुत हो सकते हैं लेकिन मैं गिन लेता हूँ एक दो तीन यह क्या सीख रहे हैं चार पांच छे साथ आठ नो दस और ग्यारा यह क्या सीख रहे हैं सर फैक्टरी के खर्चे कौन कौन से होते हैं उसकी बाते चल रही है अभी के फैक्टरी के खर्चे कौन कौन से होंगे इसके बाद और भी है क्या बिल्कुल सर supply है या फिर work manager salary जो work manager का है ये भी हमारा factory का ही खर्चा consider किया जाएगा आपका loss on plant आपका जो assured normal वाला normal loss अगर हुआ तो वो माना जाएगा यहां का insurance on stock raw material raw material का insurance करोगे तो ये भी factory का खर्चा है आपका provident fund जो factory के अंदर worker काम कर रहे है उसका वो भी यहीं का part माना जाएगा आपका storage and of the financial जो भी storage आप करते हो वहां पे उसके लिए जो खर्चा होगा यहां पे माना जाएगा storage of financial का मतलब क्या है जो भी आप payment कर रहे हो जैसे कि आपने store cold वगरा ले लिया आप होता ने कई बार warehouse क्राइप ले ले लेते तो factory के अंदर ही consider किया जाएगा सर 17 नंबर पे क्या है सर experimental expense आप R&D करते हो जैसे कि covid की vaccine बनी तो factory में बहुत ज़्यादा उस पर experiment हुआ कभी चुहे पर experiment किया कभी किस पर किया तो वो भी तो खर्चा हो रहा है न तो वो भी experimental है wages on fireman हम रखते हैं कई बार हमारे office में अगर ऐसा कोई sensitive area है तो हम एक worker रखते हैं कि आग वाग लग जाए तो उसको बुझाने के लिए तो fireman sale of scrap जो भी आपका scrap बिकेगा न वो minus हो जाएगा यहाँ plus तो नहीं होगा सर minus हो जाएगा 19 वा खर्चा नहीं है एक तरीके से तो यह कटोरी निकाल पाओगे या plate निकाल पाओगे जो यह वाला हिस्सा बीच का यह तो scrap में जाएगा न तो इस scrap को बेचते हो तो वो आपका जो आता है वो minus कर दिया जाता है लेकिन यह direct है यह indirect वो देखना पड़ेगा ठीक है तो सर हमने यह क्या देखा था अभी अभ आपने क्या करना है factory overhead working note number one और जो पीछे आपने करा है उसका total करके आपको क्या करना है बड़ी सीधी सी बात है आपको यहां दिखा देना है total यानि सर यह वाला पार्ट यहां गया मैं वही चीज़े repeat कर रहा हूं एक तरीके से और यह वाला यहां गया जो मैंने पहले समझ प्राइम कोस्ट निकालने के लिए क्या चाहिए सर राव मेट्रियल ओपनी स्टॉक माइनस क्लोजिंग स्टॉक प्लस में डारेक्ट एक्सपेंस इस इकल टू प्राइम कोस्ट क्या होता है जो की सीधा-सीधा material बनाने या किसी चीज को manufacture करने के लिए लगता है उसके बाद हमें निकालना पड़ेगा सर क्या फटा-फट से निकालना पड़ेगा हमें इसके अंदर opening WIP को माइनस कर देंगे प्लस और माइनस कर देंगे तो हमारा जो result निकल के आएगा क्या net factory cost अभी कर रहा था मैं दुबारा दुबारा repeat कर वा रहा हूं ताकि आपको थोड़ा समझ में आ जाए क्या आजाएगा net factory यानि सर अगर मैं gross factory और net factory के बीच में फासले की बात करूँ तो stock का फासला है और कोई भी फासला नहीं है वो भी क्या WIP opening और closing administrative administrative का मतलब है सर office का खर्चा रख रखाओ का खर्चा रख रखाओ का खर्चा यानि सर office का खर्चा सर क्या क्या हो सकता office के खर्चे में तो देख लेते हैं सर office के खर्चे में क्या क्या होता है देखिए क्या हो सकता है सर auditor आता है audit fees लेगा और क्या हो सकता है सर आपका legal charge होगा audit fees होगा telephone का खर्च होगा office का rent होगा office का depreciation होगा यानि जितने भी खर्चे office से related है वो सारे कहाँ चले जाएंगा administrative overhead में मैंने बोला office का बिजली का भी लाया भाई admin में जाएगा मैंने बोला factory का बिजली का भी लाया तो factory बड़ी सीधी सी बात है ठीक है तो इसके बाद office का खर्चा हम जैसे ही यहां consider करते हैं office का खर्चा consider करने के बाद हमारे पास क्या आ जाता है cost of production समान को बनाने का खर्चा cost of production यानि कितने heading हो गए देखो सबसे पहले prime cost कर चुके है gross factory cost कर चुके है net factory cost हो गया चौथा था cost of production च्छे ही बताये थे ना पाचवा और यह क्या हमारा च्छटा इसके बाद सर क्या जाता है हमारा cost of production में हम क्या करते है फिर से minus plus कर देते हैं लेकिन कौन से वाला stock finished goods कर देते हैं तो हमारा result आता है cost of cost of production good sold बोलो या cost of good sold बोलो बात एक है यह सिर्फ cost of production होता है यह good sold और add हो गया हमारा सर अब इसके अंदर देखा जाए फिर हम add करते हैं इसमें क्या selling and distribution overhead सर क्या क्या हो सकता है selling and distribution overhead उसकी list देख लेते हैं सर selling and distribution overhead की हम बात करें तो क्या क्या हो सकता है सर carriage हो सकता है sales expense हो सकता है wages हो सकता है, carriage मतलब outward, inward हुआ ना तो वो चले जाएगा prime cost में, carriage inward हुआ तो कहाँ चले जाएगा, prime cost में outward हुआ तो यहाँ जाएगा, sales, selling expense हो सकता है, wages, printing and stationery, जो आप sales करते time पे, जो भी आप bill बगरा लेके जा रहे हो, उस time पे, commission paid कर रहे हो, अपने दुकानदार वगरा को तो वो, discount on sale दे रहे हो, तो वो भी आपका खर्चा है, cost of sample sample आपने जो दिया, उसका खर्चा है यहीं पे आएगा आपका, आपका marketing research expense आएगा, traveling expense आएगा, जो आपका agent है, जो समान बेचने जा रहा है, वो अपने salary तो उल्टरी लेगा ना, तो उसका खर्चा यहाँ जाएगा, तो जैसे यह हम complete कर देते हैं, sir, हमारे पास जो result आजाता है, cost of sales आजाता है, cost of sales के बाद हमारा क्या आता है, sir, profit बीच का balancing figure और last में क्या निकल जाता है, sir, sales आपको, sir, cost sheet है क्या? Sir, cost sheet basically, 6 पार्टों में बाट दिया गया है, है ना? आप नहीं बताया अभी, sir, cost sheet को कितने पार्ट में बाटा गया है? 6 पार्ट में बाट लिया गया है. Sir, 6 पार्ट कौन कौन सा बाट लिया गया है? सर छे पार्ट जो बाटा गया है अभी आपको बताया था आप मन में भी रखना नहीं याद आए कोई बात नहीं मेरे साथ साथ बोलते रहना है आपको समझ में आता जाएगा पहला पार्ट था सर यहां से स्टार्ट करते हैं पहला पार्ट पहला पार्ट था सर प्राइम कॉस्ट पहला पार्ट क्या था सर इसके बाद आगे चलते गए चलते गए चलते गए हम आगे ग्रॉस फैक्टरी कॉस्ट फिर आगे चलते गए आगे कहां सर नेट फैक्टरी कॉस्ट नेट फैक्टरी कॉस्ट फिर आगे चलते गए चलते गए कहाँ है cost of production और आगे चलते गए तो क्या आया cost of goods sold goods sold और फिर थोड़ी दे रहम आगे चले cost of sold कह लो sales कह लो कुछ भी कह लेते हैं cost of sales इसके बाद फिर profit और sale हमें तो ये 6 point बेजर याद रखने हैं फिर profit या फिर sales जो भी कह रहो यानि सर ये पहला पड़ाव है जिसको पता करना है फिर आपका अगला आएगा ये उससे अगला आएगा ये पता होना चाहिए मैं ये ये तो बोल रहा हूँ आपको पता होना चाहिए ये क्या है यानि सर पहला आएगा आपका prime cost फिर आएगा gross factory फिर आएगा net फिर आएगा production फिर आएगा good sold और फिर last cost of sales लेकिन सर यहां से यहां तक अगर आपको चलना है न इतनी आसान ही नहीं है अगर आपको यहां से यहां का सफर पूरा करना है तो आपको knowledge होनी चाहिए सर यहां से यहां तक के सफर को पूरा करने के लिए किसकी knowledge होनी चाहिए सर आपको purchase आएगा है की नहीं और plus क्या हो जाएगा सर opening stock हो जाएगा minus क्या हो जाएगा सर closing कौन से वाला हो जाएगा सर raw material और भी कुछ चीज़े जूड़ेगे बिलकुछ जूड़ेगी सर क्या चीज़ चूड़ जाएगी हमारी direct मैं एक सब्द में बोल देता हूँ expense अगर आप इतनी चीज़ों की जानकारी रहते हैं तो आपने पहला पर complete कर लिया और आप कहां पर पहुंच पाएगे लेकिन यहां से यहां तक जाने के लिए कुछ पता करना है या वैसे ही चले जाएगे prime cost से आपको जाना है gross factory cost पे तो सर यहां से यहां तक जाने के लिए आपको किस बारे में जानकारी चाहिए सर आपको चाहिए factory overhead याद अब सबसे लंबी list रिसी की है यहां से यहां तक जाने के लिए आपको चाहिए सर factory overhead समझ में आ रहे हैं न आपको अब फिर सर अगर मैं दुबारा again बात करूँ कि आपको फिर यहां से यहां जाना है तो क्या चाहिए यहां से यहां जाने के लिए सर दो ही बातों को आपको जानकारी चाहिए एक प्लस होगा एक माइनस होगा एक होगा ओपनिंग स्टॉक एक होगा माइनस क्या होगा सर क्लोजिंग स्टॉक और वो भी कौन सा डबलू आईपी सर अगर आप यहाँ से यहाँ तक पहुंच गये हैं फिर ज्यादा दूरी नहीं रही यहाँ से यहाँ जाने में क्या चाहिए आपको यहाँ से यहाँ तक जाने में क्या चाहिए एड्मिन एक्स्पेंस यानि ओफिस का एड्मिन एक्स्पेंस ओफिस के खर्चे अगर आपको ओफिस के खर्चे की जानकारी है तो आब बहुत आसानी से यहां से यहां तक जा सकते हैं अगली बात करें आब अभी यहां से यहां तक जाना है तो क्या चाहिए आपको सर फिर से चाहिए यहां से यहां तक जाने के लिए कहानी वही Opening Stock और Closing Stock लेकिन कौन सा FG वाला चाहिए आपको इसके बाद लास्ट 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 यहां से यहां तक जाने के लिए आपको क्या चाहिए सर सेलिंग एंड एंड डिस्ट्रिबियूशन यानि यह सारी अगर जानकारी है न तो कॉस्ट शीट आपके बाएं हाथ का खेल है कुछ भी नहीं है सिर्फ डेटा आपको गीवर ने डेटा फिल करी है और आप साथ नमबर ले जाएए एक्जामनर यह कहता है तो सर यानि यहां से जर्नी स्टार्ट होगा और यहां तक खतम होगा मेजर हेडिंग कितने मैंने बता दिये च्छे याद है प्राइम कॉस्ट ग्रॉस फेक्टरी कॉस्ट नेट फेक्टरी कॉस्ट कॉस्ट अफ पॉडक्शन और इसके बाद कॉस्ट अफ गुड्सोड और लास्ट है कॉस्ट अफ सेल्स यहां तक किसी बच्चे को दिक्कत है तो बताईए अभी बच्चे कह रहे हैं सर इंडारेक्ट इंडारेक्ट डारेक्ट में आपको पढ़ना ही नहीं है वो तो सिर्फ थेरिटिकल पार्ट है तो उसको जब थियोरी का पार्ट कवर करेंगे तो तब भी कर लेंगा अभी तक आप यहां तक मैंने स्रिफ आपको एक सवाल मैं और एक स्रिफ फॉर्मेट समझाने की कोसिस कर रहा हूँ और अगर यहां तक के आपको फॉर्मेट समझ में आ गया तो आप कोई दिक्कत नहीं है फिर मेरे लिए आगे चलना आसान रहेगा heading भी है इसके अंदर components भी add करने है इस तो बताये थे न अगर वो खर्चे दे देते हैं तो अगर बोले के कहां fit होगा तो बताओ सर आता ही नहीं इसमें तो fit कहां से होगा है clear चलिए हम आगे चलते हैं एक सवाल है मेरे पास जो मुझे करना है जो कि सिरफ fill करके आपको दिखाना है लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ नए नए word से भी और बता दूँ कि क्या-क्या word होते हैं चलिए नए नए नाम तो हम बाद में भी discuss कर सकते हैं हम यह कर लेते हैं कोई दिक्कत में देखिए हमने अभी सीखा prime cost अब अंदाजा लग जया होगा prime cost कैसे होता है तो क्या कहता है इट कंसिस्ट आफ दा कॉस्ट आफ डायरेक्ट मटीरियल वही था डायरेक्ट लेबर वही था और डायरेक्ट सर प्रायम कॉस्ट की नौलिज चाहिए तो आपको डायरेक्ट टेक्स्पिंस, डायरेक्ट लेबर और डायरेक्ट मटीरियल को जोड दीजिए आ जाएगा prime cost इट्स आल्सो नोन एज़ इस नाम से फ्लैट कॉस्ट या फिर फास्ट क्या कहता है बेसिक फास्ट या फ्लैट कॉस्ट तो यह ना जो synonyms में लिख रहा हूँ ना दूसरे नाम तो इसको याद रखिएगा एक्जामनर बोल दे के भई आप निकाल लिए क्या फ्लैट कॉस्ट निकाल लिए बोले कौन सा कॉस्ट पूछ लिया पता ही नहीं चल रहा जब क्या आपको आता है प्राइम कॉस्ट तो आता है यह तो प्राइम कॉस्ट का ही दूसरा नाम क्या है फ्लैट कॉस्ट इसके बाद अगला है हमारा फैक्टरी कॉस्ट अब आपको पता चल रहा होगा सर फैक्टरी कॉस्ट क्या होता अभी बताया एक direct material तो prime में है, यहाँ पर indirect material, indirect labor, indirect expenses, मतलब मुटी-मुटी बाते कर रहा है, of the factory, the cost as known as a work cost के नाम से भी जाना जाता है, और production और manufacturing cost के नाम से जाना जाता है, तो work cost कहलू, production कहलू, कुछ भी कहलू, या फिर factory cost मैं कहलू, इसको हम बाद में देखेंगे, यहाँ तक सारी points clear हो रहे हैं आपको बिल्कुल, एक दम clear है, एक यह सवाल आपके सामने है, अब इस सवाल के अंदर अगर मैं देखूं तो raw material consume, wages paid to the direct chargeable expense, oil and wastage, wages for men, supervisor, मतलब बड़े सारे इसमेंने खर्चे देती हैं, और इसी का मैंने PDF जो है upload कर दिया, आप लोग के notes में, ठीक है ने, जिसमें आपको दिक्कत नहीं होगी, तो एक नब बड़े सारे खर्चे given हैं, और इसी खर्चे के हिसाब से हम क्या करने वारे हैं, इस सवाल को solve करने वाले हैं, और जो अभी तक आपने सीखा है, अभी आपका testing चल रहा है, मान के चलो, क्या आपने जो सीखा है, आपको याद है या फिर आपने ख़तम कर दिया उसको, देख लेते हैं, तो इस सवाल को करने का, इस type के सवाल को करने का सबसे आसान तरीका उता है, पहले ना format लिख लो, यानि heading लिख लो पहले ही, फटा फट क्या करना है, फिर fill करना है, हम ऐसा कभी भी नहीं करेंगे, कि पहले prime call जून जून के निकालेंगे, फिर ये निकालेंगे, वो निकालेंगे, ऐसा नहीं करने वाले है, हम क्या करेंगे बड़ी सीधी सी बात है पहले ही हम क्या करेंगे यहाँ पर अपने heading लिख लेंगे 6 heading तो याद ही है सर और रही बात सर कितने line छोड़ना है एक एक line ही छोड़ना है बाकी note बना के तो लिखी देते हैं यह हमारा format बन गया तयार हो गया cost sheet का किसका cost sheet का तो debit नहीं लिखोगे costing में debit credit का कोई काम नहीं है ठीक है यह इसके आगे continue करूँगा मैं जैसे यहाँ भर जाएगा तो आगे लेके जाऊँगा तो ज़्यादा थर सवाल में ने WIP होता नहीं है तो मैं सबसे पहले ऐसे सवाल में जब format बनाता हूँ नो तो question में तो मैं देखता हूँ WIP है के नहीं है अगर जो part नहीं है न उस part को हम आगे shift करते जाएंगे एक part खतम करते जाएंगे मानलो WIP नहीं है तो हमारा सीधा आजाएगा factory cost या net factory cost आजाएगा सीधा तो WIP है या नहीं है है या नहीं है है या नहीं है है नहीं है क्या है बताओ नहीं है तो sir पहली heading इतने मा आ जाएगा prime cost इसके बाद इतने मा जाएगा factory cost factory को netty बोल देंगे क्योंकि WIP नहीं है इसके बाद जैसे ही factory cost हम यहाँ पर आने वाला है इसके बाद हमारा क्या आएगा अगला जो heading आएगा हमारा इधर से जोड जाड के हम लिए आएगे क्या cost of production इसके बाद आएगा cost of good sold इसके बाद आएगा cost of और last में हम लिख लेंगे sales और examiner को जवाब मिल जाएगा उसका यह सारे हमारे heading में ने तयार कर लिए है अब अंदर के content लिख ले गए सबसे पहले है raw material consume तो यहाँ का part है हमारा raw material consume यहाँ का part है consume सर कितने रुपे हैं बड़ी सीधी सी बात है 40 अजार इसके बाद wages paid to the labor अब बताया है नी direct indirect तो आप माल लो यह direct है जब भी wages लिखे तो यहीं आएगा wages direct है ना wages यहाँ लिख लेंगे कितने इसके बाद बोलता है directly chargeable expense तो खुद ही directly बोल रहा है तो फिर हमें क्या सोचना कितने रुपे 2000 इसके बाद बोलता है oil and wastage sir oil and wastage तो factory में आता है ना तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं एक heading डाल लेते हैं कौन सा factory overhead एक heading डाल लेते हैं factory overhead overhead का और यहाँ पर डलेगा एक admin admin expense है ना यह heading पहले डाल लेते हैं factory overhead में बताते जाईएगा और मैं फिर क्या करूँआ लिखता जाऊँगा तो सबसे पहले हमारा क्या है wastage oil and wastage oil लिख दे तो मैं shortcut लिख रहा हूँ थोड़ा कितने 100 रुपे हैं मात्र 100 रुपे हैं हाला कि मैं चाहूँ तो factory overhead के यहाँ पर working note number 1 लिख दूँ और मेरे पास space होगा कहीं पीछे जाके कि इसको सबको plus कर लूँ लेकिन मेरे पास लग रहा है कि इतने खर्चे नहीं होगे मैं यहीं पर लिख रहा हूँ इसके बाद क्या है सर wages for foreman यहीं आएगा आपका कितने रुपे 1000 इसके बाद है storekeeper wages storekeeper भी यहीं होगा अब देखो storekeeper न ओफिस में भी हो सकता और यहां भी हो सकता हम यहीं का मानेंगे basically कितने रुपे 500 रुपे इसके बाद क्या है electric power तो power यहीं आएगा हम power पर पहुंच गए न अब मेरे को लगता नहीं कि यहां पर कम पढ़ जाएंगे factory rent भी है फिर office repair renewal factory plant एक काम करते हैं हम एक नए पेज पर चलते हैं और वहाँ पर सारे factory के खर्चे लिख लेते हैं ना ऐसा कर ले और नए पेज से मतलब है कहां लिखें कहां लिखें बताओ चलो यहीं adjust कर लेते हैं छोटा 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 लिखता हूँ थोड़ा adjustment आपको करना पड़ेगा बस थोड़ा छोटा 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 लिख लेता हूँ सबसे पहले क्या था बताओ दुबारा oil oil कितने का था 100 रुपे इसके बाद power कितने सर्थ 200 रुपे सारे factory कही है lighting lighting 500 rent कुछ नहीं बताया है factory का मान के आगे बढ़ हूँ लिखा हूँ है 2000 यानि यह जो office lighting एक मिंट lighting factory हो गया और यह office हो गया यानि दो है तो office वाला भी साथ का साथ बताना चाहिए न आपको मैं लिखे लेता हूँ lighting यहां लिख लिए नहीं मैंने office का heading बना लिया है कितने रुपे ले office का 200 किदर यह तो जोड के दे रखा है देखो कहता है भाईया 700 रुपे का हमारा total आया है जिसमें 500 factory के अंदर uses हुआ है और office के अंदर 200 का uses हुआ है ऐसे दे रखा है ठीक है न इसके बाद rent की बात करते है factory का 2000 और यहां का rent यहां का rent 1000 ठीक है इसको थोड़ा चोटा करें अकाउंट में सबसे बड़ी समस्या यही है चलिए कुश्चन दो बड़ा बड़ा दिखेगा चिंता ना करें इसके बाद क्या है सर इसके बाद सर रिपेर है रिपेर और रिनीवल और रिपेर किस किस चीज़ का है सर कहता है कि factory का भी किया plant का और machinery का और office का भी किया तो factory वाले तो factory मा आ जाएगा रिपेर रिपेर आ जाएगा ना तो मैं दोनों को जोड के लिख रहा हूँ ठीक है मिरे पास space की कमी है तो मैं दोनों को जूड के रिख रहा हूँ यहाँ पे तो यह 500 आने वाला है और क्या आएगा 1000 आएगा यानि टोटल यहाँ पे कितने आगे 1500 यह सवाल समझ में आया और office का इसने अलग से दे रखा था premises का तो repair यहाँ पे मैं अलग से लिख रहा हूँ कितने 200 रुपर समझ में आ रहा है सारा इस क्या depreciation depreciation में बोलता है office का यह है और planted machinery तो बट अविस है कि factory का ही होगा यह ठेक है न तो depreciation ले ले लेते है यह office का क्या depreciation है 500 दूसरा नहीं बताए तो factory का assumption ले लेंगे अब यहाँ जगे नहीं बची दोसों चलो करते है आगे चलते है और क्या दे रखा है में consumable store अब consumable store कहां का होता है सर याद है कुछ कराय था ऐसे से कुछ item अगर आ जाए जैसे भूल जाते हो आप तो मैं आपको याद दिला दूँ कि यह जो लिखा है ना इसमें सब कुछ डाल दिया मैंने क्या consumable store है यहाँ पे दिख रहा है इसमे 7 नंबर पे हाँ देखे consumable store तो यहाँ से भी list से भी आप क्या कर सकते हो चेक कर सकते हो कि अगर आपको दिमाग से ना रहे के भी यह यह कहा जाएगा तो मैंने maximum डालने की कोशिस की है consumable store डाल दे factory में कितने रुपे 1000 totaling में बड़ी दिक्कत होगी totaling में बड़ी दिक्कत हो जाएगी चलिए इसके बाद क्या है consumable store manager का salary manager कहाँ पर यह बताया नहीं है तो factory में मानो manager हो सकता है और office में भी manager हो सकता है इसके बाद director का fees director हमेशा कहा होता है officer office में यह बैठता है director ठीक है ना manager का salary कहा लिखें sir manager का salary यहीं लिखना है adjustment मारना पड़ेगा यहाँ, ज्यादा बचा नहीं है, इसके बाद selling का होगा मेरे साथ से, थोड़ा ऐसे यहाँ ले जाएं, और यहाँ लिखते है manager salary, कितने रुपए हैं, 2000, इसके बाद manager salary के बाद क्या है मारा, director fees, यह office में ज्यादा तर बैठते हैं, तो मैं office का मान के यहाँ लिख देता हूँ, कितने, और एक चीज़ बताओ न, costing के अंदर अजम्शन बहुत ज़्यादा देना पड़ता है मैं, कि सर यह ऐसा हुआ होगा, तो यहाँ पर यह मान रहे, आप देखो manager बोलनी रहा, director बोलनी रहा, हमें क्या पता कहां बैठ रहा है, अगर हमारे सामने हो वो तो हम पूछ ले भाई, तो कहां बैठा तर बता दे फिर उसके सब्स बना लेगे, अब नहीं पता तो आपको अजम्शन और यह note डालने पड़ेंगे, आपको कहता है, office, printing and stationary, telephone, charges, posters, telegram, salesman, commission, यह तो बात कहा जाएगा, तो यह आएगा, printing and stationary, यहीं आएगा, और क्या ह टेलिफॉन भी यहीं आएगा, पचास रुपे, और क्या है, postage भी आपका office कही है, और छोटा करते है, postage भी यहीं आएगा, कितने, 100 रुपे, आप देखते जाएगा और मैं तो सुनता जा रहा हूँ, 100 रुपे, इसके बाद selling and distribution आ गया, तो selling and distribution यहाँ जाएगा हमारा, नहीं, यहाँ थोड़ी आता है, selling and distribution तो cost of good sold के बाद आता है, है ना, क्या-क्या है, selling and distribution में चेक कर लेते हैं, सर, selling and distribution में दे रखा है हमें, क्या क्या गिवान ने चेक कर लेते हैं, आप सबसे पहले salesman का क्या दे रखा है हमारा, selling and distribution में, commission में, commission, मैं commission लिख रहा हूँ, कितने, 500 रुपे, इसके traveling expense, फिर आपका advertisement, कितने, 500, इसके बाद, फिर warehouse कहा होता है, यह exactly यह कहा होता है, factory में होता है, इसके बाद carriage, लेकिन आप warehouse नहीं यहां भी होता है, selling and distribution के टाइम पर, इसके बाद क्या है, carriage outward, carriage outward तो ही आएगा, कितने, बस एक warehouse रहे गए, इसको adjustment मारना है, warehouse को adjustment करना है, यहां पर लिख दिया, warehouse, कितने, 200 रुपे, अब मैं again कह दूँ, warehouse आपका office में मतलब कि selling and distribution का भी हो सकता है, ऐसा होता है, जैसे कि मैं एक point बना लेता हूँ, कि भाईया, यहां से सारा समान भिकेगा, हमने कहा है, फैक्टरी से ट्रक का ट्रक समान रहा है, तो रोड पे थोड़ी खड़े हो जाएंगे, एक go down बनाएंगे, और go down में रखा, मैंने बना यहां से फटा फटा सब माल उठा के लेके जाओ, और बेचो इसे, तो वो हो जा तो अब पहला क्या आएगा सर, प्राइम कॉस्ट, इसके बाद क्या निकलेगा सर, फैक्टरी, दो लाइन नहीं आएगा यहां, यहां भी दो लाइन नहीं आएगा, इन्फेक्ट, यहां आएगा फैक्टरी, और फैक्टरी के बाद यह आएगा, प्रॉड़क्शन, यहां क्या करेंगे ना देखो जो चीजे नहीं है उस line को मैं देखो कैसे हटाता जाओंगा यहाँ पर क्या आ गया यह अब यहाँ पर cost of production और goods of sold है नहीं तो हम यह मान के चलेंगे जब opening और closing stock है नहीं इसका मतलब सर यह खतम हो जाएगा यह चीजे में सिखा रहा हूँ तो इसका मतलब सर जब वो चीजे है नहीं तो यहाँ पर directly क्या आ जाएगा सर सारा माल भी गया जब closing stock है नहीं तो यह आ जाएगा cost of goods sold directly यह आएगा समझे बात आप क्योंकि हम production लिख रहे थे तो production लिखने का मतलब इतना माल बनाया और cost of goods sold का मतलब इतना माल बेचा अब सीधी सी बात है बनाया वो सारा ही बेच दिया तो यह तो आप production सिर्फ वर्ड इस्तमाल कर लिजे यह cost of goods sold ले जाएए उसको उठा के अब 52 का साथ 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 जोडना है अपने क्या रहा है ग्यारा यह total ग्यारा जार नहीं आप 52,000 भी जोड़ेंगे ना हाँ तो यह ऐसे जूड़ेगा देखो यह जूड़ा नहीं तो इसको छोड़ना नहीं है इसको भी लेकर चलना है इसके बाद इसके आद यहाँ लिखते है पैंसट हजार इसके बाद यहाँ पर आ जाते है यही आ जाएगा पैंसट साथ सो पचास अब इसके बाद यह जोड़ लेते हैं सरसट अजार एक सो ठीक है अब सेल प्रॉफिट वगरा था नहीं तो यह सवाल हमारा यहीं पर हो जाता है खतम कुश्चन में कहता है कैलकुलेट दा प्राइम कॉस्चन में बोला भया कैलकुलेट करिए क्या प्राइम कॉस्च्च निकाल दिय कॉश्च को अब ना इसका ना आप मान लेते हैं कि इस कुछ कर्चे उठा के मैं यहांपे लिख दूँ तब ही तो तोटल यह जाएगा लेकिन यहांपे एक्जामनर जो चेक करेगा ना अनसर वो हेडिंग वाइस चेक करेगा कि prime cost कितना आया जैसे GP, NP अगर आप GP, NP, trading और P&L को अगर बीच में से हटाई दो a net profit तो आना ही है तो same यहाँ पर वो heading wise चेक करेगा क्या prime cost आपका इतना सही है फिर क्या factory cost सही है क्या इसका cost of production ये cost of good sold सही आ रहा है फिर selling and distribution आ रहा है फिर आपका cost of sales आ रहा है ये heading wise लेकिन फिर भी आपके इसके heading में फरक आ सकता है जैसे कि warehouse मैंने warehouse को कहां डाला factory में क्या पता examiner के answer sheet में selling and distribution तो note अगर डाल दिया we will be considered as a factory it can be also possible कि आपका selling and distribution का हो सकता है examiner खुश पूरे number देगा same ऐसे कुछ ऐसे खर्चे हैं जो कि आपका conflict कर रहा है जैसे director salary दोनों जगे हो सकता है जैसे कि आपका manager का salary sir दोनों जगे manager हो सकता है तो मुझे जैसे जहां suitable लगा वैसे डाला आप भी उसी के हिसाब से चलेंगे ठीक है किसी को doubt sir नहीं question करे question करे करते करते याद हो जाएगा हाँ बिल्कुल सारे जो ट्रेबल है और question करते करते आपको definitely याद हो जाएगा कोई दिक्कत कोई परिशानी यहां तक बताइए तो यह था हमारा एक सवाल वैसे तो हमें और भी question करने हैं इसके लेकिन अभी नहीं तो आज starting है तो बस हमने simply क्या करा कहां तक खतम कर लिया sir हमने इसको खतम कर लिया basic basic चीजे cost sheet के अंदर जो हम कर सकते थे वो सारे point को हमने basic basic चीजे को cover कर लिया है cost sheet के अंदर किसी को doubt बताइए correct कर लिया इसका total 63 नहीं था इसका total क्या था बच्चों ने बताए कि sir ये total 63 नहीं है तो मैंने देखा बहुत सही बोल रहे है कितना आ रहे है इसका total 168200 आ रहा है तो sir इसका अगर 168200 है तो इसका भी total change हो जाएगा कितना बन रहा है इसका total 63950 तो sir ये भी change हो जाएगा ये भी 63950 ही बनेगा 36950 ना ये change हो के आ जाएगा हमारा तो बस एक चीज़ ये बताना था 65300 रुपे cost के अंदर assumption और practice बहुत जरूरी है assumption मतलब अब इसमें खर्चे में देख लो कई वार रेंट लिखा है तो एक कई बच्चे तो बोल देंगे विए rent sir office factory का भी तो हो सकता है अब कैसे डाल रहे हो office के अंदर तो उसकी बात सही है तो हमें कुछ assumption लेना पढ़ता है और उसके लिए specially note डालना पढ़ता है अब किताब भी देखोगे जो भी पढ़ोगे उसके नीचे note mention होता है कि हमने इसको यजियू किया है तो best way होता है जिसके भी out of out of marks आये जो पढ़ रहे थे मेरे पास पहले बच्चे उनसे मैंने एक ही बात पूछा कि भी आ ऐसे आपने कैसे लिखा paper कैसे पर्जेंट किया तो उनका कहना था कि हर चीज का न जो हमें लग रहा था न हमने हर के से का नोख दिया बड़ी सीरीसी बात है तो ये थोड़ा छोटा सा सवाल है लेकिन है टेक्निकल ये बाली तो कॉलम बनाते हैं नहीं छोड़ाँ कभी-कभी जुरत पढ़ती है वैसे लेकिन अभी नहीं बना रहे है क्या कहता है राव मटियल परचेज है वर्क ओबर हैड है वर्क हैवर होबर हैड का मतलब याद है ना मैंने कहा था फैक्टरी ओबर हैड के वर्क ओबर हैड तो यहाँ कैल्कुलेट पर करके दे रkich है stock दे रखा है raw material opening लेकिन यहाँ पे और finished goods यहाँ पे देखिएगा ना finished goods जो opening है ना यह kilo में थोड़ा ध्यान से देखेंगे यहाँ बहुत important point चर्चा करने वाले quintals बोलो kg बोलो unit बोलो कुछ भी है और उसका amount भी गिवने सरा में ठीक है ना कहता work in progress work in progress के अंदर दे रखा है आपको opening भी दे रखा है और closing भी रखा है WIPB office and admin expense दे रखा है sales दे रखा है FG का तो बड़ी सीधी सी बात है सबसे पहले prime cost बड़ा चोटा से point में आ जाएगा हमारा मैं पहले लिख लेता हूँ prime cost इसके बाद क्या आएगा हमारा gross है ना क्योंकि इसके WIPB है इसके बाद क्या आएगा net factory इसके बाद क्या आएगा cost of इसके बाद क्या आएगा cost of इसके बाद क्या आएगा cost of sales और last में थोड़ा छोटा कर दिया हमने last में लिख लेंगे हम sales ठीक है line भी डाल दिया ये 6 point याद और इसके बीच में होने वाले transaction याद तो chapter में कोई जान नहीं है yellow इसको भी colorful कर देते हैं थोड़ा कुछ सो कलर लेडर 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 अ छोटा सवाल है इसलिए थोड़ा सब कर देते हैं ताकि आपको याद रहे यह बहुत ज़्यादा हो गया चलो कोई नहीं सबसे पहले raw material purchase यहां जाएगा उपर क्या लिखेंगे cost sheet format में ने पहले पूरा detail में दिया हुआ है ठीक है न इसके बाद क्या है work overhead यहां जाएगा कितने रुपे का है 20,000 इसके बाद raw material है opening प्लस कितने का है 4000 बस छोड़ देते हैं इसके बाद कहता है FG opening तो sir FG की बात करें तो इनके बीच का दूरी है cost of production और इसका तो यहां plus हो जाता है opening stock और minus हो जाता है sir closing stock तो opening stock बोलता है sir 800 quintal है और rate का नहीं बताया इसने यह बता दिया 32 का है ठीक है sir अब closing देखेंगे क्या बनता है हमारा work in progress का opening और closing भी है वो इसके बीच की कहानी है तो plus opening और minus closing इसको अटाई देते हैं यह बड़ा परिसान कर रहा है मेरे को अटाओ ठीक है चलो इसके बाद कहता है हमारा opening का जो है WIP 900 और closing का 32 इसके याद कहता है office and admin expense 1600 रुप है तो कहां की कहानी है इनके बीच का office admins office and admin कितने 1600 sales finished goods 60,000 अब इसको करने से पहले एक कहानी समझ लेते है important point है जिसको ये बाली बात समझ में आ गई न अब बाली जो मैं समझाने वाला हूँ समझे चप्टर उसके लिए कुछ नहीं बचा फिर चप्टर के अंदर ऐसा कुछ नहीं बचा लास्ट पॉइंट ही बसता ही है सर इसके अंदर क्या है ऐसी बात मैं अगर कहूँ न sold bracket में मैं लिख रहा हूँ unit ध्यान रखिएगा sold और bracket में मैं लिख रहा हूँ unit इसको अलग color से भी कर देता हूँ आपके लिए special bracket में unit जो भी sold unit होता है न हमारा वो पता है कैसे निकलता है opening stock का क्या सर यूनिट प्लस production का सर production का क्या सर unit amount का कोई रोल नहीं है यहाँ पे minus closing stock का क्या सर यानि सारा कमाल यहाँ पे है सर unit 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 का सारा कमाल है unit का अरे अब है क्या कहानी है मैं kg की बात करता हूं मान लो मैं 50 kg मैं 50 kg चीनी खरीद के लाता हूं मैं 50 kg चीनी खरीद रहा हूं तो that is purchase अगर मैंने बना बनाया खरीदा तो that is production यही production है ठीक है और मेरे पास शुरू में 10 kg पड़ा था तो आप मुझे एक जवाब दीजे बड़ी सीरी सी बात कहता हूं मेरे पास total कितना पड़ा हूँ है यानि total 60 kg आपके पास चीनी है जिसे आप बेचने के लिए available है यानि सुरू में 10 kg थे 50 खरीद लिए total कितने पड़ा हूँ है हमारे पास total पड़ा हूँ है हमारे पास 60 kg अगर मैं बोलू मेरे पास ना 25 kg बचा हुआ है बचा हुआ है अगर मैं बोलू मेरे पास 25 किलो बचा हुआ है तो ultimately आपने sold कितना किया ये पता चल जाएगा क्योंकि 60 किलो में अगर आपने 25 बचा लिये है तो 35 मैंने खा थोड़ी लिये होंगे बेच दिये मैंने तो ये बनेगे हमारा एक chain अब इसके अंदर आप से कुछ भी निकलवाया जाए बड़ी सीधी सी बात है अगर आपको opening stock पता हो purchase पता हो और closing stock पता हो तो आप sales निकाल सकते हैं अब sales को ध्यान से नीचे से पढ़िएगा sales में आपने क्या करा sales के अंदर मैं बीच के points को हटाने वालो हूँ बीच के points को हटा रहा हूँ इसे भी हटा देते हैं यही पढ़ा हुआ है यह क्या था हमारा इसको production मान लेते हैं यह क्या है sir opening stock है यह sir क्या है closing stock बचा हुआ मतलब closing stock अब देखिए sales कैसे आया sales को निकालने के लिए आपने opening stock पहले लिया 10 kg है ना फिर उसमें जोड़ा आपने production कितने और फिर उसमें घटाया आपने कितने 25 तभी तो जाके बना आपका यह तो इसी इस विहाब पे हमने क्या बनाया sir एक छोटा सा एक formula बना लिया है मैंने बोला cost of production मुझे sincerely जवाब दीजेगा 1000 रुपए मेरे ने एक product बनाया है कुछ भी बनाया x, y, z जितने भी product बनाया उसका खर्चा मेरा 1000 आया है और मैंने बताया sir मैंने unit जो बनाया ना वो बनाया मैंने 500 unit मैंने unit कितने बनाया 500 unit बनाया और उस पर total बनाने का खर्चा जो आया है मेरा कितना आया sir 1000 आया total कितना खर्चा आया मैं जानना चाहता हूँ मेरा per unit cost क्या है मेरा per unit cost क्या है जितने बच्चे live में बचाएंगे वो per unit cost live वाले बच्चों का भी देख लेते हैं क्या चल रहा है बताईए per unit cost क्या है अधित्य कहते हैं 1000 रुपए 2 रुपए oh my god 50,000 रुपए 2 रुपए 2 रुपए सहब per unit cost होगा 2 रुपए क्योंकि आप एक unit का थोड़ी बना रहे हैं एक unit का नहीं है आपका ये cost of production यानि कुछ समान बनाया जिसका खर्चा आपके उपर पड़ा 1000 का और आपने unit तयार किया सर ये तयार unit है तयार unit है आपने unit कितना तयार किया 500 500 के unit को तयार करने के लिए आपने कितने खर्च दिये कितने पैसे फुक दिये 1000 तो आपका एक unit का कीमत कितना पढ़ गया सर दो रुपे, एक यूनिट का कीमत कितना पड़ गया, दो रुपे, यहां तक की कहानी हर बच्चों को समझ में आ गया क्या, यहां तक की कहानी हर बच्चों को समझ में आ गया, बिल्कुल सर, यहां तक की कहानी हमें समझ में आ गया, आगे चलते हैं, कुछ बच्चे आगे का अधर दे रहें, बहुत अच्छी बात है, फिर भी हम देखते हैं जो बच्चे है, मान लो, मैंने production किया, sir, production किया मैंने, और मेरा खर्चा जो आया, वो आया पचास हजार, जो मेरा खर्चा आया, ना, that is हमारा पचास हजार, समझो पहले बात को. अब खर्चा इतना आने के बाद जो मैं यूनिट बना पाया यूनिट पडियूस कर पाया यूनिट पडियूस कर पाया वो मैं कर पाया सर हजार यूनिट यानि मेरे पचास हजार रुपे पॉकेट से लग गये जिसमें से मैं माल 1000 यूनिट तयार कर पाया और जिसमें से मैं sold कर पाया जिसमें से मैं sold कर पाया यानि मैं बेच पाया market में 800 यूनिट बड़ा सीधा सा सवाल है कि मैंने production किया जिसमें मेरा खर्चा मेरे pocket से कितना लग गया 50,000 और कितने यूनिट बना पाया मैं 1000 यूनिट बना पाया और 1000 बनाया है उसमें से मैं कितने बेच पाया तो मेरा सवाल नंबर वन क्या मेरे पास कोई closing stock है सर क्या मेरे पास कोई closing stock है बताए लाइव वाले बच्चे कमेंट में जबाब देंगे, क्या मेरे पास closing stock है या नहीं है यह सर है तो है तो कितना है 200, यह हमने find कर लिए पहले यहां तक समस्या सब समझ में आ रहा है अब मेरा सवाल है कि बताईए मेरा per unit cost क्या है per unit cost क्या है, कौन बताएगा per unit cost क्या है कौन बताएगा live वाले बच्चे फटा फट बताएगा, आप बहुत सुस चल रहे हैं अभी per unit cost तो जवाब आगे है सर 50 रुपे, per unit cost क्या जवाब आए सर, 50 सर कैसे निकाल रहे है आप, मैंने का भीया, simple सी बात है, 50,000 का खर्चा आया है, और 1000 unit बनाया है, तो इसका मतलब कितने आगे, 50 रुपे per unit cost है, ठीक है अब मैंने कहा, per unit cost 50 रुपे है, तो 50 रुपे के हिसाब से, जो मैंने बनाया था, वो कितने unit बनाया था? 1000, कितने इसमें से बिक गए? 800 तो जो ये 200 unit बचे हैं, वो किस में से बचे होंगे? इसी में से बचे होंगे? अगर मैं पूछलू, closing closing stock जो है उसका value बता दीजिए आप, closing stock का value बता दीजिए तो आप बोलेंगे, sir, 200 बचे हैं और 50 रुपे का एक तो वही तो था, तो जवाब आएगा आपका, sir, 10,000 किसको समझ में नहीं आया है इस बाद? पहले देखिए ये बात समझ में आगया सभी को समझ में आगया बच्चों ने जवाब दे दिया very, very good 10,000 रुपे का जवाब आ चुका है कुछ बच्चे 1000 साइट typing error हो सकता है और अगर जान पता नहीं था 1000 लिखा है तो भई पूछ लेना कि 1000 क्यों आया हो 10,000 आएगा यानि, sir, बड़ी सीधी सी बात है अगर आप मुझे per unit cost बता दो यानि आप बोलना चाहते हो मुझे मैं आपकी बाते सुन सकता हूँ कि अगर आप मुझे per unit per unit cost बता दो बता दो तो मैं आपको closing stock का value बता सकता हूँ यानि आपको दो चीज़े चाहिए closing stock को value बताने के लिए एक, sir, आप मुझे बता दीजिए कि closing stock का unit कितने है और एक आप बता दीजिए कि per unit cost कितने है बाकी काम तो हम कर देंगे closing stock का value कितना आएगा वो हम easily कर सकते है sir फिर बाकी का काम तो हम easily कर सकते है अब देखिए एक और सवाल पूछा जाएगा आपसे ऐसी बात नहीं बनेगी यह formula देख रहे हूँ ना, याद है ना, यह formula किया खाथा एक और सवाल पूछे हैं पर छोटा-छोटा लिखके पूछते है मैंने आपको दिया opening stock opening stock का unit 1000 और फिर मैंने दिया closing stock का unit 1200 और मैंने यहाँ दिया हमने sales किया है unit unit बारह हजार यह 10,800 12,000 कर दिया I want to know कि हमने माल कितना तयार किया हमारा production कितना है production कितना है question mark आपके सामने यह formula लिखा है इस formula को नजर अंदाज बिलकुल भी ना करें इस formula से ही यह solve होने वाला है तो बताइए production कितना होगा production कितना होगा एक बच्चे का जवाब आगया सर 11,800 12,200 12,200 12,200 12,200 की line लग गई है तो सर सही जवाब मुझे भी नहीं पता चेक कर लेते हैं इसी को continue करते हैं sales की जगह पे सर sales का unit रख दो 12,000 is equal to opening के जगह पे opening का रिक दो 1000 production के जगह पे x रख लेते हैं और minus closing के जगह पे closing 1200 तो सर ये वाला और ये वाला होगी माइनस प्लस करके 200 और 200 हुआ minus का और इसको इधर उठा के लाएंगे तो क्या हो जाएगा 12,000 तो जो जिन बच्चों का 12,200 आया उनका जवाब एकदम करेक्ट था एकदम करेक्ट था उनका जवाब ठीक है एक और सवाल पूछ ले आपसे एक और सवाल पूछ लेते हैं Sir, opening stock 4,000 closing stock 6,000 sales sales तीस हजार production production cost production cost तीन लाख बीस हजार cost यूनिट नहीं बोला मैंने production मैंने cost बोला है मैं दे रहा हूँ आपको तीन बीस आपको क्या-क्या निकालना है ध्यान से सुनियेगा मैं बड़े सारे सवाल पूछने वाला हूँ number one आप मुझे बताईए production production unit number one number दूसरा सवाल closing stock value के closing stock का कितना value होगा closing stock का value कितना होगा जल्दी बताईए production unit कितना है और closing stock का value कितना होगा 32,000 बत्ते सजार सूरज का भी जवाब आ गया सहदाव का भी जवाब आ गया पहले का चाहत ने जवाब दे दिया 32,000 और एक रुपे पर unit जवाब आया है मेरे पास 32,000 सभी का 32 पहले सवाल का जवाब मिल गया सर पहले सवाल का जवाब आप सभी ने दिया है और बहुत अच्छे तरीके से आपने बताया 32,000 कैसे आया एक बार मैं इसको मतलब detail बता भी दूँ आपने कहा सर हमारा sales दे रखा है 30,000 is equal to opening stock कितने है 4,000 सर production नहीं पता तो X और minus कर दिया closing that is 6,000 तो कुछ ऐसे ही आपने मुझे X की value निकाल के बता दी क्या 32,000 closing stock की value कौन बताएगा closing stock का value closing stock का value चलिए एक और सवाल add कर लेते हैं इसमें number 3 per unit cost per unit cost per unit cost क्या आएगा क्युक्कि जब तक per unit cost नहीं निकालोगे closing stock नहीं बता सकते बच्चों ने बता दिया closing stock ही बता दिया per unit cost कितना आ रहा है 10 रुपे का per unit cost 10 रुपे का है closing stock 6 का है तो very very simple काफी बच्चों ने जवाब दे दिया 60,000 इसका मतलब sir हमें अब closing stock की value मत दो बस हमें बता दो production की unit कितनी है और हमें बता दो production की cost कितनी है closing stock की आप find करके निकाल सकते हो पिछले सवाल में आ जाईए पिछले सवाल में आ जाते हैं सर पिछले सवाल की कहानी देखिए पिछले सवाल की कहानी देखिए sir क्या कहता है हम आपको opening stock बता रहे हैं हम आपको opening stock बता रहे हैं और साथ के साथ कहता है advertisement का जो भी expenses बगरा हुआ है वो 40 पैसे per unit sold हुआ है और during the month 12,800 quintal community were produced यानि sir question ने आपको produce दे दिया कितने दे दिया 12,800 दे दिया question ने sales बता दिया in the terms of amount question ने sales बता दिया in terms of amount यहाँ पे here आपको sales कितने unit किया है क्या बताया सवाल ने sales कितने unit किया है नहीं बताया तो बड़ी सीधी सी बात है sir opening stock कितना था opening stock कितना था sir 800 unit production कितना किया 12,000 total कितने हो गए 13,600 अगर कोई closing stock आप देखो आपको sales का unit अगर मैं बता दूँ let's for example मैं sales का unit बता देता हूं कि मैंने sales unit किया है suppose करो मैं बोलता हूं 13,000 अगर मैं बता दू sales का unit 13,000 है तो जट से आप closing stock बता सकते हो ठीक है बता सकते हो या नहीं बता सकते हैं अगर मैं sales का unit ना दू तो भया closing stock बताना impossible है तो अब यहाँ पे क्या माने हम ऐसे situation में मानेंगे कि जितने बने उतने बिक गए यानि sales पता है कितने unit है examiner ने चलाकी से बताया नहीं तो sales पता है कितने unit होंगे 13,600 तो क्या मुझे यहाँ पे closing stock कुछ मिलने वाला है या नही है नहीं मिलेगा यह होने वाला जीरो आने वाले सवाल में आपको closing stock के तरी जो सीखाने concept वो आएगा भी अभी apply करके देखेंगे हम तो पहले यह बताईए यह समझ में आया की नहीं आया closing stock zero होगा पहले इस बात का जवाब दो closing stock क्या रहने वाला हमारा zero रहने वाला हर किस क्लियर है कि सर यहां पर closing stock zero हो और इसके लिए आप especially क्या दोगे note दोगे we assume that they are all stock यानी amount डाल दोगे जितना 12,13,600 all unit या all quintal of stock will be sold ठीक है सर अब बोलता है कि सर 40 पैसे का खर्चा आएगा एक quintal बेचने में तो सर बड़ी सीधी सी बात है एक quintal बेचने में selling expense आ रहा है आपका 40 पैसे का तो आप तो कहानी आसान हो गई ना आपने कितने unit बेचा यह पता चल गया कितने unit बेचे अब multiply कर दीजिए 5440 आ गया कहानी अब पूरा हमारा fill हो चुका है कोई दिकत अब फटा फट से कुछ नहीं करना सर बस 28,000 टोटलिंग के लिए मैं अलग color ले लेता हूं और उससे हो जाएगा 28 और यह हो जाएगा हमारा 48,000 एक बार इसको minus करिएगा 32 में से 900 गए तो कितने बचे 960 है हाँ 22, 40 इसको minus कर दीजिए 48,000 में से 45, 760 इसको plus करेंगे 16,000 47,360 यह भी plus हो जाएगा 50,560 इसको भी plus करेंगे 56,000 और आपको निकल गया बीच में कहानी 4,000 का तो यह सवाल भी हमने done कर लिया इस सवाल में क्या सीखने को मिला सर इस सवाल में सीखने को मिला कही बार आपको selling and distribution का point में दे सकता है खर्चा तो लेकिन आपको selling and sales आपने कितने unit करा पता नहीं चलेगा तो एक assumption लेके हम करेंगे ठीक है सर, clear है यह point और सवाल देखें चलिए और सवाल देखते हैं कौन सा देखना है हमें यह भी चेक कर लेते हैं यह भी सवाल देखेंगे question में मजे की बात है prime cost दे दिया जो निकालते हैं ठीक है कहानी यहाँ थोड़ा सा अलग तो चलिए एक और सवाल देखेंगे चलिए सर अब एक बात जीवन में याद रखिएगा कि जब भी calculation से हम नीचे से उपर जाएंगे न तो जो चीज़े हम plus किया करते थे वो minus हो जाता है और जो चीज़े minus किया करते थे वो क्या हो जाता है plus हो जाता है कहानी उल्टी हो जाती है simple सी बात है और इसमें कोई trick और कोई logic नहीं है बहुत सीधी सी बात ही है यह तो आप सबसे पहले prime cost दे रखा है तो prime cost की एक line डाल लेजिए सर यह लेजिए prime cost दे दिया सवाल ने prime cost दे दिया सवाल ने सर कितने prime cost सर एक लाख रुपए एक लाख का prime cost है सर यह लेजिए इसके बाद सर direct wages देता है लिख देते हैं यहीं पर direct wages सबसे पहले raw material भी है क्या expense on purchase दे रखा है तो purchase लिखिए purchase ले रखा है कितना है हमारा अच्छा वो expense है चलिए expense यहां लिख लेते हैं on purchase कितने का है पांच हजार है पांच हजार है इसको सही सही लिख देते हैं पांच हजार इसके बाद क्या दे रखा है हमें नहीं मैं opening से चल रहता हूं opening stock plus opening stock minus closing stock 10,000 और 15,000 तो यह आता है हमारा और वो भी minus का चलिए सर expense भी ले लिए direct wages यहीं आ जाएगा direct wages direct wages कितना है 50,000 सवाल कहता है compute the raw material purchase इसका मतलब देखो यहाँ पे के सिर्फ और सिर्फ यही missing है इस पूरे कहानी में यही missing है तो नीचे से उपर चले जाते है तो अगर हम इससे उपर जाएंगे तो जो plus का symbol है minus होगा क्योंकि हम नीचे plus करते हुए उत्रे थे तो सबसे पहले यह minus हो जाएगा 95 और यह minus हो जाएगा 45 और यह plus हो जाएगा तो जवाब हमें मिल गया कितने रुपए आगे हमारे 50,000 रुपए आगे बच्चों ने जवाब देवी दिया था almost sir answer आया है 50,000 रुपए बिल्कुल correct समझ में आ रहा है चलिए और भी एक सवाल आपके लिए ठीक है machine hour rate है production है और यह भी कुछ-कुछ आसान-ासान सवाल है करते हैं आपके लिए हाँ जितने भी सवाल होंगे न छोटे-छोटे थोड़े से देखो मेरा काम है कि आपको सारा करा देना सारे type के question करा देना बाकि आप जितने मर्जी question करो उसमें रुखना नीची ऐसा लगए कि इस type का question हमने किया हुआ है इसलिए मैंने बड़े चाट-चाट के सारे question जो थे न और ऐसा नहीं कि मैं किताब के सारे question करा रहा हूँ आपको मैं practical हो चाहे आपके book के example हो उसमें से जो main main सवाल थे वो निकाल के मैं करवा रहा हूँ आपको और जो similar type के question थे वो करवाने की जुरत है नहीं हो तो time script और वो आप किताब में से खुद करेंगे ठीक है न तो sir prepare cost sheet from the following ठीक है sir यहाँ तो बोली दिया cost sheet तो सबसे पहले क्या लिख लेते हैं prime cost सबसे पहले लिख लेते हैं prime cost इसके बाद क्या आता है WIP है क्या नहीं है तो factory cost factory cost इसके बाद क्या आएगा cost of production अच्छा finished goods है ही नहीं तो cost of goods sold क्योंकि finished goods भी इसमें इसके बाद क्या आएगा sir cost of sales और last final sales तो आपको एक idea हो गया है कि हम किस तरीके से एक step को अगर आगे नहीं दे रखा हो question पढ़ने के बाद पता चल जाएगा तो किस तरीके से आपको skip करना है ये भी एक आपको आना चाहिए इसके सर नंबर तो नहीं कटेंगे कोई नंबर नहीं कटेंगे जब है नहीं तो क्या करेंगे बच्चे थोड़े से जब ज़्यादा पढ़ने लग जाते हैं तो भेहमी किसम क्यों हो जाते हैं क्योंको डर लगता है ये करेंगे तो ये नहीं कटेंगा ऐसे लिखेंगे तो ये नहीं कटेंगा ऐसा कुछ नहीं जी पर सवाल सही होना अचीए बस रॉमट्रियल कितने का खरीदा सर रॉमट्रियल पंद्रह हजार डारिक लेबर कितने का 9,000 मसीन आवर और मसीन आवर रेट फैक्टरी में चलेगा कहता है भाईया हमारा फैक्टरी ओवर रेड लिख दूए हाँ कहता है मसीन जो चलेगा न वो 900 घंटे चलेगे मैंने ओके बोलता है दिहारी लगेगी एक घंटे के पांच रुपए मैंने कोई बात नहीं आपको मिलेंगे कितने समझे ही बात पोडक्षन कहता है 17,100 यूनिट करेंगे ठीक है सर 17,100 यूनिट आगे कहता है सेंस हमने 16,000 यूनिट किया गडबड हो गई कितने यूनिट बेचे तो यहाँ पर क्या बचा कितने ग्यारअ सो और हमने इसको क्या डाल दिया सीदा good sold cost of good sold से पहले हमारे पास क्या आएगा cost of production आएगा, समझ में आ रहा है आपको तो मैं लिख लेता हूँ factory के बाद cost of good sold के बाद क्योंकि closing stock ही आएगा admin है गया, selling and price, selling and overhead office overhead है बिलकुल तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ चलो कैसे adjust करें कोई बात नहीं adjust कर लिए इसको उठा के लेगे उपर यानि सर यहाँ पर factory के बाद क्या आता है हमारा cost of यानि last concept करने के बाद कम से कम इतना तो हमें समझ आया है कि या closing stock भी निकाल सकते हैं, ठीक है सर यहाँ कहता है सर कि selling and overhead कितना है हमारा कहता है 20% selling overhead है 20% of work cost work cost का मतलब सर factory cost का यह और नया नाम है factory cost का यह और नया नाम है यह क्या नाम है factory cost का यह work cost याद रखना है कहता है जितना भी यह आएगा उसका 20% यह होगा तो सर पहले यह निकाले ना 24 24 और 45 हजार गलती से कर दिया है यह है सर 45 24 इसमें जोड़ दोगे तो 28 कहता है कि office का जो खर्चा है कहता है जो office का जो खर्चा है overhead जो है वो इसका 20% है तो कितना होगा 20% सत्रा सत्तावन सो सत्तावन सो cost of production आ जाएगा कितने 34,200 आपको पता है sir closing stock इतने है आपको पता है cost of production क्या है है ना 34,000 आपको पता है production unit कितने है कितने है production unit 17,100 question कुछ चिला चिला के कह रहा है 17,100 अब आपको देखो पिछले 40 सवाद जो हमने भी practice में किया था क्या यहाँ पे closing stock का आप unit तो निकालने में कामियाब हो गए sir closing stock का जो unit होगा वो unit तो होगा कितना sir 1100 लेकिन यह कितने से multiply करें कैसे पता चलेगा पहले हमें CPU निकालना पड़ेगा यहनि cost per unit cost per unit कैसे निकलेगा 34200 और divided by 17 100 that is 2 रूपीस तो यहाँ 2 से multiply करेंगे तो यह आजाएगा 2200 वो भी किसमें sir negative में क्योंकि यह क्या है closing है तो minus करेंगे जैसे ही 2200 तो आजाएगा 32000 अब आगे देखते है selling and distribution expense कहता है 50 पैसे तो sir selling कोई बात नहीं sir 50 पैसे कितने unit बेचे हैं सवाल खुदी चिल्ला के कह रहा है 16000 तो कितने हो गए 8000 कितने हो गए यह 40,000 कहता है लो भाई मैंने बेच दिया 4 रुपे पर unit के साब से अच्छा ये भी हमसे निकलवा होगे तो यानि 16000 गुणा में 4 तो कितने का बेचा 68000 तो बीच का difference क्या आएगा profit कितने का आगया profit 8 64 64 होगा मैंने 68 लिख दिया 64 तो यह लेजिए तो एक इस परकार का सवाल हो सकता है तो देखो जिसको अगर वो वाला concept नहीं clear न कौन से वाला सर वो वाला closing stock, opening stock per unit यह करी नहीं सकता वो सवाल वो परिसान रेगा है कैसे कर दिया है तो 24,000 ठीक है यह भी मज़ेदान question तो अब देखो क्या चीजे सीखा हमने इस वाले सवाल में क्या सीखा हमने कि कई बार आपको किसी head का expense चाहे आपका selling हो, admin हो वो पिछले वाले head पर depend कर सकता है जैसे कि यहाँ पर था और दूसरा closing stock चाहे production कुछ भी निकालने को आ सकता है मज़ा तब आ जाता जब यहाँ पर question में आप production भी नहीं देता उसके जगा पर selling का unit देता तो हमें क्या निकालना पड़ता है फिर production unit तो देही रखा था अब मैं माल लो, मैं कह दूँ कि मैं production का unit नहीं देता हूँ तब भी मैं निकाल सकता हूँ sir बस मुझे क्या दे दो आप closing का unit दे दो तब भी मेरा निकाला जा सकता है चलिए किसी को कोई doubt अगला सवाल कुन साय देखते है अगली class में बाकी मैं इसका answer करूँगा एक यह सवाल है आपके homework के लिए इसके अंदर भी ध्यान से करिएगा 20% of work cost लिखा हुआ है मेरे ख्याल सेम सवाल repeat होगे तो हाँ है ना तो यह तो नहीं है भाई यह तो नहीं है जी सेम सवाल repeat होगे वह ही होगे repeat ध्यान नहीं दिया मैंने यह सवाल क्या कहता है आट चलिए एक यह सवाल homework में रहेगा आप note कर लिजिएगा question number 8 है homework में मैं देने जा रहा हूँ question number 9 भी homework रहेगा इसके अंदर देखिएगा मजे की बात है यहाँ पे कुछ है दिक्कत 160% of factory यानि 100 से भी उपर चला गये तो और question number 10 भी आपका homework में रहने वाला है कर लिया था amount change कर दिया ना तो यह तो homework में होई गया ना 12 यह मैं करा दूँगा 13 यह भी मैं करा दूँगा हगली class में 14 यह homework में है यह तो सिर्फ भरना है आपको fill करना है नहीं हुआ तो मैं कराऊंगा मैं बाकि लिख रहा हूँ यह sheet कल आपको मिल जाएगी सभी को 15 और यह last question है और last question का मतलब मुश्किल थोड़ी होता है यह भी homework में है यानि अगली class में chapter खतम अगली class में यह वाला chapter आपका हो जाएगा महिश्वरी मित्तल विच एडीशन इसमें एडीशन नहीं है बस ले लीजिए जो भी पिछले साल का भी चल जाएगा और this year का भी चल जाएगा क्योंकि इसमें कोई बदलाव आया नहीं आपके इसलिवस में लेकिन 3-4 साल पहले का लीजिए का तो problem आजाएगा यानि अगली class में sir हम यह chapter को क्या करने वाले खतम और जिसके जो भी doubt है सारे doubt board पे मैं किक करके solve करने वाला हूँ इसके अब doubt ले लेते हैं बच्चों के कई बार न एक ऐसा सवाल आ जाता है एक्जाम में जो कि आप देखके बड़ा हैरान हो जाओगे prime cost के क्या क्या नाम थे ये कहता है चार नंबर में आया हुआ सवाल है ऐसा नहीं के मैंने ये लिखा है चार नंबर में ये आया हुआ सवाल है कई बार पूछ लेता है कि इन units को कैसे measure किया जाएगा आप ये बता जिए measure करने की बात करते हैं सर measure करने की बात करते हैं जैसे कि आप तेल को कैसे करोगे तो तेल को आप किलो में थोड़ी ना कर सकते हो चीनी को आप लीटर में नाप सकते हो क्या नहीं तो ऐसे कुछ एक points होते हैं उसको किस measurement में किया जाता है वो बताना होता है जैसे for example आपका क्या क्या है और ये exam में आया हुआ question है ऐसा नहीं नहीं आया दो नंबर तीन नंबर में कहता है cost unit जैसे bricks, bricks को कैसे नापोगे per thousand bricks के अंदर नापा जाएगा आपका यानि जब भी कभी आप bricks इंटे लेने के लिए जाओगे तो आप ऐसे नहीं बोल सकते कि इसको अगर बोले गए तो वो कैसे चलता है thousand के counting में चलता है ठीक है न रेट होगा thousand के counting में sir आपका calories per ton per ton of coal rays koila है न ये थोड़ा सा error होगा यहाँ पर ये coal का होगा, coke होगा ये coal होगा इसको अभी रहने देते हैं textile को कैसे नापते हैं per yards और पर आपका bill होता है of cloth आपका bell का मतलब थान कहलो है न कपड़े को कैसे बोलते हैं थान कपड़े का, उसमें नापा जाता है या yards, गज में नापा जाता है 4 गज, 5 गज, 6 गज normally meter भी नापा जाता है, लेकिन meter counting में नहीं होता, real life में हम बोलते हैं धाई meter, 7 meter, but actual measurement ये लिखके आना है, electricity को कैसे नापा जाता है पर unit में नापा जाएगा या फिर आपका electricity जो भी पर unit क्योंकि उसी के हिसाब से देते हो कितने unit विजली का बिला है उस पर payment करेंगे transportation companies कैसे नापते हैं passenger kilometer नापेंगे या 10 kilometer, दो होते हैं उनके पास नापने का measurement का तरीका या तो बोलते हैं भई या passenger kilometer या 10 बाकि आगे ये chapter भी करेंगे steel mills कैसे नापते हैं per ton के हिसाब से नापते हैं या thousand आपका screw होता है उनका sheet होता है, steel वालों का बड़े-बड़े sheet होते हैं, तो उसमें नापा जाता है आपका, इसके बाद बात करते हैं, gas का gas को कैसे नापते हैं, cubic में मना आपा जाता है, cubic में car को कैसे होता है हमारा unit manufacturing में, ऐसे nickel है हमारा per square meter इसके साथ साथ कुछ एक point और है जिसके लिए मैं अलग से डाल दूँगा जैसे कि oil को किस में नापा जाता है oil को, तो oil मैं लिखा नहीं देखते हैं कहीं आगे तो नहीं लिखा है नहीं, oil नहीं लिखा तो oil को नापा जाता है barrel में, barrel होता है आपका, के आपका इतने barrel liter और एक barrel liter में 100 liter होता है इसमें नापा जाता है Patients को कैसे नापोगे, Patients को कैसे measure करोगे, Bed Sheet में क्योंकि Patients क्या होता है, Bed Sheet, Hotel को कैसे नापोगे, Hotel Room में ठेक है न, तो ये कुछ measurement के तरीक है, जो कि आपको सीधा सीधा सवाल पूछेगा ये chapter कहतम हो गया, अगली class के अंदर material शुरू होना है और अगली class थोड़ा सा time revise कर रहा हूँ, 6 बजे से 9 बजे तक की class है अगली कौनसी आपकी जो upcoming Friday है, तो उस class के अंदर एक मेरे को पूरा topic है उस topic को मैं तोड़ तोड़ के नहीं कराना चाहता हूँ, मैं एक ही साथ कराना चाहता हूँ जो आपने semester 1 में भी करा हूँ, लीफो, फीफो वाला एक concept था material के अंदर आपने याद होगा अगर आपने semester 1 में पढ़ा है, coaching वगएरा या फिर देखा तो उसमें एक लीफो, फीफो, weighted, average, last in, first out, first in, last out के नाम से topics था उस पूरे topic को already आप कर चुके हो, तो तीन घंटे के session में वो पूरा topic खतम करें हूँ ने, exam में उसमें से 10 number का सवाल पूछा ही पूछा जाता है लगबग तो मैं उसको एक अगले further class के उपर postpone नहीं करूँगा, तो अगली class 6 बजे है, याद रखिएगा 6 से 9 रहने वाली एक class, जब तक topic खतम नहीं हो जाता है next class का क्योंकि costing का भी मैं syllabus वैसे already कुछ बच्चे कहेंगे के sir costing का syllabus मैंने already वैसे तो डाला वा है folder में खतम हो चुका है आपका जिसे करना है भाईया कर लीजिए, लेकिन फिर भी मैं live class भोल के करता हूँ तो मैं live class में same उसी तरीके से लेके चलूँगा, तो थोड़ा एक लंबी class ले लेते हैं session, देखेंगे फिर ठीक है, तो किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए क्योंकि आज ही ये chapter खतम कर लेके हम और अगली class में एक और chapter हमारा लगबग वही उठाऊँगा कुछ बच्चों कहना था सर, आपना मुस्किल मुस्किल वाले chapter ना अभी मत कराओ, हमारा interest ना खतम हो जाता है फिर आसान आसान करा दो, तो इसलिए मैं पहले आसान आसान chapter करा दूँगा और इस बार जिन बच्चों के internal होंगे, प्लीज मुझे बताईएगा, अलग से folder अप्लेट करके आपको सबसे पहले मैं करवा के दे दूँगा चलिए सर, सबसे पहले देख लेते हैं सवाल में क्या कहता है सवाल में कहता है, the book of record of the आनन्द manufacturing company present of the following data for the month of August 2016 direct labor कहता है सर, 16,000 है और कहता है जो direct labor 16,000 है, that is 160% of factory overhead यानि सर, सबसे पहले हमारा क्या आता है, prime cost सबसे पहले क्या आता है, prime cost उसके बाद यहाँ पर WIP देख लें, है सर, WIP तो क्या आएगा हमारा, gross आएगा gross factory उसके बाद आएगा सर, net factory उसके बाद आएगा cost of production और उसके बाद आएगा cost of goods sold और last में दो step और रहेगे ना इसके बाद आएगा सर cost of sales और उसके बाद आएगा सर sales आजाएगा कहानी यहाँ पर खतम हो जाएगे, इसको भी फ़र मिटिंग में डाल देते हैं पहले ही चलिए सर क्या कहता है कुर्शन में direct labor कहता है तो सर्थ direct labor तो यहीं का part है है ना direct labor direct labor है हमारा 16,000 लेकिन कहने का अंदाज देखो कहता है भाईया direct labor 16 है bracket में कहता है यह जो direct labor है ना whatever amount factory में यानि जो factory overhead होगा जो factory overhead होगा उसका 160 परसेंट है यानि यहां पर अगर 100 रुपे हुआ ना तो यह 160 होगा यानि जो direct labor दे रखा वो बढ़ा के दे रखा है factory overhead से कितना 160 परसेंट तो निकालने का तरीका क्या रहेगा इसका very very simple हम factory overhead में अगर निकालते हैं तो factory overhead निकले का हमारा 16,000 है लेकिन 16,000 तो है नहीं तो यह 160% के बराबर है तो divided by 60 into में 100 करेंगे that is आपका आजाएगा यानि यह 10,000 रहा होगा तब जाके यह 16 बनेगा सर यह तो समझ में आ गया अगर यह होता 15,000 तो कैसे करते हैं तब भी मैं यही करता 15,000 और divided by 160 यानि जितने % के बराबर है उसे क्या करते हैं सर हम divide में कर लेते हैं यहां तक आपको बात clear हो जानी चाहिए पहले बताइए किसी को इसमें doubt 10,000 में समझ में आईए सर टूडे माई first class from which books you are giving question मैं book refer में हमेशा महिशवरी मित्तल मैंने first class में बताया जितने बच्चे जो हीन हो रहे हैं first class के अंदर मैं उन सभी बच्चों को कहना चाहूंगा कि प्लीज आप पिछली classes देखेंगे तो यह समझ में आ जाएगा और cost account की सबसे मजे की बात करूँ न तो कोई chapter आपस में link नहीं होता हर chapter की कहानी अपनी चलेगी इसके अंदर अगर जो बच्चा इस chapter जैसे आज end है वो लेगा sir कल तो आप दूसरा कराओगे तो हम कैसे करेंगे तो भाईया उससे कोई लेना ही देना नहीं है कोई link नहीं है किसी भी chapter का sir question and solution वाली pdf upload नहीं हुई है नहीं हुई है मैं देख लूँगा question वाली तो upload करी थी बाकी मैं भी देख लूँगा चलिए कुछ बच्चे book के लिए भी बोल रहे थे हैं तो वो भी ready हो जाएगा कल मिल जाएगा आपको sir इसके बाद क्या कहता है यहां तक कहता है cost of good sold अब मजे की बात देखो cost of good sold अच्छा इसका मतलब इसमें मुझे यह दे दिया यह दे दिया मुझे सीधा heading उठा के दे दिया ठीक है आगे कहता है inventory account show ठीक है ओक कहता है raw material 8000 opening और closing तो आपका opening stock 8000 और closing stock 8600 तो minus का हो गया minus 600 WIP यहां जाएगा opening stock WIP का कितने 8000 और minus closing WIP कितने 12000 minus 4 इसके बाद finished goods FG कहां आता है इसके बाद COGS तो निकलता है plus opening stock कितने 14000 बस put कर ना data देखो minus closing stock कितने 18000 तो सर यह आजाएगा 4000 negative का ठीक है ना इसके बाद यहां पे क्या कहता है सर other data given है कोई बाद नहीं selling and distribution कहता है कि selling expense 3400 रुपए है तो यहां एक cost of sales से पहले यानि cost of goods sold के बाद तो यहां पे selling expense लिख देते हैं कुछ बच्चों को नहीं दिख रहा कोई बात नहीं अभी मैं इसको adjust भी कर देता हूँ selling expense selling expense कितना है 34000 रुपए 3400 कोई बात नहीं 3400 इसको थोड़ा नीचे लेके जाया जाया selling expense के बाद क्या दे रखा है general and administrator expense admin expense कहा आता है net factory के बाद तो सीधा लिखने हैं यहाँ पर admin admin expense कितने रुपए admin expense 2600 रुपए तो यह पता है question कैसा है आपको format अगर याद है तो बस fill करते जाओ आपको कहानी समझ में आ जाएगा और answer भी समझ में आ जाएगा कि क्या होने वाला है ठीक है चलिए इसके बाद देखते हैं क्या कहता है sales for the month 75,000 रुपए ओके sales 75,000 रुपए लीजिये जी 75,000 रुपए ठीक है तो sir statement को अब हमें prepare करना है इसने बोला कि required statement showing cost of goods manufacturing मतलब कितने manufacturing हुआ है cost का यानि prime cost भी पूछ रहा है एक तरीके से हम नीचे से उपर चलेंगे ठीक है यह 56 है although मैं इसके बाद जाऊँगा तो इसको अगर मैं plus करूँ तो यह आएगा हमारे निकल के 56 और तीन कितने होते है 56 और तीन 59 400 और इन दोनों के बीच का difference अगर ले लिया जाए कितने आ जाएंगे एक तो profit तो निकाली लिया हमेने profit तो निकाल लिया हमेने correct अब आते हैं उपर चलिए sir नीचे से उपर जाते हैं यह आ गया अब इसकी बात करते हैं तो 56 में 4 जोड देंगे 60,000 मैं इसको नए मारकर नए कलर से लिख लेता हूँ ताकि आपको देखने में और समझने में असानी हो यह आ गया sir 60,000 अब और उपर जाएंगे तो यह आएगा तो यह प्लस में तो माइनस करेंगे तो क्या जाएगा 57,000 और उपर जाएंगे तो यहां पहुँचेंगे 4000 है तो 6400 और उपर जाएंगे तो यहां पहुँचेंगे 10,000 है 51,400 और उपर जाएंगे तो यहां पहुँच जाएंगे तो कितना आ जाएंगे तो यह है हमारा raw material purchase मैं कैसे लिखूँ इसको थोड़ा नीचे कर दिया ये हो गया हमारा क्या required prepare statement showing goods manufactured यानि raw material purchase 36 अगर बोलते हो goods manufacturing में कितना खर्चा है तो ये आ जाएगा सरी 5,400 लो जी हमारा ये statement बनके हो गया तयार अंसर वैसे दे रखा है आपकी किताब जिसने ले रखी होगी किताब में भी ये question है आप check कर सकते हैं मेरे कहले ये चौते ये पांच पे illustration के आसपास किताब में मिल जाएगा सर पिक में full screen show नहीं हो रहा ओके नाव देखिए चेक कर ये clear question मिला होनर्स के book में कौन से number पे है इधर होगा कोने की site होगा 160% लिखा होगा इस site देखो इस site ये ही तो नहीं है MN Arora book दोनों सेमी है लेकिन मैं महिश्वरी मित्तल को follow करूँ हूँ management में मैं MN Arora लेके चलता हूँ book में questions आगे पीछे हुए पड़े हैं 21 हाँ चल जाएगी मिल गया answer check कर लिए clear किसी को doubt sir content में as well है अच्छा content में content में solution डाल रखा है मैंने एक बार आप check करिए का तो मिल जाएगा definitely clear चले next चले sir अगला सवाल आता है सवाल number 10 बच्चों ने इसका भी demand किया है कि sir please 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 इसे भी करवा दे home work में तो चलिए ये बहुत important अरे ये बहुत important सवाल एक तरीके से देखे voice SMS के doubt मैं definitely आप सभी के लूँँगा आभी comment में लिखती है sir prime cost कैसे आया है बच्चे पूछने sir prime cost बताईए हमें okay prime cost देखे prime cost ग्यावन चार सो कैसे आया मैं यहाँ पर फिर से बना देता हूँ मैं कैसे चला उपर मेरी चढ़ने की गती को देखेगा मुझे ये given था मैंने इसमें ये plus किया तो मैं यहाँ पहुँच गया ये पता चल गया फिर मैंने इसमें ये minus किया तो यहाँ पहुँच गया फिर ये given था इसको plus किया तो यहाँ पहुँच गया फिर ये minus किया तो यहाँ पहुँच गया यानि very very simple जो चीज़े minus है वो मैं उपर जाते time पे plus करता गया और जो चीज़े plus है से माइनस करता गया और इस जगेपे में पहुंच गया और मैंने इसका आंसर दे दिया नेक्स सवाल करते हैं कम्प्यूटर से जोईन नहीं हो पा रहा है शायद आज इनेबल करना भूल गया हूँ मैं सवाल में क्या सिखाओगे चलिए सवाल नमबर 10 एक बार आप मुझे ये भी बता दिजिएगा जितने बच्चे लाइब में ये सारे कुश्चन मैंने थोड़ा colorful टाइप करा दिया है तो ये आपको clear visual रहता भी है या नहीं रहता क्योंकि पहले वाले white वाले थोड़े से बच्चे बोलते थे समझ में नहीं आ रहा है दिखने में दिक्कत थे तो आप एक पर बता दे comment में कि ये visual है या नहीं है sir manufacturing cost raw material purchase करते है हाँ बिल्कुल purchase को ही manufacturing cost basically क्या होता है prime cost को ही manufacturing cost कहते है चलिए sir क्या दे रखा है material use in manufacturing पचपन सो रुपए तो पहले heading लिख ले हम सबसे पहला heading prime cost अब देखते है sir gross लिखे net WIP तो है नहीं इसमें तो क्या जाएगा हमारा factory cost इसके बाद क्या जाता है sir cost of production इसके बाद क्या जाता है cost of goods sold इसके बाद क्या जाता है cost of sale और last का तो आपको पता ही है profit निकल जाना है last में तो आपको पता ही है कि profit निकल जाना है एक तो थोड़ा coloring का ना अब ठीक है चलिए सबसे पहले manufacturing cost manufacturing cost overhead क्योंकि यहां पर मैं जगे थोड़ा सा हो जाता है तो मैं लिख रहा हूं तो material use packing sir एक जगा और जा सकता है यह आपने बोल तो दिया packing selling के time पर भी तो हो सकता है ना तो दोनों जगा हो सकता है तो ऐसी दूबीदा के आपके साथ confusion है वो मेरे साथ भी है तो ऐसे situation मैं आपको note देना होता है we assume that that packing जो भी आपका material cost है वैसे packing use in packing material कह रहा है तो मैं factory का assumption लेके कर रहा हूं material use in selling material use in selling the product तो sir यह material use हुआ है packing में factory में डाल दिया material use manufacturing में यहां डाल दिया और selling में अलग से बता दिया अब दूबीदा खतम है ना selling and distribution तो sir selling and distribution की बात करें तो packing packing कितने रुपे सर एक सो पचास material use in factory अब फिर से कह रहा है तो sir factory में 75 material use in office admin expense कितने रुपे एक सो पच्चेस रुपे labor required in production production में labor required है तो यहां पर आएगा कितने रुपे का labor है एक हजार labor दो तरीके का बताया था एक productive एक unproductive तो production में है तो productive labor है तो यहां जाएगा labor required supervision of the management of the factory तो factory ओबर एड में आ जाएगा यह labor क्योंकि factory का supervision के लिए manager management के लिए 200 रुपे expense direct factory 500 रुपे direct expense है इसके बाद expense indirect factory overhead आ जाएगा कितने रुपे इसके बाद expense office एक सो इसके बाद depreciation office building कितने रुपे पिचहत्तर तीनसो पचास 75 factory का depreciation कितने 175 selling expense कितने रुपे तीनसो पचास freight on material यह direct है सर carriage या freight कहलो कितने 500 advertising कहां होगा कितने यह थोड़ा सा ना mix सा होगया इसको मैं थोड़ा colorful कर देता हूँ आपके लिए इसको कर देते हैं सर yellow इससे white रहने देते हैं बस इसको हटा देते हैं इसको कर देते हैं ठीक है तीना expense हो गया अब मुझे बस फटा फट से यहाँ पर क्या करना है टूटलिंग करना है बताईए पहले का टूटल 1075 200 175 बताईए 1550 तो factory overhead सर फेक्टरी ओवरेड देखना है तो working note नमबर 1 में जाईए आप 1550 फेक्टरी ओवरेड के बाद हमारा आ जाएगा admin admin expense admin overhead कितने आ जाएगे 500, 600 625 देखना है ओके, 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 ओके 375 देखना है तो जाएगे working note नमबर 3 cost of production के बीच में जो आता है यहाँ पे आता है हमारा opening stock that is zero closing stock that is zero अब आ जाता है यहाँ पे selling expense selling expense जो कि आया है 600 देखना है तो working note नमबर 2 में जाईए समझ में आया यह कैसे किया मैंने आप exam में ऐसे कर सकते हैं last वाली line के लिए assume that all product manufacturing are sold सब बेच दिया गया sold selling price obtained 25% on selling price कहता है कि भाईया हमने सारा बेच दिया पहले निकाल तो लोग कितना होता है तो यह check करते हैं तो 6,7,7,500 325 admin सही सही बताओ तो यह 6,7,500 और यह हो जाएगा 15,8,000 बताओ कितना होगा 8,050 यह बताओ क्या रहा एड्मिन 325 यह 325 है 325 यहां लिखा नहीं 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 है ठीक है अब इसको add कर लेंगे 8,000 में तो 83,25 इसको add कर लेंगे तो 83,50 और 6,89 अब बात कर लेते हैं sales की कहता है जी हमने जो भी sales किया है ना क्या यह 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 साथ अच्छा 9,050 तो यह हो जाएगा हमारा यह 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 केतना होगा 94 96 10,000 कहता है कि assume that production sale हो गया 25% of the selling price अब ध्यान देजिए यानि कहता है जो भी हमारा यहां पे होगा profit वो profit कितना होगा 25% किसका 25% होगा सर sales का 25% किसका होगा हमारा sales का लेकिन sales तो पता नहीं है ठीक है ना तो आपको दो तरीके हैं आप formula लगा लिजिए सीधा sales is equal to cost प्लस में profit sales नहीं पता x cost पता है आपको 10,000 और profit इसका 25% है तो x, y क्या जाएगा 4 इसको जब आप solve करेंगे तो 3x by is equal to 4000 divided by 3 कितने आ गया है point में आ गया कितना है point में 13,300 तो यह आ गया 13,333 और यह आ गया 33,333 का profit अगर यह कहता है ने on cost तो मैं इसी के ऊपर सीधा 25% एड कर लेता और बकाइदा ऐसे percentage के लिए table आपको पता होना चाहिए हलाकि मैं अगर मैं बताओं तो यहाँ पे 4 चीज़े आपको धियान में रखना होता है percentage के terms में के जो profit है वो sales पे है या फिर profit cost पे है इसको मैं एक बर करके दिखाता हूँ समझिएगा बात को यानि सर profit वाला जो पंगा है न इसमें क्या दिक्कत आता है मान लेते मैंने आपको दिया sales 100 रुपे और मैंने GP दे दिया आपको 10% और मैंने पूछा जी cost बताइए तो कैसे निकालोगे सर formula यही रहेगा sales is equal to cost plus में GP तो sales हमें पता है 100 रुपे cost नहीं पता सर यही तो निकालना है और GP पता है सर कितने पे 10% कुछ नहीं बोला यहां पे तो आप मानोगे 10% sales पे तो that is 10 तो बड़ी simple सी बात है इदर उदर करके आप जो भी करके आप निकालोगे क्या 90 रुपेज चेक है ना दूसरा case देखिए मैंने कहा sales 100 रुपेज और GP कहा मैंने on cost on cost 25% आप cost निकालिए तो सर यहां पे again formula जो put करेंगे क्या निकालेंगे sales is equal to cost plus GP sales पता है 100 रुपे cost नहीं पता x GP किस पे कहता है sir GP कहता है cost पे तो अब x का 25 यानि x by 4 इसको solve करेंगे तो 5 x by 4 is equal to 100 और x की value solve करेंगे तो आ जाएगा हमारा 80 रुपेज ठीक है यानि आप इन दोनों सवाल को पहले आप देखिए इन दोनों situation को देखिए एक बार तो मैंने ऐसा कुछ x vex वाली कहानी नहीं करा और एक बार मैंने x vex वाली कहानी कर लिया जैसे इसमें नहीं किया और इसमें मैंने करा है यहां पे sales दे रखा है sir इसको x let करके फटा फटा आप कर सकते है इसका shortcut भी बता देंगे अभी sir इसके बाद देखा जाए तो अगर मुझे cost मैं आपको दे दूं 100 रुपे और मैं GP कहूं on cost मान लो मैंने कहा 25% तो आप मुझे sales निकाल के बताइए क्या होगा तो जवाब आता है sir formula क्या लगेगा वही लगेगा ना भीया प्लस में GP sir sales पता है क्या नहीं पता cost पता है क्या पता है हमें cost 100 रुपे और GP किस पे है sir GP इसके उपर है तो सीधा 25 हो गया ना तो 125 आ गया हमारा अगले point को चौत्ता कीज देखे यह 4 point में ही सारा समझदारी होती है बच्चों के क्या समझ जाते है क्या करना है क्या नहीं करना है मान लो मैंने यहाँ पे cost दिया आपको और cost that is 100 और GP on sales दे दिया मैंने that is 20% sir आप निकाल लिए क्या sir sales निकाल लिए formula लगाओ क्या sales is equal to cost प्लस में GP sales पता है क्या नहीं पता cost पता है जी पता है GP किसकी बात कर रहा है sales पे तो x by 5 इधर solve करेंगे तो आप minus कर देंगे तो यहाँ जाएगा हमारा 4x by 4x by 5 पूरा solve करेंगे तो is equal to 100 x की value जब आप sort out करेंगे ना आप इसे आराम से घर पे जैसे की note करेंगे तो definitely check कर लीजेगा एक बार मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ यहाँ पे इसको करेंगे तो यहाँ आ जाएगा सर आपका x का value 75 पाइव रुपेस आ गिया अब गुमाफिरा के examiner के पास ना एक ही बाते हैं जो कि examiner पूसता है अच्छा 125 आ रहा है गुमाफिरा के examiner एक ही बात पूसता है अच्छा sale निकाला है न क्या पूसता है सर गुमाफिरा के examiner एक ही बात एक बात वो होता है यह मान लेते है cost यह मान लेते है sales cost के उपर अगर मैं बात करू percentage में निकाल के चल रहा हूँ cost के उपर अगर मैं 20% होगा तो sales पे होगा 16.66% that is 1 by 6 अगर मैं cost पे 25% की बात करूँ तो automatic इस पे बन जाएगा हमारा 20% इस पे अगर मैं आपका 33.333 that is 1 by 3 बात करूँ तो यहाँ पे होगा sir 25% अगर यहाँ पे मैं 50% की बात करूँ तो यहाँ पे होगा 33.33% that is 1 by 3 तो इनी percentage को पूछता है मालो आपको sales दे दी और direct sales पे पूछ ले तो कहानी में कोई दिक्कत नहीं है लेकिन cost दे दे और sales पे पूछ ले sales दे दे और cost पे पूछ ले निकालोगे 33 तो आप यहाँ पे answer देखोगे directly 33% हमारा यहाँ पे आ गया उस case में हमें इतना solve करने की जोरत नहीं है अगर यह समझ में आया है तो ठीक नहीं तो मैं detail वाला topic भी मैंने बता दिया कि ऐसे ऐसे कर सकते हैं बताइए किसी को doubt second case बता दो first case बता दो अब देख लिए एक बार मैंने पूरा बताया है फिर से देखिए sir percentage कैसे निकाली है यह percentage ना fix है मैंने पहले एक बार practice करके examiner ऐसे पूछेगा तो इसका ऐसे answer होगा वो मैंने लिख के याद कर लिया है तो ऐसे ही आपको याद कर लोगे तो थोड़ा calculation एजी हो जाएगा जैसे मुझे याद था वहाँ के 25 है तो 33 होगा लेकिन मैं direct 33 कहता तो आप पर रिशान हो जाते अब मैंने बता दिया 33 कर लो या फिर एक्सलेट करके कर लो हिना case to clear है आपका आई यूश आपका clear है तो आगे बढ़े हम clear sir clear है first और बांकी sir क्या रहें sir first और बांकी तुशार समझ में नहीं आए case to बता दो एक बार देखो case one case one में आप notice करिए ध्यान दीजिए क्या दे रखा है sales और यहां सिर्फ gp बोला है gross profit जब कुछ ना बोला हो तो मान लो sales पे है तो यह भी sales है और gp भी sales पे है तो सीधा आपको पता है कि 10% gp होगा और cost में से सीधा 90 आ जाएगा यह तो मैंने extra part कर रहा है आप directly भी निकाल सकते हो लेकिन second में देखिए sales है और gp किस पे कह रहा है cost तो ऐसे situation में cost को आपको x let करना पड़ेगा और जो gp कहता है यह किस के उपर depend करता है cost के उपर इसलिए मैंने इसके उपर cost पे निकाला x by 4 कैसे आया आप 25% जब निकालेगे ना x का x गुना में 25 बाई में 100 तो यह आप solve करेगे तो x by 4 ही आएगा इसके बाद third case में देखिए क्या है cost और यहाँ पे भी cost है तो directly 100 का 125 आ गया यहाँ पे cost है और gp किस पे है sales पे तो फिर let x करके हमने solve किया है और यह कुछ table बताया जो कि ऐसे sort out हो सकता है हमारा चाहे तो ओके sir question number 12 raw material direct wages factory overhead opening stock WIP तो है नहीं सबसे पहले क्या लिखे sir prime cost फिर क्या लिखे factory cost फिर क्या लिखे cost of production फिर क्या लिखे cost of goods sold और फिर लिखेंगे cost of sales और लास्ट में लिखेंगे sir sales इसको थोड़ा adjustment कर देते हैं चलिए raw material देता है तो यहां जाएगा हमारा raw material sir raw material छे हजार direct wages देता है पांच हजार factory overhead चौविस हजार चौविस सो opening stock FG यहां ध्यान दीजिए यह 200 kg है और 800 रुपे का है तो opening stock किसका FG का ठीक है 800 रुपे का और 200 kg तो अगर मैं opening stock का rate निकालूं तो sir rate क्या होगा rate होगा 800 divided by 200 यह नि 4 रुपे का हिसाब किताब बन रहा है ठीक है चलिए अभी तो लिख लेते है opening यहां यहीं पर आएगा ना आपका opening तो opening stock plus करते है amount दे रखा है हाला कि तो मेरे लिए बहुत अच्छी बात है जो कि मैं 800 रुपे लिखने जा रहा हूँ closing stock कहता है sir finish 400 kg है तो sir closing stock कितने है 400 kg लेकिन हमें यह नहीं पता कि यह कितने रुपे का है तो closing stock हमारा है sir 400 kg और 400 kg को देखें तो इसको multiply rate से करते तो हमारा मकसद कामियाब मतलब कि पता चल जाएगा हमें कहता है finish product हमने बेचे 20,000 रुपे का sold किया हमने 20,000 का लेकिन पता है कितना बेचे हमने sir 3000 kg यानि sir opening stock भी है closing stock भी है और यह भी सारी चीज़े है तो इसका मतलब sir मैंने बताया था sales unit is equal to opening stock plus में purchase यानि production कहले है मैं purchase लिख रहे है मैं प्लस में minus closing तो sir sales पता है sir 3000 opening पता है sir 200 production नहीं पता minus closing पता है sir 400 यहां से जब हम इसको solve करेंगे तो 200 minus यानि 20 800 kg क्या आजाएगा हमारा यहीं आएगा ना 2800 kg आजाएगा production 32 आएगा अच्छा 32 आजाएगा ओके plus हो जाएगा इदर आके ना तो 3200 आजाएगा sir यहां prime cost की बात करें तो prime cost 11,000 factory cost की बात करें तो 13,400 sir admin नहीं है क्या advertisement है profit desire 30% on sale बात का तम admin है नहीं लोग 13,400 तो यानि sir 13,400 आप 32 किलो जब आप बना रहे हो तो आपका खर्चा हो रहा है 13,000 तो आप बताईए एक किलो का कितना खर्चा आएगा तो आप कैसे निकालेंगे sir 13,400 डिवाइड़ बाई 3500 कितने आ रहे हैं बताईए 4.75 यह rate आए इससे multiply कर देंगे इसको तो यह आप हारा 800 तो यह रह जाए तो 1675 माइनस का और इसको तो यह 800 रिख देते हैं ठीक है यह आगे है कहानी यह थी इसमें अब आगे कहता है advertisement selling expense तो selling expense यहाँ जाएगा sir selling expense कितना है sir 1475 इनको जोड़िये घटाईए cost of sales आएगा जोड़िये घटाईए जो भी करना है 11,000 और नीचे कहता है profit sales पर 30% तो 30% कितना होगा profit और यह अगर आप जोड़ते भी हैं तो यह आएगा कितना हमारा 14,000 तेरा यह तो गड़बड हो गई प्लस किया आपने कहता है कि profit desire is 30% on sales 30% sales का मतलब sales 6,000 20,000 6,000 होना चाहिए तो यह 14 होना चाहिए कहीं गड़बड़ी करिया चेक करिया 6, 5, 11, 24, 13 13, 400 पर 800 हम प्लस कर देते हैं और माइनस कर देते हैं यह सही कर रहे नहीं यहां पर प्लस माइनस 800 प्लस करोगे 14 तो आई जाएगा रहे 800 प्लस करोगे तो 12,500 पैसे 14 आएगा ना उपर बार यह कितना आएगा 12 अब 14 आजाएगा आ तो किया ठीक है ना बन गया हिसाब तो जो उसने बोला था हलाकि प्रॉफिट निकालने को बोला गया था यह रेट ना किसी काम का नहीं था नहीं देता तब भी निकाल लेते हैं यह था हमारा सवाल नंबर 12 सी ओ जी एस 12,525 बच्चों ने बता दिया प्रॉफिट 6 के बिलकुल सही सर अगले सवाल पे चलिए यह भी करेंगे इसमें तो कोई डाउट नहीं है यह सिंपली फॉर्मेट वाला कुश्चन है इसमें कोई डाउट होना भी नहीं चाहिए फॉर्मेट वाला कुश्चन है आपका हो जाएगा यह और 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 अभी मैंने करा दिया 20% on cost price वाला सारी बाते करा दिया मेरे करें सेम कोईचन तो नहीं है अमाउट चेंज है तो पहला जो करा है हो जाएगा वो बस मेरा एक target रहे गया last यह कोईचन कराना ठीक है तो last कोईचन करते है चलिए सर सर ओपनिंग में 4 और क्लोजिंग में 4.18 ऐसा difference क्यों हाई difference आता है न पुराने टाइम पे लेवर 5 रुपे लिया करता था तो कल बनाया था लेवर ने 5 रुपे आज लेवर 6 रुपे के हिसाब से काम कर रहा है उसमें से क्लोजिंग स्टॉक में डिफरेंस आ जाता है चलिए सर क्या क्या है यहाँ पे stock है, raw material purchase है, manufacturing चलो WIP तो नहीं है सबसे पहला prime cost दूसरा factory cost तीसरा cost of production चौथ्था क्या होगा cost of goods sold पांचवा क्या होगा cost of sales और लास्ट sales जो हमने पहले ही सीख रखा है आप चप्टर देखेंगे, चप्टर इतना मुश्किल नहीं है यह मुश्किल बोलना बेकार है इस चप्टर को सबसे पहले क्या कहता है, पढ़ लेते हैं सवाल को कहता है, prepare a cost sheet show the total cost production and cost per unit अच्छा सर, यहाँ पे production भी बताना है, और cost per unit भी बताना है, कोई बात ने and goods manufactured by the company of the month July also find out the cost of sales cost of sales भी निकालना है, मतलब यह भी निकालना है, तो हम cost sheet में सारी उनकी जो भी उमीद होती है, जो भी question होता है सब पूरा कर देते हैं पहला कहता है, raw material एक अप्रेल को तो opening stock sir, raw material का opening कितने का तीन हजर, color change इसके बाद क्या कहता है, raw material purchase purchase कितने का 28,000 इसके बाद कहता है, raw material at the end minus closing stock कितने का 4,500, यह minus का हो जाएगा, है ना मैंने उपर नीचे कर दिया ऐसा कोई फरक नहीं पड़ता manufacturing wages यहीं आएगा इसको नीचे लेके आऊँ manufacturing wages कितने 30, अच्छा 7 इसके बाद depreciation on plant, कहाँ factory में तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ admin, आँ स्वेक्ट्री ओवरहेड यहाँ working note बना लेते हैं factory ओवरहेड depreciation पहला पार्ट सर कितने रुपए हैं 1500 loss on sale of plant plant के उपर हमारा क्या हुआ है loss हुआ है, तो सर यहाँ पे दो तरीके के loss हो सकते हैं, यह हो सकता है इसको abnormal loss मानिए यह मानिए normal loss तो जो भी हमारा loss होगा plant पे, अगर यह abnormal हुआ, तो यह cost sheet का पार्टी नहीं होता हमारा, ठीक है न, यह हमारा financial का खर्चा होता है और P&L का पार्ट माना जाता है, लेकिन यहाँ पे आप ऐसा भी मान सकते हो, कि अगर यह normally होता रहता है इस तरीके का, तो यहाँ add on कर सकते ह मैं अभी इस पे star बना देता हूँ, बाद में थोड़ा और detail में बात करेंगे, factory rent, rent कितने है, तीन हजार, office rent, तो admin, rent कितना है, पान सो, journal expense, कहाँ जाएगा, कुछ नहीं पता, मैंने यहाँ डाल दिया, discount on sales, selling and distribution, कितने, advertisement expense, कितने, income tax हमारा finance का part होता है, इसको नहीं लेंगे, ignore करेंगे इसको, the number of unit produce July में 3,000 unit किया है, तो एक बार मैं फिर से finance के खर्चे आपको याद दिला दने चाहता हूँ, कि हमने किये थे यह, सर कहां किया था यह, यह रहा, नहीं, बारा पे भी है, यह, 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 हहां से, देखिए, यहां पे बताए था, purely financial income है, income की बात कर रहा है है तो, हम खर्चे पे अभी, और एक यह था, abnormal gain और loss, loss और gain on sale of fixed assets बात आ गई ने वो plant and machinery बेचा था loss on sale of fixed assets और loss to business property on account theft, fire, occur यह कौन सा होता है? abnormal gain होगा या abnormal loss होगा तो इसके अंदर आपका abnormal loss और abnormal gain यहाँ पे purely financial income था और यह था हमारा सर पूरा का पूरा खर्चा जिसमें income tax भी आया हुआ था item exclude from cost account मतलब cost account करते time पे इन item को हम देखेंगे ही नहीं यह पढ़ा था हमने, सर्फ किस-किस item को नहीं देखेंगे, जैसे कि आपका appropriation of sinking fund, dividend paid tax and income income के उपर tax, profit तो tax आ गया, क्या कह रहा है यहाँ पे उसे देखा ही नहीं जाएगा, और किसे नहीं देखेंगे, transfer, general reserve access provision, amount written of as a goodwill, आपका charitable donation loss on sale of investment building and etc, आपका expense on transfer of the company office, और क्या था interest on bank loan, mortgage extra और यह सारे खर्चें हैं जिसको नहीं लिया जाएगा, साथ के साथ यह भी ऐसे वही income है, उसी का part चल रहा है जिसको ignore करना है तो सार यह भी वही चल रहा है, जिसको क्या करना है ignore करके चलना है, तो हमारे सवाल के अंदर, मैं अगर आपसे पूछूँ जो हम सवाल कर रहे थे यह रहा हमारा सवाल तो इसके अंदर दो बाते आई, एक आया loss on sale of plant and machinery क्योंकि यह abnormal loss है, तो इसलिए हम इसको क्या कर देंगे, ignore कर देंगे, यह purely finance का है दूसरा इसके बीच में एक क्या डाल दिया उन्होंने income, यह भी हम ignore करके चलेंगे, क्योंकि यह किसका खर्चा है finance का खर्चा है, यहां तक clear आ रही है बाते आपको समझ में चलिए सर, सब कुछ लिख लिए हमने, अब लिखते हैं अब लिखते हैं, अभी एक काम तो बाकी है में, सर फैक्टरी ओवरहेड, फैक्टरी ओवरहेड बताईए पैंतालिस सो इसके बाद, फैक्टरी के बाद क्या आएगा सर, एडमिन एडमिन कितने हैं, 900 रुपए इसके बाद क्या आएगा सर, प्लस, माइनस ठीक है, तो प्लस, माइनस देख लेंगे अभी क्या करना है अब नीचे वाली लाइन भी पढ़ लेंगे, सेलिंग एक्स्पेंस को लिखी देते हैं 33, और 4, 37, 38, 38, अब कहानी यहां पढ़ते हैं कहता है, the stock of finished goods was 200 and 400 unit यानि सर, finished goods का जो stock है न, 200 है और 400 है 200 और 400, on 17 and 31, तो यह वाला जो दे रखा है, opening है और यह दे रखा है, closing है respectfully, the total cost of unit had on, जो एक साथ को था न, उसकी कीमत कितनी थी? all the had been sold during the year, and all these had been sold, बाकी जो बचिया उसे बेच दिया, कहने का मतलब यह है तो सर, opening stock का तो पता ही हमें, कितने हैं, लेकिन सर, closing stock का नहीं पता, तो production और सबसे पहले हमें निकालना पड़ेगा, again, वही कहानी, production unit, क्योंकि यहां पर हमें opening stock पता है, closing पता है, और sales पता है, देखे, कहता है कि कितने हजार number बेचे, तो यहां production पता चलेगा, समझ रहे हो? तो यहां क्या होगा हमारा, sales, is equal to opening stock, plus production, और minus closing stock, तो sales हमें पता है, 3000, opening stock पता है, 200, production X है और यह 400, तो कहानी वही आ गई, यहां पर 32, है ना, 32, तो कहानी वही आ गई, 32,000 रुपे हमारा निकल गया क्या सर, production, अब 32,000 यूनिट का खर्चा आ रहे है, हमारा 38,900, बता यह क्या आ रहे है, 12.16, 12.16 ले लो, कहानी खतम करो, तो अब यहां पर जो आएगा ना, closing stock, वो आएगा 400 इंटू में 12.16, अब पूरा multiply कर लो उसे, बताओ क्या बनता है, 48,62 कर लेते हैं, अब इसे करिये एट, 36, अब इसको भी प्लस कर दीजे, यह cost of sales आ गया, यही पूछा था, also find cost of sales, 45, कितने, इसमें दो note लेंगे, note number one, कि जो plant पे हमारा loss हुआ था, taken as abnormal, loss not considered in the cost sheet, note number two, income tax हमारा finance का खर्चा है, इसलिए यहां पे नहीं लिए आगे, इसका answer अगर उसे आप normally मानते हो, नो plant का, तो वहाँ पे देखो answer क्या बदलाव होगा, बदलाव यह होगा, जो 38,900 है न, यह 38,900 में यहां पे और हमारा यह खर्चा जो था, कितने का, 300 का जुड़ जाएगा, तो 38,900 और 300, कितने हो जाएगे 49,200, और इसको divide करना पड़ेगा 32, तो rate क्या है बताओ, 25, 12.25, तो ऐसे situation में 12.25 से इसको multiply कर देंगे हम, और फिर यहां जो आएगा, वो कहानी कुछ और आएगा, 25 से बिल्कुल exact number आजाएगा, तो हमें number पे नहीं जाना, जो हमने किया, उसको क्या डाल दिया, हमने note डाल दिया, question में कहता है था, cost sheet बनाईए, आपका production cost per unit goods manufacturing by the company month July, तो पर unit भी निकालना है, तो जो manufacturing किया है, तो यही मैंने निकाल तो दिया, पर unit क्या था ये, manufacturing का, 12.16 भी हो सकता है, 12.25 भी हो सकता है, depend on कि आप उस 300 को क्या मानते है, 3000 unit production की है, बच्चे कहने सर, production की unit 3000 unit है, मैंने गलत पढ़ लिया, number, अरे, गड़बर करवा दिया, सब गलत, दुबारा करते हैं अब, सर, production दे रखा है, तो sales unit नहीं पता था, तो production कितने unit है, 3000, अब, sales तो बैसे भी नहीं निकलना, production 3000 unit दे रखा है, cost कितना आ रहा है हमारा, 38, 900 divided by 3000, अब निकालो cost क्या है, एक cost यह आएगा, क्या है, 12.9, 96, और एक cost यह भी आ सकता है, 49, 200, वैसे यह होगा नहीं, 3000, क्या है यह, 0,6, यह, तो assumption के उपर है, मैं 12.96 ले रहा हूँ, ठीक है, 12.96, सब को काटो अब, तो यह होगा, सर, 400, इन्टू 12.96, अब बताईए, 85, अब बताईए, 36, 515, अब यह कुछ बताईए, 37, 400, अब यह बिल्कुटी, ठीक है, पर यूनिट कॉस्ट पूछा है, क्या है हमारा, सर, यह है, दो question क्या पूछता है, cost sheet बनाईए, production, cost per unit goods, manufactured by the company, और last में बोलता है, cost sheet, तो सारी चीज़े निकाल दियो, जो examiner को चाहिए होगा, वो लिख देंगे, लेकिन आप exam में ना, एक को सी सौर करेंगे, कि जैसे जो जो पूछा हुआ है, जैसे बोलता है कि total cost of production, total cost of production, तो नीचे एकना answer भी लिख दीज़ेगा, यह पूरा solve करने के बाद, answer, total cost of production, जो आगया हमारा, जैसे कि आगया, 38, 900, उसके बाद बोला कि cost per unit, CPU, आगया 12.96, वो इस way में बताया है, इसमें marks कटने के chances आपके ना के बरावर होते हैं, नोट देना जरूरी है आपको, clear, हमें कैसे पता चलेगा, कि normal है कि abnormal है, जितने भी fixed assets के losses होते हैं, वो सारा abnormal ही माना जाता है, clear, चलिए सर्थ, इसके बाद हमारा सवाल था, ये 15 और एक ये सवाल था, ये भी हो जाएगा, तो लगबग हमारा ये chapter होता है, मेरी तरफ से खतम, आपके book के अंदर सवाल दे रखे हैं, book के सवाल के position practice कर सकते हैं, बाकि मैंने जो सवाल मैंने दिये थे, इसके solution भी दे दिये, आपको, और तरिफ हेडिंग हेडिंग, इससे नए वाले और पुराने वाले में मैं comparison कर दूँँगा, बात ही खतम हो जाएगी, जाले, जाले, मैं पहले ओल्ड वाला बता देता हूँ, और फिर नीव वाला भी बता दूँगा, क्या changes है, आप बोले के minor changes है, सबसे पहले material था, plus opening stock, minus closing stock, और यह किसका raw material का, और plus direct expense, यह करते थे ना हम, याद है या भूल गए, और इन सभी को करने के बाद, हमें एक result मिलता था, और इसको नाम देते थे, prime cost, सर, नई वाले में क्या change है, नई वाले में, same, कोई फरक नहीं, जहां फरक आएगा मैं बता दूँगा, नया ना costing standard है, costing standard 4, जिसे CAS के नाम से दे देते हैं, costing accounting standard 4, तो examiner बोलेगा, के costing standard 4 के हिसाब से बनाओ, जो अब नहीं वाला बताऊंगा, अब गया से बनाना, और बोलेगा, कुछ नहीं बोलेगा, तो आपकी मर्जी है, इसके बाद क्या होता था हमारा, factory cost, या फिर overhead कहलो, यही था ना, और यहां पर क्या आता था फिर हमारा, gross factory, यहीं पर changes आया है, नहीं वाले method में, क्या changes आया, इन्होंने लिखा factory, overhead, और यहीं पर plus कर दिया, WIP, opening, और माइनस कर दिया, WIP, closing, और साथ के साथ, admin, admin expense भी यहीं पर कर दिया, उन्होंने, सर कौन सा admin expense, जो की production से related है, production से, और normal वही जो की करते थे, admin, यहां पर क्या था, gross factory के बाद, plus करते थे, WIP, और माइनस करते थे, WIP, इसको करने के बाद, हमारा क्या आता था सर, आता था हमारा, net factory cost है न, net factory, लेकिन यहां पर net factory और gross factory वाला चकर खदम, उसके बाद क्या करते थे, admin, admin, admin करने के बाद, क्या आता था सर हमारा, cost, of production, तो यही सारी बाते, जो हम अलग-अलग heading में करते थे, हमने क्या कर दिया, जोड दिया, तो अब जो हमारा अगला heading आएगा, बस यही बदलाब है, और कुछ नहीं बदलाब है, नए और पुराने में, यानि बीच के दो heading हटा दिये, काफी बच्चे परिशान हो रहे थे, इसलिए मैं बता रहा हूँ सिर्फ आपको, ठीक है, और कुछ नए खर्चे, नए नए नाम के incorporate हो गए, जैसे cost control, experimental expense, तीन-चार खर्चे नए नए हैं, जो कि law में लिखा हुआ है, उस खर्चों का मैं नाम अभी लिख दूँगा, बस वो ध्यान रखना है कि भाईया, वो यहीं से related है, बस, इसके बाद यहां तक अगर आप देखो ना, comparison करो, तो यही changes है, इसके बाद अगर मैं जाओ, साहिद किसी बच्चे ने मेरे को ना, format भी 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 जाता है, मैंने format देखा भी नहीं क्या है, एक बर दुबारा भीज देना क्या है, नई cost sheet में, उसको भी analysis कर लेंगे, बिल्कुल बता देंगे material वाले, अभी cost sheet वाले बच्चों का ले लेते हैं, इसके बाद क्या आता था है, यहां पर plus, opening stock minus, same यहां, plus, opening stock minus, मैं तो कहूंगा आसान हो गया यह, क्योंकि बीच में बहुत ज़्यादा खिच्पिस था, वो एक step भट गया हमारा, ठीक है न? और यहां पर क्या आता था, cost of goods sold है न? same अब भी रहेगा, यहां पर भी यही आएगा, इसको minus plus करने के बाद, मैं बहुत roughly समझा रहा हूँ आपको, cost of goods sold, roughly समझा रहा हूँ, देखिए लेकिन बस, जिस बच्चे ने cost sheet करा होगा, इसको लगे है कोई फरक नहीं पड़ा, आज वाली वीडियो देखके, सारे question कर मारेगा इसी method से, तो कोई फरक ही नहीं पड़ेगा उसे, ठीक है, चलिए, अब इसके बाद क्या आता था हमारा selling, और अब यहां भी selling, कोई फरक नहीं सर, selling, बस यहां पर अगर sales, admin expense अगर sales related है, तो पहले भी नीची आता था, वैसे कोई फरक नहीं है, selling यहां पर भी आजाएगा, उसके बाद क्या आएगा, cost of sales, और यहां भी क्या आजाएगा, cost of sales, बस, कुछ एक खर्चे जो नए इंटेड्यूस में हैं, उसको लिख देते हैं, आपके किताब में कुछ एक नए खर्चे दे रखें, वो लिख देते हैं, क्या नए खर्चे हैं भाई साब, हाँ, उसके अंदर जो नए वाला 10 यर इसलिए hold पे गया, क्योंकि सारे answer change होगी न, आप नए method से करके डाल रहा हूं, उसमें पुराने वाला हटा ही रहा हूं मैं, जंजट खतम, क्या क्या कॉस्ट जो है आपको ध्यान रखना जो यहां आएगा, एक है आपका quality control cost, इसके बाद एक है research and development, इसके बाद बस, और एकाद कॉस्ट और हो सकता है, experimental cost, वो तो पहले भी था, ये तीन खर्चे नए देखने को मिलेंगे आपके पेपर में, जो बच्चे हैं, जिनके पास last year का question paper था, वी कॉम ओनर्स में, उसमें नए cost के हिसाब से ही आया था, उसका solution आपको बिल जाएगा, जिस बच्चे के पास नहीं है, question paper है, तो solution मैं कल upload करवा दूँगा, जिससे आप अपने answer को, नए वाले paper के solution से match कर सकते हो, हाँ, बिल्कुल relating, देखो, यहाँ पर production से यहाँ पर है, और package से related यहाँ डाल दिया उन्होंने, कहता है कि admin expense, जो यहाँ लिखा है न, admin expense, जो production से related है यहाँ, पहले भी production से related है आता था, अगर मैं कहूँ के for example salary, salary एक admin expense, अगर मैं salary बोलू, to salesman का, तब भी यहाँ आता था, और अब sales, अगर बोलता था, सरिफ salary, तब आप admin में डालते हैं, तो बात होई है, बस book के अंदर क्या करा, उसको define कर दिया, कि related to production, और related to selling and distribution, ठीक है? नहीं भाई, material की अभी दो class और होगी, चिंता मत करो, material की नहीं है, जिन बच्चों का भी internal exam है, उनके internal exam में help करेगा, कब है internal exam है, आपका मेरे खाल, परसो बता रहे हैं बच्चे, कब है आपका हो गया? अच्छा, तो अभी बताएं नहीं कब है, कुछ, कल से college start होगा, हाँ तो internal हो जाएगा, जिनका भी हो जाएगा, बढ़िया करके आ जाएंगे, वो पटा-पट, बाकी chapter कर रखें, overhead में एक बच्चा कह रहा था कि, overhead के अंदर ठीक है, overhead को ठीक करा रखा है, overhead को दो पार्ट में बाटा हुआ है, मैंने machine hour rate, overhead distribution, एक labor में doubt था, वो भी अलग से दिलवा दिया है, सर, कौन से doubt लेने हैं आपके दिपिका, मैंने तो questions सारे ही कर दिये थे, last class वाएं, next chapter अभी material चलेगा, leafo, vipo है, उसके अंदर कुछ advanced questions भी करवाऊँगा मैं, फिर उसके बाद खतम होगा, वो chapter देन हम process करेंगे, cost sheet का question 5, वो तो आप करके भेज़ दो दिपिका मुझे, या solution मैं put कर देता हूँ उसमें, तो आज की class में, much more नहीं लेने वाला था, सिर्फ आपको इतना बताना था, major part जो आपके exam से related है, वो आपको एला था, प्रॉबाँ होगा दो आपको आपको bienवा होगा मैं की डिंटात catching थया होगा, हाँ बिल्कुल तो सर आज सबसे पहले एक एक करके चेप्टर करते जाएंगे और आगे बढ़ते जाएंगे जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा हुआ लाइक के कॉस्षीट नहीं करा उनके लिए भी आज की क्लास बहुत बेनिफेशल होगा रिवीजन का मतलब मैं विल्कुल फास्ट में ही लेके चलूँगा अराम से हम कंसप्ट वाइस समझ लेंगे और एक सवाल भी कर लेंगे उस पर ठीक है ना तो काफि सारे स्टूडेंट का कहना था सर कॉस्षीट में नए फॉर्मेट की बात करो सर निव फॉर्मेट की तो आज निव फॉर्मेट की ही बात करेंगे और बहुत सारे चीजे भी डिस्कस करने वाले हैं क्योंकि टैनियर से भी काफी सारे बच्चों ने कुश्चन पूछा मैंने एक ही जवाब दिया कि मैं इसको क्लास के अंदर ही कवर करूँगा हालाकि आज मुझे कॉर्परेट की क्लास रखनी थी लेकिन मैंने सोचा पहले कॉस्ट का एक फटा फट से रेपिड मतलब के क्लासेस लेके और उसके साथ करेंगे तो चलिए कॉस्ट शीट सर इसको कॉस्ट और ना सिंगल आउटपुट भी कहते हैं अभी आपको समझ में आएगा सर कॉस्ट शीट मतलब जो कोस्टन से देख रहे हैं कुछ बच्चे सोच रहे हैं वो कॉस्टीट का लेकिन किसी और चप्टर का है तो अभी आपको समझ में आ जाएगा देखें अगर हम कॉस्टीट की बात करें न तो बहुत सिंपल से माइने में इनके हम कुछ टुकड़े कर लेते हैं अगर हम कॉस्टीट की बात करें तो क्या-क्या चीजे पहले आता है एक बार वो हम देख लेते हैं कि सबसे पहले हेडिंग हाँ थोड़ा बहुत आपको कॉस्टिंग की नॉलेज होनी जरूरी है जैसे सबसे पहले हेडिंग न हम कुछ चीजों को एड लेस करके हेडिंग और मैं किसी बच्चे का भी डाउट फिलहाल लाइव वाले बच्चों का भी मतलब नहीं देखूंगा मैं पहले अपना कॉंसप्ट करा लो फिर आपके डाउट ले लेंगे और प्राइम कॉस्ट के अंदर कुछ चीजे एड लेस करने के बाद हमें जो रेजल्ट मिलता है हेडिंग हेडिंग पहले समझ लेते हैं चलाओ यह भी देख लेते हैं सर्ट होता यहाँ पर प्लिध और op यृप कि प्वेक ट्री ओवर्ठ अभी और इसके बाद कोई कुशिय्टन रुखने वाला है नहीं आरफा यानि सर अगर हम बात करें यहां से यहां तक जाने के लिए आपको factory overhead एड़ करके जाया जा सकता है इसके बाद हमारा आ जाता है सर net factory cost net factory cost और इसी को हम work cost भी कहते है work cost इसी को हम work cost भी कहते है सर यहां से यहां तक का सफर के बीच का जो difference होता है वो सिर्फ मातर एक होता है WIP क्या करना नहीं करना format में देखेंगे और सवाल भी देख लेंगे इसके बाद हमारा इससे आगे हम निकलते हैं अब यहां पर आ जाता है एक पंगा यहां पर दो चीज़े आ सकती है नए format में क्या कहता है कि यहां से यहां तक जाने के लिए आपको क्या करना है नए format वाला कहता है कि यहां से यहां तक आप निकालिए cost of production यानि सर फेक्टरी कॉस्ट के बाद हमारा फेक्टरी कॉस्ट ही एक तरीके से cost of production बन जाता है मैं इसको समझाओंगा अभी clear करूँगा तो इसका मतलब सर यहां से यहां पर जो बीच में दूरी जो होता है ने वो होता है admin expense सर यह admin expense को type wise बांट दिया गया अब यह दो तरीके के admin expense हो सकते है related to related to production और दूसरा हो सकता है related to sales कि दो तरीके के होते हैं यह admin का मतलब office के खर्चे जो आफिस वगरे की सेलरी वगरे होती है तो अगर हम बात करें related to अगर related to production है तो तो यह आएगा तब तो यह इस जगह पर आएगा अगर related to sales है तो नहीं आएगा यानि सर्फ net factory cost और cost of production पुराने वाले format जिन बच्चों ने किया हुआ है वहाँ तो admin का खर्चा किसी यहां के बात देखा जाए तो हमारा अगला जो आता है यहां पर next point जो निकल के आता है यानि यहां से यहां जाते हैं तो हमारा निकलता है cost और गुड्स और जिन्होंने कर रखा होगा उनको तो बहुत बढ़िया से समझ में आ रहा होगा जिन्होंने नहीं कर रखा को वो focus करिए का मेरी कोसिस रहेगी कि सभी बच्चों को समझ में आ जाए और एक्जाम में जो लास्ट टाइम पे questions आया था वो भी आज हम cover कर लेंगे simple सी बात है यानि past year का paper मैं पूरा करा दूँगा चप्टर के साथ साथ तो सर इसके बीच का फासला क्या था कौन बताएगा इसके बीच का फासला क्या था क्या था सर F G है ना इसके बाद finally इसके अंदर हम क्या करते थे लास्ट में हम एक काम बस और रह जाता था that is हम क्या करते थे यहां पे यहां पे हम डालते थे क्या जो cost of cost of sales cost of sales हुआ करता था सर cost of sales और यहां से यहां का फासले में क्या है difference बीच में कि बताओ यहां होता था selling कि एड डिस्ट्रिब्यूशन कि और सर सेलिंग और डिस्ट्रिब्यूशन की अगर मैं बात करूँ न अगर admin expense related to sales हुआ तो वो पता यहां ना पहुंच के कहां पहुंच जाएगा बस इतना फरक है नए cost rate में जो आप देखते हैं आप बहुत बच्चों ने पूछा भी सर नए वाला format करें यह पुराने वाला तो मैं उसका भी logic बताऊंगा लास्ट में किस से पूछ रहा है वैसे नए वाला ही format आपका 99% मान के चलिए चांसे से और पंदरा नंबर का एक सवाल आएगा बहुत आसान सा सवाल आएगा रिकन्स क्यूंकि नए वाला format लास्ट ये इंटर्ड्यूस किया गया है तो आ रहा है यह तो यह स्टेप है सबसे पहले प्राइम कॉस्ट और यह सारी अब हम एक बार फॉर्मेंट डिसकस कर कर लेते हैं कि सर प्राइम कोस्ट निकालने के लिए किन बातों का ध्यान रखना है सारे पॉइंट पे डिसकस करेंगे ध्यान से सुनिएगा लंबी क्लास हो जाए मुझे फरक नहीं पड़ता लेकिन पूरा अच्छे से रिवाइस होना चाहिए चलिए सर मैंने पूरा कि कॉछन नहीं है जो कि रुख चाएगा सारे कॉछन कर पाएगा है कि सबसे पहले हमारा कॉषकण का अगर हम पॉर्मिट की बात करें तो क्या कहता है तो सबसे पहले रंटर कर दो novapर यह तो आपको पहलेसे पता थह चीज़ो वैसे ही चोपता दूंगा मैं ज्यादा इ यह तो आपको पहले से पता था जो पहले से पता था वह चीज़ वैसे ही छोड़ दूँगा मैं ज्यादा इस पर डिसकस नहीं करूंगा जो नियू आ गया थोड़ा बहुत उसके बाद इसमें डबलू आईपी एड करते थे क्लोजिंग और इसी पार्ट को हम बोलते हैं राव माटीरियल कंज्यूम इसी पार्ट को बोला जाता है राव माटीरियल कंज्यूम इस बात का ध्यान रखिए गा चलिए सब अब इसके अंदर क्या कर देते हैं कैरीज इनवर्ड एड कर देते हैं अब यहां पर ध्यान रखि और less cost abnormal loss of raw material, दो चीजों को less किया जाता है, कई बार बोला जाता है, sale of scrap, तो सवाल में ये नहीं बताता कि ये किस से related है, अब दो चीजे से होता है, एक हमारा raw material होता है, अब अगर हम raw material की बात करें, यानि जो ये वाला stock है न, इसमें से अगर stock हमारा scrap हुआ है, scrap का मतलब नुकसान होके उसे बेच दिया है, तो पैसे तो recover हो गए न, तो इसमें से हुआ है तो वो यहां से minus हो जाएगा, और दूसरा abnormal, abnormal का मतलब मान लो आप raw material खरीद के लाए, 1000 रुपे का, आप raw material खरीद के क इतने का लाए, 1000 का, और यह सारा अचानक से destroyed हो गया, और destroyed हो गया, मान लेते हैं, इसमें से 80% stock, यानि 800 का destroyed हो गया, तो generally ऐसा कभी भी नहीं हो था, कि इतना सारा stock लाए, और सारा का सारा destroyed हो जाए, तो ऐसे losses कौन से loss होंगे, abnormal, अब इस loss को मान लेते हैं, 1000 रुपे का खरी की हमारा abnormal loss था, तो कहा गया cost of abnormal loss raw material, तो अब हमारा जो भी cost होगा, देखो यहां पर इसको भी scrap हमने बेचा है, और एक यहां पर भी है, ध्यान दीजिए का मैं दुबारा इसको और explain करना चाहूंगा, कई बार सवाल examiner कुछ भी घुमा सकता है, तो जो हमारा abnormal loss होगा, अग abnormal loss की बात करें, तो मान लेते हैं, 2000 रुपे का abnormal loss था, इसको 300 में बेच दिया, तो आप ध्यान रखिएगा, जितने का abnormal loss बेचा गया, उसका कोई treatment नहीं हो था cost sheet में, abnormal loss जितने का हुआ है, वही minus होगा, यानि यहां पर कितना minus हो जाएगा, 2000, समझे, अब normal scrap अगर बिखता ह है, तो sale of scrap, वह यहां minus हो जाएगा, clear, तो मेरे हिसाब से आपको clear हो गया होगा, यहां पर दो नहीं बाते आपने देखी, कि सर, scrap raw material वाला यहां पर आएगा, और दूसरे वाला जो भी होगा, जहां जाना होगा, वहां चला जाएगा, इसके बाद हमारे कुछ direct expenses हैं, जो कि direct expenses कौन से होते हैं, जो कि सीधा सीधा हमारा directly relate होता है production से, वो question में साफ साफ कहेगा, जैसे wages और salary यहीं पर आएगा, alliances and incentive यह new word है, alliances आपने तीसरे semester में पढ़ा है, salary, अब alliances का मतलब आपको पता होगा कि salary के अंदर जितने भी perquisits होते हैं, salary के जितने भी हम extra benefit देते हैं, व overtime, अगर कोई overtime दिया जा रहे हैं, तो यह bonus भी यहीं आएगा, employee contribution to PPF ESI यहीं आएगा, other benefit कुछ भी दिया जा रहे हैं, तो यहां पर आजाएगा, यानि सीधी सी बात है, जो wages आपका production से related है, उस wages employee को किसी भी परकार का benefit मिले, वो सीधा कहां चला जाएगा, हमारे prime cost का part, इ वो चीजे मैं नहीं नहीं चीजे हैं ना, वो चीजे मैं यहां पर करता जाओंगा, so that आपको पता चल जाओ, star mark कर दूँगा, कि यह पहले हमने discuss नहीं किया थो, और ऐसा point सवाल में पूछा जा सकता है, that is, एक yellow star लगा दिया, एक yellow star लगा दिया, ठीक है, इसके अंदर यह यहां बच्चे के पास आजाए, तो वो परिशान हो सकता है, और एक यह आजाए, तो बच्चा परिशान हो सकता है, लेकिन सर अगर सिर्फ बोले, allowances and incentive और बताए ना, कि direct है कि indirect, तो आपके उपर पूरा depend करता है, और जब कुछ ना बताए, तो हमेसा indirect मे ले लेना, और इ प्रोड़क्टिव बेजिस, ठीक है, चलिए सब, direct expense कौन-कौन से हो सकते हैं, ध्यान से देख लिजेगा, एक है हमारा power and fuel and stream, आपका royalty paid payable production से related, अगर कोई royalty paid कर रहे है, higher charges paid hiring specific equipment के लिए, fee technical assistant know-how, मतलब आप directly किसी technical को ले के आ रहे हैं, और क्या हो सकता है, important important underline कर दूआ, service specific design developing के लिए, आपने drawing के लिए बुलाए है, जो direct related है, consumable material, यह कि यह सवाल आता है, और एक आता है, job charging paid job worker, एक ही आ जाता है, एक estimating भी आता है, जो कि यहां नहीं लिख पाया है, मैं, estimating, तो यह सारा direct है, इन सभी को करने के बाद हमारा क्या निकल के आता है, prime cost, और prime cost का एक सुंदर सा और नाम है, बताइए क्या नाम है, इसको prime cost को हम क्या कहते हैं, direct cost भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि examiner बदल देते हैं, word, तो यहां तक हमारा यह है, तो आप observe कर आपको पदा चलने वाली थी, क्यालिये सर, अब factory overhead में आ जाते हैं, factory overhead में, consumable store and spares, यहां पर आ जाएगा, देखो यहां पर consumable material था पहले वाले में, यहां पर store and spares, इंस बातों का ध्यान रखिएगा, अब जितने भी depreciation है, जो factory से related है, सारा आ जाएगा, depreciation, plant and machinery, आपका lease का rent आ जाएगा, यहां पर, repair करा, maintenance करा, plant and machinery, factory, building का यहीं पर आएगा, indirect employee cost, मतलब वो employee, जो की production से related नहीं है, with production activity, related to, with production activity, indirect cost, related to, with production activity, चलिए, चलिए, बच्चे बोल रहे हैं, सर, stock तो इसके बाद minus होता है, अभी जो कराया जा रहा है, वो देखिए, पहले पुराने format में, दोनों जगए हो सकता है, तो इसको explain नहीं है, आपको इसको सुनना है, ध्यान से, फिर हम doubt लेंगे, अब insurance हो गया, plant and machinery, इसका ध्यान रखिएगा, बा सर, अगर कोई scrap होता है, हमारा indirect, जैसे कि यहां पर भी देखो raw material वगरा यूज किया है, तो यहां से भी हम scrap को क्या करेंगे, minus कर देंगे, अब इसके बाद जो निकल के आएगा, उसको आपको gross factory cost कह देते हैं, या फिर हम क्या कह देते हैं, gross factory cost के अलावा, हम क्या कह सकते है सर, यहां पर, साहब यहां पर कह सकते हैं हम, factory cost, यह तो आपको अच्छे से पता है, यह दोन चीजे हैं, इसमें बस opening WIP और less closing WIP, तो आप observe करेंगे, सर, यहां पर net factory cost या work cost तक हम बात करें, तो कोई बदलाव नहीं है, पुराने और नए वाले format के अंदर, nothing is changed, कुछ भी change नहीं है, पहली बाद, चली आ गया यह, अब main बदलाव यहां से सुरू होगा, अब factory cost के बाद मैंने क्या कहा, जैसे ही आफ factory cost निकालेंगा है, जैसे factory cost इसके बाद cost of production से पहले एक और point आता है, admin, वो admin expense यहां आ भी सकता है, और नहीं भी आ सकता, depend करेगा, related to अगर हमारा किसके है सर, related to हमारा है, sales तो नहीं आएगा, related to है production तो आ जाएगा, तो उसी की चर्चा करते हैं सर, देखिए, ऐसे कौन-कौन से खर्चे होंगे, जिससे पता चल जाएगा, यह सारा का सारा आप देख रहे हैं, यह क्या है, यह admin expense है, यह क्या है सर, admin expense है, admin expense है, यह एक तर इस जगह पर दिखाना है, specified कि आ गया है, तो examiner इसी में से कोई point जरूर देगा, तो क्या कहता है, quality control cost, quality control cost का मतलब क्या होता है सर, आपका जैसे कि हमारा quality को control, मतलब quality को maintain करने के लिए, हमें नए नए जो की consultancy देते हैं, उनको hire करना पड़ता है, कि आप बताइए हमारे quality म उनको जो payment किया जाता है, वो होता है, quality control cost, research and development cost, research क्योंकि कोई भी product बनाओगे, costing सीख रहे हैं, कोई भी product बनाओगे, तो आपको अच्छे से पता है, उसके लिए पहले आप पता तो करोगे, market में, R&D तो करोगे, तो उसके लिए जो खर्चा है, वो यहाँ पे आएगा, ऐसा नाम अगर given हो, तो मत सोच येगा, कि यह admin से related है, किस से related है, admin overhead related to production activity, अगर आपको admin overhead related to production activity बताता है, तो यहाँ लिखना है, simple admin overhead बोला हुआ हो, या admin expense बोला हो, admin expense क्या-क्या होता है, office के खर्चे होता है, अगर कुछ बोला हो, तो मान लेना directly sales से related है, इसका है ही ने, इसके बाद less कर देंगे credit recovery scrap, अब जो scrap था हमारा, जैसे कि मान लेते हैं, दो scrap हो गया, एक हो गया direct, एक हो गया factory में, और यहाँ पर अगर कोई credit हमारे recovery होता है, इस scrap से, जैसे कि मैंने यहाँ quality control करा, वहाँ से कुछ, मतलब test करने में, वेस्टेस तो होता ही है, हमने test किया, मान लेते हैं, car की बात करते हैं, तो car पता है, बनने से पहले आपने कई बार देखा होगा, मैंने जो observe किया, कि car के अंदर जो bag वगएरा डलते हैं, जो airbags होते हैं, उसको check किया जाता है, वो क्या करते हैं, किसी robot को बिठा के, और बहुत speed में चला के देखते हैं, और कहीं कहीं, उसको टकर मारते हैं, जिससे उनको realize होता है कि कितना damage हो रहा है, कितना safety है, तो है, तो वो क्या check हो रहा है, quality control ही तो check हो रहा है, अब वो quality control जो car पूरा damage हो गया, वो कहां भी जाएगा सर, scrap में, तो वो वाला यहां पर scrap आ ठीक है, और packing cost primary वाला जो होगा, वो यहां material देख रहे हैं, यह माइक का डबा है, यह raw material है, यह packing है, इसके उपर भी एक गत्ते से packing किया जाएगा, इसको safe करने के लिए, that is a secondary packing, और यह वाला packing कोन समाना जाएगा हमारा, primary packing होगा, ठीक है न, तो इस primary packing की बात कर रहा है, बाकि एक्जामलर यह चुची मैं समझा रहा ह है यह point, तो अभी सवाल भी देखेगा, most important जिसको आपको ध्यान रखना है, एक्जाम से जाने से पहले जिसका आ सकता है, ठीक है, चलिए सर, इसके बाद आ जाते हैं, अब आ जाता है हमारा cost of production, और यहाँ पे add opening और less closing जैसे की पहले होता था, जैसे पहले किया करते थे, ब find करना पढ़ सकता है, और closing कैसे निकलता है हमारा rate, into में unit याद होगा तो, rate कैसे निकलता है, cost of production, cost of production, divided by production, unit, rate आता है, उसको unit कितना closing बचा हुआ, इस तरीके से कर लेते हैं, ठीक है, बाकी मैंने cost sheet की पूरी video upload है, जिसने बच्चे ने देखी होगी, थोड़ा भी हलका फुलका भी दो class देख लिया ना, तो एक दम फटा फट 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 ग्रैप होता जाएगा, चलिए सर, अब आ जाते हैं, अब देखिए, यहाँ पे कमाल की बात, फिर से क्या आ गया, उठके administrative overhead, journal not related to production, यानि यह production से related ही नहीं है, यानि सीधी सीधी बात बोलू, तो admin overhead, अब हमारा selling and distribution का part माना जाने लगा है, जो पहले हमारा कहां पे चला जाता था, जो हमारा पहले चला जाता था, factory cost के बाद, change होगी है, देखो cost of goods sold के बाद, क्या-क्या, depreciation, maintenance, building, office के administrative employee का, rent and rate taxes, telephone का charge, indirect material, legal charges, remuneration commission paid, तो यह सारे के सारे पुराने में कहां होता था सर, यह सारा का सारा पुराने में अगर देखो, तो यहीं पे हम कर देते थे, कुछ ना कुछ ना कुछ, लेकिन अब क्या हो गया, थोड़ा specific हो गया, अब यहाँ पे थोड़े से खर्चे रख कर दिया गया, यहाँ पे प्लस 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 जो भी करना है, चलिए सर, यह भी क्लियर है, आ जाएगी आगे, अब इसके बाद selling, पहले admin कर दो, selling कर दो, कोई फरक नहीं पड़ता, इसके बीच में कोई heading है ही नहीं, selling expense में कहता है, salary wages, जो था हमारा, आपका salary wages, जो कि कि से related है हमारा, directly to sales से related, जैसे salesman का salary हो गया, rent depreciation maintenance, rent depreciation maintenance क्या होगा हमारा, जैसे कि हमारा office जो sales go down है, उसका rent हो गया, वहां का maintenance हो गया, delivery when का maintenance हो गया, तो यह सारी चीज़े रहेगा, advertisement cost का हमारा यहाँ पे आ जाता है, इसके साथ साथ क्या आ जाता है, expense practice industrial, आपका exhibition लगाते हैं exhibition समझते हो आपने देखा होगा सेल्स करने के लिए कई बार स्टॉल अगरे में जाओगे तो थोड़ा सा मतलब कि स्टॉल टाइप का लगाते हैं और बोलते हैं सर्फ फ्री में टेस्ट करके देखो कैसा है नहीं है वो से इस टाइप से कुछ लाइक होगा ठीक है इसके बाद देखा जाये तो कहता है distribution overhead मतलब यहीं पार्ट है मिला जुला के आप इसको अलग-अलग categorize मेंने कर दिया है आप एक ही साथ लिखेगा ऐसा नहीं कि इतनी categorize करना है selling आपने लिखा admin overhead और फटा-फटी कर दिया distribution में क्या होता है salary wages employee engage with the goods distribution transportation यह हो गया तो overall मिला के इतनी सारी बातों को अगर एक बार जैसे मैंने दिया PDF आपके पास होगा एक पर लिख लिजीएगा जरूर से जैसे लिखेंगे आपको सारी चीजे मेमराइज हो जाएगे इसके अंदर ठीक है इसके बाद क्या आ जाता ह है हमारा cost of sales और sales तो देखेंगे नए cost sheet में जो की हमारा CAS cash करके वो दे देते हैं तो बच्छा घबरा जाता है पता नी कौन से sheet आ गई है आप अपने book के उपर देखेंगे तो वहां पर भी CAS given है CAS क्या है accounting standard है cost accounting standard का नाम short form में बोल देते जैसे accounting standard को AS बोलते हैं इसको cost accounting standard को CAS बोल दिया जाता है तो आपको घबरानी की कोई अब शक्ता नहीं है कि CAS क्या आ गया जब CAS बोल दिया जाए तो समझ लेना नए वाले format से बोल रहा है और जब कुछ ना बोला जाए तो समझ जाना आपके किस format से बोला जा रहा है ठीक है चलिए सर कुछ बहुत important points जिसको मै मैंने अलग से highlight कर दिया जो कि आपको याद होना चाहिए क्या क्या सर ध्यान देजेगा नॉर्मल सी चीजे हैं आपको पता है बहुत बच्चों को नहीं पता है हम सारी चीजों को discuss कर लेते हैं सर क्या क्या है जैसे कहा गया abnormal cost any abnormal cost where it is material and qualified मतलब ऐसा कोई abnormal अभी मैंने बोला सब्सक्राइब है को सब्सक्राइब और अराइजिंग आपका पेंडेमिक कोविट नैंटीन ऐसा कॉस जहां पर आपने अराइज हो गया मतलब आपका abnormal क्या होता है एकदम से मान लेते हैं कि अभी आपने टर्की में सुना था कोई कहा गया था सुना होगा बहुत तगड़ अर्थक्विक आ गया था सुनामी में इंडिया में भी बहुत ज्यादा नुक्सान वात तो ऐसा कोई अचानक से हो जाता है तो उसको हम कौन से लास बोलते थे अर्थक्विक जैसे कि यहां पर कोविड में कॉस्ट पार्टेनिंग अराइजिंग मतलब कोविड के डूरेश सकता है यहां पर इसलिए मैंने डाल दिया तो घबराना निया सब कोविड 19 को कुश्चन आ गया था यह खर्चे और इस खर्चे को आपको इगनूर करना है वहां कंसिडर नहीं करना ठीक है यह वह खर्चे बता रहा हूं जो कि नहीं होगा ऐसे सबसीडरी ग्रांट इंसें इसे क्या कर देंगे हम रिडियूस कर देंगे अगर हमारा फ्रॉम किस से कॉस्ट औब्जेक्टिव जिस भी हमें मिला है वाध को रिड्यूस कर देंगे पैनल्टी फाइंड डैमेज यह सारी चीजों को नॉट को पाट का को स्का पाट है यह नहीं जैसे आपने बैंक के ल यह पहले भी हमने लिखा था लेकिन दुबारा कर रहे हैं तो पूरे डिटेल में कर रहे हैं इंकम टेक्स भी नॉट पाट आफ कॉस्ट और दूसरा एक बेट डेट का बहुत बड़ी समस्य आती है तो लिए नॉट देंगे के यह कॉस्ट का पाट नहीं है इसलिए नहीं लिया गया तो यह पूरा का पूरा हमारा क्या था सब्सक्राइब रहें नए वाले कॉस्ट और पुदाने वाले कॉस्ट में ने बना दिया हैं तो hopefully आपको समझ में आया होगा कि पुराने और नए के बीच में सिर्फ एक मात्र एक पॉइंट ऐसा है वो क्या था admin और वह भी admin कहां चले गया selling and distribution में बस और कोई changes नहीं जिसने पुराना पांच मिनट में यह लाइन समझ का समझ दिया रहा है चलिए आपके एक्जाम में कोशन जो आया था यह यह था यह दो हजार वाइस के पेपर में आया था काफी बच्चों ने पूछ लिया मेरे से कोशन तो मैंने सोचा चलो पहले मैं फॉर्मिट करा दूं और कॉस्ट शीट का एक कोशन भी हो जाएगा आपका एक्जाम का भी कोशन हो जाएगा लगे हाथ और आपको समझ में भी आ जाएगा ठीक है ना अब यहां पे एक्जामर ने स्पेशली मेंशन करा राम दा फॉलोविंग डेटा रिलेटिंग मैनिफेक्ट्रिंग कंपणी न्यू वेव लिमिटेट था यू रिक्वाइड तो कंप्यूट कॉस्ट ऑफ प्रडक्शन बोला भी यह कॉस्ट भी मत बनाओ कॉस्ट ऑप्रडक्शन बनाओ काम बन जाएग पिछली बार बच्चे छोड़के आ गए भाई बोला क्या बनाओ स्रिफ कॉस्ट ऑफ प्रडक्शन यानि कॉस्ट ऑफ गुड्स ओल्ड कॉस्ट ऑफ सेल्स प्रॉफिट वगरा कुछ पूछा ही नहीं और यूजिंग न्यू कॉस्ट अकांटिंग स्टेंडड भाई आप अब ही समझ सकते हो क्या ने आया है ठीक है ना तो चलिए एक बार फॉर्मेट बनाकर फटा फट करते हैं दो सवाल दोनों सवाल ऐसे ही आये थे एक्जाम के अंदर तो इसको फटा-फट से हम एक बार कर लेते हैं और आप ही बता देंगे क्या-क्या करना है इससे आपके प चोटे स्लेबस हैं बड़े स्लेबस हैं आप प्लीज उसको करवा दीजिए हमारे एक्जाम आ रहे हैं मैंने भी कहा भाई या कॉस्ट अब क्या कहता है सवाल में सारी चीज़े पढ़ लिया राव मटीरियल परचेश यहां पर आ जाएगा ना रॉड़ मटीरियल परचेश कितने का है 25,60,000 नॉर्मल कॉस्ट जैसे कर रहा था या पहले आप लिख लीजिए क्या आएगा कुछ पार्ट तक हम पहले लिख लेते हैं प्राइम कॉस्ट आएगा अब ग्रॉस नेट क्योंकि एड्मिन वगरे होगा नहीं तो हम यहां पर लिख देते हैं फैक्टरी कॉस्ट उसके बाद क्या लिख देंगे बताओ कॉस्ट आफ और सवाल नहीं यहीं तक बोला बोला इसके आगे मत बढ़ोगा हम जानकारी अगर दे भी ने तो कोई फाइदा नहीं करने का कहता है ओपनिंग स्टॉप आफ राव मेट्रियर और क्लोजिंग आप अच्छे से जानते ओपनिंग को एड़ कर देंगे प्लस ओपनिंग स्टॉप और माइनस क्या कर देंगे कि लोजिंग स्टॉप बताइए ओपनिंग स्टॉप कितने का था एक लाख 15200 और क्लोजिंग एक लाख चार सो चलिए Employee Cost Paid अब Employee Cost Paid है यहाँ पर यह नहीं पता कि यह Direct है यह Indirect है तो जब सिर्फ Employee Cost बोल रहा है तो नाम बदल दिया देखो पहले वेजिस होता था अब नाम बदल के Employee Cost होगे तो Direct ही है हम मान रहे हैं कितने का है Employee Cost 9,88,000 Value of Opening WIP तो सब जब WIP Opening Closing आ गया तो इसके बीच में भी एक दाइरा बन जाएगा है ना इसके बीच में भी यह Gross Factory भी आएगा यहाँ पर क्यों Gross Factory Cost भी आएगा चलिए देख लेंगे कहता है Opening WIP तो हम प्लस कर देते हैं यहाँ पर प्राइम कॉस्ट के बाद यहाँ पर प्लस ओपनिंग WIP देट इस कितने का है एक लाग और क्लोजिंग है तो माइनस कितने का है दो लाग चालिस अजार आट सो चालिस टोटलिंग का प्रासेस लास्ट में कर लेंगा कोई बात नहीं यह भी हो गया Repair and Maintenance Plant and Machinery Repair and Maintenance Plant and Machinery अभी मैंने बताया था जो भी प्लांट and Machinery पर Depreciation हो Repair हो कुछ भी हो किसका पार्ट होता है Factory cost का है ना ठीक है किसका पार्ट होता है दिखाते हैं देखो जितने भी Repair and Maintenance है तो आपको मैंने बताया था सर किसका पार्ट होगा आजाओ अरे बहुत ज्यादा नीचे चले गए रिपेर and Maintenance आजाओ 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 यह देखा इसी में आ गया Depreciation हो Plant and Machinery का Factory Building हो Repair and Maintenance of Plant and Machinery Factory Building और बोला नहीं है अज्यम्शन के फैक्टरी कहीं चल रहा होगा ठीक है चलिए तो यहां पर आ जाएगा फैक्ट्री ओवरहेड चिंता मत करिए मैं बिल्कुल नीट और क्लीन ही करूँगा रिपेर and Maintenance Sir Repair and Maintenance कितना है 390 to 200 ठीक है इसके बाद Insurance Premium Plant and Machinery कहा जाएगा इसी के अंदर आएगा चलिए Insurance Premium कितने रुपे हैं 38 चार सो पंदरा नंबर का सवाल था कुछ बच्चे कह रहे थे सार लाश्टर का पेपर बहुत टाफ आये था प्लीज करवा दो quality control incurred on process product याद आये कुछ quality control मैंने बताया था कार वाला एक्जांपल वह कहां चला जाता था याद करो बताओ कहां जाता था क्वालिटी कंट्रोल रिसर्च एंड डेवलेप्मेंट एड्मिन इक्स्पेंस ठीक है quality control दिखाएं आपको quality control मैंने कहां बताया था अभी याद आएगा आपको रुप जाओ चलिए सर कहां गया को मिर को तो मुझे तो याद है आपको मैं बताना चाहता हूं quality control दिख रहा है आपको यानि फैक्ट्री नेट फैक्ट्री कॉस्ट के बाद यानि एडमिन की जगहें इसने ले ली यह याद रखना जहां एडमिन क्या क्या खर्चा था एक देखो क्वालिटी कंट्रोल रिसर्च और डेवलेफमेंट यहीं एक्जामनर आपको दो ही खर्चे हैं जहां पर एक्जामनर थोड़ा सा कन्फ्यूज कर दिया बच्चों को और बच्चों ने काफी कुशन छूड़ दिये इस बज़े से तो क्वालिटी कंट्रोल कहा है का चलिए मैं इसको थोड़ा अलग मार्कर से कर दूँ आपको अच्छे से क्लियर दिखे इसको कर देते हैं यलो और कौन सा इस हेड्लाइन को भी कर देते हैं ताकि दिखें मिक्स ना हो जाए ना यलो तो इसका मतलब यहां पर आएगा फैक सर कितने का है क्वालिटी कंट्रोल देखो 34-400 इसके बाद सर रिसर्च और डेवलेप्मेंट यह भी बताया था आर एंडी कितने 37-040 ठीक है इसके बाद एड्मिन कॉस्ट कहता है फैक्ट्री एंड प्रडक्शन अब देखो एड्मिन कॉस्ट कह दिया यह किस से है और यहां पे एड्मिन कॉस्ट आता है या नहीं आता सर आता तो है लेकिन कौन से वाला आता है जो कि रिलेटिड किस से होता है हमारा और सवाल खुदी कह रहा है चिला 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 के यह वाला प्रडक्शन से रिलेटिड है तो हम ले लेंगे फैक्ट्री एंड प्रडक होगा कि कितना है तीन साथ है अगर तीन साथ है चलो चेंज करते हैं तीन साथ अब ध्यान दीजिए अधर अधर का मतलब यह खुदी बोल रहा है कि अधर का मतलब फैक्टरी से नहीं है तो छोड़ देंगे कहता है परफ्ट कर्ण है अमांट रिलाइज फ्रॉम से लफ स्क्रैफ मैंठीग्ट्रिंग ॉप रीविद्वेजर क неп Handshall कर्ण याने और जो नए वाला फॉर्मेट है एक दम इसी के बना दिया है क्या है हमारे रिलाइज आप चाथिस चेससो से ठीक है पैकिंग कॉस्त सेशरी टो फुर्धर प्रोसेंग के लिए टो salary to the director तो यहाँ पे दो खर्चे ऐसे आ गए देखो अब जैसे amount realize हुआ amount realize की मैं बात करूँ तो यहाँ पे दो जगे आ जाता है चलिए दिखा देते हैं एक तो मैंने यहाँ पे बताया था कि जो आपका amount realize होगा यह देखिए कहा गया कहा गया कहा गया यह रहाँ sale of scrap raw material है ठीक है और एक मैंने कहा दिखा दिया था आपको amount realize amount realize आ जाईए आ जाईए नीचे यहीं पे था आपका list इसके नीचे था एक था credit from recovery of scrap by product by product जो एक product होता है और एक आ जाईए है यहाँ पे भी admin का past cost of goods sold आ आ आ आ आ आ आ आ दो जगह था हमारा तो एक amount recovery हाँ यह रहा एक यहाँ पे less कर दिया मैंने credit recovery scrap by product अब दो ही जगह minus होगे एक तो यहाँ पे जो कि हम admin वाला part कर रहे हैं एक तो यहाँ पे minus कर सकते हो जहां कि मैंने minus कर दिया है यह रहा और दूसरा कहाँ minus कर सकते हो सर दूसरा हम यहाँ पे भी minus कर सकते हैं यह रहा production cost को मैं थोड़ा सा यह highlight कर देता हूँ यह production cost अलग है इसको मैं green से कर देता है यहाँ भी minus किया जा सकते है वो आपके उपर इच्छा है क्या मान रहे है क्योंकि सवाल में क्या कहता है यह amount manufacturing process तो manufacturing process तो सर पूरा ही है तो मैंने यहाँ मान लिया कि यह raw material का रहा होगा इसलिए मैंने यहाँ से ले लिया इसके लिए note देना पड़ेगा packing cost necessary आपका है to goods for further processing goods को further process करने के लिए packing है अब packing cost भी दो हो सकते है या तो आपका direct हो सकता है और एक हो सकता है indirect यानि एक primary packing cost हो सकता है एक secondary primary वाला मैंने कहां बताए था बताओ अगर primary packing cost है तो मैंने अभी आपको बताए था ना add primary packing cost अब यह packing cost आप primary मानते है या secondary मानते है यह totally depend on you तो मुझे जो लग रहा है यहां पे क्या कहता है packing cost necessary आपका आपका the goods further processing further तो आप primary मानेंगे तो आप यहां पे क्या करेंगे addon कर देंगे और अगर secondary मानेंगे तो आप addon नहीं करेंगे salary to director हमेशा admin का पार्ट माना जाता और admin कहां पे हमारा चला गया है cost of goods sold के बाद बस यहा यहां तक बताईए किसी को कोई doubt है तो फिर आगे बढ़ें इसमें बता दीजिए किसी को doubt क्यूंकि एक questions मैंने करा दिया और इसके जैसा ही एक questions सेम आया था अगर आपने 10 years ले रखा हो तो आपको idea लग जाएगा अब भी स्टार्ट हुए क्या डारेक्टर का salary admin का पार्ट होता है और admin जो normal वाला admin है तो वह कहां पहुंच गया है आपका दूसरी चेखने कि सभी टैनियर में मिल जाएगा वह आप लास्ट का पेपर देखेंगे मिल जाएगा पहले यहां तक बता दिए वह दॉट पेजाएगा और जाएगा अभी मिल जाएगा अच्छी अधानियर में भी थोड़ा सा उन्होंने फार्मेट वाइस नहीं करा डारेक्ट कर दिया लेकिन आपको यह प्रॉपर पार्मेट फॉलो करना होगा जो कि हमारा नया फॉर्मेट है कि यहां पर कॉस्ट निकलेगा पहले तो हम प्राइम कॉस्ट निकाल ले निकाल लिए प्राइम कॉस्ट क्या आता है कि प्राइम कॉस्ट निकाल लिए प्राइम कॉस्ट निकाल लिए प्राइम कॉस्ट निकाल लिए नहीं ह करता है अभी है पंदातारिक को उसके लिए कर रहा हूं कि क्या है कि एड्मिंट कार्ड भी आगया बच्छों कर रहा है तो सहाब यहां पर एक क्या रही है हमारा पैकिंग कॉस्ट कौन सा मानना चाहते हैं अगर आप कशे आप यहां पर डाल देज्गे आधरवाइज आप और यालि इतोँ कितने कहा है पैकिंग कॉस्ट है और यह जाएगा प्यक्टरी और यह जाएगा पोडक्शन ठीख है बस तोटल इंग करना कर देता हूं कि पच्चिस लाख साथ हजार वन वन फाइव डू डबल जिरो फाइव डू डबल जिरो माइनस 178 अब यहां पर जो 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 अजम्शन लिया है न हमने वो लिखना पड़ेगा और मैंने बताता गया था क्या क्या जम्शन सा माइनस 36 इस अस्ति यह आगे हमारा 34 सिख एट चांते सिख एक सो बीज तो एक सो बीज तीके खलर चेंज कर लेते हैं कि आजाएए प्लस अपका 392200 प्लस अड़तिस सो चालेस अड़तिस चालेस अड़तिस चार सो है न यह आगे हमारा अड़तिस टूटलिंग आप देख लिजेगा अड़तिस एक्यावन सत्रा बीस ठीक है अब इसको माइनेस प्लस कर देते हैं 62400 माइनस कि क्या आगया 78440 अड़तिस एक्यावन सत्रा बीस तो बहुत जादा गए है एक करोड कैसे आ गया अड़तिस एक्यावन तो बहुत जादा गए टोटल के लट कर दिया गए नहीं नहीं यह करोड में पहुंचिया यह तो है टोटल गलत हो गया 34 पहले अंदर अंदर के टोटल हो गया ठीक है चौँआतिस एक्यावन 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 सत्रा बीस प्लस उन्तालेस टू टू डबल जिरो अड़तिस चार सो हाँ एक जिर एक एक्ट्रा लग गया ना अड़तिस एक्यावन सासो टीस माइनस अठट्रा चार सो चालेस यह आगया हमारा यहागया बैलेस कैंग इसमें हमने क्या च्छोड़ा है एक अदर छोड़ दिया जिसको हमने शुक्ष्या वह की रिलेटेट है हमारा अधर से और एक शैलरियर्ट का हमारे से होता ति यही फॉलो करना है आपकी किताब में भी यही गीवन है तैनियर के अंदर सुल्यूशन के अंदर कई बार डारेक्ट कर दिया जाता है लेकिन आफ प्रॉपर फॉर्मेट यह फॉलो करेंगे मेरे पास किताब में है या नहीं है देख लेता हूँ वैसे होना तो चाहिए थ कर लिए यहां पर पता नी फॉरमेट कहा है नहीं है पदा नहीं बद फॉर्मेट मैंने लिखवा दिया तो यह हमारा कॉस्ट शीट का था इसके साथ-साथ एक कुश्चन सो और आया था देखिए सेम पेटन पर इसके और में भी कुश्चन था 15 नंबर का अब आप ध्यान से देखेंगे फिर से क्या है ओपनिंग डारिक्ट माट यह भी पहले था इंस्रांश प्रिम्याम मुझे समझ में और में दिया क्यों और में दिया क्यों ओपनिंग डभलु आईपी क्लोजिंग quality control research and development admin overhead related to production admin overhead related not related to production तो यह वाला पार्ट नहीं आएगा पैकिंग कॉस्स प्राइमरी आ जाएगा स्क्रैप रिलाइस माइनस कर दो के जहां कभी मानते वहां या तो आप वह वाला quality control के नीचे कर दो या उपर और सेलरी यह नहीं बिल्कुल सेम कोशन डिट्टो दे लिया और बोला इसको आथवा में कर लो तो भाई और में मैं मैं examiner को थोड़ा सा यह भी बोलना चाहूंगा कि आप और में कोशन दीजे तो ऐसा कोशन दीजे ना जो कि बच्चों के लिए थोड़ा सा बेनिफीशल मेरे हिसाब से जिसको वह कोशन नहीं आता तो यह भी नहीं आएगा यानि और में देने का मतलिम नहीं आता आप कोशन ही 45 कर दीजे मत दीजिए और में सिंपल सी बात है तो वही चीजे तो यह हमारा पूरा का पूरा कॉस्ट शीट हो जाता है इसके बाद चल को लूए 10 20 कोशिवम पर डो मैं दे दूंगा कोशेन रूए पर एक कोशेन ऐसर डाल दूंगा जाएक competent बना रखें वो डाल दूँगा दो तिन कोश्चन डाल दूँगा विस सोलीशन आप प्रैक्टिस कर लीजीगा ठीक है चलिए अगले पॉइंट पर आए अगले चेप्टर पर आए यह पूरा का पूरा हमारा रिवाइज मैंने फॉर्मेट के वाइज कर दिया है और फुल फ्लेज कुश्चन भी हो जाएंगे ठीक है चलिए दूसरे चलिए क्लियर है आगे बढ़ो बिल्कुल आगे बढ़ते हैं जैसे पहले पढ़ रहे थे वैसे हम पढ़ते रहेंगे तो कॉंट्रेक्ट कॉंट्रेक्ट कॉस्टिंग मिलता नहीं है डूणने को जॉब एंड कॉंट्रेक्ट कॉस्टिंग है जॉब एंड कॉंट्रेक्ट कॉस्टिंग चेप्टर का नाम है जॉब एंड कॉंट्रेक्ट कॉस्टिंग लेकिन इसमें से जॉब का कोई लेना देना नहीं है सिर्फ हाँ तो अलग-अलग बुक में अलग-अलग है तो आप concept देखिए मैं question दूँगा आपको PDF में ठीक है हाँ इस chapter का job and contract costing भी है ठीक है अब contract costing ये है समझे क्या होता है simple सी बात है हमारा costing है ये मान लिजिए मान लिजिए मैंने मैंने क्या करा building बना दी एक और building की अगर हम बात करते हैं तो आप अच्छे से जानते हो कि building जब बनता है न तो ये भी एक technical part है मैंने एक building बनाया और मान लेते हैं कि ये मैं हूँ या आप अपने आपको समझ ले या मुझे मान ले है ना और ये है इस building को बनाने वाला मालिक ठीक है ये है honor honor से जो हमारी बात्चीत चलेगी न वो बात्चीत क्या चलेगी अभी building है नहीं मान लो honor से क्या बात्चीत चलेगी मेरे और honor के बीच में बात्चीत चलेगी honor बोलते है के भईया मेरी जमीन एक मकान बनाना है तू बना देगा क्या तो मैंने बोला हाँ मैं बनाऊंगा तो यानि अगर मैं मकान बनाने की बात कर रहा हूं तो मैं ए ऐज़ा क्या हो गया builder मैं builder हो गया या हो गया contractor contractor हो गया मैं या फिर हिंदी उस सब्सक्राइब में बोल दो मुझे बड़ी सीधी से बात है ठीक एदार हो गया है यही काम करते हैं सिंपल सी बात है तो यह मेरे को बोलेगा कि मेरा मकान बना दो तो मकान बनाने का प्रोसिजर होगा हम दोनों के वीच में है एक agreement होगा हम दोनों के भीच में measurement होगा किAct मैं तेरे कितना building बनाने वाला हूँ मैं तेरे कितना floor बनाऊंगा कितना पैसा लूँगा हर floor का material के साथ ठीका दे रहा है या without material के दे रहा है सारी बात है क्लिक होगी इसके अंदर और जब ये ओग्ति है न ये कौन है ऊनर इसको न इस सब्द के अंदर बोला गेया ka कव्यां पर क्या बोला गेया कॉंट्रेक्टी तो पहले डो सब्द को समझ ना आप एक है सकार कॉंट्रेक्टो लाग को कौन होता है जो की होता है ठेकेदार जो की बनाएगा और कॉंट्रेक्टी कौन होता है जो की दे रहा है ठेका मालिक हम बिल्डिंग बनाएंगे तो हमारे लिए चैलेंज है कि जब हम बनाएंगे तो हम कहीं न कहीं अपने लिए एक पीएंडल तयार करेंगे क्योंकि आप जो भी वैपारी हो पीएंडर बनाएगा चाहे परचुन की दुकान कर रहा हो चाहे सबजी बेच रहा हो चाहे ठेकेदार हो अपना प्रॉफिट तो निकालेगा जब तक प्रॉफिट नहीं होका बिजनस में काम कैसे कर सकता है तो profit निकालने के लिए जो इस मुझे पैसे देगा अब मैं sale मेरे लिए क्या है अगर मैं contractor हूँ तो मेरे लिए sale क्या है sale का मतलब मैं simple सी बात जानता हूँ है जहाँ जब पैसा आता है रेगुलर उसी flow से उसे sale बोलते है मैं tuition पढ़ा रहा हूँ तो मिरे लिए sales क्या है जो मैं पढ़ा रहा हूँ ये मिरे लिए sales है सबजी वाले के लिए सबजी बेच रहा है sales है तो contractor के पास पैसा कहां से आएगा contractor के पास पैसा आएगा जो honor देगा तो sale इसके लिए क्या होगा सर सेल होगा इसका contract amount है कि नहीं इधर आ जाएगा contract amount और सर इसके खर्चे क्या होंगे इसके खर्चे क्या हो सकते है इसका cement खर्च हो सकता है bricks खर्च हो सकता है इसका या फिर iron खर्च हो सकता है इसका steel खर्च हो सकता है labor खर्च होगा इसका यही सारा तो खर्चा होगा और वो सारे खर्चे इसके यहाँ पर आ जाएंगे समझ रहे बाद उसके बाद हम क्या करेंगा भाईया sale पता चल गया सब कुछ पता चल गया closing stock भी यहाँ जाएगा यहाँ पर क्या निकल जाएगा net profit तो बहुत आसान चेप्टर 15 नंबर एकदम फ्री के दे दिये जाते हैं एक तरीके से आपको पीडल अगर समझ में आ गया ना जिस बच्चों को थोड़ा भी याद है ने कि पीडल में सर ऐसे debit credit करके ऐसे निकालते हैं चेप्टर खतम हो जा अकांट ही आता है स्रिफ एक्जाम में बनाने को बहुत advanced concept आ गया तो बोल देगा भाई तु एक काम कर्यार कॉंट्रेक्टी अकांट भी बना दे और बहुत advanced हो गया तो बोलेगा तु एक काम कर balance sheet भी बना दे और सर इसका balance sheet इतना मज़ेदार है ना जो पुराने हम balance sheet करते थे एक गंटा लगता था चार से पांच मिनट से ज्यादा टाइम नहीं लगेगा इसके balance sheet में क्यूंकि पूरी balance sheet बनाएंगे ने सिर्फ एक जो बनाएंगे ना contractor stock stock लिखके खतम कर देंगे बस एक formality मानके चलो तो यहां पर इस account के सबसे पहले समझो contract account contract account कोन बना रहा है ठेकेदार बना रहा है ठेकेदार क्यों बना रहा है अपना profit and loss निकालेने के लिए इसका profit and loss क्या आएगा actual इसको कौन सा एस गवन करता एस साथ एस सेवन के according चलते हैं इसको गवन करता एस सेवन लेकिन हमारे costing के अंदर ना एस नहीं होता हमारा costing के standards कुछ नहीं आए हैं पिछले सालों में तो वो हमें पढ़ने पढ़ेंगे उससे लेना देना नहीं है अभी हम पहले इस सवाल पर focus करते हैं पहले basic concept देखिए और किसके लिए काम करेंगे हम अपने लिए हमी बनाएंगे उसका अकाउंट भी यह कुछ नहीं करेगा यह तो मौज करेगा और यह सिर्फ पैसा देगा यह सिर्फ आएगा अब इसके बीच में क्या-क्या body सारी कहानी आएगी उस चीज़ को हम समझ समझ के लिखेंगे अक सबसे पहले बनाने जा रहा हूं काफी बच्चे लेते हैं तो वह बच्चे भी मैंने पहले बता दिया तो लाइव क्लास में लोगे ने तो समझ जाना है कि अभी हुआ नहीं है और मटेरियल चप्टर फिर हम अलग से कर लेंगे और किसी को ना मान लो कोई बच्चा बोलता है सर मेरी आज ना फर्स्ट क्लास है क्या समझ में आएगा बिलकुल 101 परसंट समझ में आएगा किसी चीज से कोई लेना देना नहीं है सर इसका किसी चैप्टर से कोई लेना देना नहीं है आपके जीवन में जितना भी है जो पर्टिकुलर ठीक है नब पर्टिकुलर यह है हमारा अकाउंट इस अकाउंट को हम एक बार फटा-फट से फिल करते हैं और देखेंगे ठीक है सबसे पहले two side में क्या लिखूंगा मैं खर्चे एक तरीके से मैं थोड़ा सो basic concept clear करने के लिए मैं बोल दूँ इधर सारे खर्चे आ जाएंगे और इधर सारे हमारे जो receipts होंगे वो आ जाएंगे खर्चा क्या होगा मेजर खर्चा होता है हमारा सबसे पहले material ठीक है न सर material क्या हो सकता है cement हो सकता है rate हो सकता है आपका और भी सारे जो चीज लगते हैं भाईया मकान बनाने में वह ही होगा material के बाद जो मेजर खर्चा होगा labor और labor को wages भी कहते हैं उसके बाद मेजर खर्चा होगा overhead sir overhead खर्चे को ही बोलते हैं इसके अंदर क्या क्या आ सकता है सब कुछ आ सकता है जैसे आ सकता है office expense इसमें आ सकता है salary इसमें अब कई बार ना ऐसा होता है आपका क्या outstanding भी given होगा तो मैं माल लेता हूं कि यहां पर लिख देता हूं suppose करो और क्या खर्चा होता है खर्चा journal expense और question में कहता है outstanding है तो plus कर देंगा outstanding वही P&L वाला फट्डा ठीक है न और prepaid होगा तो क्या कर देंगा अपन माइनस कर देंगे समझ में आ रही है बात आपको तो यह आ गए हमारा कौन सा और building मैं देख रहा हूं पीपी जोलिस के साथ में सायद में चटी क्लास में था तब मैं देख रहा था और अभी बनी रहे हैं ठीक है आप सब ने भी देखा होगा आप भी बच्पन में थे तब भी वही बन रहा था और आप बड़े भी होगे तब भी बन रहे हैं तो है जनली अगर माल लेते हैं कि हमारा contractor का ठेकेदार लिया पांस सालों का ठीक है ना पांस सालों का ठीक लिए तो वहर संबधाएंगा न है सारा कॉंट्रेक्ट का पैसा नहीं मिलता सारा कॉंठ्राक्ट का पैसा नहीं मिलता आप सोच लो आप अपद्र को थोड़ी बोलो कि इससे थोड़ी करोगा लाकॉर्पे और लेलो कि छार यानि जैसे जैसे वह काम को फिनिस करता जाएगा वैसे वैसे पेमिंट करेंगे तो यहां पे जो contractor को जो पैसे मिलते हैं न वह मिलता है according to work done ठीक है न आप खुद observe करो as a person normal person चलो आपको मकान बनाना है और आपका मकान सोचो के 50 प्रुपे में बनने को तयार है तो एकदम से 50 थोड़ी दोगे दीरे दीरे दोगे तो हमें इस साल का accounting करना है तो इस साल का करने के लिए तो बाइक contract price तो नहीं लिख सकते न अगर मैं यहां लिख तूँ बाइक contract price और पूरे 50 लाख लिख दूँ तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं भाई कहां से मिल जाएंगे तिरे को 50 मान ओगे तो सर यहां पे करने क्या वाले हम जितना पैसा मिलेंगा वहीं लिखेंगे तो यहां पे हमें मिलेगा क्या सर यहां पर काम डन हो गया या नहीं हुआ work done हो गया या नहीं हुआ मुझे जवाब दीजिए work done हुआ या नहीं हुआ जब work done नहीं होता तो एक प्यारा सा नाम बोलते है work in progress ठीक है न कार प्रगति पर है work in progress तो हम यहां पर contract ना इसने लिखे क्या लिखेंगे work in progress यह heading हो गया working progress ठीक है अब work in progress के अंदर दो बाते हो सकते हैं work certified हो सकता रोट not certified हो सकता है तो यह क्या जहमेला है वर्क certified और नौट सटीफाइड क्या है बड़े आसान सब्दों में समझेएगा वरक सर्टिफाइड क्या वर्क नॉट सर्टिफाइड क्या है देखिए माली जिए आप ना जब भी मकान बनाते हैं नॉर्मली तो हम खुद बना लेते ठेकेदार बना लेता हैं लेकिन मालिक जो होते ना जो बड़े-बड़े कर रहा है फिर नहीं कर रहा है तो ठेकेदार मालेते हैं पूरा साल है ठेकेदार काम कर रहा है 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 आर्किटेक्चर को मैंने यहां बुला लिया बोला भाई देख और डेली में आर्किटेक्चर को बोलुगा देख तो आर्किटेक करते हैं हम एक ही बार बुलाते हैं साल में एक ही बार बुला इसको साल में पेमिंट देने वाले पेमिंट देने से पहले बुला लेते हैं जल्दी जल्दी आ देख कितना मकान बना तो यहां मकान इतना सा बना फिर यहां थोड़ा और बड़ा बना फिर थोड़ा और बना बन यह रहा मेरा मकान, मकान को देखा, हाँ भाई तेरा मकान तो बन रहा है, और तेरा मकान पूरा कितने का था, पचास लाग का मैंने बोला भाई ठेका दिया, बोला पचास लाग का थोड़ी काम हुआ अभी, अभी तो मान ले 20% काम हुआ तेरा, कितना परसेंट काम हुआ है, 20 टो मैं ठेकेदार कुंअ कितना पैसा दूंगा मैं 50 लाग थोड़ है सकान्स को जो आर्किटेक्चर बोल पे जा रह discourte की वर्क वर्क सेटिफाइड थोड़ा क्लीन कर देते हैं लिखते देते हैं इसको वर्क टी वर्क सेटिफाइड ठीक है न अब भाईया आर्किटेक्चर को यहां बुलाया वो कहां चले गया अब अपने दूसरे काम पर चले गया क्या ठेकेदार इस काम के बाद एक तीन क्योंकि साल खतम कब होगा मारा इक अतिसक्ति अब ठेकेदार ऐसे थोड़ी बुलेगा मैं काम नहीं करूंगा वह तो करता रहेगा अपना काम बोलेगा तू सेटिफाइड करा रहा है कुछ भी करा तेरी मर्जी मैंने तो काम करना है तेरा ठेका लिए तो काम करेंग कितने पैसे थोड़े दिन के ही है ना ज्यादा पैसे तो नहीं देने हुगा ले ले पैसे भाई तू तो अब जो हम उसको पैसे हम ठेकेदार को दे रहा है यानि जो ठेकेदार ले रहा है उस काम के पैसे ले रहा है जिसको आर्किटेक्चर ने सेटिफाइड किया है नहीं किया नहीं किया तो इसलिए उसका नाम पड़ जाता है वर्क नॉट सर्टिफाइड वर्क नॉट वो आएगा एक नॉट सर्टिफाइड वाला होगा वो आएगा मान लो अगर आर्किटेक्चर मुझे जवाब देना एक सिंपल सा कूश्चन पूछता हूं देखते हैं कितने बच्चों को समझ में आ रहा है मान लेते हैं कि जो आर्किटेक्चर है ना वो आता है 31-3 को साल के एंड में और यहां से यहां से यहां से काम चल रहा है 31-3 को आता है साल के एंड में मुझे फटा फट से जवाब देना बताओ वर्क नौट सर्टिफाइड कितना होगा वर्क नौट सर्टिफाइड कितना होगा निल, बच्चों ने दिया 0, 0, 0, 0, 0, सभी का आंसर आ गया लगबग, लगबग, 0, तो बड़ी बेसिक सी बात है, क्या निए आपको समझ में आया, एक बच्चा बोल रहा है सर, समझ में नहीं आया, वर्क नॉटिस सर्टिफाइड, यानि साल ये मेरा पूरा है, मैं इसे मिटा देता हूँ, मान लेता है, ये मेरा पूरा साल है सर, इस पूरे साल में जितने टाइम तक, एक आर्किटेक्चर आके, और बोल देके तेरा काम भाई, डन हो गया है, यहां तक डन हो गया है, तो यानि ये बंदा architecture done बोल देगा उसे बोलेंगे work certified और जिस time को वो नहीं बोल पाया उसे बोलेंगे work not certified समझ गे बाता तो सवाल में जरूरी नहीं है कि work not certified होगा ही होगा है सभी हो सकता 31 March को तो work certified नहीं है यहां तक कोई दिक्कत यहां तक किसी को कोई परेशानी समझ में आ रहे हैं अब यहां तक clear होने के बाद मैं एक चोटी सी बात पूछता हूं मानलो एक मैंने account बनाया है मैंने account बनाया यहां लिखा machinery 50,000 और buy side में लिखा machinery 40,000 तो मैं सवाल पूछना चाहता हूं कि यहां पर इस account के अंदर reflect amount कितना है इस account के अंदर reflect amount कितना है कौन बच्चा बताएगा इस account के अंदर reflect amount कितना है reflect का मतलब account में actually में मैंने दिखाया कितना अगर मैं इधर 50 लिखूं इधर 50 लिखूं तो दोनों side balancing कितना हैगा 0 मैंने इधर 50 दिखाया इधर 40 तो 40 से 40 तो cut गया तो ultimately मैंने बस इधर 10 ही दिखाया है इस बात से agree है तो बच्चों ने जवाब भी दे दिया sir 10,000 ही है तो बड़ depreciation लिख दू 10,000 रूपए एक तो यह तरीका है दूसरा अगर 10,000 का depreciation है तो मैं एक यह भी कर सकता हूं मैं यहां पर machinery लिख दू कितने सर 50,000 रूपए और इधर machinery लिख दू मैं कितने 40,000 रूपए तो automatically 10,000 रूपए इधर दिख गया हमें दिखाने की जूरत नहीं है automatically show हो गया 10,000 तो हम ना assets के उपर depreciation तो लगाते हैं लेकिन उस assets का depreciation कैसे लिखते हैं थोड़ा style अलग है इधर लिख देते हैं machinery जितने का खरीदा है और buy side में लिख देते हैं हम closing balance closing balance किसका एक तो stock का हो सकता है material का हो सकता है और एक हो सकता है machinery का एक किसका हो सकता है machinery का एक हो सकता है machinery का तो मैंने machinery का value इधर भी दिखाया है machinery का value इधर भी दिखाया है तो जो beach का difference है automatically क्या filter कर लेगा अपने आप depreciation तो हमें depreciation direct नहीं दिखाना हमें machinery का opening और क्या दिखाना है sir closing balance और कई बार ऐसा भी होता है कि material हमने खरीदा तो है यहां लिख दिया और वह material खराब निकल गया तो हमें return करना पड़ सकता है जिसे बोलते है return to store बोल देते हैं रिटन करना पड़ता तो रिटन की जब बारी आएगे ना कोई भी material रिटन वगरा करोगे तो बड़ी basic सी बात है रिटन कर रहे हो तो यह तो दिक्कत है तो by side में लिख दो by return थीक है न अब इनको जब total करेंगे न पहले इस account पे कोई दिक्कत किसी को जब इनको टोटल करेंगे तो क्या आएगा surplus लेकिन सबसे ज्यादा जो नुक्सान होता है सबसे जयासा पैसा बिल्डर ही खमाते है और नुक्सान भी उन्हीं का होता है नुक्सान ऐसे होता है कि उ तो तो तेरे को पैसे नहीं है अगर उसने प्लस्तर प्राफर नहीं किया मालिक ने क्या कर दिया अब हो गया गलती अब आगे से नहीं करेंगे इसका क्या मतलब है हमारे तो मकान पूरा खराब होगे अब तेरे 20,000 रुपे काट लूगा जा तो ठेकेदार को ना पूरे कभी के पैसे मिलते ही नहीं है तो इसलिए लौ जो एस सेवन कहता है बोलता है ठेकेदार तो अपना प्रोफित दे देगा इसके उपर अगर टुक्त जाकर भर देगा तो कल के दिन अगर तरफित पैसे नहीं देगा तो तो मर जाएगा तो सब्सक्राइब basis पर profit ना कुंँद दे इस में से कितना profit रहा है और कितना profit नहीं मानेगा आप दोही कहानी हो सकती है 100 रुपर मुझे मैं उम्मीद है कि मिलेंगे हो science91 तो जितना तुछे profit मिल रही है सिर्फ उसी को profit माने Takes दे बाकि को मत के इसको दो हिस्षे में बाट दिया गया को हिस्से में बाटने का मतलब इसको कहानी हम आगे और लेके गए इस कहानी को हम आगे और लेके गए आगे क्या लिखे गए बाई साइड में लिखा बाई सर्प्लस और इसको दो पार्ट में बाठ दिया एक तो चला जाएगा हमारा profit हो जाएगा जिसको बोलेंगे costing क्योंकि cost का profit and loss है यह है तो इसलिए बोल देंगे costing और एक जिसको हम बोल रहें के profit नहीं मान रहें वो आ जाएगा work in progress work in progress reserve यानि अपने profit को reserve कर लेंगे reserve का मतलब जानते हो कि हम इस profit को नहीं मान रहें के हमारा profit है यह balancing figure आ जाएगा ठीक है न तो सर मुद्दे की बात यह आती है कि सर हम कैसे bifurcate करेंगे कि कितना part हमारा profit का है कितना नहीं है इसके लिए ना कुछ हमें conditions याद करने होते हैं कि अगर आपका इतने percent work done हुआ तो इतना part आप profit मानिए इतना part reserve रखिए इतने percent done हुआ तो वो condition मैं लिखने जा रहा हूँ पहले यहां तक देखिए आप सभी बच्चों को समझ में आ गया है यहां तक format हर बच्चों को समझ में आ गया क्या यहां तक यहां तक सभी बच्चों को format समझ में आ गया क्या यहां तक format हर बच्चों को समझ में आया बताएं फटा-फट हाँ या ना देखिए इस चीज को आप समझ के करेंगे ना तो बड़े असानी से हो जाएगा लेकिन अगर आप सोचेगे न के छोड़ो क्या समझना क्या नहीं समझना तो फिर दिक्कत हो जाएगे समझ के करना है आपको इसको सर लास्ट वाला depreciation वाला point एक बार फिर से repeat कर दो ओके depreciation का मतलब है कि हम depreciation को directly यहां नहीं दिखाएंगे उस assets को कितने का खरीदा था और depreciation लगने के बाद कितने का बचा इधर दिखा देंगे इधर ज़्यादा value आएगा इधर कम value होगा तो बीच का difference जो बन रहा होगा automatically किसका part बन जाएगा वो depreciation का बन जाएगा ठीक है सर अब condition क्या कहता है rule क्या कहता है rule देख लीजिए rule कह लीजिए condition कह लीजिए situation कह लीजिए मैं rule नाम दे देता हूँ अगर आपका if work done if contract complete less than less than 25 percent तो आपको profit जो मानना है इसको na CPL कहूंगा costing को तो CPL costing profit and loss zero होगा costing profit and loss क्या होगा और सर यह profit पर रूल लगा होगा loss में क्या rule लगाना loss तो loss है आपका ठीक है ना CPL मतलब यह वाला हिस्सा यह बोल रहा हूँ CPL का मतलब यह वाला ठीक है ना यह कितना होगा zero जैसे मान लेते हैं कि हमारा काम ही done हुआ बीस परसेंट और यहां से surplus आए पचास अजार तो हम पूरे पचास अजार रिजर्ब में डाल देंगे CPL में कुछ भी नहीं आएगा समझे बात आओ लेकिन लेकिन आपका if contract done 25% के बराबर या उससे ज्यादा लेकिन पचास परसेंट से कम लेकिन पचास परसेंट से कम तब यहां पर हम क्या करेंगे हम लेंगे CPL is equal to CPL is equal to surplus into 1 by 3 into cash receive divided by work certified यह formula लगाके जो हमें मिलेगा वो होगा sir cash receive हमेशा सवाल में given होगा work certified यही वाला आएगा surplus यह वाला आएगा 1 by 3 formula का part है जिसे रिसाब से निकालते हैं कहा गया sir number 3 जब हम practical question में apply करेंगे ना तो बड़े अच्छे से समझ भाएगा number 3 कहा गया if contract done 50% के बराबर या जादा but less than 90% बस less than 90% 90% से कम ठीक है तब आपको लेना है cpl is equal to surplus into 2 by 3 into में cash receive divided by work certified और चौथा point क्या बनेगा क्या रह गया if अभी ना यह आपको थोड़ा सा ना अलग रहोगा सर पता नहीं शुरू में तो मजा रहा था यह point आ गया थो थोड़ा सा complicated बन रहा है तो बहुत आसान है जब सवाल करेंगे तो if contract done आपका less than ही तो लगा है ऐसे less than होता है ना और यह वाला ज्यादा और यह कम अगर आपका 90% से क्या हुआ ज्यादा हुआ ठीक है 90% से ज्यादा हुआ तब आप करोगे तब आप formula लगाओगे तब आप formula लगाओगे surplus into में cash receive divided by contract price ठीक है ना इस formula से जो निकल के आएगा वो कहाँ पहुचेगा सर यहाँ और balancing figure यह वाला होगा हमें सर ठीक है ना अब सर मुद्दे की बात है सर contract कितना done हुआ उसका भी formula है formula तो नहीं है मैं simple सी बात कहूँ कि मैंने contract लिया था 10 लाक का और मैंने certified सब मिला के जो certified हो गया मेरा certified हो गया done वो हो गया मान लेते हैं दो लाक रुपे तो बताओ कितने percent काम complete हो गया मेरा कितने कता contract certified कितना हो गया कितने percent काम complete हो गया 20% हो गया ना तो आप formula कैसे लगाया आपने 20% आपने 2 लाक को उपर रखा 10 लाक को नीचे रखा गुणा में क्या कर दिया तो यही कराना तो यानि work certified का formula क्या होगा work done का formula क्या होगा अब formula बनाना चाहो तो work certified wc लिख रहा हो divided by contract price गुणा में यानि into में 100 into में 100 तो work certified निकालना होगा तो हम इस तरीके से निकालेंगे इधर जगह नहीं था पहले मैंने इधर कर दिया पहले format format समझे आप बाकी contractory और balance sheet में तो कुछ है नहीं सर बड़ा आसान सा chapter हुआ पहले format format समझे आप फटाफट से बताए कोई दिक्कत मैं अगेन कह रहा हूँ जिसको यह समझ में नहीं आ रहा है ना formula लेकिन जब मैं guarantee में लेता हूँ कि आपका यह एकदम फेवरेट चेप्टर बन जाएगा जब हम practical question करेंगे बच्चा यह कहता है कि सर यही चेप्टर मजा आ रहा है इस चेप्टर में तो पक्के हो गया नंबर और यह 15 नंबर का सवाल आता है इतना सा करने को 15 नंबर का सवाल एक बार नहीं कईयों बार आया हुआ है आप देख सकते हो एक बार rule फिर से explain करें रूल में क्या कहता है अगर आपका contract complete 25% से कम है 25% से क्या है कम तो ऐसे situation में CPL में कितना डालोगे 0 मतलब आपका profit ही नहीं मत मानो profit है लेकिन 25% हो गया या उससे ज्यादा हो रहा है लेकिन 50 से ज्यादा ना हुआ हो यानि 25 और 50 के बीच में रहा तो बोला गया आपको profit यह म मानना है ठीक है ? लेकिन अगर आपका काम 50% से उपर हो गया तो 90 से ऊपर मत जाना नब बे तक रहा तो आपको profit ऐसे निकालना है आपको profit ऐसे निकालना है लेकिन अगर मानलोb 90% बीक्कम complete हो टो almost completion स्टेज पे आ गया आप complete पे हो तो आपको प्रॉफिट ऐसे मानना है यानि अगर पच्छिस से कम है जीरो पच्छिस और पच्छास के बीच में वन बाई थ्री याद रखना है और कैस रिसी वर्क सर्टिफाइड इसकी कहानी जब प्रैक्टिकल कोश्चन करेंगे तो समझें हम कैस रिसी वर्क सर्टिफाइड का मतलब क्या होता है कि हम इसको ज्यादा डिटेल में लेकर जाओंगा तो साइध आपको थोड़ा कंफिउजन क्रियेट हो जाए तो जब कोश्चन करूँगा तो मैं बिल्कुल डिटेल में बताऊंगा इसके बाद तीसरा क्या है हमारा 50 पटी प्रंसे जादा लेकिन 90 प्रशंट से कम तो वाई 3 कउन्टक रिसीव क्षाटिफाइड हमारा कैसरिफ सरी qaq मैंने ढ्रकासरीप कैसि णाट्वेस कोस्ट्ट में किसी को कोई डाउट बताईए किसी को कोई डाउट है तो पचास परसेंट अगर एक्जेक्ट होगा तो पचास परसेंट मैंने देखो ने इसके नीचे इक्वल का सिंबल लगा है पचास परसेंट एक्जेक्ट हुआ तो इसमें आ जाएगा और यहाँ देखो less than है तो 50% से कम हुआ तो इधर आ जाएगा 25 से कम हुआ तो exact 25 हुआ तो इधर आ जाएगा कि क्लियर तो आज हमने कोश्चन जितने भी थे कहां तक कर लिया सर कुश्चन तो कुछ नहीं किये एक basic basic concept ले लिया सर यह contract account हमारा chapter है और ठेकेदार इस chapter को बनाएगा contractor इस chapter को बनाएगा और जो contract देता है उसको क्या बोलते है यहाँ कितने तरीके का अकाउट बन सकते है एक बनेगा हमारा contract account, एक बनेगा contract और एक बनेगा balance sheet लेकिन ज़्यादातर सवाल जो आता है सिर्फ किसका आता है contract account का contract account बनाने के लिए क्या करना होगा इधर सारे खर्चे और इधर सारे income income की बात करें तो income एक ही होता है हमारा जो कि हमें पैसे मिलता है पैसे दो तरीके से मिल सकता है या तो work certified से मिलेगा या work not दोनों को मिला के हमें मिल जाएगा इसके बाद बात करें profit जो profit निकल के आएगा वो सारा profit अमें profit नहीं मानना उस profit में से भी कुछ हिस्से को हमें क्या करना है रिजर्व में transfer करना है तो कितना profit profit मानना है तो वे depend करेगा आपका completion of work पे अगर आपका काम 25% से ज्यादा होता है या पहले 25% से कम होता है तो 0 आपको मानना है सारा reserve में रखो आप अभी आप कमाने लाइक नहीं बने लेकिन अगर आपका 25 से ज्यादा और लेकिन 50 से कम होता है तो आप कुछ पैसा कमा रहे हो 1 by 3 हिस्सा आप कहां मान लो profit में मान लो cash received divided by work certified के अगर आप 50 से भी उपर पहुंच गये तो आप 2 by 3 अपने surplus में मान लो profit के CPL में मान लो बाकी कहां डाल दो reserve में और अगर आप ज़्यादा कमाते हो तो सारा पैसा लगबग लगबग profit में आ जाएगा कुछ reserve रखने की कुछ भी नहीं रखाए ठीक है ना बताइए clear है हाँ यह लगबग 4th unit का chapter बोल सकते unit दिया एक किताब में देखना कौन सी unit का है डी यू का किसी के पास लेबस था ना फोन में दिखा रहे थे costing का हाँ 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 यू यूनिट फोर्थ का दिखाने एक बार मैं बता दू मैंने गलती कर दी पहले मुझे ना बता देना चाहिए था unit 3rd 4th method of costing में वही मेरे दिमाग में नाम ही याद नहीं आ रहा था method of costing इसमें दो चेप्टर है एक यह है आपका contract एक है process account एक इसके अं method of costing unit 4 इसी में service costing भी है हाँ service costing तीन चेप्टर है unit 4 और जो unit number 4 है ना ऐसे बात करें हम life के अंदर तो कुछ ऐसा area होता है ऐसा core होता है जहां पर के मान के चलो सबसे ज़्यादा तो unit number 4 से सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा सवाल पूछा जाएगा कई बार ऐसा हुआ है कि इस unit से 30 से 45 नंबर का सवाल पूछा गया है मतलब contract अलग आ गया process अलग आ गया service अलग आ गया तो तीन चेप्टर हो गए 45 नंबर का cover हो गया लेकिन इस unit से minimum 20 नंबर का question आना तह है minimum question आना पक्का है 20 marks का देखो 15 का या तो यह आ जाता है 15 का process आ जाता है या service आ जाता है उस पूपिट दे देंगे surplus और बोलेंगे इसका बताओ contract account में कितना पाट जाएगा इस थरीके से ठीक है न कि एक्जाम्पल कल कल क्या है सटेड़े हैं इस लाइव वालोगों नहीं है इस चेप्टर में कितने unit लगेंगे सवाल मेरे एक हाल जादा नहीं है इस चेप्टर के सवाल मेरे एक हाल 12-15 सवाल होंगे तो मान के चलो 4 classes 4-5 classes मान के चलो 5 classes का मतलब आप 10-12 दिन 5 classes भी नहीं लगने वाले चोटे-चोटे questions है एक्जामपल अभी करा नहीं पाएंगे थोड़ा सा मेरे को भी देखना है मैंने इसलिए अज नया चेप्टर स्टार्ट किया है अगर एक्जामपल भी डाल दूँगा फिर ये वाला portion नहीं हैवी हो जाएगा काफी आपके लिए मैं परफोस्टनेट भी समझाने लगूँगा तो फिर बोलोगे रहे इतना अच्छा रहा था फिर चला गया दिमाग से costing P&L का meaning होता है जो profit कमाया है finance के लिए सिर्फ P&L बोलते हैं cost से कमाया गया profit costing P&L का जल अभी नहीं करेंगे question सरी काजल अभी नहीं करेंगे question honors में बिल्कुल मैं जब बोल रहा हूँ ना जब मैं बोलता हूँ 15 marks तो सब बच्चों के लिए 15 marks का होता है सब के लिए important chapter है ठीक है तो good night मिलते हैं फिर से मैं एक बार channel का link दे देता हूँ आप सभी को फटा फट से please subscribe कर लें इसको ताकि thousand subscriber at least हो जाए जल्दी जल्दी और हम और जल्दी step wise अपने channel को main channel को recover कर पाए लक्षे तो sir हमने last class के अंदर एक बहुत ही आसान सा chapter जिसका नाम था contract account इसको start किया था मैं एक बार फटा फट बहुत fast नहीं और बहुत slow भी नहीं मैं पूरा chapter एक बार recall कर देता हूं कि sir contract account था क्या और क्या करने वाले थे हम basically contract account मैंने बताया था basically contract account जो होता है न वो contractor बनाता है तो हमारे पास दो थरीके के person होते हैं एक होता है हमारा contractor और एक होता है जो की contract देता है sir contractor कौन होता है contractor वो होता है मैं er लगा देता हूं contractor और double e लगा देता हूं तो जो सर मकान मालिक होता है ये अपने मकान को बनवाता है तो इसको कॉंट्रेक्टी बोल देते हैं इसको क्या बोल देते हैं सर कॉंट्रेक्टी और जो दूसरा परसन है ये मकान को बनाता है इसको बोलते हैं कॉंट्रेक्टर साधारान से सब्दों में बोल सकते हैं हम ठेके और यहां पे हम बात करें न तो मुद्दे की बात ये है सर के जो ये ठेकेदार अपना घर बनाएगा किसी का भी घर बनाएगा तो उसके लिए एक अपना profit and loss तयार करेगा उस profit and loss को profit and loss ना कहके हम क्या नाम देते हैं उसको contract account तो इधर की side सारे के सारे खर्चे रहते हैं हमारे जैसे की material हमारा खर्चा है labor हमारा खर्चा है अगर कोई outstanding labor भी हुआ तो वो भी हमारे लिए क्या माना जाएगा खर्चा जैसे पी एंडल में करते थे न वैसे ही करना है overhead खर्चा है जैसे office expense, salary, journal outstanding अब यहाँ पर सर्ख खर्चे में machinery तो खर्चा नहीं है definitely हम machinery का depreciation भी दिखा सकते हैं यहाँ पर बाकी दूसरा तरीका होता है हम यहाँ पर machinery का opening balance दिखा दे और इधर machinery का closing balance दिखा दे तो जब हम machinery का opening balance दिखा दे और closing दिखा दे तो automatically यहाँ सिर क्लास में हमने चर्चा भी की थी और काफी सारे बच्चों ने उस classes को देखी होगी और काफी सारे बच्चे जो नए है वो अच्छी तरीके से देख लें और first class से to be continue अगली class से वो continue कर सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है चलिए sir इसके बाद sir by side में क्या हैगा income क्या क्या था sir हमारा work in progress work in progress का मतलब क्या है हमारा काम चल रहा है कभी भी contractor क्या करता है एक काम को करने में काफी समय ले लेता है तो काम complete तो हुआ है इसलिए work in progress अब यहां पर दो शब्दा आये थे एक आया था work certified और एक work not certified तो sir work certified क्या होता है architecture जो की मकान का नक्सा तयार करता है जो की मकान के बारे में बताता है architecture वगेरा वो अगर कोई architecture है तो वो क्या करेगा sir वो फटाक से वो आपके काम को certified कर देगा कि भी आपका इतना काम complete हो गया है अगर इतना काम complete वो बोल देगा तो इसे बोलेंगे sir work certified बोलेंगे और उसके बाद अगर जो काम आप उसके ब return करेंगे तो इस side आ जाएगा closing के अंदर material और machinery इस side आ जाएगा closing के अंदर material और machinery इस side आ जाएगा material जैसे हमने यहाँ पर opening material कुछ बच जाएगा ना तो याद होगा P&L में closing इदर दिखाते थे ना तो वैसे दिखा देंगा है P&L यहाँ से निकलता है surplus अब ना सबसे पैस प्रोसान भी हिलने वाला व्यक्ति कौन है वो भी contractor है तो contractor का कई बार क्या होता है जितना काम करता है तो कुछ न कुछ कमी छोड़ दे माले थे कहीं लीके छोड़ दिया या कोई वाल अच्छे से प्लस्तर नहीं किया या कोई मतलब के टाइल वगरे ठीक से नहीं लगा तो मा ये सर्प्लस आता है उसको हम profit नहीं मानते उस profit के कुछ पार्ट को मानते है तो इसमें से कितना पार्ट हमें profit मानना है उस profit को मानने के लिए हमें कुछ rules गीवन है उस rule के according हम काम करेंगे कहा गया कि अगर आपका contract 25% भी complete नहीं हुआ 25% मतलब आपने नीव भी नहीं डाली अभी मकान की तो किस बात का आप अगर आज काम छोड़ दोगे तो आपको कोई पैसा नहीं देगा तो उस case में profit को zero मानना है तो सर अगर हमारा यहां कुछ surplus आ रहा है और 25% से less than काम हुआ है तो profit में क्या डालेंगे तो मैंने बोला profit म zero डालना है लेकिन बाकी पैसा कहां डाल दोगे reserve हम इसे profit नहीं मानेंगे अगली बात करते हैं contract अगर 25% से जादा done हो जाए लेकिन 50% से कम हो या 25% के बराबर हो ऐसे situation में एक formula लगाते हैं cash आपका क्या surplus यह वाला जो surplus आया 1 by 3 into cash receive divided by work certified इस formula को हम और भी detail में आगे लेकिन एक तीसरा rule लग जाता है अगर contract 50% या उससे उपर हो लेकिन 90% से कम हो तो surplus का 2 by 3 cash receive divided by work certified अगर contract 90 से जादा हो गया तो आप मान के चलो 90 से उपर तो आपने काम ही खतम कर दिया almost उसके बाद छोड़ के कौन जाएगा तो उस case में होता है surplus into cash receive divided by contract price होगा उस case में contract price हो first है कौन सा chapter आपका जिनका class first है ना उनको अभी करना होगा पहले cost sheet उसके बाद हम करेंगे ठीक है ना उसके बाद फिर हम करने वाले हैं भाई साब तो अभी यहां तक किसी को एक मिनट रुकिए आपको voice आएगा पहले देख लीजिए किसी को doubt है मैंने doubt कुछ है झाल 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 सर इसकी पीडियाप भी अप्लोड कर देना प्लीज बिल्कुल बिल्कुल पीडियाप भी कर देंगे लास्ट वारा रूल प्लीज अगेन लास्ट वारा रूल कहता है कि अगर आपका काम 90% से अगर उपर हो जाता है तो ऐसे सिचुएशन में सर प्लस इंटू में कैस रिसीव और इस रूल को जब मैं अपलाई करूँआ तमज आएगा न आपको तो तो हम कुछ कोशन्स ट्राइ कर लेते हैं इससे रिलेटेड है ना कुछ कोशन्स करते हैं चलिए फटा-फट से question करी ले question करी लेते है इसमें भी क्या बात है आजाईए question पे कहां गया question कहां गया question भाई contract account किसी को दिख रहा है यह रहा यह सारे questions जो है ना मैं पहले clear कर दूँ कि यह सारे questions आपके महेश्वरी मित्तल बुक्के हैं तो कोई यह ना सोचे कि इसमें यह है वो है ऐसा है वैसा है क्योंकि मैं इन्ही question को कराऊंगा आपको और प्लस आपके 10 years भी update हो रहे हैं उसके भी questions करेंगे बहुत जल्दी update होके आजाएगा आप लोग के बाद जैसे ही आजाएगा ना जैसे ही मैं update कर दूँगा आपको बोलूँगा आप खरीद रीज सकते हैं आ जाएगा मैं उसको थोड़ा systematic कर रहा हूं अभी तो अभी साइद आपको question ना दिख रहा हो मैं थोड़ा सा light को manage कर देता हूं क्या question आप सभी को दिख रहा है बूर्ड पर बताईए फटा-फट आप regular college से हो visual है चलिए चाहे बच्चा program का हो चाहे बच्चा honors का हो चाहे बच्चा किसी भी university का हो आपने तो बस concept को catch करना है तो एक मैं फटा-फटा आपके लिए बना लेता हूं contract account सर बना लेते हैं contract account इसको नीचे कर लेते हैं ना चलिए सर एक contract account ये बना contract ये बना-टो ना आपके रिए बना-टो लेते हैं or a बना-टो इसको आपके बना लेते बनाए बनाए पनाट्बभी ये अश्युद्य। कॉंट्रेक्ट अकाउंट इधर पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट चलिए सर इसको लियाते हैं हम अब दिख रहा होगा आपको करना स्टार्ट करते हैं सवाल कहता है उतकल कंस्ट्रक्शन लिमेटेड तुक आ कॉंट्रेक्ट इन 2012 एक कोई कंपनी है जिसने एक कॉंट्रेक्ट लिया 2012 में वो रोड कंस्ट्रक्शन अपने रोड को बनाने के लिए और कॉंट्रेक्ट जो है स्वारी दस लाग का यानि सर कॉंट्रेक्ट प्राइज कॉंट्रेक्ट प्राइज दस लाग तो ठेकेदार ना मकान बनाने का नहीं हो सकता कुछ भी बना देगा ठेकेदार रोड बना सकता है ब्रिज बना सकता है और घर भी बना सकता है कुछ भी बना सकता है ठीक है न and estimated cost completion 920 और इसने कहा इसने कहा के भाईया इसने कहा के complete हो जाएगा हमारा complete हो जाएगा 920 में मतलब अंदाजा लगा रहा है contractor अंदाजा लगा रहा है क्या अंदाजा लगा रहा है अंदाजा लगा रहा है के भाईया 10 का लेते हैं ठेकेदारी 9-20 में complete होगा और हमारा क्या फाइदा हो जाएगा 80,000 एक ये estimation है ठीक है न इस सवाल को मैं सर्फ एक method से अभी करने वाला हूँ इसके बाद फिर बाकी method से करेंगे ठीक है इसके बाद कहता है At the end 2012 The company had received 360 और company ने receive कर लिए सर company यानि कौन उतकल construction रिसीव कर रहा है cash receive कहते है 3,60,000 रुपे इसने receive कर लिए representing 90% of work certified कहने का मतलब है सर जो इसने receive करा है न वो work certified का work certified जितना भी था उसका 90% हिस्सा इसने receive कर लिए अभी इस पर चर्चा करेंगे हम इस पर चर्चा करेंगे work at yet not certified इसका मतलब work not certified है तो हम इधर क्या लिखेंगे सर इधर लिखेंगे WIP work in और एक होता है work certified और एक work not certified तो not certified तो मिल गया मैं उसको लिख लेता हूँ 10,000 ठीक है कहता expenditure incurred contract was as follow material में खर्चा हो गया 50,000 सर खर्चा है यह यहां आ जाएगा material में खर्चा 50,000 रुपे material में खर्चा 50,000 labor में खर्चा 3,000,000 labor labor बोले तो wages कितने का 3,000,000 plant में खर्चा 20,000 to plant two plant कितने का खर्चा सर 20,000 material costing 5,000 damage कहता है material damage हो गया dispose 1000 का भईया material damage हुआ है तुम dispose कितने का करते हो matter नहीं करता तो यहां पर buy side में लिखेंगे damage damage क्योंकि stock हमारा खतम होगा तो इधर आ जाएगा कितने का damage हुआ सर कितने का 5000 तो एक बात हमेशा याद रखिएगा आप जब stock खरीद रहे हैं तो आप खर्चे में book कर रहे हैं उसमें सो कुछ stock आपने किसी को दे दिया या stock damage हो जाए या stock big जाए कुछ भी हो तो वो कहा जाएगा buy side में क्योंकि इसमें actual हम stock दिखाएंगे जितना use हो रहा है आगे कहता है plant कहता है consider having the depreciate by 25% कहा गया sir plant जो भी होगा उस पे 20% का 25% का क्या लगेगा depreciation prepare contract account 2012 के लिए books of utkal construction limited also so all possible figure can be reasonably credit by the profit and loss तो मैं इस वाले sentence को पूरा नहीं कर सकता अभी इसको मैं अभी नहीं सिखा सकता हाँ अगली class में जरूर मैं इस question को दुबारा करके सिखाऊँगा तो अभी जो हमने सीखा है ना basic basic सा फंडा वो समझेंगे कुछ एक point और भी cover कर लेंगे हम इस सवाल में ठीक है clear है आपको ये question आपके सामने मैं clear कर देता हूँ और इस question को मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ क्योंकि हमने तो question पढ़ी लिया है इसको इधर ले जाते है ठीक है अब एक सवाल पूछता हूँ मैं मान लो मान लो मेरा work certified होगा work certified होगा एक लाग और मैंने बोला मैंने cash receive किया 90,000 मैंने बोला cash receive किया suppose 90% ठीक है ना मैंने बोला जी मेरा work certified है एक लाग और जो मैंने cash receive किया वो work certified का कितने percent किया 90% तो आप मुझे जवाब दीजिएगा कि मेरा work certified कितने रुपए का हुआ कौन बच्चा बताएगा कितने रुपे का हुआ work certified कितने रुपे का हुआ मुस्कान कह रही है sir, receipt में क्यों receipt नहीं लिखा है मुस्कान मैंने इसको कम किया है मैंने stock को कौन बताएगा यहाँ पर मेरा work कितने का मैंने कहा कि sir, work certified 1,00,00,00 हुआ कैस रिसीव कितना होगा तो सही जवाब होगा सर कैस रिसीव होगा सर बहुत आसान सवाल है ये तो कितना 90,000 कैस रिसीव 90,000 पहले आप सब इस से agree है समझ में आया आप सब agree है सभी ने बहुत आराम से 90, 90, 90, 90, दिया एक बच्चे ने जवाब 10,000 भी दे दिया था सभी ने 90,000 दे दिया क्या आप सभी agree है चलिए मैं एक सवाल पूछता हूँ अब अब एक सवाल पूछता हूँ ये सवाल बहुत important है मेरे लिए और इसलिए मैंने ये कहानी दिखा है सर मैंने बोला कि हमारा cash receive जो है cash receive है वो 90,000 जो कि 90% है हमारा work certified का क्या मैं कह सकता हूँ कि cash receive मेरा 90,000 है जो कि 90,000 है वो 90% किसका है work certified word को समझ येगा मेरे समझ रहे हूँ मैं क्या कह रहा हूँ मैंने कहा कि मेरा cash receive 90,000 है जो कि 90% किसका है work certified का तो मुझे बताओ work certified कितना था, work certified कितना था मेरा, बताओ work certified कितना था, अभी अभी मैंने बताया था, work certified कितना है, non certified कि अभी बात नहीं करेंगे, अभी बताईए work certified कितना था, तो जवाब है, sir work certified तो एक लाग था, तो आपने इसी सवाल से तो ये निकाला था, बिल्कुल, अ अब मैं बताता हूं कि एक लाख आपने कैसे बनाया एक लाख आपने बनाया 90,000 सर और क्योंकि ये 90% है तो divided by 90 किया और into में क्या किया आपने 100 किया तो आपका आगया सर ये एक लाख इसका मतलब सर आप work certified यहां भी निकाल सकते हो क्या बोला इसने के 3,60,000 है जो कि 90% किसका ह इसका है ये 90% work certified का है तो कौन बच्चा मुझे बताएगा कि work certified कितने का है। कितने का है work certified work certified certified कितने का है पताए मुझे work certified सभी बच्चों ने जवाब दे दिया sir 4,000,000 का बिल्कुल सही जवाब 4,000,000 का इसका मतलब sir ऐसे सवाल जब देंगे वो और आपको cash receive दे दे और आपको एक percentage दे दे तो आप work certified भी निकाल सकते हो समझ में आ रहा है यहां तक तो इसका मतलब work certified के जगह पर हम लिख लेंगे अब चार लाख रुपई और यह total बन गए हमारा 4 लाख 10,000 किसी को कोई दिक्कत किसी को कोई परिशानी यहां तक सभी ने दे दिया 4 लाख 4 लाख 4 लाख खुश्बू आपने पता नहीं 32,400 कैसे जवाब दे दिया 4,000,000 होगा इसका सही जवाब और कैसे हुआ 4,000,000 यह मैं ब्रैकिट में लिख देता हूँ दूसरे मार्कर से यह हुआ 360, 360 divided by 90 क्योंकि 90% था इंटू में 100 ऐसे हुआ यह हमारा 4,000,000 ठीक है चलिए सर 4,000,000 अब एक सवाल में क्या कहता था depreciation हमारा 25% है तो सर प्लांट 20 है यहाँ by side में लिखेंगे by closing by closing सबसे पहले plant लिखेंगे by closing plant तो सर प्लांट हमारा जो था वो तो 20 का था मैंने का इस पर डेप भी लगा तो डेप 25% का मतलब 5,000 लगा तो बचा कितना सर प्लांट बचा 15 का क्या हमारा stock भी closing था एक बार ढूंड लेते हैं सवाल में होना चाहिए वैसे यह कहता है material damage हुआ dispose off हुआ यानि हमारा closing stock है ही नहीं तो बस सवाल खतम सवाल खतम अब क्या निकालोगे surplus अब कहता है सर इसको 1000 रुपे का बेच दिया भाईया तुम 10,000 का बेचो न कोई लेना देना नहीं हमें हमें तो मतलब है के भाईया हमारे पास से stock जो है वो 5000 रुपे का निकल गया तुम कितने का बेचते हो कोई लेना ही देना नहीं है abnormal loss दिखाते है normal होता तो वो भी नहीं दिखाते तो देखिए हमारा फाइदा नुकसान की बात करें 4,10,000 5,000 15,000 4,30,000 4,30,000 4,30,000 और यहां लिखेंगे 2 surplus 2 surplus minus 50,000 minus 3,00,000 minus 20,000 30,000 रुपे का surplus आ गया कितने का surplus आया 60,000 रुपे का surplus आ गया Sir W not certified कैसे निकालना यह Sir सवाल में गीवन था कह रखा था कि work not certified यहां देखिए कह रखा था साइद थोड़ा छोटा हो आप किताब में भी ढून सकते हैं मिल गया किताब में क्या question तो surplus कितना आ गया हमारा 60,000 रुपे का surplus अभी देखते हैं surplus कितना है अभी 60,000 रुपे का किसी को दिक्कत Sir damage income में क्यों आया है damage देखो हलाकि income नहीं है ऐसे देखो मैंने यह कहा कि मेरा material इतने का लगा 50 का लेकिन actual मेरा material इस contract में 50 का नहीं लगा क्योंकि 5 का तो damage ही हो गया तो मेरा इसमें कितना लगा 45,000 का material लगा तो इस side लिखने से actual material कितना लगा है यह reflect हो जाता है ठीक है यहां तक अब Sir हमारा formula लगाने का number आ गया इन 4 में से कोई एक लग जाएगा इन 4 formula से कोई एक लग जाएगा उसके लिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि contract कितना done है और Sir contract done का मैंने formula बताये था work certified divided by contact price into 100 चलिए यही apply करते हैं क्या formula बनता है formula क्या बनता है formula बनता है हमारा work certified जो की है 4,000,000 divided by contract price जो की है 10,000,000 गुणा में 100 कितने बने 40% अब देख लिया आपने के 40% काम खतम हुआ तो आप formula देखते हैं कौन बताएगा 40% के काम में पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा 40% में कौन सा लगेगा same doubt Sir 1000 क्यों नहीं लिया अब देखो आपने material को बेचा कितने रुपे में बेचा मतलब नहीं, आपने 5000 का direct loss दिखा दिया जब हम उसे abnormal loss पूरा ही book कर सकते हैं, या आपका ऐसे मन नहीं मान रहा न, तो आप ऐसे लिख सकते है, abnormal loss 4000 और receive 1000, ऐसे भी लिखा जा सकता है, ठीक है न दूसरा, सभी बच्चों ने दे दिया जवाब सर, दूसरा लगाओ, इसमें तो दूसरा ही लगाना है आपने, और कोई लगा ही नहीं सकते, तो बिल्कुल सही जवाब आपका, दूसरा लगाना है, तो यहां आपके सामने दूसरा लगा देते हैं, इसको थोड़ा साइज कम कर देते हैं, ताकि मैं फॉर्मूला लगा पाऊं आपके लिए, दूसरा लगाते हैं, चलिए सर, सेकिंड, सेकिंड लगाते हैं सर, सर सेकिंड, कैसे लगाओगे सर सेकिंड, यह तो बताओ, लगाने तो जा रहे हो, लगाना भी तो आना चाहिए विलकुल आसान है देखिए कहा गया दूसरे फॉर्मुले में क्या कहा गया मैं भी देख लू 1 बटा 3 सर प्लस का ओके सर एक बटा 3 सर प्लस का सर प्लस कितना है 60,000 इन्टू में सर और क्या कहा गया Cash Receive divided by Work Certified, Cash Receive कितना है, Sir 4,00,000, divided by Work Certified कितना है, 3,00,000, 60,000, तो ये क्या आ जाएगा, CPL आ जाएगा, यानि सर इस Surplus को पहले Buy Side में उतार लेंगे, Surplus, इसको Buy Side में लिख लेंगे, कितना, 60,000, और 2 लिखेंगे यहाँ पे Costing Profit and Loss, CPL, तो जो Answer आएगा, वो जाएगा CPL में, कितना आ रहा है, कितना Answer आ रहा है, Sir, यह, 18,000 आया, और 18,000 हमने डाल दिया, CP, 18,000 डाल दिया, मैंने, क्या 4,00,000 नहीं आएगा, ओके, मैंने उल्टा कर दिया, बच्चे कह रहा है, Sir, यह, उल्टा कर दिया, आपने, ठीक है, अरे, उल्टा कर दिया, सीधा कर देते हैं, Work Certified, नहीं, पहले Cash Receive आएगा न, 3,60,000, और Divided by 4,00, तो कितने आया, 18,000, अठारा, अब इसमें से जो भी बच गया, उसे WIP में भेज देंगे, कितने बचे, 60,000, और इधर भी कितने बचे, 60,000, और 2 WIP, और WIP के आगे Reserve भी लिखना है, मतलब ये profit हम मान नहीं रहे हैं, ये profit मान के चल रहे हैं कि नहीं मिल सकता, तो कितने, सर, 42,000, तो 42,000 का हमने बना लिया, सर, Reserve, ये सवाल हमारा होता है, खतम, लेकिन कुछ बच्चे देखेंगे, सर, बड़े सारे calculation होंगे नीचे, हमने इसका एक aspect cover किया है, all possible profit का part नहीं कि किया है, सिर्फ एक जो हमने सीखा है, basically, बताइए किसी को doubt, बताइए किसी को doubt, बताइए किसी को doubt, clear, एक और सवाल देखा जाएं, एक step होता है, हम उसके accordingly चलेंगे, ठीक है, किसी में हो सकता है भाई, 8 हो, 9 हो, बागी यह सवाल मिल जाएगा, तो उसके accordingly कर लेते हैं, सिर्फ हम सीखेंगे इसमें contract account, हमारा बड़ा simple सा account है, जिसका नाम है contract account, और वही सीख रहे हैं हम, contract account, पर्टिकुलर अमाँ ठीक है चलिए हम कुश्चन को पढ़ लेते हैं कहता है नहीं वीजबल है सर जब हमारे पास जगह है तो हम बड़ा बड़ा कर लेते हैं इसको है ना चलिए अब दिख रहा होगा आपको कुश्चन क्या कहता है सवाल में एक कॉंपलेक्स बनाने का ठेकेदारी ले ली दा कंस्ट्रेक्शन वर्क कमेंस्ट एक अपरेल दो हजार छे को दा फॉलविंग अवेलेबल आर इयर एंडिड आपको गीवन है मार्च के महिडे का कुछ 31st मार्च का इंफॉर्मेशन कहता है सर थाउजन में सारी डिजट है तो हम भी लिख देते हैं कि हम भी तुम्हें बताएंगे किस में है थाउजन में है ठीक है न हमने भी उपर डाल दिया थाउजन में है यानि अब इसका काम irrelevant हो गया लेकिन एक पॉइंट मज़ेदार है इसमें वो देखेंगे कहता है सर कॉंट्रेक्ट प्राइस कॉंट्रेक्ट प्राइस 35,000 रुपे तो अब हम हजारों में पढ़ लेंगे इसको है न तो 35,000 वर्क सर्टिफाइड 20,000 तो वर्क सर्टिफाइड इधर लिखते है न W.I.P. और इसके अंदर लिखा जाता है सर इसके अंदर लिखा जाता है क्या वर्क सर्टिफाइड और वर्क और वर्क सर्टिफाइड बोल दिया 2000 मैं अंदर ही लिख लेता हूँ 2000 20 है चलिए एक जिरो और बढ़ा देते हैं प्रोग्रेस पेमिन्ट रिसीव इसका मतलब सर कैस रिसीव कैस रिसीव कितना बता दिया 15,000 material issue to site 7500 रुपे का material तो सर material जो issue at site किया है इस site आजाएगा 2 material 2 material 2 material कितने 7500 ठीक है इसके बाद कहता है planning and estimation cost मतलब जब हम इसको बना रहे थे तो किसी ने भाईया मेरे लिए management का काम किया होगा planning करके दिखाया होगा उसका खर्चा planning and estimation cost planning and estimation cost कितने 1000 रुपे चलिए सर ये भी पढ़ लिया हमने ये भी पढ़ लिया direct wages ओके सर direct wages कितने 4000 इसके बाद material return सर रिटन कर दिया बाई में आ जाएगा by return by return 250 plant higher charge तो सर प्लांट higher charge क्या होता है किराये पे लिया होगा उसका वो भी मेरे लिए खर्चा है plant higher charge plant higher charge 1750 रुपए wages ये क्या है थोड़ा सा misprint होगे एक पर देखके बताईए हाँ wages wages related है ये थोड़ा सा भाई या गलत हो गया misprint ये related है मैं काले पैंसे लिख देता हूँ ये related है ओहो तो wages related cost है सर ये तो wages related cost है तो यहीं आएगा wages कितना है 500 रुपए गा सर उपर भी wages क्या करें दो-दो wages दे रख़ा है तो लिखेंगे site office cost site office cost क्या होता है कि जब कभी भी हम office वगरा बनाते हैं तो उस office में हम एक अपने रहने के लिए भी घर बनाते हैं ताकि हम उस site की निगरानी कर पाएं उसे बोलते है site खर्चा तो site का मतलब क्या होता है site भी समझेए जैसे मेरे ना बहुत सारे site चल रहे होते है contractor के मेरा मान लेतने पितमपुरा में काम चल रहा है रोहिनी में काम चल रहा है और लक्षमी नगर में काम चल रहा है इतने सारे जगए तो मैं बोलूगा मेरा site 1 पे काम चल रहा है site 2 पे काम चल रहा है site 3 पे तो हर contract को हम क्या नाम दे देते हैं एक site बोल देते हैं तो कहता है head office expense head office expense expense appropriated बोलता है head office का खर्चा हुआ लेकिन appropriated का मतलब यहीं का खर्चा है वो head office कितने है 375 रुपे आगे कहता है direct expense सर यहीं का direct expense होगा direct expense कितने 902 इसमें direct दिन डिन डिन नहीं चलेगा सब आ जाएगा work not certified 149 ठीक है आगे देखते हैं गंभीर बाते बोली गई है उसको हम पढ़ लेते हैं कहता है the contract on plant which originally costed 20 lakh कहता है भाईया एक plant भी हमने इसमें यूज किया है और उस plant का कीमत है 20 लाक तो सर अगर आप 20 लाक कह रहे हो ना तो 30 लाक एक जिरो तो 20 लाक कह रहे हो तो 30 लाक तो वैसे cut मार दो सर क्योंकि हम तो लाकों में खेल रहे हैं और 30 ले ही रहे हैं तो इसका मतलब plant कितने का है 2000 का 20 लाक का अब यहां पर 2000 का 2000 का कहता है दा रेजिडियूल वैल्यू अफ्लांट आफ्टर फाइव यर लाइफ एक्सपेक्टिट फाइव लैक कहता है पांस साल बाद इसकी लाइफ होगी पांच लाक रुपे दो मिंट इसकी लाइफ होगी पांच लाक रुपे रेजिडियल वैल्यू इस्टेट लाइफ भी बोल लो कोई फरक नहीं परता माइनस पांच लाक का मतलब पांसो रुपे पांच हजार का मतलब पांसो थीन जिरु कार्ड दौगे न पैट्ट वाइव तो कितने बनेंगे 15, 300 रुपए इसका मतलब 300 depreciation लगने के बाद 300 depreciation लगने के बाद buy side में plant का जो cost आएगा closing का वो आएगा सर 2000 में से 300 minus करके 1700 जो बच्चे पहली class ले रहे हैं उनको लग रहागा सर क्या छोटी छोटी बाते बता रहे हैं इतने detail में तो 1700 ठीक है आगे की कहानी प दो लाक सत्तर हजार सर दो लाक सत्तर हजार का भी वेजिस नहीं दिया जी हां लेकिन तीन जीरो कट कर देंगे तीन जीरो कट कर देंगे तो मैं यहां लिख दूँगा two outstanding wages two outstanding wages 500 और 270 270 तो मैं यहां पर लिखने वाला हूँ 770 आगे आजाते हैं and material site वर दो लाक ओके material भी site में बताओ कितना लिखें जवाब दे दो सभी बच्चे comment में material कितना लिखना चाहिए material कितना रखना चाहिए are you like the bucks बताइए कितना लिखना चाहिए बच्चों ने बता दिया सर material 200 रुपे लिखना चाहिए बिल्कुल सही जवाब है 200 और ये 200 लिख लिख लिए prepare the contract account for the year ended 31 March उसी के लिए बना रहे है so calculation profit and loss तो वो तो rule लगा के निखा लेगे तो बस खतम हो गया सवाल मान लो आप खतम हो गया सवाल पटाफट कितना आ जाएगा 2149 एक किस सो यह आएगा ना 9 यह आएगा 2000 2049 जल्दी जल्दी calculate करके बता दो खतम कर दें इस सवाल को जल्दी जल्दी calculate करके बता दो 2049 प्लस 250 प्लस 1700 प्लस 200 यह आगे 2222 2299 एक रुपए से कम रहे गया माइनस 2500 माइनस 1000 माइनस 4000 माइनस 1750 प्लस अब रूल लगाओ सर कितना काम complete हुआ रूल वही और वैसे ही रूल लगाएंगे क्या रूल लगाएंगे कहां लिखे कहां लिखे थोड़ा जगे बना लेते हैं ठीक है इसको मिटा दिया जाए इसको मिटा भी दे तो कोई फरक नहीं पड़ था आप लोगों को सभी को recording तो मिलेगी वीडियो की तो सर रूल लगाते हैं सर क्या रूल लगेगा अब पहले तो निकाले पर्संटेज कमपलीशन कैसे होता है वर्क सेटिफाइड कितना है सर 20,000 कॉंट्रेक्ट प्राइस कितने का लिया था कॉंट्रेक्ट प्राइस 35,000 इंटू में 100 तो 20,000 डिवाइड़ेड भाइ 35,000 इंटू में 100 तो 57 परसेंट ये लो तो हमारा रूल नंबर तीसरा कहता है 2 बाइ 3 24 इंटू में इंटू में कैस रिसीव जो कि सवाल में देता है हमें कैस रिसीव 20,000 और 20,000 के बाद डिवाइड़ेड वाई 35,000 कैसर रिसीव 15,000 हैं कैस रिसीव 15,000 ये उल्टा पूल्टा हो गया ये लिजे कहां गया ओके ये हमारा पीछे चला गया इसको back ले जाना पड़ेगा है चलिए जाते हैं पीछे ये लेजे आ गया है ठीक है जो लिख रहे थे सब आ गया वापस तो बच्चे कह रहे हैं कि ये सर गलत लिख दिया है आपने कोई बात नहीं इसको लिख देते हैं जगे की थोड़ी कमी है इसलिए अलग मारकर यूज़ करते हैं क्लियर दिख जाएगा सर क्लियर दिख जाएगा क्या है सर सर यहां पर very very simple 2 by 3 इंटू में 33, 24 इंटू में कैस रिसीब 15,000 डिवाइड़ बाइ वर्क साटिफाइड 2,000 20,000 इसको सॉल्व करेंगे क्या हैगा हाँ 831 तो सर 831 बस खतम ही हो गया सवाल तो तो पहले सबसे पहले by surplus surplus कितना 33, 24 किताब में भी चेक कर लिजेगा कई बार calculation गड़ बड़ा जाता है हमारा कई बार गलत हो जाता है calculation कितने 831 और 2 2 WIP और reserve हाँ यह 1662 आ रहे है अच्छा 200 इंटू नहीं किया है देखो गलत हो गया न मैंने इसलिए कहा calculation चेक कर लेजे यह मैंने गलत नहीं किया लेकिन 1662 1662 अब बताईए 1662 माइनिस करके क्या आ रहा है वही आ रहा है 1662 और ऐसा मत समझेगा हर बार वही आएगा यह इत्तफाकन आ रहा है आपका बाई कॉंसिडेंस 24 बता दिजे कितने बच्चों का डाउट है सभी ने बता दिया था दिया ने भी बता दिया था 1662 है आरब ने भी बता दिया 1662 है सर कॉंटरेक्ट प्राइज आ गया है हां कॉंटरेक्ट प्राइज 1662 अंशुन ने भी बता दिया सर material के buy side में क्यों लिखा जो material हमारा return होगा वो buy में आ जाएगा जो material बचेगा वो भी buy में आ जाएगा जो material damage होगा वो भी buy में आ जाएगा material 200 रुपे क्यों आया सर क्योंकि 2,00,00 था और 2,00,00 के मैंने 3,00 कट कर दिये क्योंकि 3,00,00 उपर से हम हटा के चल रहे हैं इसलिए वो 200,00 रुपे आ गया 1600,00 बासर सर ये 0 क्यों काट किया क्योंकि सभी figure सभी digit कह रहा है ये lex में है तो अगर मैं पूरा lex में करता है न तो बहुत ज़ादा हो जाता है इसका मतलब सर ये 35,000 नहीं है ये 30,00 और लगाऊंगा मैं तो यहां कितना हो का 3,50 करोड तो हम तो 0 गिंते-गिंते परिसान हो जाएंगे तो एक्जाम में कर सकते हैं जब सभी में इतने-इतने 0 हो कट कर दीजे उपर लिख दीजे ये lex में चल रहा है समझ जाएगा एक्जाम लगा चल ये ठीक है किसी का डाउट है तो आप बताईए फटा-फट से राजीब गुमार अभी हैंड रेस का जवाब लास्ट में अभी तक हमने एक बड़ा सीधा-साधा और सिंपल सा चप्टर किया जिसका नाम था कॉंट्रेक्ट अकाउंट और कॉंट्रेक्ट अकाउंट में क्या-क्या देख लिया एक बार स्टार्टिंग से देखते हैं फिर आगे चलते हैं सर कॉंट्रेक्ट अकाउंट में जिन बच्चों का doubt है प्लीज आप hand raise मत करिये भी आप chat में डाल दें तो थोड़ा जल्दी में reply कर दूँगा क्योंकि hand raise में होगा क्लास डिले हो जाएगी आपकी बस लास्ट में मैं आप सभी के doubt लूँगा तो contract account हमने सीखा था contract account के अंदर एक contractee था और एक contractor था जो मकान बनाता है वो contractor होता है जो मकान बनवाता है वो कोन होता है contractee होता है इसके बाद formula देखा के भाईया हमें एक बनाना क्या है साधारन सा profit and loss account जो की profit and loss account हमने यहां पर बनाया भी था और इसके साथ साथ कुछ इसके rule थे कि अगर आपका profit 25% से कम आ रहा है अगर सरी आपका अगर completion 25% से कम है तो profit कुछ नहीं लेना अगर आपका completion 25 से 50 के बीच में तो एक बटा तीन लेना है आपका completion 50 से 90 के बीच में है तो आपको दो बटे तीन लेना है surplus का cash receive work certified तो ही है और अगर आपका 100% है तो उस case में कोई एक बटा दो या दो बटा तीन नहीं लेना सीधा आपको पूरा का पूरा contract में मान लेना होता है जो कि लिखा हुआ है cash receive upon में contract price सर एक question किया था यहां पर था maximum reasonable possible profit जिसको मैंने गोला था हम बाद में discuss करेंगे इसको एक बार इसके बाद हमने एक और सवाल किया था जिसके अंदर हमने क्या देखा था कि balance sheet की बात चले थी यहां पर तो balance sheet पर हम रुक गये थे तो आज हम balance sheet की चर्चा करेंगे और फिर balance sheet से related एक सवाल हम करेंगे यानि आज हम सीखेंगे क्या-क्या सर आज सीखेंगे contract account आज सीखेंगे contract account और आज सीखेंगे balance sheet यानि contract तो करी चुके हैं contract और balance sheet दो बाते आज हम सीख लेंगे ठीक है तो चलिए हम पहले सीख लेते हैं फिर हम apply करेंगे उसको है ना पहले सीख लेते हैं फिर apply करेंगे सर balance sheet जो कि आपका starting से पीछा नहीं छोड़ रहा ठीक है और इस balance sheet ने बहुत डराया है सर सेमेस्टर 1, 11, 12 हर जगह पर आपका आया है लेखिन अब मान के चलिए बहुत हो चुका अब examiner कहता है अब हम आपको balance sheet से बिलकुल नहीं डराएंगे स्क्रीन नहीं आ रहा refresh करने जा रहा हूं आप पटा पट से देखिएगा नाव clear कुल्चन छीक है अब डल जाएगा clear screen छीक है balance sheet balance sheet के साथ साथ ना मैं सोच रहा हूं थोड़ा पांच मिनिट फालतू लग जाए लेकिन हमें समझ आ जाए रटना ना पड़े बस यह है हमारा contract account हम by side में लिखते हैं by WIP WIP में आता है work certified और work certified work certified और not certified क्या होता है सर मान लेते हैं कि आप जब घर बनवाते हो जब construction करवाते हो building बनवाते हो तो आपका इस जगह पर अगर इतना पार्ट बन चुका है और च्छत पूरा डला नहीं और almost अभी काम completion पे नहीं है architecture इस दिन आता है और आने के बाद आपके घर को देखता है और बोलता है भाईया आपका काम इतने percent certified हो गया है एक percentage की degree देके जाता है वो इतने percent complete हो गया है तो जहां तक architecture ने आके आपको बता दिया that is work certified और इसके बाद ऐसा थोड़ी आप काम नहीं करोगे तो इसके बाद काम करते रहते हो यहां पे architecture आएगा नहीं क्यों नहीं आएगा सर उसके पास और भी काम है आपके पास थोड़ी नबैठा रहेगा के तो यहां से यहां तक जो आपने काम किया है that is work not certified मैं अगर मानू sales अगर मैं sales की बात करूँ तो जितना मैं काम करूँ आप वही मेरा sales होगा तो अगर मैं अपने काम की बात करूँ तो चाहे work certified हो चाहे work not certified हो दोनों मैंने ही काम किया तो मेरा sales होगा इसका मतलब sir work certified अगर मान लेते हैं कि 1000 है और not certified 500 है इसका मतलब sir ये मेरा sales है 1500 मुझे 1500 लेने हैं मुझे 1500 रुपए लेने हैं यही होगा इसका मतलब क्योंकि मैंने 1500 के बराबर का काम कर दिया sir जब आपको 1500 रुपए लेने हैं तो मतलब dator है वो क्या है dator है तो मैं balance sheet अगर बनाओंगा तो balance sheet के अंदर मुझे dator इधर ही लिखना होगा तो dator ना लिख करके मैं लिखूँँगा work certified इसमें एड कर दूँगा work not certified पहले ये बात समझगे के balance sheet में work certified और work not certified क्यों आया पहले ये समझगे आप यहां तक बात clear है आपको क्योंकि क्या है ये as a debtor है ये ये क्या है हमारा एक तरीके का और debtor की जगे तो balance sheet ही है अब हम यहां पे क्या करते है यहाँ पे हमारा आता है profit जिसे बोलते हैं surplus जो भी surplus लेट्स अज्यूम के आपका 1000 रुपे का surplus आया उसके बाद इस surplus के दो टुकडे कर देते हैं एक CPL में भेज देते हैं एक work WIP reserve कर देते हैं WIP reserve का मतलब पता ही क्या होता है इतना हिस्सा आपको नहीं मानना नहीं मानना है आपको के आपका ये profit है आपको मानना ही नहीं है के ये आपका profit है WIP reserve तो इसका मतलब सर अगर आपका total sales ये है और उसमें से कुछ हिस्सा मान रहे हो के ये आपको नहीं मिलेगा यह क्या होगे एक तरीके का बैडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडड सहमत हो यह रट्टा मत मारिएगा बहुत बच्चे रट्टा मार लेते हैं मैंने भी जब किया तो मैंने भी रट्टा मार लिया था किसीने बताई नहीं बाद में समझ मैं अच्छा इसका मतलब यह है नहीं तो फिर balance sheet से भागते रहोगे आप कि कैसा balance sheet है क्या हो रहा है WIP प्लस जा रहा है कभी माइनस हो रहा है समझ मैं आई बात आपको सर आपको 1500 रुपे मिलना था जिसमें से मान लेते हैं कि आपने reserve में 300 रुपे किया यानि सर 1500 का data था 300 रुपे reserve था तो आपका data बना कितना आपका data बना कितना 1200 अब कुछ पैसे अगर आपको मिल जाए cash receive अगर आप कर लो तो debtor क्या आपका 1200 ही होगा 800 रुपे मान लो मुझे cash receive हो गया 800 रुपे मान लो मेरा cash receive हो गया तो कौन बच्चा बचा बचा है बताएगा मुझे के मेरा debtor कितना है debtor कितना है चलिए live class में जितने बच्चे हैं सभी बता दीजे debtor कितना बच्चा हो मेरे का debtor कितना बच्चा मेरे लिए बताएगे फटाफट जितने बच्चे live class में बता दे debtor कितना है तुशार ने जवाब दे दिया सबसे पहले 400 गुलसर ने भी बच्चे में debtor आने लाइक नहीं है इसमें से एक चीज और माइनस करना चाहिए क्या माइनस करना चाहिए हमें cash receive short form में जरूर लिख रहा हूं लेकिन आप मैं बोलता भी जा रहा हूं उसी के हिसाब से अब जो final बचेगा debtors हमारा debtor तो पहले यह देखिए balance sheet में मैंने debtor लिखा debtor लिखने का थोड़ा सा style अलग है यहां पे कोई दिक्कत यहां तक यहां तक बताईए कोई दिक्कत debtor जो मैंने लिखा है clear है यह कैसे आया हमारा debtor चलिए अब आगे देखते हैं सर आगे और क्या आएगा assets में assets में और क्या आएगा और assets में आने वाला है हमारा closing stock क्या आएगा closing stock आपको याद होगा हर बार हमारा आपका याद दिलाते हैं चलिए याद दिलाते हैं वैसे आपको पता ही था यहां पे सारा closing balance लिखते थे याद होगा किस किस का होता था machinery का और किसका होता था material तो एक closing stock आ जाएगा ठीक है इसके बाद क्या आएगा हमारा machinery इसके बाद क्या आएगा हमारा machinery कोई दिक्कत यहां तक कोई परिशानी cash का balance आपको जो मिला है although cash आपको मिला है तो आना चाहिए तो हम लेकिन हम cash दिखाएंगे निमान लेंगे के खर्च भी हो सकता है जिसका detail हमें पूरा नहीं पता तो cash लिखेंगे नहीं तो balance sheet के asset side में बस इतना ही आएगा अगर by chance prepaid और कुछ और बाते बोल दे तो आपको पता है balance sheet में क्या लिखना है liability side की बात करते है सर liability side में क्या आएगा liability side में capital वगरा तो आता ही है छोड़िए कई बार आपको outstanding देखने को मिलता है outstanding एक सवाल भी किया था मुझे याद आ रहा है किया था या नहीं किया था करा था जिसमें मैंने यहां outstanding जोड़ दिया था तो outstanding कई बार देखने को मिलेगा तो वह outstanding कुछ भी हो salary हो wages हो कुछ भी हो अपका outstanding यहां आ जाएगा समझ में आई बात आपको और कुछ भी देखने को generally नहीं मिलने वाला दूसरा in case capital दे दे in case capital दे इन केस आपको capital दे दे sir capital दे दे तो क्या करें लिख दीजिए यहां capital capital लिख दीजिए और इस capital में याद होगा balance sheet में आप net profit क्या करते थे add करते थे तो जो यहां पर CPL लिकल रहा है इस CPL वाले net profit कोई कहां लिख देंगे sir यहां लिख देंगे ठीक है और मान के चलिए 1% chance मान के चलिए कि आपको capital मिलेगा 1% chance है बाकी देगा है नहीं आपको examiner capital ना तो capital देगा नहीं net profit देगा तो मेरी बात को समझिएगा sir यह balance sheet बन गया जी हां इससे उपर कोई balance sheet नहीं बना और मजे की बात इस balance sheet का total कभी आप जानकारी है अब इसमें क्या पता prepaid कितना है capital कितना कुछ नहीं बताएगा आपको तो इसे match नहीं करना इतना ही छोड़ना है तो that is इसे बोलेंगे extract extract of balance sheet यह पूरा balance sheet नहीं है सिर्फ आप से बोला जाएगा balance sheet का एक extract बना के दिखाईए balance sheet का एक टुकड़ा बना के दिखाईए तो मेरे हिसाब से आपको समझ में आ रहा होगा कि balance sheet कैसे बनाना है clear हो रहा है कुछ balance sheet कैसे बनाना है sir machinery क्यों लिखा आपने question में देगा क्या machinery बिल्कुल ही न question में machinery देगा हम पिछले सवाल में आ जाते हैं और पिछले सवाल में अगर देखें तो question में सवाल में material था और देखिए मसीनरी के जगह पे क्या था plant तो यह दोनों part balance sheet के assets में आएगा अब यहाँ पे देखें क्या कहता है so relevant balance sheet entry balance sheet में जो entry जाएगा सरिफ वही दिखाईए यानि हम पूरा तो नहीं बना सकते हैं यहाँ तो जितनी जानकारी जा सकती है उतना ही बनाना होगा यह last class का question था तो मैं इस question का balance sheet नहीं कराऊँगा एक नया question करने वालों fresh आपके लिए उसका balance sheet कराऊँगा और यह वाला balance sheet आप खुद बना लेंगे इसको ठीक है अब एक सवाल आता है contractee पहले हम balance sheet बनाते है contractee साथ के साथ बन जाएगा contractee बड़ा आसान होता है उसमें कोई दिक्कत नहीं है balance sheet के साथ contractee आराम से बन जाएगा चलिए सर और जितने भी सवाल है सभी महिश्वरी मित्तल के किताब के लिए जा रहे हैं तो कोई बच्चा यह confused ना हो के सर कहां से notes बना रहे हैं सर कहां से सवाल दे रहे हैं आपका जो normal routine में जो college के अंदर किताब चल रही है उसी किताब को base मान के मैं करवा रहा हूं और सारे सवाल है जिनके पास other university के बच्चे हैं उनको question के concept को cover करना है और अपनी किताब के सवाल करेंगे तो definitely आपके किताब के सवाल हो जाएंगे ऐसा कभी नहीं होगा कि आपके सवाल हो ही नहीं रहे चलिए सर ये बनाया मैंने contract account इस सवाल में हलाकि क्या बोला हुआ है इसने balance sheet भी बोला हुआ है ना अगर इस सवाल में बोला हुआ है balance sheet तो definitely balance sheet हम बनाएंगे ओहुआ ये बनाया contract account ओन ट्रेक्ट ठीक है amount amount चलिए सर एक तो ये बोला है उसके बाद एक बोला है सर क्या बोला इसने एक बोला है contract हम अभी सबसे last में relevant balance sheet यहां बना के दिखाएंगे आपको तो balance sheet ना ये बनने के बाद ही बन सकता है आप सोचोगा ने starting में बना ले तो नहीं बन सकता क्योंकि पी एंडल से पहले balance sheet तो बनना possible ही नहीं है पहले ये बना लेते हैं चलिए सवाल देखते हैं चलिए तुक आप construction of bridge over the river यमना यमना जो नदी है उसके उपर इन्होंने सोचा है कि हम पुल बनाएंगे उस पुल को बनाने में for a municipal corporation the value of contract is 12,50,000 और बोलता है कि आप पुल बनाएंगे और हम आपको देंगे 12,50,000 हम आपको देने वाले हैं 12,50,000 रुपए subject to retention 20% until one year are certified completion of the contract बोला गया कि हम 12,50,000 है subject to retention 20% until one year after certified completion contract कहता है जितना भी आप काम करके देंगे हम 20% हिस्सा तो आपको नहीं देंगे माने लोग आपने एक लाख रुपए का काम किया तो contractor क्या करता है असी देता है बोलता भाई 20 नहीं देंगा अगर तिरको एक लाख दिया तो तुब बीच में छोड़के भाग जाएगा अगर तेरको लौस हो रहा होगा तो contract में यहीं रहता है अगर उसने एक लाख का काम करके दिया तो हम एक लाख रुपे कभी ठेकेदार को नहीं देते ले असी ले बाद में करता रहे दे दूँआ क्योंकि इससे होता क्या है अगर मैंने उसको पूरे पैसे दिये ना और उसको बीच में थोड़ा से अंदाज हुआ और इस कहता है लेवर ओन साइट यानि सर लेवर का खर्चा ओके किसका खर्चा है सर लेवर इधर आजाएगा तू लेवर चार लाख पांच हजार लेवर हो गया हमारा सर लेवर के बाद आगया मटीरियल मटीरियल डायरेक्ट टू साइट लेस रिटन मजे की बात है रिटन माइनस क करके दे रहा है, तो two material, कितने का material? 4 20 Material from store, और कहीं से भी store, कहीं से मंगवाएं मैंने, तो ये भी खर्चा है, कितने का? यानि सर कहीं से material आए, आप डारेक्ट खरी दिये, कहीं से मंगवाएं, यहीं पे आएगा आपका material. higher and use of plant plant upkeep account मतलब plant को रख रखाओ करने के लिए हमें खर्चा देना पड़ा तो higher मतलब किराया हो सकता है तो किराया दिया होगा 12,100 रुबा direct expense यहीं आएगा 23,000 journal overhead allocated to journal expense कह देता हूँ journal overhead कितने 37 100 material on hand 30 June को material on hand का मतलब by closing जो कि balance sheet में जाएगा material कितने 23,600 इसके बाद wages accrued accrued का मतलब होता है outstanding outstanding को क्या-क्या बोल सकते हैं outstanding एक तो outstanding होता ही है payable payable भी कहते हैं accrued accrued भी कहते हैं unpaid area due इतने सारे शब्दों का इस्तमाल किया जा सकता है जिसका मतलब होना क्या है outstanding ही होता है अब देखें यहां पे wages accrued है तो सही माइने में क्या होना चाहिए ये wages accrued labor के अंदर add on हो जाना चाहिए तो मैं यहां से labor को हटा देता हूँ labor को यहां से मैं हटा देता हूँ क्योंकि यहां लिख नहीं पाए इसको लिए आते हैं नीचे ताकि मैं add कर पाऊ ठीक है जब इसे हटा दिया तो इसका क्या काम इसका क्या काम इसे भी हटा दिया जाए वो हो इसको भी हटा देते हैं तो हम लिखेंगे चार लाख पाँच हजार और add कर देंगे outstanding wages आपने एक्जाम में भी ऐसे ही करना है कितना है 7870 finally लिख लेंगे अब यहाँ पे आपको direct expense भी accrued कह रहा है क्या करा जाए अब इसका इसको adjustment कर देते हैं यहीं पे कैसे ने कैसे करते ठीक है यहाँ पे मेरे पास जगे की कमी है एक्जाम में ऐसे ना करना मैं यहीं पे लिख रहा हूं outstanding expense कितने रुपे 1600 समझ में आया है ultimately जोड करके तो बाहर ही लिखना है इसलिए लिख दिया work yet not certified इसका मतलब सब डबलू आईपी डबलू आईपी में दो बाते work certified work तो work not yet certified का मतलब work not certified है 16,500 amount certified by the corporation engineer amount certified तो कितने का 11,00,000 रुपे का सर 11,00,000 रुपे का work क्या होगे हमारा certified 11,00,000 का certified हो गया cash receive देखो 88 अब खुद भी सोचो अगर cash receive नहीं भी देता न तो मैं निकाल लेता क्योंकि इसने बोला था जितना भी काम करोगे उसका हम कितना देंगे आपको 20% रखके देंगे 80 तो 11,00,000 का 80% निकालो कितना होता है 88 तो examiner ने चला कि यहां नहीं दिखाया जब कि उससे दिखाना चाहिए था उसको नहीं देना चाहिए था तो कि आपको निकालना पड़ता वैसे दे दिया तो चलो अच्छा है भलाई के लिए दे दिया हमारे यहां तक कोई clear यहां तक कोई doubt नहीं चलिए 11,16,500 ठीक है अब इसमें add कर देते हैं surplus 3,600 11,22,800 2, surplus 2, surplus surplus निकाल देते हैं minus 40 minus 81,200 minus 12,100 minus 23,000 minus 1600 minus 371 और minus 4,12,800 नहीं, plus 371 minus 37,100 और minus 4,12,800 एक लाख 35,000 एक पैंतिस और इसी एक पैंतिस को बाई साइड में लिख देंगे बाई सर प्लस एक लाख 35,000 अब इस एक लाख 35,000 पे अब इस एक लाख 35,000 पे हम क्या करने वाले हैं इस एक पैंतिस पे रूल लगाएंगे रूल कौन सा लगेगा चेक करना पड़ेगा सर कितना कौंडेक्ट पैस सर सीपी था 12,5,000 सर्टिफाइड कितना हो गया वर्ग सर 11,000 तो निकालते हैं 11,000,000 डिवैड़ेट बाई 12,000,000 इंटु 100 कितना बन रहा है 11,000,000 डिवाड़ेट बाई 12,000 oh my god 88% तो कौन सा लगेगा तीसरे वाला तीसरे वाला 2 by 3 वाला 90 से कम हो गया 2 by 3 तो यहाँ surplus आएगा हमारा surplus आएगा यानि CPL costing P&L आएगा 2 by 3 into में 1 में 35 into में cash receive 88 divided by work certified 11 लाग 11 लाग तो 1 में 35 into में 2 divided by 3 divided by 11 लाग into में 88,000 तो यहाँ आएगा हमारा plus 1 रुपया 72,000 2 CPL CPL कितना? 72 और 2 WIP यह WIP कौन सा है? हम profit नहीं मानेंगे रिजर्व वाला तो 72 माइनस 135 यहाँ तक क्लियर है आपको तो हम balance sheet बनाएं यहाँ तक क्लियर हैं तो देखें एग्जाम में सवाल ऐसे ही आने हैं जो कि आसान है अब एक balance sheet बनाएंगे एक फिर एक दो क्लास में यह chapter finished हो जाना है ठीक है आज homework भी देंगे आपको चलिए balance sheet बनाते है balance sheet और मज़े की बात यह balance sheet टेंशन नहीं है इस balance sheet में मज़ा आता है इस balance sheet को बनाने में क्यों क्यों क्योंकि match करने की tension नहीं है कुछ बच्चे hand raise कर रहे हैं मैं आपका hand raise का सवालों का जवाब दूँगा अभी रुक जाईए बस यह है balance sheet और यह contractee account यह दर liability asset amount ठीक है यह particular amount पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट हमारा सबसे मुद्दे की बात क्या है हमें क्या लिखना चाहिए सर प्लस एक पैंतिस था चलिए यह जो answer आया मेरे पास आपने बताए सर 11,16,500 अब इसमें से क्या माइनस करें बैट डेट जिसे हमने क्या नाम दिया था यह रहा यह है वर्क रिजर्व वाला जो की 63 तो वर्क रिजर्व वर्क डबलू आईपी और वो भी कौन से आला रिजर्व वाला कितने 63,000 माइनस क्या कर देंगे कैस रिसीव कैस रिसीव कितना हुआ था 8,80,000 अब एक्चुल डेटर निकल के आया अगर आपने मेरी पुरानी बात को समझ ली होगी बैलेंशीट वाली यह बाते लग रहा होगा यह तो सर नॉर्मल करवा रहे हो आप जिसने नहीं समझा होगा तो नॉर्मली बच्चे परिसान रहते हैं सर यहां भी डबलू आई गीकुल देख ती हत्तर पानसो अब कलोजिंग स्टॉप अमटीरियल। सर सवाल में म PDF हैं कितने का मटीरियल हैं रहे सथ सो चेहजार तीन एँसो तो ऐख ट्रेशल हो और सर आउट्सेंडिंग आउट्सेंडिंग वेजिस और क्या था सर आउट्सेंडिंग एक्ष्पेंस तो outstanding expense और wages देखते हैं 1600 और ये था 7800 तो 7800 और ये 1600 बस और कुछ नहीं लिखना balance sheet खतम आपका मन करता है total करने का तो जरूर total करिए और दोनों side का अलग-अलग total दिखाईए इसका total आएगा 179 और इसका total आएगा हम match नहीं कर सकते हैं इसको sir ऐसा क्यों? match क्यों नहीं कर सकते हैं इसको? हमारे पास सारी information नहीं है जब तक हमें पूरी business का information ना पताओ capital, drawing, सारे खर्चे, वर्चे तब तक हम नहीं कर सकते हैं तो यहीं तक रहेगा ये balance sheet तो देखो अब सबसे आसान balance sheet अब बन रहा है ये वाला ठीक है? चलिए अब contractee account करेंगे हम contractee account मैं बना तो दूँ और बड़ा आसान भी है पहले हम समझ लेते हैं इसके लिए थोड़ा सा laser का knowledge होना जरूरी है जो मैं समझा रहा हूँ ध्यान दीजिए ये contractor और ये contractee इसके आगे ER लगा दिया contractor इसके आगे double E लगा दिया contractee account बनाना इसी को है सारा भाई जो मकान बनवा रहा है उसको क्या मतलब है? वो तो payment देता रहेगा business कौन कर रहा है? business जो मकान बनवा रहा है वो नहीं कर रहा है जो मकान को बना रहा है वो कर रहा है तो accounting कौन करता है? accounting businessman करता है ना कई साधारन व्यक्ति करता है तो कौन करेगा accounting? sir accounting ये करेगा अब ये जब करेगा तो ये इसको क्या करेगा? ये इसको पैसा देगा ये इसको पैसा देगा तो ये एंट्री करेगा cash account debit cash account debit क्योंकि इसके आज पैसे आया और किस ने दिया contractee contractee अब पहले आप journal entry पर भरोसा करिए तो लेजर पर अपने आप ही हो जाएगा कितने पैसे दिये 880 880 समझ में आई बात आपको journal entry यही बनना चाहिए अब इसी को लेजर में एक बार posting करिए contractee account में जाएंगे और लिखेंगे buy cash contractee में जाएके लिखेंगे buy cash 880,000 बस और पैसा तो मिला नहीं नहीं मिला 880 880 यहां भी आ जाएगा और आपको पता है अच्छे से इसको यहां लिख देंगे balance balance cd last का बचा हुआ तो balance cd होता है और इधर लिख देंगे buy balance buy balance pd क्योंकि यह एक ही साल का था इसलिए हमें थोड़ा मजा कम आ सकता है अगर 2-3 साल का होगा जब हम करेंगे question को लेंगे तो थोड़ा interest होगा अच्छा यह तरीके से connected है अभी सरफ हम एक साल का कर रहे है खतम contract अकाउंट और कुछ भी नहीं करना क्योंकि कुछ हुआ ही नहीं contract ने जितना पैसा दिया उसका accounting कर लिया समझ में आये बात आपको तो हमने यहां पे तीनों बातों को complete कर लिया सर कॉंट्रेक्ट अकाउंट तो बनाये ही कॉंट्रेक्टी भी बना लिया और relevant balance sheet भी बना लिया बताइए कोई समस्य है इसमें आपकी किताब में आप चाहें वहां भी देख सकने इससे ज़्यादा नहीं है तारीक वारिक डालना है तो वो डाल सकते हैं इच्छ है वो दिया कह रही है सर CPL नहीं दिखाया लाइबलीटी में दिखा दो capital नहीं था इसलिए नहीं दिखाया CPL दिखा देते हैं कितना था CPL CPL आ जाएगा कहां गया भीया 72 दिखा दो yellow 72 ठीक है दिखा दिया मैंने capital था नहीं सर explain again contract account contract account में wages को और wages के wages ही लिखा होता है या labor लिखते हैं आपकी इच्छ है तुसार wages लिखिए labor लिखिए examiner को पता है दोनों का मतलब एक ही है accrued तो 30 जून को दिया है तो ये CR में आना चाहिए आपका जितने भी outstanding होते हैं हमेशा साल के end में ही होता है और हमेशा उसमें add ही होता है तो इसलिए ये debit में जाके add हो गया अब बच्चे कहा रहे हैं सर contractee account बता दो एक बार अब contractee account के मतलब contractee account कौन है ये ये है हमारा मालिक यानि जो हमसे काम करवा रहा है तो मालिक जब हमें पैसा देगा तो हम मालिक का account बना रहे हैं और एक तरीके से वो हमारा data है समझो ऐसे वो हमारा क्या है data तो data पैसा देगा तो मेरा account घट जाएगा तो उसी तरीके से मैंने यहाँ घटा दिया और यहां CD करके यह कर दिया बाकि आप इस journal entry को याद रखिए आपको कोई समस्या नहीं होगा last में एकदम जब last होगा तो last last में यह दोनों account tally हो जाएगा क्योंकि last में हम यहां पर contract account भी लिख देंगा और इधर ओके यह tally हो जाएगा वो जब 1-2 साल का final वाल आएगा ना कि आप final contractor करके दिखाईए तब देखने को मिलेगा आपको 10 year जैसे ही आएगा मैं बता दूँगा अभी नहीं आया अभी आपका corporate का तो पहले मैंने final कर दिया है लेकिन वो भी अभी update होके आने में time लगेगा हाँ 10 से 15 तारिक तक मैं करवाद हुआ 10 year इसका और कोसिस गई है तो सारा update करके मैं करवाद हुआ उसमें क्या है अच्छा दिखाना है contract account देखिए यह लेगे कोई दिक्कत इसमें आपका book के अंदर देखोगे फिर इसमें तो relevant information जितना लगता है बना दिया उन्होंने बाकी closing stock आएगा आप आगे कोई सवाल देखेंगे तो वहाँ दिख जाएगा फिर परिशान होगे तो मैंने दोनों बाते है यह सब घटा के बिल्कुल कर दो कर दो सिवदास का टेनियर जादा ने मामूली सौर रुपए कर तक के आता है सौर रुपए से अंडर ही होता है इससे जादा ने बुक देखो मैंने कहां महिश्वरी मित्तल नियरवाई शौप पे जाईए और आपको बुक इजिली अविलिबल हो जाएगा ऑनलाइन में पुरानी बुक भी दे देतें उठाके कोरियर करके देखतें एक बच्चे ने पिछली बार पता ही क्या गलती हुई थी के बुक मंगवा लिया, ओनलाइन, 10 यह मंगवाए था in fact, और 10 यह मंगवाने के बाद, उसने सोचा कि अब exam के time पर पढ़ा ही करेंगे, दो दिन पहले और देखा तो दूसरे subject का 10 यह निकला, तो ओनलाइन ने, ओफलाइन खरी दिये, ज्यादा बहतर है, बाकी मैं लिंक बोलोगे, तो मैं लिंक डलवा दूँगा, जहां से आउनलाइन आपको अविलिबल हो जाएगा, जो बच्चे दूर रह रहे हैं, मैं आपको बता, जैसे ही आएगा ना, मैं यहां दिखा भी दूँगा, और बता भी दूँगा, सारी चीदिये, सर, में तक, में नहीं, मैं अपरिल तक करूँगा, आपका असले बस खतम, में तो बहुत दूर है, मैं अपरिल में खतम करूँगा, असले बस, ओफलाइन बैच आपका शकूरपूर नियर नेता जी सुभाज पलेस कह सकते, नहीं, आज इतना ही नहीं, अभी और करेंगा, अभी खतम करूँगा, वो तो आपको नोट करने का मौका दिया गया, चलिए, एक और सवाल देखेंगे अभी, चलिए, कहता है, क्या बिल्डर है, जो की एक अप्रेल 2000 में अधा फॉलोविंग एक्स्पेंडीचर कर दिया उसने, और कॉंट्रेक्ट लिया उसने कितने का 4 लाग का मटीरियल कर दिया उसने खर्चा, सर मटीरियल कर दिया तो लिख देते हैं, इधर आएगा 2 मटीरियल, कितने का 50 अजार, प्लांट फूर कॉंट्रेक्ट 20 अजार, तो टू प्लांट 20 अजार, इसके बाद आगे कहता है वेजिस 71 थाउजन, टू वेजिस 71 थाउजन, अधर एक्स्पेंस कोई बात ने हमें क्या लेना देना, 10 अजार, कहता है, कैस रिसीव ओन अकाउंट 31 मार्च 2 हजार, एक लाख चौवालिस हजार, तो कैस रिसीव तो आता ही नहीं यहां पर, ठीक है, वर्क सर्टिफाइड आएगा, एकस्सी, तो डबलू आईपी, और वर्क सर्टिफाइड एकस्सी, वर्क नॉट सर्टिफाइड होगा, तो ठीक नहीं होगा, तो कोई बात नहीं, कहता है, प्लांट एंड माटीरियल्स, चार्ज कॉन्ट्रेक्ट, कहता है, प्लांट विच कॉस्ट चार हजार, माटीरियल विच कॉस्ट तीन हजार, लॉस, कहता भी अब plant का भी नुकसान हुआ और किसका नुकसान हुआ हमारा material का भी नुकसान हुआ तो material नुकसान होगा तो इधर आएगा याद होगा material कितने का नुकसान 3000 का अभी हम इसको बाद में देख लेंगे लिख लेते हैं ठीक है मैं circle लगा देता हूँ इस पर लॉस 31 मार्च को 31 मार्च 2,000 यह साल है plant which cost 3,000 return to store और हमने 3,000 का return कर दिया store में plant को the cost of work done uncertified 15,000 रुपे और अभी तक 15,000 का काम complete ही नहीं हो पाया है और कहता है material costing 25,000 in hand यानि sir closing क्या कहता है closing closing का मतलब sir closing का मतलब material कितने का 1500 का कितने का 2500 का कितने का 2500 का आगे कहता है चार्ज 15% depreciation plant take profit and loss two-third अब सवाल खुद ही कह रहा है कि आप two-third लीजिए profit and loss में तो आपका सारा रूल बेकार अब रूल नहीं लगाना अगर question कह देता है कि profit में इतना consider करना है तो वही लेना है अब जो मर्जी बन जाए वो दा रिसीव और प्रॉफिट रिसीव आप two-third मानीगा प्रिपेर कॉंट्रेक्ट अकाउंट और यह सारी एक्सेक्टर जो बाते थी इन्होंने को बोलना इन्होंने बोल दिया अब बात करते हैं सर सबसे पहले जो लॉस हुआ माटीरियल कितने का लॉस हुआ तीन हजार सर इधर माटीरियल लिखते हैं नुकसान कोई भी वह इधर आ जाएगा अब प्लांट की बात करते हैं प्लांट इधर रिटन होगा तो इधर चला जाएगा प्लांट रिटन plant return कितने का return हुआ plant हमारा plant return हुआ हमारा कहता दा plant cost 4000 material cost 3000 loss और आगे कहता है plant which cost 3000 was return to store तो कितने का हुआ और 4000 का हमारा नुकसान भी हो गया तो आप ध्यान दीजिए starting में अगर आप ध्यान दे starting में आपका plant starting में आपका plant कितने का था सर starting में प्लांट था 20,000 का 20,000 में नुकसान हो गया कितने का 3000 का 4000 का तो आपका नुकसान ही हो गया तो बच्चे कितने 16,000 और minus कर दे return कर दिया आपने return कितने किये तो बच्चा कितना 13,000 depreciation कहता है 15% तो अब सवाल यह उठता है किसा depreciation 15% किस पे लगाएंगे हम किस पे depreciation 15% charge करेंगे तो मुद्दे की बात है जितना plant हमने use किया है उसी पे charge करेंगे अब यहाँ पे जो return किया है यह नहीं बताया है कि साल के शुरू में return किया किसाल के end अगर साल के शुरू में return कर दिया है तो depreciation लगना चाहिए 16 पे अगर साल के end में जाके return किया है हमने तो depreciation लगना चाहिए पूरे 20 के उपर क्योंकि हमने use तो करी लिया अब हम यहां अजम्शन ले रहे है कि सब कुछ return करने के बाद क्योंकि plan loss हो गया तो depreciation लगके 0 ही हो गया सब कुछ करने के बाद हम इस पे depreciation चार्ज करेंगे हमारा अजम्शन है तो less कर देते हैं sir depreciation और depreciation 15% इस पे 15% निकालेंगे तो क्या आएगा 13,000 के 15% 19,50 19,50 और minus कर देंगे यह जम्शन है हमारा 1050 तो हमारा plant आएगा 11,050 और जो हमारा loss हुआ है यहां आजाएगा plant जो हमारा loss हुआ है 4,000 पर वो इधर आगे ठीक है आप ultimately चेक करोगे न तो हमें सिर्फ यहां पे depreciation दिखाना चाहिए बिलकुल तो 20,000 minus में 3,000 minus में 4,000 और minus में 11,05 तो आपको मिलेगा जो हमें जारा कर दो प्लस 11,0 minus में 11,050 आपको दिखेगा 19,85 ही इस account के अंदर के आ हो रहा है हमारा reflect हो रहा है आप उसको check कर सकते हैं Sir recorded class videos का numbering serial 22 अच्छे से कि confusion हो रहा है ठीक है आज मैं कर दूँगा इसको भी इसको भी कर देंगे plant के दिया के कहना Sir बोला है plant return on 31 मार्च दो हजार क्या plant बोला है कब return किया है इसने एक अपरेल दो हजार एक पर किताब में इसकी date देखिए शायद कोई error ना हो printing में एक पर दिखाईए मुझे किताब हो सकता है इसमें error हो क्योंकि 31 मार्च तो पिछला साल है अच्छा 2010 है है ना 11 है ना वो एक पर देख लेते हैं इसमें 16 क्योंकि पर देखिए सर प्लांट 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 इसमें 16 है और यहां भी 16 दूसरी बुक दिखाईए किसमें क्या है मेरे को date गड़बर लग रही है हैं प्लांट प्लांट लहां रहां और यहां यहां पर देखना यह यह एक होगा आप ठीक हो जाएगां हैं यहां आप्र अप्रेल में कर रहे हैं काम और अगर हम 2000 लिखे ना है 31 मार्च तो इट मेंस रिटन पिछले साल हुआ है ठीक है ना पिछले साल हो गया इसलिए थोड़ा डेट का कंफ्यूजन है प्रोग्राम वाली भूख में भी गलत है ऑनर्स वाले मैंने चेक किया उसमें डेट ठीक कर र मैं एक काम और भी जितने बच्चे लाइव है ना कंफ्यूज नहीं होना जो मट्रियल वाली क्लास है बहुत बच्चे बोलते हैं सर कैसे पढ़े नहीं पढ़े मट्रियल वाली क्लास डिलीट कर दूँगा क्योंकि उसे मुझे दुबारा ही रिकॉर्ड करना है दुबारा ह हुआ हुआ है रिटन तो तीन हजार है ना तो रिटन का डेट कहां दे रखा है कि प्लांट विच तीन हजार रुपे रिटन यह थोड़ी पता है कब है कि एक पर किताब दिखाओ यहां कुछ में स्प्रिंट वाली बुक दिखाने है क्या लिखा है एक्च्वल कहता है कैस रिसे विक 30 मार्च 2011 यहां पर भी 2000 लिख रखा है गलत हो गया और 2010 थीक है दा वक सटिफाइड दिस और दिस और कहता है वांद प्लांट मटिरियल चाज़ कॉंट्रेक्ट कॉस 4,000 मटिरियल कॉस 3,000 लॉस 31 मार्च 2000 प्लांट वस कॉस 3,000 वह रेटन टू स्टॉर हमने रेटन कर दिया स्टॉर को कॉस्ट डं सटिफाइड थीक है चलिए इसके अंदर ना आप मान के चलिए 31 मार्च कब किया हमने 2001 को यानि साल को end होने के बाद return किया है तो नहीं इस पे क्यों लगेगा नहीं अगर देखो देखो बच्चे कह रहें के सर फिर तो 16 पे लगना चाहिए इस्तमाल हुआ देफिनिटली 16 पे लगना चाहिए फिर 16 के बाद माइनेस 3 थोड़ी कर सकते हैं तीन न ये टोटल कॉस्ट है तीन क्या है कॉस्ट आप ऐसे समझे देखिए 16 का बचा 16 में से 3 अलग हो गया जिसको पूरे साल इस्तमाल किये और 13 अलग हो गया जिसको कितना इस्तमाल किया हमने पूरे साल इस्तमाल किया ये तीन वाला क्या हो गया सर रिटन हो गया और ये क्या हुआ तो अब इस तीन वाले पर अलग से डेप लगा दीजिए जो की 300 बनता है तो कितना दिखा दीजिए रिटन 2700 रिटन दिखा दीजिए डेप वो दिखा दीजिए तो बात वहीं आ जाएगी तो इसमें confusion ना हो सही कर रखाया हो ठीक है अब फटा फट से surplus निकाल लेते हैं surplus बताइए surplus कितना आएगा 180 प्लस 1500 81 500 प्लस 3000 प्लस 4000 प्लस 2500 प्लस 1150 यह आगे 20 2050 5050 2050 50 surplus surplus minus 5000 minus 3000 minus 1000 यह आगे 4 आप answer check करिए कहीं total तो गलत नहीं है चेक करिए के हाँ नहीं नहीं वो प्रेली यह बताई यह कितना यह यह सहीत यह कितना यह विचाओन टोटल देखले एक बार इसका टोटल कर लो आप बस मैंने यह यह टोटल गलत है कैसे बोल रहा है सही है अच्छा यहां पर एक भी तो है नहीं एक असी है यह पचास अजार बीस अजार एकत्तर अजार दस अजार और कुछ तो रह तो नहीं गया दिखाए एक बार किताब क्या रहे गया और कुछ रह तो नहीं गया उच्छा बिल्कुल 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 वो depreciation का ही आ रहा था जो return किया ना इसको चारसो पर चारसो चीक है यह depreciation का ही था यह date ने सारा गरवट कर दिया उपर नीचे करके अब देखिए जो मैं बता रहा था मैं मिटा दूँगा भी करके ठीक है हमारे पास total 16,000 का plant है 16 में से तीन हजार के return करें पूरा यूज करके और बाकी मेरा तेरा हजार रुपए का जो हमने यूज किया तो सर इसको जब return किया तो actual में return 3,000 नहीं हुआ होगा इस पर depreciation माइनस हो गया होगा जो कि कितने percent के इसाप से होगा 15 450 का माइनस हुआ होगा जो कि 3,000 15% 25 2550 का रहा होगा तो यहां पर जो plant return होगा वो 3,000 माइनस में 450 that is 2550 अब सब कुछ ठीक ठाक है ठीक है 2,004,600 2,004,600 2,004,600 2,004,600 और यह आगे हमारा 53,600 देखे मैंने कुछ बीच में changes किया है और इसके उपर फिर लग जाएगा डैप जो कि हमने निकाल लिया था यहां पर अलग से ही बताए कोई दिक्कत है पर 27,00 कौन सार रूल लग रहा है हां आप तो कुछ देखो क्योंकि इसने 2 by 3 बोल दिया है कोई रूल नहीं लगना जितना भी profit आया 2 by 3 कर देंगे इसका ठीक है ना रूल कब चेक करते हैं जब नहीं देता है समझ रहे हो तो कितना है यह 53,600 इंटू में 2 divided by 3 यानि आगे 35,700 35 734 कर लो 35 734 रिजर्व क्या रहा है माइनस गलत कर दिया यह क्या है CPL CPL एक मिन रुकिया नहीं रूल नहीं लगाया देखो अब surplus CPL इधर देखे CPL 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 इस इकल टू आपको लगाना है 2 by 3 है तो surplus कितना है इसका 2 by 3 अब ध्यान रुकिये जो मैंने करा था वो गलत नहीं था ठीक था हमें हमेशा profit ना contract में cash basis में मानना होता है जितना cash मिलेगा उसी basis पे क्योंकि होता ऐसा है नॉर्मली अगर मैंने पांच लाक का काम किया है मान लो मुझे साड़े चार लाक ही दिया पचास cash रख लिए आज मैं काम से मना कर दू तो मेरको तो साड़े चार ही मिलेगा cash basis पे तो इसलिए हम यहां पे क्या करते है ratio बना देते हैं कि cash receive कितना है एक लाक चोवालिस हजार अभी आपको समझ में आएगा और कितने का था work certified एक लाक अब करिए आप इसको अब 28 500 और यह WIP 25,000 13 13 अभी मैं इसको और समझाओं आपको आप पिछले सवाल में आना पड़ेगा थोड़ा यहां क्या कह रहा था कि जितना भी काम करेंगे 20% रख लेंगे सर 20% रखने का मतलब है कि आपको 80% ही profit मानके चलना है 20% का क्या भरोसा मिले या फिर अब ध्यान देजिए हमने यह वाला formula लगाया इसी का साथ मैं formula लगा रहे है formula क्या लगा रहे है अब इस वाले पार्ट को solve कर रही है इस वाले पार्ट को अगर आप solve करेंगे तो that is 80% अगर मैं formula लगाँ 2 by 3 into my 135 और इसका मैं कर दूँ सभी को निकालने के बाद into my 80% ठीक है अब solve करेंगे तो again आपका जो answer आएगा वो आएगा 72 क्या आएगा answer 72 मतलब आप cash received divided by work certified का मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि आपको जितने percent cash मिला है percent जितना cash मिला है उतना ही percent आपको actual profit का consider करना है क्यूंकि आपको जब cash मिला ही नहीं तो हो सकता है वो पैसा आपको जीवन भर ना मिले वो तो डूब जाएगा ठीक है यानि actual में देखा जाए तो आपका profit तो ये था लेकिन cash 20% मिला नहीं तो हमने 80% इसका डाला यहां पर उठाके ठीक है सेम यहां पर यही कहानी है जो हम इस formula में apply कर रहे है ना apply कर रहे है ना यह तो यह हमारा क्या बताता है यह बताता है हमारा cash receive का percentage तो यानि यह तो हमारा profit है agree और इसके अंदर हमने formula लगा दिया तो क्या होगा cash receive कई बार examiner बोल सकता है कि आप profit निकालिए surplus निकालिए आपका without without cash basis आप कैसे निकालके दिखाईए without तो उस situation में यह वाला करना नहीं पड़ेगा जब सवाल में कुछ नहीं बोला जाता तो हम assumption लेते हैं कि cash basis पे ही निकालेंगे जैसे कि हमने सवाल number one को अभी stop किया हुआ है इसके अंदर बोला था कि जितने possibility हो सकते हैं cash basis पे बीना cash basis पे contract basis पे profit हर तरीके से निकालके दिखाईए तो जिसके पास है न आप देखेंगे इस पर 5-6 तरीके का profit निकालके दिखाया हुआ है तो इसलिए आपका महाँ पे मैं कहूंगा कि अगर without cash basis पे निकालते हैं तब आपका गलत नहीं माना जाएगा वह सही है तो अभी हमने ऐसा ही कर दिया जैसे दे रखा था अब क्या बनाना है हमें एक balance sheet और contract भी बनाना है एक contract contract आप बनाओगे balance sheet मैं बनाओगा balance sheet मैं बना देता हूं contract एकाउंट बनाना आपकी जिम्मेदारी सर balance sheet balance sheet में पहले WIP WIP में क्या ले सर work certified work not certified यह था हमारा 180 और यह था हमारा 1500 टोटल हो गया 185 minus कर देंगे WIP reserve और minus कर देंगे cash receive cash receive था 144 और WIP reserve था हमारा कितना 28 sir 25 तो 250 इसको हम solve कर देंगे इसके बाद लिखेंगे material सर मजे की बात अब material कितने आएगा material तो एक ही आएगा खर कितने 2500 अब प्लांट कितने हैंगे दो प्लांट आएगे एक प्लांट जो हमारे पास पड़ा हुआ है यूज करते करते यानि सर 11050 एक return वाला आएगा प्लांट एक return जो किया था वो है तो हमारे पास ही कितने का 2500 कोई outstanding था नी surplus लिखना चाहते हैं तो लिख ले जो कि निकल के आया था हमारा 2858 2858 2858 लोजी बैलेंशिट तयार बैलेंशिट तयार यह आ गया हमारा 12 1487 ठीक है क्या कॉंट्रेक्टी अकाउंट आपसे बन जाएगा मैं दोनों देखो इसके बच्चे बोल रहे हैं सर आंसर का पीडियाप भी थोड़ा कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा मैं अल्रेडी अपलोड कर चुका हूं आप चेक कर सकते हैं आज ही मैंने अपलोड करवा दिया था नहीं हुआ हो तो मैं एक बार चेक करवा लूँआ कहीं किसी में रहना गया हो बाकि रहिए है और वो रूटी अपलोड हो जाएगा है इसभी का मताईए कोईख़ दिक्कत इसंए क्या कॉंट्रेक्टी बना पाएंगे या वो भी मैं बना दू अ बन जाएगा कॉंट्रेक्टी मैंकों या कश काट्यक्त या ठीक्ण přटेज Okay और 2 contracting सर 144 लो जी बन गया ये इसके बाद इसको अगली क्लास का एजेंडा रखते हैं जब दो-दो कॉंट्रेक्ट होगा एक साथ दो कॉंट्रेक्ट अभी तो ठेके दार एक ही कॉंट्रेक्ट पूछ था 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 दो कॉंट्रेक्ट लेगा उसके बाद हमारा एजेंडा रहेगा सर जब एक ही बार में हम 2-3 साल का कॉंट्रेक्ट करेंगे तो क्या करेंगे और ये भी 2-3 साल का कॉंट्रेक्ट है और ये exclamation clause का होगा मेरे हिसाब से तो बिल्कुल हाँ जास्फ सवाल यही रहता है तो कोंट warp पोरी अगले मतलब मंभी वैडनेस कोई मेरी तरफम से चप्टर खतम हो जाए और कुछ सवाल आपको देंदिया जाए और उब हर हाल में चाप्टर खतम हावायार का प्राइडे यह चप्टर खतम हर हाल में लेगा या फिर अगली क्लास में खतम करेंगे यानि definitely next week हम एक process account new chapter start करने वाले है test भी लेंगे sir plant return वाला assets में क्यों आया plant return हमने किया लेकिन ultimately balance sheet ना एक contract का नहीं है balance sheet overall organization का है हमने एक contract से दूसरे जगा पर भेजा है है तो हमारे पास इसलिए यहां दिखा देते हैं अभी तक कितने chapter हुआ खतम किया material करवाया मैंने बोला भाईया delete कर दो से दिमाग से और दूसरा यह चल रहा है तो दूसरा ही chapter हो रहा है कोई बच्चे अगर late joining है भी भी तो वो बिल्कुल भी चिंता ना करें plant वाली adjustment फिर से बतानी है यह रहा देखिए plant वाली adjustment में क्या है loss तो हटाई दीजिए इस पर depreciation का कोई सवाल ही नहीं है loss मैंने लिख दिया इसमें से अब 16 में से 3 का return हो गया 13 बच गये तो जो return हुआ वो साल के end में हुआ date बदल दिया मैंने तो साल के end में depreciation return करने के बाद actual जो return हुआ ना वो actual return कितना हुआ यह हुआ तो return में मैंने यही दिखाए है देखो और यह वाला हमारा यह था इसके उपर depth लगा के हमने देखो यहां पर दिखा दिया और कुछ ऐसा बड़ा काम हमने इसमें किया नहीं है कहीं भी loss तो loss है शुरू में हो चाए end में हो अभी भी माइनस पहले भी माइनस क्योंकि loss पर तो आपने यूज ही नहीं किया उसको फिर डप लगा के करेंगे क्या आना पूरे 4000 ही है हलाकि मैंने यहां पर plant और material लिखा एक्चुल लिखना चाहिए profit and loss लॉस और total हम 7000 करके भी लिख सकते हैं घट्टाई ट्रीक है क्लियर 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 कि अध्य जाओ अध्याइब करें पर आप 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 कि आप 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 कि अपड़ियों पर कि अचलिए वह इसे करिएगा फटाफट वेरी वेरी गुड एवनिंग वोई चेक कर लीजिये जल्दी से क्लियर, चलिए हमने contract costing में सबसे पहले basic format देख लिया तीन rule भी देख लिया और मजे की बाद last class में ये भी देखा कि कई बार ये rule fail हो जाता है यानि जब question बोल दे कि आपने करना यही है तो वही करना भी है, इन सब को हटा देना है ठेक है इसके बाद हमने एक सवाल देखा था इसका भी एक part pending है इसके बाद balance sheet भी हमने देख लिया balance sheet कैसे किया जाता है आपको समझ में भी आ गया हो इस balance sheet खास बात यह दोनों आपस में कभी match नहीं होते है इसके बाद हमने एक और सवाल करने के बाद अब हम आगे बढ़ेंगे नए सवाल पे और नए सवाल पे हम एक से जादा साल का जब question होगा तो करेंगे यह दो contract वाला तो बड़ा सीधा सादा सवाल है यह तो मैं वैसे औरली बता दूँगा यह home work में दे दूँगा मतलब इसके अंदर इस question को अलग मानी है इसको अलग मानी है बात ही खतम हो जाता है लेकिन हम आगे चलते हैं मैं कौन सा question करूँगा यह भी home work अभी तक दिया नहीं है तो एक यह सवाल कर लेते हैं जो कि मुझे important सवाल कह सकते हो आपका यह है देखिए book में होगा आपके सवाल यह 2004, 5 और 6, 3 सालों का सवाल है यह और relevant item का balance sheet भी हमें बना के दिखाना है ठेक है तो मैं format बना रहा हूँ और फिर हम इस सवाल को करेंगे साथ के साथ थोड़ा यह ज़्यादा बड़ा सवाल होने वाला है आज का main मुद्दा यही है इसके बाद सर एक और मुद्दा है explanation clause आज वक्त मिला तो आज ही खदम कर देनी यानि यह chapter मान के चलो ending पर ही है आज के चलिए हम यहां पर ले ले लेते हैं contract account और सर यह 2004 मेरे question में 2004 है आप में 2014 भी हो सकता है accordingly to year और year के हिसाब से रहता है ठीक है चलिए एक और सवाल देखेंगे मतलब हमें तीन सालों का डिफरेंट डिफरेंट बनाना है एक यह हम बना लेते हैं या तो हम पीछे चलते हैं पहले हम एक साल कर लेते हैं फिर पीछे चलेएं ठीक है कहता है रिचर्ड एंड सन अंडर टूक आ कॉंट्रेक्ट यानि एक कॉंट्रेक्ट लिया और उस कॉंट्रेक्ट का फुल प्राइज जो था 75 लेक 75 लेक फुल प्राइज इस 75 लेक क्लियर है सर चैप्टर में रिकंसलेशन करा दीजिएगा रुल ने रिकंसलेशन कराना है और जिनको रिकंसलेशन करना है अल्रेटी मैंने डाला हुआ हाँ है वो बिल्कुल सही है वह जल्दीय जल्दी कर सकते हैं म housekeeping का मन बनेगा तो रीकंसलेशन कर लेंगे अग़ली स्लास में वो भी इन्पॉर्टेंट ही है कॉंट्रेक्ट हमारा इतने का था कहता है एग्रीमेंट 80% वेल्यू वर्क डन कहता है कि भाईया हम जो पेमेंट करेंगे ना वो जो पेड करेंगे स्रिफ हम कितना करने वाले हैं असी परसंट करेंगे एस सर्टिफाइड वाइदा आर्किटेक कॉंट्रेक्टी शुट पेड इमेडेटली एंड रिमेनिंग 20 परसंट रिटेन अंटिल दा कॉंट्रेक्ट कंप्लीट और कॉंट्रेक्टी भी बोलता है कि हाँ सही बोल रहे हूं मैं 20 परसंट तो तब तक नह सब्सक्राइगा और वो देखेगा और उसने बोला जितना काम कंप्लीट डन नहीं कर पाए तो उसके अकॉर्डिंग लिए एक हैं आगे कहता है कुश्चन में मटीरियल हमारा 2004 में तो कुछ खर्चों के बात कर रहा है तो वह खर्चे लिख लेते हैं सर क्या क्या गीवन है सर मटीरियल मटीरियल कितना है मारा नो लाक साथ हजार अब मैं हर बच्चों को बोलना चाहूंगा जिनके पास किताब है ना बुक का जरूर डिजेट एक पर देखते रहिएगा नहीं तो फिर वह होगा कि कहीं मेरे इस कुश्चन में मिस्प्रिंट हो तो आप परिशान हो जाएंगे बाकि अभी ठीक है वेज़िस आठ पचास वेज़िस आठ लाक पचास हजार वेज़िस के बाद कैरेज कैरेज तीस हजार कैरेज के बाद कार्टेज पांच हजार कार्टेज के बाद संड्री एक्स्पेंस कितने 35 हजार 35 वर्क सर्टिफाइड बाइसाइड में डबलू आईपी एंड वर्क सर्टिफाइड अठारा लाक पचात्तर अचार यहां पे हम कुछ बच्चे ढून रहे हैं तो हम यहां पे हैं 80 परसंट पेड एस पर कॉंट्रैक ठीक है सर यहां पे वर्क नॉट सर्टिफाइड नहीं बता है फिर भी क्या पता आगे बोल दिया हम पढ़ लेते हैं सेम दो हजार पांच में कहता है मटीरियल का खर्चा वेजिस केरेज काटेज संट्री एक्स्पेंट थ्री फूर्ट ऑफ दा कॉंट्रेट सर्टिफाइड देसंबर दो हजार एटी परसंट वस्टू भी इसा कुछ भी नहीं दे रखा तो हमारा एक साल का ड़न हो गया एक साल का ड़न चलिए निकाल में की सर वोइस नहीं आ रही क्या बात कर रहे हूं मैंने अल्डेडी डन कर दिया डाल दिया है वही आप चेक करेंगे मिल जाएगा पहले देखिए वोइस कुछ बच्चे कहने सर आई नहीं रही और मुझे तो लग रहा है आ रही है बच्चे कहने सर आ रही है तो यह आ जाएगा हमारा 1875 और कुछ है नहीं तो देख लेते ह रही है लॉस तो नहीं आ रहा है आठ पचास अब और नाइन सिक्स्टी ऐट फिफ्टी अठारह दस लग तो रहा है लॉस में चला जाएगा है देही नहीं रखा तो नहीं जरूरी नहीं है अठारह सी अब बच्चों के मन में आएगा सर वर्क नौट सर्टीफाइड क्यों नहीं आया आर्किटेक्चर साल के एंड में ही आया हमारा 31 मार्ज को आया उसने बोला इतना काम हो गया तो उसके बाद कौन सा होगा सारा सर्टीफाइड ही करके चला जिए ठेक है तो बाइ साइड में आपको इसमें देखा समझ में आई बात आपको नहीं जाएगा आगे यहीं पर कहानी खत्म लॉस की क्लियर जैसे हम दो रूल लगाते थे न के सर टू बाइट्री वन बाइट्री वह सब कुछ नहीं लगना क्योंकि वह प्रॉफिट के केस में होगा है चलिए अब आगे चलते हैं आगे एक कॉंट्रेक्ट अकाउंट और बनाना है तो पिछले पेज़ पर चले आगे बतलब नेक्स पेज़ चुकि मुझे यहां से कंपेर करने की हाँ अगले पेज़ पर चलते हैं कंपेर इजन वहीं चलेगा हमारा चलिए सर यानि दो साल का और कॉं कॉमेंट पर बन जाएगा कॉंट्रेक्ट अकाउंट दो हजार पांच मेरे सवाल के हिसाब से अब यहां जाएगा दो हजार दो हजार छे ठीक है बाकी पर्टिकुलर वगएरा सब वही रहने वाला है ठीक है जो पर्टिकुलर वगएरा था वो सारा का सारा वही एज़ेटिस सेम रहने वाला है अब थोड़ा सा कहानी यहां पर मैं आपके साथ फटा फटा आता हूँ सर यानि तीन साल का काम कर रहे हैं बिलकुल सर ये हमारा तीन साल का काम है और ये एक लाइन खीचा मैंने आपके सामने और ध्यान से समझेगा बड़ी छोटी सी बात है लेकिन काम की है माल लेते हैं हमारा एक साल ये है और माल लेते हैं दूसरा साल ये है और तीसरा साल ये है ठीक है और year भी लिख देता हूँ ये 2000 मेरे सवाल के हिसाब से 4 2000 5 Oh my God 2006 ठीक है यानि हमारा यहां से यहां तक है अब जो आर्किटेक्चर है जो आर्किटेक्चर है वो हमारे work को done करेगा तो जब work को done करेगा वो कैसे करेगा माल लेते हैं यहां पर मैं building घर बना रहा था तो यहां पर सरफ और सरफ सरफ और सरफ नीव डालिये देखो मेरी drawing तो अच्छी नहीं है सरफ मैंने बोला नीव डाल दिया यहां और यह भी बिल्कुल नीव डाला इस date पे तो हमारा आर्किटेक्चर आएगा और आर्किटेक्चर आके यहां देखेगा और यह बता देगा कि भाईया तुम्हारा काम इतने परतीशत इतने परतीशत क्या हो गया done हो गया समझने बात यही करेगा आर्किटेक्चर आके फिर दीरे दीरे हमारा काम चलता रहेगा चलता रहेगा चलता रहेगा चलता रहेगा और फिर कहीं हो सकता है end में आए और हो सकता है पहले आजाए आर्किटेक्चर वो तो उसके mood के उपर बात है फिर architecture आएगा और पहले वो काम देखेगा और यहां तक मैं काम बताओ तो थोड़ा काम तो उपर बढ़ चुका है यानि ये काम हो चुका है अब जो architecture है ना ये आएगा और आके फिर यहां पर खड़े होके ये क्या कहेगा कि कितना काम डन हो गया इसका एक परसंटेज बताएगा तो अब जो परसंटेज बताएगा suppose that architecture ने बोला यहां पे कि आपका 20% काम डन हुआ है और यहां पे architecture ने बोला कि आपका काम जो डन हुआ वो हो गया आपका 60% तो आप मेरी बातों को समझेगा अब जो 60% काम complete बोला यह total इसने बोला यह सरिफ इसी साल का बोला होगा obvious सी बात इसने total बोला होगा यानि सर अगर मैं sales अगर मैं बोलू कि मेरा contract price 10 लाग का है तो 10 लाग का अगर यहां पे sales है work certified कितना होगा 2 लाग और यहां पे work certified कितना होगा 6 लाग होगा सर तो इस साल की sales 6 लाग माने इस साल की sales कितनी है 2 लाग इस साल का sales कितना है 6 लाग तो इस साल का sales हमारे 6 लाग है या फिर 4 लाग है वो आपको टे करना है इस साल का sales हमारे कितना है 6 लाग या फिर 4 लाग दिमाग लगाओ, सिंपल सी बात है, तो आप तो भाईया सेल यहीं से यहीं तक का देखोगे न, तो यहां से यहां तक यह जो 6 लाग का सेल है, वो पता है कहां से कहां तक का है सर, वो यहां से लेके यहां तक का, लेकिन आपको तो सर्फ इस साल का सेल देखना है, इस साल का से जाएगा ठीक है तो इसका मतलब अब architecture मान लेते हैं यहां पे हैं और यहां पे आ गया और मेरा मकान बनके तयार मेरा घर बनके तयार और architecture ने यहां पे बोला भई यहां आपका काम जो done हो चुका है ना पूरे का, तो यहाँ पे तो हमारा contact price क्या होगा, मेरे example के इसाफ से 10 लाक, तो इसका मतलब इस साल की sale कितनी होगी, बताओ, दो लाक, इस साल की sale कितनी होगी, दो लाक होगी या कितनी होगी, बताओ, चार लाक, इस साल की sale, चार होगी न, क्योंकि आप कितना minus करोगे, हाँ, छे पूरा माइनिस होगा तो कितना सेल होगा आपका चार लाक रुपए इस साल का सेल कितना होगा चार लाक रुपए होगा बिलकुल सही बोल रहे हैं बच्चे अब इस सेल को दिखाने का हम सेल इधर दिखाते हैं अब मैं इस अकाउंट का यूज नहीं कर रहा है लेकिन इस सर आपका सेल तो दूसरे साल का छे लाक है ही नहीं आपका दूसरे साल का सेल्स कितना है ऐंली 4 लाइक है तो मैं यहाँ पर अगर दिखा दू WIP, WIP लास्ट येर वाला, लास्ट येर वाला, अगर मैं यहाँ एक तो तरीका है दो लाग दिखा दू, तब तो ठीक चले गया हमारा काम, या फिर मैं यहीं पर क्या करूँ? माइनस येर कर दू कौन सा? लास्ट वाला 6 लाग में से कितन दो लाक और यहां कितना दिखाऊं मैं नेट में चार लाक तो आप समझ पा रहे हैं जब दो साल या तीन साल का काम चलता है तो जो अगले साल आर्खिटेक्चर आता है हमारा काम करने को वो सरिफ उस साल का जो certificate नहीं देता उस साल percentage certified नहीं बताता वो overall बताता है समझ रहे बा दूसर साल स्टार्ट है इसके नीचे से और यह है दूसर साल यहां तक आपको आइडिया भी रहे क्या कहता है 2005 में 2005 में expense material पे ग्यारा लाक तो चलिए सर टू मटीरियल टू मटीरियल ग्यारा लाक आगे आजाईए अरे कहां चले गया है इसके बाद आप बताते जाईएगा क्या क्या है भुक है ना आपके पास क्या आएगा टू वेजिस कितने हैं ग्यारा लाक पचास हजार और क्या है carriage carriage एक लाक और कार्टेज दस हजार और sundry expense बीस हजार और बस अब पढ़ लेते हैं जो कहानी है पढ़ने वाले वो मेरे काम की चीज़ है क्या कहता है three-fourth of the three-fourth पहले क्या होता है इसको बोलते है three-fourth समझे है कहता है three-fourth of work contract was certified done by 31 December 80% this received by accordingly यानि सर 2004 में तो जो certified था वो था ही 2005 में कहता है three-fourth certified हो गया यानि सर हमारा contract price कितने का है सर 75 लेक का 75 लेक का three by four कितना होता है 75 लेक का three by four कितना होता है निकालते हैं सर इंटू में three divided by four सर यह 56 लाग अब मेरे सवाल का बस एक जवाब दीजिएगा मैं दूसरे साल में जाके बोल रहा हूं कि मेरे 56 लाग 25 लाग का काम complete हो चुका है तो यह दूसरे साल के बारे में बता रहा हूं या पहले और दूसरे को मिला के बता रहा हूं पहले और दूसरे को मिला के बता रहा हूं एक question आप से और है मुझे बता दिजिए दूसरे साल का कितना work certified है दूसरे साल का कितना sale माने हैं बताइए आपने बोला सर ये जो दे रख है आपका 56,25,000 बोला आपने दोनो साल का है दोनो साल का है तो मुझे आप बता दिजिए कि आपका कितना होगा 37,00, बच्चों ने जवाब भी दे दिया कह रहे हैं के सर ये होगा 37,50,000 और बिलकुल सही 37,50,000 शूरूती जन ने सबसे पहले आंसर दिया तो 37,50,000 और भी बाकी बच्चों ने फटा फट दे दिया यानि सर मुझे की बात है हम यहां work certified लिखना चाहते हैं तो एक तो तरीका है हम यहां पे लिखें पहले WIP और WIP म टोटल लिख दे हम टोटल कितना था हमारा चपन लाख 25,000 और इसमें से माइनस कर दें ओल्ड वाला ओल्ड वाला कितना 18,00,000 यह माइनस कर दें ठीक है और फिर इसमें प्लस क्या करेंगे work not certified फिर प्लस क्या करेंगे work not certified जो कि हमारे इस सवाल में दे रखा है नहीं दे तो काफी बार बच्चों को यह बात समझ में नहीं आते सर यह हो क्या रहा है कॉलेज में भी आपके हुआ होगा शायद कुछ बच्चों को समझ में भी आ गई होगी बात ही और कुछ बच्चे अभी भी confused होंगे तो यह total अगर मैं करके यहां दिखा दू तो कितना आएगा टोटल क्या आएगा अड़तिस लाख अड़तिस लाख कितने हैं पचास हो जार यही है अब यहां पे एक पॉइंट और था unused stock अपका unused stock कितना है हमारा दा value of unused stock and work certified was a certain एक लाख रुपए तो भीया यहां पे unused stock कितना है देखो किताब में दे रखा है क्या आपको दोनों यही है चीक है चलिए तो सर यहां पे कुछ निकलेगा हमारा यहां पे कुछ निकलेगा और मैं एक सवाल अभी पूछूँँगा पहले मैं total कर लूँ आपके लिए ठीक है 38 लाख यहां profit आएगा 38.5 lakh कर देता हूं ठीक है 38.5 lakh कर देते हैं ठीक है आपके लिए 38,50,000 minus 11,50,000 minus 1,15,000 minus 10,000 minus 20,000 surplus आगे 14,55,000 चेक करिए surplus प्लस चेक करें दूसरे साल का मेरा तो आ रहा है 14,55,000 आप भी cross verify कर लिजी सभी बच्चे चेक कर यह हो सकता है मेरे से हाँ ठीक है कई बात totaling में mistake हो जाता है मैं कर देता हूँ बच्चे बोलते हैं सर आप गलत पढ़ा रहे हो तो इसलिए मैं आप हर बार पूच पूच के कर रहा हूँ 14,55,000 अब यह कहां पहुचेगा सर यह buy सर प्लस 14,000 अब इस पे rule लगाएंगे क्योंकि यहां बताया नहीं है अब मुझे बताईए 3,4 आप बताईए 3,4 कितने percent होता है 3,4 कितने percent होता है तो आप जब 3,4 को solve करेंगे न तो जब आप कितना आएगा 3 divided by 4 into 100 75 percent यानि आपका काम जो complete है वो कितने percent है अब 75 percent में rule कौन सा लगता है हमारा 2 by 3 अब यहां पे हम 2 by 3 के accordingly निकाल लेंगे सर रूल के according निकाल लेंगे 2005 के लिए कर रहा हूँ मैं तो क्या आएगा CPL is equal to चौदा लाग चौदा लाग चौदा लाग 55,000 14,05,000 इन टू में 2 by 3 और इन टू में cash received work certified अब question खुदी कहा रहा है भाई 80 percent रहेगा तो हम directly कितना कर सकते हैं 80 percent भी कर सकते हैं क्योंकि cash receive कितना होगा हमारा जितना work certified होगा दूसरे साल का उतना ही होगा तो दूसरे साल का work certified कितना है हमारा 56,25,000 माइनस यानि 37,50,000 तो 37,50,000 का ही 80% मिलेगा न मुझे तो आपको cash receive भी अगर सवाल में पूछा जाए तो निकाल सकते तो जैसे last class में बताया था proportionately होता है 7,76,000 तो यह आगया सर 7,76,000 अगर 7,76,000 की बात करें तो यह तो चला जाएगा सर बड़े आराम से CPL 7,76,000 और बाकी चला जाएगा 2WIP 2WIP कितने 6,79 यह लेजिए दूसरा साल भी complete हो गया तो आपको समझ में आया होगा इस question में क्या trick था पहले साल से दूसरे साल में जाने में थोड़ा changes हा जाता है चलिए अब इस साल जब जाएंगे त्यान दीजिए अब इसका मतलब क्या होता है WIP reserve कि इसको भी आपको sales एक तरीके से bed dates है यह भी क्या है एक तरीके से bed dates है अब अगें हम तीसरे साल में पहुंचेंगे तब इसकी बात करेंगे चलिए आजए यह तीसरे साल में तीसरे साल सर सेकिंड रूल क्यों लिया क्योंकि काम जो है वो 75% complete हुआ 50 से 90 तक सेकिंड रूल सेकिंड नहीं लगा था है थार्ड लिया है मैंने सेकिंड गलती से बोल दिया वो थार्ड रूल है ठीक है चिंता मत करो दोयार चेम में कहता है के मेस इतने का लगा विजस इतने का लगा काटेज इतने गालगा संतरी एक्सपैस इतने को इसने का न होटम जक्रीट ड़ाक्रेच्ण फोर्ट शोटा कॉंट्रेट्रा करेस влад intent contract account भी बनाने है work in progress भी बनाने contract एकाउंट भी बनाने है would appear each of the year हर साल का contract एकाउंट बनाकर दिखाने है assume balance sheet him receive completion contract और balance sheet भी last में बनाकर दिखाने है also relevant balance sheet तो सर पहले हम सवाल के अंदर जो जो लिखना है लिख लेते हैं क्या कहएगी बने टू टू माटीरियल छे लाग टीस हजार और टू वेज़ेस आर्ट पचास और टू कार्टेज कितने और संट्री एकस्पेंस कितने 15 जैर और बश कान्ट्रेक्ट क्या हो गया हमारा कंप्लिट हो गया कंप्लीट का मतलबब अब हमारा वर्क सिर्टिफाइड नहीं हो गा अगर जैसे पहले हो रहा था था न उस तरीखे से अब हमारा work certified नहीं होगा अब यहां पर आएगा सीधा contract price क्या आएगा contract लेकिन सर contract price तब लिखोगे यह सारा sale इसी साल का थोड़ी है पुराने सारे sales को हम इधर दिखा दे या contract में से पुराने sale sale को minus कर दे वही करना होगा तो दो ही तरीका है तो मैं इसको दिखाने का तरीका आपके हिसाब से कर देता हूँ जैसे आपको समझ में आ रहा था पहले हमारा contract price जो है हम मान रहे थे कि कितना मिलेगा 75 लाग लेकिन सर 75 लाग में से minus हम क्या कर दे पिछले दो सालों का sale क्योंकि यह तीसरा साल है ना पिछले दो सालों का sale तो सर पिछले दो सालों का sale कितना था 56 लाग और प्लस वर्क जो not certified रहा था अब वो भी certified हो गया है है ना जो not certified था वो भी certified हो गया है यानि देखा जाए तो कितना होगा 57 लाग 25 लाग 25 लाग और कुछ पार्ट हम सेल नहीं मान रहे थे कुछ पार्ट हम सेल नहीं मान रहे थे उसको वापस क्या कर दो प्लस कर दो कितना पार्ट sales नहीं मान रहे थे six कुछ बच्चों को साइद यह समझ में ना आए मैं दुबारे repeat कर देता हूँ total यह हमारे पास साल है देखो यह इस साल का सेल इस साल का सेल हर साल का अपना अलग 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 है तोटल मेरा सबको जोड़के 75 लाग होना चाहिए था जिसमें से इस साल में 18 लाग 75 हजार हो चुका है और इस साल म हम मान के चल रहे है के हमारा sales है ही नहीं जो कि क्या है sir W IP उसको भी मैंने क्या करा इस तरीके से माइनस कर दिया अब क्या आगया यहां पर चॉविस लाग चॉवानाजार चॉविस लाग चॉवानाजार और कुछ है क्या है सर यहाँ पर सारा का सारा profit आपको बताया था जब completion हो जाए 100% क्यूंकि यह 100% completion है सारा का सारा surplus में चला जाएगा तो कितना आता है surplus में देखते हैं चौविस लाग चौवन हजार चौविस लाग चौवन हजार और टू सर्पलस 16 लाग चेक भी कर लीजिए गाँ बताईए क्या रहा है कितना रहा है नो लाग उनात्यस छे उनासी छे उनासी एक मेंट 16 लाग चानल वह रिजव में टूनी डाल दिया छे लाग उनासी है किसको आज़ा कि आज़ा रहा है आपका सही आ रहा है आंसर चलिए नो लाग उनात्यस हजा अब इसमें कोई रूल नहीं लगेगा क्योंकि 90 परसेंट तक होता तो उसके रिए रूल था 90 परसेंट से उपर के लिए बोला गया भाईया पूरा कर दो यहां पे लेकिन फॉर्मूला था कुछ मुझे भी याद आ रहा है और आपको भी याद होना चाहिए क्या फॉर्मूला था सर फॉर्मूला था जगर 90 परसेंट से अब अब जाता है तो कैस रिसीव डिवाइड कर लेना है आपको यहां भी छोड़ सकते हैं और यह वाला स्टेप कर सकते हैं तो जो सर प्लस आया कैस रिसीव कितना होगा जितना सेल है उसका 80 परसेंट और कॉंट्रेक्ट प्राइस यानि सिंपली बोला जाए तो यहां पे देखा जाए तो बस इसका हमें क्या करना होग होगा 80 परसेंट करना होगा हमारे वाले सवाल में हमारे वाले सवाल में क्या करना होगा 80 परसेंट बाकि में फॉर्मूला ही लगाऊंगा ताकि आपको लगेगी हां भाई फॉर्मूला लग रहा है तो क्या कहता था फॉर्मूला सर प्लस और सर प्लस कितना है सर 9,39,000 आपको cash कितना मिला होगा 80 परसेंट तो 75 लाग का 80 परसेंट कितना होता है वैसे तो मेरे हिसाब से सारा मिल गया होगा आप बुक में चेक करिए एक बार साथ लाग मिला तो यहां पर अगर आप करना चाहते हैं तो cpl वाकी जुरुत नहीं है यहीं पर खदम हो जाएगा यह साथ लाग मैं सीधा नौ अपने तरीके से निकाल लेता हूं का 80 परसेंट ताट तिर्टालिस दोसो और यहां क्या आ गया डबलू आइपी आठ बस खतम करना चाहें तो बागी जुरुत नहीं है मैं अगेन कहूंगा क्योंकि यहां पर बोला कॉंट्रेट कंप्लीट है इसे करने की जुरत है नहीं हटाई दो बच्चे परिषान हो जायगे ठीक है कोई दिक्कत यहां तक नाई अब मजे की बात बैलेंश इतना बड़ा चैलेंजिंग नहीं बैलेंश जब भी बनाएंगे तो सिर्फ इसको ध्यान तो द्यान में रखना पर इस पॉइंट को ध् है अभी मैं Beless ad Mickey मेर्क नि है क्वेम उसने किसंट में कहा था क्या कहां ता सज इंडि वीज़ कहता है कि क्वेम फोली चहते हैं कि कोंट्रेक्ट के siis आप इस थि इटी Il यह दो साल का कॉंट्रेक्ट का चलो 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 और ऊंट्रेक्ट टीन। दाख बना दयते है एक डबलू आईपी अकाउंट भी है डबलू आईपी अकाउंट भी है यह बहुत मोटा होगे तो चलिए सबसे पहले हम क्या करते थे बाई कैश लिखते थे कॉंट्रेक्टी अकाउंट मैं लिख भी देता हूँ बाई क्या लिखते थे हम कैश पहले साल में जो कैश मिला होगा पहले साल का सेल्स था ठारा लाग उसका कितना मिला होगा 80 परसंट जो कितना बनता है जो बनता है हमारा कि पंद्रा लाक मिला ठीक है यहां तक सब को समझा रहे हैं यहां पर तोटल करेंगे कि टोटल कितना हो गया पंद्रा लाक और इधर और इधर टू बैलेंस CD 15 लाग और buy balance कितने अब दूसरे साल में buy फिर से cash मिला होगा दूसरे साल की sales जितनी थी work certified उसका तो आपने निकाला था साथ 37 लाग तो इसका मिला होगा दूसरे साल में कितना 80% तो दूसरे साल में 37 लाग 50 जार का 80% 30 लाग यह होगे दूसरे साल दूसरे साल कितने 45 लाग और और यह भी क्या गया 2 balance 2 balance CD डेट भी लिख दिजिएगा इसमें ऐसे कोई दिक्कत नहीं है buy balance buy balance BD 45 मिल चुका है last year में contract complete हो जाएगा तो contract account contract account कितने 75 लाग 75 लास्ट में हमारे पास बच जाएगा buy cash मिला होगा final पे हमें 75 लाग 75 लाग और 30 लाग रुपे यहां भी मिल गया होगा चलिए यह बना दिया हर साल का contract sir book में तो credit में 2006 में control account 75 दिखा रखा है बिल्कुल आप सही बोल रहे हो book में 75 दिखा रखा है तो आप यह भी चेक करो 75 के जो यह मैंने दो इधर चुट पुट किये हैं वो book में इधर दिखा रखा है वो book में कि इधर दिखा रखा है इधर दिखा रखा है तो बात तो वही हो गई ना मैं तो लॉजिकली चल रहा हूं आप इसको इधर दिखा दे चाहिए इधर दिखा दे तो वो लेकर चलेंगे कि चलिए बताइए कि कोई डाउट कि कोई डाउट है तो बताएं हां तक कि परतिक्स छे सत्तर कि 37 पचास कहां से आया 37 पचास जो है न कहां गया यहीं था न यह यह 37 पचास दूसरे साल की सेल है यह सेल्स है यानि वर्क सर्टिफाइड आप देखिए दूसरे साल का वर्क सर्टिफाइड यह था इसमें से इसको जब माइनस कर रहे थे तो निकलेगा आपने पीछे भी बताए था मुझे सर यह ले लो यहां पर माइनस करके तो यह वाल एफ ए एक बार रिपीट बिल्कुल रिपीट कर देंगे अभी इह ए एक बर किताब दिखाई है अपर कैस रिशी वर्क सर्टिफाइड का इटी परसाइंट हाँ दिखाई है ना किर रोक सर्टिफाइड कर दिक, क्या आप बैलेफि शीट बना लेंगे इसमें एक बोला हुआ है वर्क इन वो भी बड़ा सिंपल सा होता है वर्क इन प्रोग्रेस का मतलब सेल्स अब आप देखोगे तो सेल्स करा है हमने कॉन्टरेक्ट का ठीक है ना तो हम यहां वर्क इन प्रोग्रेस ले रहे हैं अब यहीं से आप बना सकते हुआ देखो यह डबलू आईपी है तो General Entry क्या बना? General Entry बना Contract to WIP क्या बना आपका? Contract to अब आपको बोला गया WIP बनानी को WIP अकाउंट में आप जाओगे और क्या लिखोगे? WIP में जाके FI-SIDE में लिखतो गे न WIP में जाके Contract यहामें बना की दिखा दीता हूँ पहले यहां तक देख लो नहीं तो और कंफ्यूजन नहीं करना चाहता इसी में कुछ बच्चे थोड़ा कंफ्यूज हो रहे हैं मैं इसको एक बार दुबारा रिपीट कर दूँ पहले सर कोश्चन क्या था हमारा हमारा सवाल यह है कि तीन साल का कॉंट्रेक्ट प्राइस दे रखा है हमें कितने साल का कॉंट्रेक्ट प्राइस दे रखा हैं यहां पर सर यहाँ पर contract price हमारे पास 3 साल का है और rule क्या कहता है जब आप 3 साल का 81 contract price बनाते हो तो पहले साल का तो ठीक है लेकिन जब next year में आप जाते हो तो आपका जो work certified होता है वो total पहले और दूसरे साल को मिला करके होता है और तीसरे साल में पहले दूसरे साल को मिला करके होते हैं। इस वाले सवाल में हमें पहले साल का कुछ डिटेल दिया और एक loss आ गया। तो हमेशा याद रखना है loss के case में जो हमारे rule लगते हैं वो बिलकुल भी नहीं लगाए जाते हैं loss के case में। loss के case में simply स्रिफ loss तक लिखके क्या कर दिया जाएगा छोड़ दिया जाएगा। दूसरे वाले case में हमारा profit हुआ। लेकिन दूसरे वाले case के अंदर हमारा works जो certified किया था ये किया था। इसको दिखाने का न एक और तरीक है। कुछ बच्चे बुक से भी match कर सकते हैं भाई। तो एक और तरीक है। मैं यहां पर यह पूरा लिखूं और मैं यहां पर यह लिखूं। 18-75 को मैं किधर दिखा दूं। इस साइड। तब भी बात वही आ जाएगी जो बुक वाले करते हैं अक्सर। यहां पर हमारा surplus आया और बोला वा था 3x4 और 3x4 को हमने calculate किया तो कितने percent होता है 75% और 75% के हिसाब से हमने सारा काम यह कर लिया। सर आगे हमने एक बना लिया contractee account, balance sheet आप बना लोगे, balance sheet हम अड़ेडी बना चुके हैं। आगे हमने बना लिया क्या contraction account की according हम लेखे चल रहे थे। यहां तक बताइए WIP-2 Contract चलिए बना ले क्या हम क्या बनाएं यहीं पर अड़्जेस्ट करके बनाते हैं ताकि समझ में आ जाए आपको अब देखिए यहां का मतलब होता है बाए ठीक है यहीं होता है और बाए का मतलब होता है डेबिट तो अगर मैं डबलू आईपी को लिखों तो एंट्री बन रहा है डबलू आईपी टू कॉंट्रेक्ट अकाउंट टू कॉंट्रेक्ट अकाउंट है ना अब हमें बनाना क्या है? WIP account अब हमें बनाना क्या है basically? देखिए अब आपको बनाना है WIP account लीजीए मैंने बना दिया WIP account मैं अभी दिखा देता हूँ आपको बना के WIP account तो अब क्या करेंगे? Contract में जाके By WIP लिखते हैं और WIP में जाके Two Contract तो यहाँ पर लिखा हमने contract account और contract account में कितना जाएगा पहले साल का 18.75 था याद है ना पहले साल का अथारा पहले यहां तक देखिए कोई दिक्कत और बाई साइड में क्या आएगा सर बाई साइड में पहले यहां तक देखिए यह समझ में आए अगर एक जर्नल इंट्री से समझ में आ गया तो बाकिसार आपको बहुत आसानी से क्लियर हो जाएगा क्लिर हो गया यहां तक आप बाइस साइड में बस बैलेंस सीडी करना जैसे कैस में करते थे बैलेंस सीडी सर कितना अठारा लाग यह पहले साल का है और क्या आएगा सर और टू साइड में बीडी अब दूसरे साल का डबलू आईपी करेंगे तो दूसरे साल में डबलू आईपी में क्या क्या है दूसरे साल में यह वाला तो हटाई दो यह वाला आएगा डबलू आईपी का ठीक है न तो अब दूसरे साल में फिर से इधर आ जाएगा हमारा टू कॉंट्रेक्ट अ काउंट कितना सर 38,50,000 पहले यह देखिए सर कॉंट्रेक्टी अभी बता देंगे कॉंट्रेक्टी यहां पर देखिए पहले इसको दिखाने के दो तरीके हैं अगर आपने इधा डबलू आई पी लिखा है है मैं यह करके चल्रहाँ अगर आपने इधर डबलॉ आई पी है तो एक डबलू आई पी का इधर से भी इंट्रों बन जाएगा कॉंट्रेक्ट टो एक कन्ट्रेक्ट अकाउंट इधर भी आएगा हिधर भी आएगा विद्टेविं तो लेकिन मैं roughly कर रहा हूं लेकिन आप समझ लेंगे कि कैसे किया गया क्लियर है और थार्ड साल में तो पूरा का पूरा काम क्या हो गया complete हो गया और इसको इसी तरीके से बस थार्ड येर में एक reserve वाला point आजाएगा जो कर देंगे तो अगर आपको ये समझ में नहीं आये ना कुछ बच्चे थोड़ा सा confused भी हो सकते हैं तो एक बच्चा कहरा है सर कॉंट्रेक्टी बता दो देखो कॉंट्रेक्टी अकाउंट क्या है पहले साल में ये कैस मिला CD आया दूसरे साल का कैस ये वाला है ऐसे निकला पहले साल का कैस ऐसे निकला CD आया तीसरे साल में जब भी होता है तो पूरा कॉंट्रेक्ट प्राइस होता है और स्पाइनल हमारा कैस आ जाता है देखिए बच्चे करें सर लैग हो रहा है आपको कुछ होमबग के लिए सवाल भी देता हूँ मैं आज देखिए आपका ये सवाल जो है सामने ये होमबग में करना है सर यहां पर भी दो साल का कॉंट्रेक्ट रहे है दो साल का नहीं है ये दो कॉंट्रेक्ट अकाउंट है ठीक है तो अलग-अलग दोनों को सवाल मानिएगा ये दो सवाल है उसके इसाफ साफ की किताब का ही कोशन है एक ये रहेगा homework में और सर एक ये भी homework में रहेगा आपका इसके अंदर हाँ contract account two year का है यहाँ पर contract account तो मैंने तीन वाला सिखा दिया है अगर आपको तीन वाला आ गया तो दो वाला तो बड़े आसानी से कर लोगे ये भी homework में रहेगा ये मैंने ही करा दिया ये सवाल मुझे ही कराना होगा मतलब मेरे अगली class का सरीफ एक ही सवाल रहे जाएगा कराना ये वाला इसके अंदर थोड़ा time लगेगा concept ना जल्दी से दिमाग में आता नहीं है तो last सवाल रहे जाता है हमारा ये इसको करने के बाद हम chapter को wind up करेंगे और यानि अगली class में हम chapter को खतम कर देंगे और एक और रह जाता है estimating costing account estimated costing account तो आप book के भी सवाल करिए और मैं कुछ practical question भी डाल दूँगा नहीं आई चलो अब मिल जाएगा वैसे तो जो काम कर रहे तो वो वापस आ गए है तो कल से तो सारा मिल जाएगा आपको balance sheet हर शीता balance sheet आप खुद बना सकते हो balance sheet सिर्फ आपको second last year का बनाना है वो खुद बना लोगे एक पर नहीं होगा तो मैं solution भीज रहा हूं इसका ठीक है तो आज की class में एक हमने heavy सवाल कर लिया जिसमें सारा का सारा time हमारे लगभग ले गया तो आज की सवाल यहीं तक रखते हैं अगले class के अंदर chapter खतम मतलब Friday को chapter खतम और Monday से हमारा chapter start होगा reconciliation बोलोगे तो reconciliation कर लेंगे process बोलोगे तो process कर लेंगे अगर reconciliation बोलोगे तो एक हपते के अंदर थीन class में खतम हो जाएगा वो chapter process बोलोगे तो वो थोड़ा लंबा है थोड़ा लंबा चलने वाला है सर हमारी class 7.30 होती है बिल्कुल 7.30 ही होती है आपकी class आपका class का timing fix है 7.30, 2.8.30 हो जाए, 9.30 हो जाए, 9.30 depend on situation बाकी costing में 9 से उपर नहीं जाएगा आपका आज आ गया होगा मुझे जाके चेक करना होगा मैंने मंगवाया था रमन आज आ गया हो साइद last year का paper मेरे पास मेरे उसका solution भी तो मैंने मंगवाया है एक बार देखता हूँ के question paper मुझे solve करके मैं कल definitely मिल जाएगा आपको sir minus reserve क्यों किया आप reserve को minus ना करके आप reserve को ऐसे भी तो कर सकते हैं इस reserve को adder दिखा दीजिए तो वो automatic minus हो जाएगा हमें करने की जुरत नहीं है आप book से देख रहे हैं हो तो ठीक है चलिए मिलते हैं next class में good night कि अगए कि आपको अग्राओ कि अपक्षा कि अग्रोव अग्राओ कि या करेंगे वेरी वेरी गुड इवनिंग एक कुश्चन मुझे कराना है आज सिर्फ एक ही कुश्चन करेंगे हलाकि मैं सोच रहा था वो मैं डाल दू रिकॉर्ड करके लेकिन अब कराई देते हैं कोई बात नहीं मैंने मैसेज भी डाल दिया था लेकिन अब हमारी क्लास हो रही है कंटिन्यू तो कोई कुश्चन नहीं एक कुश्चन करना है और यह हर जगा एक ही कुश्चन रहता है और चलिए विदाउट टाइम वेस्ट किये हुए कुछ हम बातों पर डिसकस्शन कर लेते हैं डीलर क्या कहते हैं नहीं कहते हैं वो सारी बाते बस एक मिनट धट विदियो इंग जेम वीडियोस इम वीडियोस और रहें बसे लाइब परनि लाइब और राइब प्रॉब्लम सर वीडियो पॉज वह मैं कहीं और सुच कर रहा था मैं नाव क्लियर है फटा फट चेक कर लिए क्लियर है कि क्लियर है बताइए गुड एवनिंग नाव क्लियर चलिए सब एक इंपॉर्टेंट कोश्चन कहूंगा और एक कॉंसेप्ट है वो देखेंगे इसमें मान लेते हैं कि मान लेते हैं कि एक हमारा कॉंट्रेक्ट ना काफी सालों तक चलने वाला वैसे भी मानना क्या है आपको पता ही है कि कॉंट्रेक्ट ऐसा होता है कि जो एक पर्सन बैठा हुआ है कि यह ठेकेदार यानि कॉंट्रेक्टर और एक और पर्सन है कि सर्ट यह कौन है सर्ट यह है कॉंट्रेक्टी यानि यह है मकान बनवाने वाला यानि जिसको अपना घर बनवाना है और यह मकान बनाने वाला ठीक है यह क्लियर है आज की डेट पे इन्होंने एक साइन किया और बोला हम आपका मकान बना के देंगे और आपका मकान तयार करके देंगे हम तीन साल में ऐसा डील हुआ तो जब डील हुआ तो डील के साथ साथ यहां पे बहुत सारी बाते भी लिखी होंगी और सबके मजे की बात मैं बताओं तो यहां पे एक बात भी लिखा होगा कि आपका मकान बना के देंगे और उससे हम आपसे क्वंटेक्ट प्राइज लेंगे मान लेते हैं कि पचास लाक रुपे का डील डन हो गया पचास लाक रुपे का क्या हो गया डील डन हो गया पहले साल तो काम ड़न चला दूसरे साल सेकंड येर जैसे ही आया है सेकंड येर के अंदर मान लेते हैं कि बहुत सारी चीजे बदल गई लेवर का प्राइस बढ़ गया मटीरियल, सीमेंट वगएरा एकदम से हाइक हो गया तो ये होना अव्यस है कि आपको थोड़ी पताएगे कब लेवर कितना लेगा कई बार मैंने देखा है लेवर पचास उरुपे भी लेता था एक दिन के आज लेवर पांस उरुपे भी ले रहा एक दिन के तो बढ़ सकता है तो हुआ ये कॉंट्रेक्ट प्राइस तो हमने आज के हिसाब से तैक किया है लेकिन जैसे ही हम आगे गए तो हुआ कि आचानक से हमारा लेवर का प्राइस उंक्रीज हो गया मटीरियल का हो गया और भी बहुत सारे सेनेरियों ही चेंज हो गया पूरा तो ऐसे सिचुईशन में इसको क्या होने लग गया है? नुकसान और आगे चलके और बढ़ेगा तो ऐसे सिचुईशन में इसको नुकसान होगा इसके पास दो आप्शन है या तो कॉंट्रेक्ट स्वार्स में कंप्लीट करें या बीच में से छोड़के भाग जाए यही होता है नौर्मली और जब लॉस दिख जाता है ना कि लॉस होगा तो भाग जाते हैं वो ठेकेदार कॉंटेक्ट पे छोड़के लेकिन बड़े बड़े डील में ऐसा नहीं कर सकते है क्योंकि रेपोटेशन मार्केट की बात है अगर एक जगा छोड़के जाएगा तो द रहेगा अगर इन केस बढ़ गया हमारा लेवर और इन केस मटीरियल तो हमारा कॉंट्रेक्ट प्राइज भी उसी के हिसाफ से फ्लेक्ट हो जाएगा लेकिन मालिक भी कहेगा तु कैसी बात कर रहा है अगले बार तो बोलेगा दस रुपे सिमेंट बढ़ गया पचास यह लेकिन एकदम से 60-70 परसेंट का फ्लेक्ट आगया तो मैं तो बरबाद हो जाओं तो बोला 15 परसेंट अगर फ्लेक्ट रहा ना तो कोई बात नहीं है यानि 100 रुपे का समान अगर 115 हो जाता है तो बोलता है आप मालिक टेंशन ना लो हमें उसके लिए मैं अड़ेस्ट बलू लेकिन अगर ये मानलो 120 हो जाता है तो fluctuation कितने percent हो किया 20% तो मैं बढ़े हुए contract price का मैंने 15 सोचा तो बढ़ा कितना पांच रुपे बढ़ा कितना इस पांच रुपे का कुछ percentage मैं आपसे भी लुआ नहीं तो मैं तो बरवाद हो जाओगा तो जब deal हो रहा था तो उसने ये बाते इसके बीच में रख़ दी जब ये बातें रख़ दिया तो इसको बोला जाता है exclination clause clause का मतलब होता है کچھ बाते कुछ शर्ते रख दी एक्स्कलेट का मतलब होता है बातों रख दिया उन्होंने तो मालिक क्या करेगा मान जाएगा अब हमारे अगले वाले जो concept में होने वाला ने बड़ी सीधी से बात आपको clear हो रहा हो कि क्या करने वाले हमारे अगले वाले concept में यही होगा जब deal होगा ने जो contact price वो contact price नहीं रहेगा वो बढ़ जाएगा तो जब ह यह तो जो WIP था वो था ही था और बढ़े हुए price का भी तो मैं कुछ percentage उससे ले रहा हूं तो जितना बढ़े हुए percentage ले रहा हूं तो वो भी कहीं ने कहीं मेरा क्या हो जागा sale तो उसे भी कहां लिखेंगे हम buy side में के explanation clause लिख दो या increment in the material and labor लिख दो समझ में आ रही है ब चीक है तो एक सवाल देखेंगे पूरा scenario clear हो जाएगा अब सर क्या कहता है एक ही सवाल करने वाले इसी में थोड़ा बहुत देखते हैं क्या कहता है नहीं कहता है पहले तो हम कर लेते हैं सर contract account सीधी सीधी बात है कही बार पता ही कह सवाल जब मुस्किल होता है ने तो हम पह प्यार हो पाओ के सर यह करने वाले हैं इस टाइप का नहीं सरीखी सवाल इकला ओता है यहां पर देखेंगे कई बार बहुत सारे बुक्स के अंदर मैंने सर्च करने की कोसिस करा कि इस टाइप कोई सवाल मिल जाए मैं बच्चों को दो तो हर जगा पे मुझे एक ही देखा पिपर में भी यही सवाल आया हुआ है एक ही बार आया हुआ है तो उससे इसाब से यह बना लिया मैंने कॉंट्रेक्ट अकाउंट ठीक है चलिए सर सर फिर से समझा दो अभी समझेंगा अभी सवाल किया कहा है अभी सवाल किया ही नहीं है समझेंगा तो सवाल ही नहीं है अभी गुल्शन कुमार सर आपने कॉस्चिट के अरे कॉस्चिट के अभी कॉस्चन रुख जाईए पहले इसको देख लेते हैं फिर कॉस्टिट पर जाएगा ठीक है कॉस्टिट पर रुख जाएगा तो सर बड़ी सीरी से बात है material पर्चेस यहां जाएगा तू material है एक लाग मटीरियल के बाद क्या है वेजस पेड़ टू वेजस पेड़ कितने है कि 45 और वेजस में साइध आउट्सेंडिंग विए गई जहां तक मैंने कराया है है ना आउट्सेंडिंग इसलिए मैं इसे अंदर लुखता हूं अब बच्चों का क्या रहा है कौन सा क्लॉस अभी बता देंगे बता देंगे चिंदा मत करो यह लो ठीक है अभी सवाल में लिखा हुआ है सब बताएंगे चिंदा मत करिये पहले मुझे कुश्चन को पूरे मन से कराने दो फिर मैं आपकी मन की बात जानूंगा 45,000 इसको अंदर रखएं इसके बाद journal expense to journal expense sir, customeroug christesser कितने हैं दस अजार इसके बाद plant plant इदर ही आजाता है क्योंकि हम closing balance लेता है सर plant कितने हैं 50,000 इसके बादngulo wages oh wages क्या है तो बाई साइट में आ जाएगा बाई क्लोजिंग क्लोजिंग में आ जाएगा माटीरियल कितने रुपए पत्चिस हजार इसके बाद वेजिस प्लस आउट्स्रेंडिंग कितने पांच हजार डेट इस फिफ्टी थाउसर वर्क सर्टीफाइड बाई डबलु आई पी और इसके अंदर आएगा वर्कसर्टीफाइड वर्क कितना दो लागस नॉट्सर्टीफाइड कितने है पंदा तो देखो सम् नॉर्मल चल रहा है ऐसा कुछ है नहीं कैसे स्विव कभी रूल होता इए नहीं प्लांट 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 हें paanचशजार था 50 का तो हमारा प्लांट कितने का बच गया प्लांट बच गया 35 का तो सब सिंपल चल रहे हैं यहां तक कोई दिक्कत किसी को बहुत अब में में जो मुद्दे की थी explanation clause का मतलब शर्ते कुछ शर्ते थी यहां पर ठीक है ना कुछ शर्ते और शर्ते क्या थी यहां पर कहता है in the event of price of material कहता है सर आपका जो material का price है and rate of wages और जो wages का rate है by more than 5% अगर यह बढ़ गया 5% से ज्यादा 5% से ज्यादा है यानि 100 और 5 तक तो चलेगा अगर 106 हो गया तो problem है the contract price will be accordingly by 25% of raise cost material wages beyond the 5% each cases कहता है भाईया हमारा contract price भी बढ़ जाएगा 25% और 25% कितना समझेगा अगर 105 होता तो कोई problem नहीं है लेकिन जैसे ही 100 से यह 110 हो गया तो बताइए कितने परसेंट बढ़ गया दस परसेंट बढ़ गया तो 5% तक तो हटाई दीजिए बोला 5% का तो कोई है यह नहीं कुछ तो इसका मतलब वो कितना लेना चाह रहा है 2.5 लेना चाह रहा है मैंने एक एक्जामपल लेकर समझाया है बोला यह तो है clause यह तो है कानून जो कि मैंने लिख दिया अब actual में हुआ क्या वो नीचे बता रहा है हमें actual में हुआ क्या वो नीचे उपर वाली लाइन क्या बताता है सर अगर हमारा कुसी भी रिजन से material और wages का price बढ़ता है 5% उस case में हमारा contract price बढ़ जाएगा 25% से और 25% हम recover करेंगे लेकिन 25% किसका 5% के बाद वाले बढ़ेवे amount का 5% के बाद वाले बढ़ेवे amount का कहता है it was found अब मिला हमें क्या since the date of signing agreement जिस दिन agreement किया price of material and wages increase by 25% अब भाया जिस दिन हमने करा उस दिन पाया गया के भाया हमारा 25% से wages और material बढ़ गया it was found इसका मतलब सब ये दोनों price बढ़े हुए है पहले से इसके अंदर और नहीं बढ़ाना क्योंकि जो यहाँ पर price given है already बढ़े हुए है तो क्या कहता है it was found the value of work certified does not take into account this effect कहता है इसके अंदर ये effect लिया नहीं गया है इसके अंदर ये effect लिया नहीं गया है बड़ी सीधिस की बात बोली कि इसके अंदर ये effect लिया नहीं गया है prepare the contract account working not clearly तो सर इसके अंदर अगर effect लेंगे इधर buy side में और increase हो जाएगा न हमारा तो मुद्दे की बात चलिए समझते हैं मुद्दे की बात क्या है आपको थोड़ा थोड़ा idea लग गया होगा तो सबसे पहले हम ये चक कर लेते हैं बड़ी सीधिसी बात है कि material कितना बढ़िया तो अगर मैं material की बात करता हूं तो बोला material बढ़िया है 25% मैं निकालता हूं material थो तो सर material जो यूज हुआ है ऋ एक लाट का था material कितना था एक लाख उसमें से यूज कितना हुआ 25 माइनस ही हो गया सर राण doe यूज कितना रहवा it लिए 75000 का तो जितना तो बढ़ाएंगे हम जितना यूज टना यूज हो निख लिए searching तो मुद्दे की बात क्या है मुद्दे की बात यह है कि सर मेरे को कहीं न कहीं लग रहा है कैमरे क्लियर तो आ रहा है न सभी को विज्वल है के नहीं है मुझे लग रहा है कहीं बलर बलर टाइप का आज क्यों दिख रहा है या मेरा मोनीटर खराब हो गया कि मिट्टी उट्टी तो नीजम गई यहां पर अब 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 बच्चे कह रहें बलर है एक सेकंड रुक्या चेक करते हैं सायद कि अब अब कि अब I think now clear हाँ अब बिल्कुल साफ देख रहा है मुझे लग रहाता है मेरी रौस नहीं उसनी तनी चली अब बताईए फटापट ठीक है नहीं ठीक अब क्लियर है ठीक है ठीक है ठीक है तो चलिए तो मैं क्या बता रहा था देखो मटीरियल जितना इस्तमाल करोगे उसी का तो बढ़ा हुआ कॉंटेक्ट प्राइस का दोगे आप अपने सामने बहुत सारे स्टॉक लिए और बोलो के भई इतना स्टॉक लाए थे यूज हुआ नहीं तो इसका भी देदा तो नहीं देगा तो 75,000 रुपए का मटीरियल इसमें यूज हुआ है पहले यह जवाब देजिए हाँ या ना कितने का यूज हुआ है पिछेटर और यह पिछेटर हजार भी वह है जिसके अंदर प्राइस उस का बढ़ा हुआ है सिका निपापने, और तो हुआ है कि probć अध्यी फशी प्रशी हुआ है, मतलब मैं सीरी सी बात कहूं तो इस 75,000 का सार कितना परसंट बढ़ा हुआ है सर? increment नहीं लगता तो होना चाहिए increment की वज़े से कितने का हो गया यह 75,000 पहले यहां तक देखिए यहां तक clear हो रहे हैं सब कुछ clear है यहां तक यहां तक किसी को दिक्कत है सर यहां तक किसी को दिक्कत है क्या मैंने क्या कहा कि material हमारा जो दे रखा है यूज वो है 75 जो बढ़ा हुआ प्राइस था और यह वाला material जो नहीं बढ़ता तो इतने का होता यानि ultimately 15,000 रुपे हमारा प्राइस बढ़ चुका है 15,000 का प्राइस क्या हो चुका है बढ़ चुका है समझ में आ रही यह बात आपको सवाल क्या कहता है यहां तक हर किसी को क्लियर है सवाल कहता है कि भाई यह 5% तक बढ़ जाए चोटी मोटी बात है उसके उपर बढ़ जाए ना तो उसका मैं 25% ले लूँगा तो अगर मैं यहां पर ले के चलूँ ध्यान देना अगर मैं 60,000 रुपे का 5% निकालू तो 60,000 रुपे का 5% कितना होता है सर 3,000 यानि 3,000 रुपे तक जायज है उसका कोई पैसा नहीं लिया जाएगा आपका जो इंक्रीज हुआ है ना प्राइज इंक्रीज जो हुआ है वो टोटल 15,000 हुआ है जिसमें से 3,000 रुपे का तो आपको 25 तो मैं इसका 25% आपसे वसूल लूँगा इसका 25% वसूल लूँगा जो कि 3,000 है तो मैं बाइ साइड में लिखूंगा कि एक्स्क्लेनीशन क्लॉस की वज़े से या इंक्रीज हो रहा है हमारा मटीरियल के केस में कितना इंक्रीज हो गया 3,000 ऐसे ही मैं लेवर पर चेक कर लूँगा पहले देखिए यह समझ में आया तो फिर मैं अगले पर जाओंगा 15,000 यह ना 15,000 कैसे आया है एक्चुल देखो 75 और यह 15,000 मैं कहां से लिखूं कहां से दिखांग कहां से दिखांग यह इंक्रीमेंट दिखो मैं यहां लिख रहा हूँ 75 के लगा और 60 का थाउना चाहिए था तो 15 बढ़ गया ठीक है बताए किसी को दिक्कत है तो देखो रोक देना यहां पर नहीं तो फिर आगे बढ़ जाओंगो तो आपको फिर समझ में नहीं आएगा सर प्लीज रिपीट 25,000 क्यों किया एक बार और और रिपीट ठीक है मैं एक बार फिर मिटा के इसे करना चाहूंगा पहले सभी बच्चे मुझे यह बता दे कि सर हमें ना इनका डील और करना है मैं अरे एक बार और ठीक है मैं डील लिखता हूं हमारी डील हुई कि अगर मटीरियल और लेबर दोनों अगर बढ़ जाता है हमारा पांच परसेंट तो कॉन्टेक्ट पे कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन बढ़ अगर मटीरियल और लेबर दोनों बढ़ जाता है हमारा पांच परसेंट से भी ज़्यादा बढ़ जाता है ठीक है ना पांच परसेंट से ज़्यादा बढ़ जाता है अब चेक करते हैं material की बात करते हैं तो सर हमारा material use कितना हुआ सर material जो लगा सवाल में तो एक लाग है लेकिन closing stock भी तो है न तो minus 25,000 रुपे कर दिया सर कहां है minus 25,000 ये रहा इसका मतलब सर हमारा total जो material use हुआ वो only 75,000 हुआ कहता है it was found found का मतलब भया पहले ही सारा कार्नमा हो चुका है पहले ही पाया जा चुका है तो इसका मतलब 75,000 में already increment लगा हुआ है 75,000 में क्या है तो इसका मतलब ये बढ़के है तो हमें अगर पता चल जाए के पहले कितना था तो हम percentage एक बार कर पाएंगे तो सर अगर ये बढ़के है तो हमारा before before increment कितना होगा तो 75,000 में कितना जूड़ चुका है 25% बढ़के है तो इसका मतलब 125 और 100 तो यानि हमारा बिना बढ़के कितना होगा 60,000 यहां तक समझ में आ है यानि पहले 60 का था अब हो चुका है 75 जो कि हमने already दिखा दिया है अब हम बात करते है total कितना increase हुआ total increase कितना हुआ total increase हुआ हमारा देखा जाए 75,000 का था और हो चुका है अब 60 का तो यानि हमारा 15,000 का increase हो चुका है अब मेरी बात सुनना अब मैं क्या कह रहा हूँ कितने % ऐसे है जिसके लिए मैं आपसे कोई चार्ज नहीं करूँ स्रे 5% है तो अब 5% किसका बिना बढ़ेवे price का तो अगर मैं 5% यहां calculate कर लूँ एक दिमाग मैं idea ले रहा हूँ कि सर 5% का चार्ज नहीं करूँ तो इसका मतलब सर अगर 60,000 का समान था और अगर यह 5% तक बढ़ जाता तो जिसका मतलब 3,000 तो मैं उससे मांगता ही नहीं लेकिन बढ़ कितना गया है तो सर अब मैं यहां पे minus कर देता हूँ 5% का जो उन्होंने relaxation दे रख़ा है इसका मतलब सर 3,000 रुपे यानि सर अब भी 12,000 बढ़ गया तो क्या कहता है जितना अब पाया गया उसका 25% मैं तुमसे ले लूँगा तो 12,000 का 25% कितना हो रहा है that is 3,000 रुपीस 3,000 इसको दूसरे तरीके से भी कर देता हूँ देखा हूँ हमारा कितना था 75,000 का कितना था 100 divided by 125 यह आगया cost और 25% बढ़ा है तो हमें 25% बढ़ गया है 5% का relaxation है तो मैं तुमसे कितना recover कर लूँगा 20 by 100 तो that is आप calculate करो यही आएगा आपका चक करें नई 12,000 आएगा कितना बढ़ा है यह 12,000 आएगा तो direct आगया यह बढ़ा हुआ जो कि मैंने 3- किया है था थीक है अब इसको और formula को short कर देते हैं देखो short करने को मैं इतना short कर दूँगा फिर आप confused ना हो जाओ बोला गया यह है हमारा पता ही क्या और इसका मैं ले लूँगा 25% आप से कहीं आप 20 और 25 में उलज़के ज़्यादा न उलज़ जाओ इसलिए मैंने detail में भी कर दिया वह यह जिसको जैसे समझ में आता है मैं तो कहता हूँ कि आप वैसे कर लो ऐसा कोई marks आपको extra नहीं मिलेगा कि कुछ करोगे तो आप इसका answer डारेक्ट ले निकाल लिया मैंने तीन अचार समझ यह मैं समझाने को फिर भी कोसिस करता हूँ समझा रहा हूँ लेकिन कई बार मेरा समझाना ना बच्चों के लिए मुसीबत बन जाता है तो इसलिए मुझे थोड़ा डर लगता है यह हमारा price इसको solve करने का मतलब है इस part को solve करने का मतलब है मेरा पुराना price आ गया यह पुराना यानि old price आ चुका है और इसके उपर extra कितना बढ़ चुका है extra कितना बढ़ चुका है 5% के बाद extra कितना बढ़ चुका है इसका मतलब बढ़े हुए का बड़े हुए का मैं 25% कवर करूँगा, तो extra का 25% कवर करूँगा, तो multiply करता गया और वहां तक मैं पहुंच गया ठीक है, आप ऐसे समझिए चाहे आप ऐसे समझिए total आपकी मर्जी है, ये मैंने तोड़ तोड़ के बता दिया, कुछ बच्चे बोलेंगे क्योंकि बच्चे किताब में भी compare करते ना, और किताब में compare करके और उससे समझ के मेरी जान में फिर आफ़त आ जाती है, क्योंकि किताब में क्या कर रखा है, 75 पे अलग निकार रखा है, 60 पे अलग निकार रखा है, फिर minus plus plus तो बच्चा परिशान रहता है उसके पहले बताई या तो यह समझ में आ गया clear है बच्चे कह रहे हैं सर यह वाला method इस जिसको जो समझ में आता है वो समझ लेजी ऐसा नहीं है कि आप इस वाले method से करेंगे तो ज्जादा से कम एक्जामनर को मतलब ही नहीं है एक्जामनर तो बोलता है बस पंट्रक्ट अकाउंट बनाईगे सर बीस परसेंट पंदराजार का देखो एक बच्चे ने बोल दिया बीस परसेंट बिल्कुल ठीक रहेगा तो अभी तो हम माटीरियल से निफ्टे हैं अब किस से निफटना है वेजिस वेजिस भी तो बढ़ा है ना वेजिस कितना बढ़ चुका है पचास जा चलो वेजिस का इधर करते हैं वेजिस का इधर करते है चलो सर वेजिस के पास सार वेजिस जो यूज हुआ है पैंतालिस वा था और पाँच हजार तो अभी देने भी बाकी है तो टोल वेज यूज हुआ पचास हजार जोकी बढ़ चुका है कितना बढ़ चुका है सर वेजिस आपका 25 बढ़ चुका है तो इसका मतलब सर ये भी हंड्रिड ओर बढ़ा के था और बिना बढ़ाए अगर नहीं बढ़ता तो हमारा होता है 40 तो इंक्रीमेंट लग गया 10 लॉ कहता है यानि रूल कहता है कि और 5% तक तो bearable है तो 5% किसका असर? 40,000 रुपे का 5% इस आपका आगया कितना? 2000 नहीं 2000 2000 एंट है? एक्स्ट्रा कितना हो गया, इतना increase हुआ actual में, जिसमें से 2000 के लिए वो बोल रहा चलो छूट है तुमारा, तो net में कितना increase हुआ, net increase net increase होगे 8000 अब बोलता भीया, इस 8 का तो तुम्हें सारा नहीं देना, इसका कितना recover करेंगे तो recover करेंगे सिर्फ 25% that is कितना आजाएगा, हमारा 8000 का, 25% that is 2000, एक बच्चे ने जो सवाल का अंसर, ऐसे भी कर सकते हैं चलिए, मैं ऐसे भी करके दिखा देता हूँ इसके नीचे, कैसे करेंगे सर, हमारा total कितना था सर, 50,000 पहले उसका कितने, 100 divided by, 125 यह आगया हमारा पुराना cost, इसके उपर मैं 5% छोड़ के तो BC लूँगा न, यह आगया total बढ़ावा price, अब इसके उपर भी मैं आपसे कितना cover कर लूँगा, 25% death rates 2000, कुछ बच्चे ऐसे भी जवाब दे रहे थे, सर आप ऐसा क्यूं घुमा रहे हो, आप ऐसे कर दो न, 25 बटे में 125 करोगे, तो यह बढ़ावा price आगया सीधा, 25 बटे में 125 करोगे, तो क्या आगया यह? बढ़ावा price आगया, आप इसका कितना लोगे? बढ़ेवे price का कितना लोगे? 20% यह तो लोगे, तो 20 बटे 100 कर दो हो ना देखना करके तो यह भी क्या आगया ठीक है तो बहुत सारे तरीकें तो मैंने सारे कर दिए जिसको जो समझ में आता है वो कर सकता है ठीक है यानि मुद्दे की बात है सर यहां पर लेवर बढ़ेगा कितना और टोटल कॉंट्रेक्ट प्राइज बस कुशन खदम है और कुश्चन में कोई जान ही नहीं है ये का कुश्चन में कोई जान नहीं है तो 2,15,000 है कि दो लाग 15,000 है अनुद्ट पांच हजार प्लस पत्च्चछजार प्लस पैंतालिस हजार तू नइन्टी तू नाइन्टी माइनस एक लाख माइनस पचास अजर माइनस दस अजर माइनस पचास अजर असी अजार तू सरप्लस असी हजार बाइसर प्लस असी हजार चेक करते जाईएगा ठीक है टू सी पील और टू डबलू आईपी रिजर्व बताई यह असी अजर आ रहे हैं अब देखें कितने परसेंट काम कंप्लीट हुआ कॉंटेक्ट कितने का था भाईया तो परसेंटेज कितना कंप्लीट हुआ सर्वक सटीफाइट कितना दो लाग तो दो लाग डिवाईज चालीस परसेंट चालीस परसेंट वे कौन सा रूल लग गया सेकिंड वाला सेकिंड वाला रूल लगा देते हैं सेकिंड वाला रूल लगा देते हैं सेकिंड वाला रूल क्या कहता है सी पी यल इस इगल टू वन बाइ थ्री इंटू में सर्प्लास इंटू में कैस रिसीव डिवाइड़ वर्क सर्टिफाइड वन बाइ थ्री सर्प्लास कितना था 80,000 80,000 का 1 by 3 into my cash received क्या था हमारा 2,000,000 पूरे पूरे divided by वरक certified आच्छा तो 2,000,000 क्यों बता दिया या और 2,000,000 ठीक है तो 80,000,000 वीस हजार आ गया चलीए यह आ गया सर बीस अजार यह 20,000 और यह आ गया 60,000 और आंसर हो जाता है इस तरीके से हमारा डन 80,000 अनर्स वालों के लिए एक क्लास रह जाता है, प्रोग्राम वालों के लिए यह टॉपिक खातम हो जाता है, पूरा जितने भी कुश्चन है, जो आपको शीट दी जाएगी अगली क्लास के अंदर, उसमें सारे कुश्चन डालके दी जाएगे, वो आपके होंवक में रहेगा वो अच्छा है, जो भी समझ में आ रहा है, हाँ मैं कुछ बच्चों का जॉब बैच का जॉब बैच का एक्जाम में सवाल नहीं आता है, वो मैं बता दूँआ, जॉब बैच होता क्या है, वो थिरूटिकल रहता है, क्लियर? बच्चे कह रहे हैं, सर ये वाला बता दो, इसके अंदर पता ही क्या करा मैंने, अब पता ही क्या होता है, नॉर्मली, अगर ये 50,000 है, डिवाइड 125 कर दिया, अब आपको जितना percent requirement है, वो लिख सकते हैं उपर, आपको 25 है ना, चलो मैं एक काम करता हूँ 20, तो फिर तो ब परिशान हो जाएगा सर, अब क्या कर दिया आपने, इंटू में 25 बटे में 100, अब कर लो, अब भी आएगा 2000, तो मैं जितना ज्यादा short करता जाओंगा ना, आपके लिए problem create होता जाएगा, और सबसे आसान तरीका मुझे ये लगा कि आपको जोचिस समझ में आ जाए, और ये short, आप कब कर सकते हो, हम कब सीखेंगे, जितने जबार practice करोगे ना, और जितना आप लगाओगे दिमाग तो उतना, और ये सारी चीज़े जब आप semester 6 में जाओगे, या फिर बच्चा semester 5 में जाता है, honors वाला, तो management account है, तो वहाँ पर ये सारी चीज़े बड़ी detail में हो तो इसका मतलब ये बढ़ा हुआ प्राइस आगया, पांच परसेंट छोडने के बाद, उसका भी कितना दूआ, पच्चिस परसेंट, तो multiply सीधा कर दिया, पच्चिस परसेंट, यहाँ वाले में क्या करा, पच्चिस करा, पच्चिस मतलब total increment कितना है, total increment का मैं 5 परसेंट दूआ, तो कितना लूआ, बीस, तो बीस परसेंट कर दिया मैंने या, तो वो सोचने का अलग अलग तरीका है, ठीक है न, बाई, increment लिखा है, बच्चे पता नहीं क्या कह रहे हैं, यहाँ पर बोल रहे हैं, बाई, यहाँ पर देखो क्या लिखा है, वही लिख देता हूँ मैं, यहाँ क्या लिखा हुआ है, आप बताएं, बुक में देख के, इंक्रिमेंट, इसमें जो इंक्रीज होएं, पांच से जाद, मेरे कल एक्सक्लेनिशन क्लॉज ही लिखा होगा, क्या, कॉन्ट्रेक्ट एक्सलेनिशन न, आप वो लिख लेना, कोई बात नहीं हो देख क लेना, तो आज की क्लास का, बस मेरा एजंडा यही था, अगली क्लास के अंदर आपका क्या करवाऊंगा, सिर्फ डाउट लुगा, जो की हाला के कुछ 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 तो हमने कर लिये हैं, बाकी की कुछ कुछ न मैं दे दूँगा, डाउट प्रैक्टिकल प्रॉलम के भी आज की तरह से कहते हैं, मंडे के बाद हमारा वेडनेस डे होफुली जो रिकंसलेशन बोले हैं, डीकंसलेशन नहीं तो मंडे अगर किसी का डाउट नहीं हुआ, तो उसी दिन मैं स्टाट करवा रचनुजेशन या फिर प्रॉसस जो भी बोलोगे, जो जिसका इंटरनल पा आज मैंने आपको यह सवाल करा है, आप रिकॉर्डिट लेक्चर में जाके देखो, यह सवाल पहले से ही मैंने करवा के डाला हुआ है, मैं हर बार अलग-अलग तरीके से करा देता हूं, तो वहाँ पर जाओगे, तो मैंने कोई और तरीका खोलो किया होगा, यहाँ पर कोई ह जाके, जो बच्चे कोर्स भाई कर रख है, तो बैने लास्ट येर की सारी वीडियो पहले से डाल दिया, पैसरे से डालने का मतलब क्या है, कि जिसका इंटरनल बगेर है, बोल रहे हैं, सर हमारा तो ओवर है, सर यह आ रहा है, तो यह वहाँ से देखके, आप कंप्लीट कर लिजे, मैं बिल्कुल स्लो और अच्छे से लेके चलूँगा, सिस्टमेटिक तरीके से, वेजिस में सर आउट्सेंडिंग एड करेंगे, पहले पुराना रेट निकालना के लिए, हाँ, आउट्सेंडिंग एड करेंगे, जो कि हमारा पुराना, क्योंकि इसी बार का आउट्सेंडिंग का मतलब होता है, हमने खर्च को करी दिया, तो चलिए, गुड़ नाइट मिलते हैं, नेक्स क्लास के अंदर, मुझे भी थोड़ा सा जल्दी निकलना था, नहीं तो मैं उस सवाल को करी देता, करेंगे, जये बार रम का खर रप ट्रम तो चंग जए बहा है, भी खरुड़ा हो में बार आटाग। झाल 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 चलिए स्टार्ट करते हैं झाल एक मिनट दीजिये बस वेरी वेरी गुट इवनिंग जी हां कॉंट्रेक्ट अकाउंट खतम हो चुका है मैं सिर्फ डाउट लेने के लिए हूँ मैं और एक और कोश्चन कराना था मैक्सिमूम प्रॉफिट वाला यह कोश्चन होमवर्क में दिया था देखिए कर दें एक बस कॉंसेट कराना इसके अब नियू कर देंगे यह हो गया कि यह आंसर प्रॉपाम में हो जो ना कि यह कि अग्याइट अग्याइट कि 7.7 डाउट है कि अग्याइट कि अग्याइट कि अग्याइट कि दो मिनिट दीजिए मुझे कि अग्याइट झाल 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 फटा फटा सार्ट कर लेते हैं इसके लिए बताईए कौन सा? फिफट इसमें है कोई? वीचे? बच्चे कह रहे हैं सर फिफट का आंसर मैच नहीं हो रहा? कर देते हैं मैच किसका नहीं हो रहा है? एक का दोनों का? मैं पहले वो वाला करवा दू मैक्समा मैक्समम रीजनेबल जो प्रॉफिट वाला था कुछ काइंड अग चलिए सर आज का आज का आज तो आपको प्रैक्टिस ही करना है न हाँ तो ब्रांच की कितने कर लिया आपने? कितने? तो आप ब्रांच की तो करो एक बार पहले रांच की करोगे भी तो डिपार्टमेंट के लिए फिर सुबह नहीं आए कब तक रहेगी क्लासिस? यह हफता फिर वही है सेक्रीफाइस करना पड़ेगा आपके लिए तो अभी पहले ब्रांच करो फिर देखता हूँ डिपार्टमेंट की किसा कुश्चन था वह मैंने करा दिया था मैं बता देता हूं कि बता दो एक बार यह कुश्चन ट्राइक करो नहीं होगा तो मैं करूंगा फटा-फट से देखने कैसे आंसर नहीं आएगा इसका ठीक है सिर्फ पांस आपको टाइम मिलेगा सिर्फ आप कॉंट्रेक्ट वन का निकाल दो बस जब वन का निकल गया तो टूका भी हो जाए को वह इस वगरा क्लियर है ना मैंने जो बताए समझ में आ गया अगर किसी को डाउट है तो पूछ लीजिए कि इस पेबल लिया गया है क्या कह रहे है इसमें पेबल हाँ बुग में नहीं ले रखा आप अपना एक आंसर निकाल दो मैं फटा फट कर दूंगा मैच कर ले ना बास से रिखता हो सकता हो गया हो ऐसा नहीं गुकूल रहिए पर्सें 178 है मेरे मढा बोट्री chess साइड की कि साइड दिखाएंगे बच्च्छी करें इसमें अन्यूस मटी जुलान यूस है यानै क्लोजिं में ये क्लोजिंग रहा हैं में प्लाइ रूज्स्ट एथा दोनों आउट्सेंडिंग लेना है दोनों आउट्सेंडिंग आपने लेना है झाल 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 मैं ही कर देता हूँ आप एक बार लास्ट क्लास में जो ब्रांज किया था वो खतम करके दिखाओ आप दिखा दो का नोट किया है झाल झाल यहां जाएगा यहां जाएगा इसके अंदर आउटसेंडिंग वेजिस एड हो जाएगा इसके बाद अदर एक्सपेंस आजाएगा अदर एक्सपेंस कितने का है अठाइस हजार अधर एक्सपेंस डियू भी आजाएगा चार हजार रुपे वक सर्टीफाइड आजाएगा आपका डबलू आईपी में वक सर्टीफाइड आगया सोला लाक इसके अदर वक कंप्लीट बट नॉट सर्टीफाइड या अके असी हजार यह आजाएगा आपका सोला लाक असी हजार इसके अग्रांट cherry two white the Fame टैन परसेंट Demand्वा कितने का की एकसाट्था साइट का टो साइट में प्लांट भी आजाएगा एक साथ का बाई साइड में क्लोजिंग की बात करें तो प्लांट का बच जाएगा कितने दस परसेंट डेप्रीशेशन माइने सोला तो एक चवाले और मटीरियल आ जाएगा चालेस अजार तो एक अठासी हो गया ठीक है? बस चालेस हाँ चुरासी हो जाएगा और तो कुछ है नहीं तो जिन्होंने ये आंसर निकाला है उनका ठीक है तो उनका कोई डाउट नहीं है फिर अगर जिनका ये आंसर आ गया तो वो बुक्ट वालों की गलती है ये कितना है? सर प्लस टोटल क्या आ गया? ये ज़्यादा है लॉस आ गया तो मजे की बात है बाइ लॉस तो बस कुछ करना ही नहीं है सरब ठीक है? खतम? दूसरा भी होगा? समझ में आया आपको? 68 का लॉस जिसका ये आ गया ना वो ठीक है बुक के अंदर थोड़ा सा मिस्प्रिंट है सेकेंड का भी है हाँ तो बट ओवेस है ना आउटसेंडिंग यहां भी गलती करी होगी ठीक है न तो दोनों में चलिए एक मैक्सिमम पॉसिबल लॉस का देखते है बट एक मैंद पॉस्प्रिंट है देखे, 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 तेरे तेरे चीन से कजास आए, तब दूम्डरा राए टेखे, तब बिज़ दूम्द आए, जलिए, उद्धा राए, चलिए, बिज़ दूम्द आए, चलिए, हो गया, कुश्य नमबर वन पर आते हैं हमने अल्दो यह पहले कुशन करा हुआ है इसमें एक पॉइंट है इसमें मैक्सिममम पॉसिबल प्रॉफिट बताइए इसके अंदर एक पॉइंट है मैक्सिमम पॉसिबल प्रॉफिट ओ एक बार यह देख लिए यह क्या कहना चाहरा है बस एक यह कुश्यन करते हैं पहले हम ठीक है कोश्यन मैने और डी करा हुआ है अब यहां पर देखे हैं कितने possibility हो सकते हैं कहता है prepare contract account 2012 books of utkal construction limited also all possible figure visual है यहां बिल्कुल all possible figure can create it अब देखो यहां पर जो profit होता है ध्यान देना यहां पर profit की अगर मैं बात करूं तो profit कितने तरीके का हो सकता है एक profit हो सकता है cash basis पे यानि जितना पैसा मिला है उसका एक हो सकता है accrual basis पे एक हो सकता है cash basis, एक हो सकता है accrual और एक हो सकता है estimated basis हम new page ही ले लेते हैं यानि सर profit की मैं बात करूँ तो profit हो सकता है यहां पर एक हो सकता है cash basis पे एक हो सकता है हमारा accrual basis और एक हो सकता है हमारा estimated basis estimated basis तीनों में difference समझ लेते हैं पहले हम estimated को कर लेते हैं मान लो मेरा contract price है suppose 10 लाग का और contract price में मेरा जो मुझे पता है के contract price हमारा 10 लाग का है और इस 10 लाग में से मेरा जो expense होगा estimated जो expense होगा वो होगा मेरा मान लेते हैं 8 लाग तो अब जो हमारा profit आया वो कितना आ गया तो यह एक estimation profit होगा के इतना profit होगा अब इस पे आ जाते हैं cash basis पे और यहां पे मान लेते हैं मेरा CP जो है वो है 10 लाग cash receive है मेरा 7 लाग और work certified जो हो गया मेरा although जो हम लगाते हैं work certified है वो मान लेते हैं हमारा suppose for example 80% और जो surplus है वो surplus है हमारा यहां पे तो profit हमने directly निकाला और यहां पे देखो profit हमने क्या करा surplus के थूरू निकाला साथ तो मैं surplus ले लेता हूं कि मेरा जो surplus होगा वो होगा मेरा 80 परसंट नहीं work certified 80 परसंट की जिखह पे मैं amount terms में रख देता हूं work certified है मेरा 9 लाग और surplus मान लेते हैं साथ हजार है में surplus मान लेते हैं साथ हजार है तो कैस बेसिस अब मैं surplus मेरा साथ हजार है और अगर देखा जाए तो मैं अगर work करता हूं कितना अगर मैं work करता हूं यहां पर बताओ कैस रिसीव कितना हो पा रहा है साथ लाग यानि जो भी मेरा profit आएगा उस profit में से हम अगर 9 रुपए का हमारा काम है तो उसमें से मुझे कितना मिलने वाला इस रिफ साथ रुपए तो cash basis पर अगर profit निकालना हो तो मुझे अपने profit को इस ratio में बांट देना है ठीक है यानि हमारे पास कितना आएगा साथ रुपए आएगा तो साथ रुपए उपर हो जाएगा और कितने में से साथ रुपए मिलेंगे 9 रुपए म से मिलेंगे बड़ी basic सी बात है और अगर मैं बोलू के मेरा contract price completed 80% है तब तो आपका एक formula लग जाता है sir क्या formula लग जाता है 2 by 3 into में surplus और into में आपका 7 by 9 जो भी आ जाता है whatever एक तो यह profit हो गया एक हो गया accrual basis पर हम ये एक थोड़ा सा production कर लेते हैं कि हमें सारा पैसा मिलेगा ही मिलेगा एक यह मान लो कि आपको सारगा सारागा सारा पैसा मिलेगा अगर सारा पैसा मिलेगा तो उस situation में क्या होगा say two by three into में surplus मान लेते हैं сाथ हजार तो अब कोई production है ही जी नहीं सारा पैसा मिलेगा तो बस यही आ जाएगा हमारा तो कितने प्रॉफिट मैक्सिमम हो सकता है एक कैस बेसिस का प्रॉफिट हो सकता है एक एक क्रूवल बेसिस का हो सकता है और एक एस्टीमेटिड बेसिस का हो सकता है यानि कितने प्रॉफिट निकाल लिया तीन और जो हमने य कर दो के पूशन यहीं पर निकाल के दिया मैं है निकाल के दो मुझे कुशन को जो यह उतकल कंस्ट्रक्शन वाला था पहले करा था ना हमने कि अजिए प्रश्राम जाओ अ है इस अजिए इस अज़ा है कि अधिया शुर्ट आधि लेख वर सादिए बच्चे बूचे हैं PDF देखो बुक्स की PDF आपको नहीं मिलेगी Class Notes का PDF आपको अवेलेबल है उसी से करना है PDF अपलोड हो चुका है Contract का अल्रेडी PDF अपलोड हो चुका है Book की PDF नहीं मिलेगी आपको जो PDF मिलने वाला है वो Class Note का PDF मिलेगा बुक्स आपको पर्चेस करना है चली मैं इसी में से कर देता हूँ आप देख लिजेगा अब सर यहां पर maximum possible और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा और आपका नॉर्मल जो सर्प्लस निकाल रहे हो एक्चुल के बेसिस पे वहां भी अब इस वाले सवाल में आप देखिए फिलाल इस वाले सवाल में क्या कहता है आप ध्यान से देखिए इसको इस वाले सवाल में क्या कहता है इस वाले question में कहता है कि आपका maximum possible losses कहता है कि sir contract price जो है न यानि CP दे दिया आपको कितने का 10 लाग का और देखो यहाँ पर कहता है estimated cost would be 920 यानि sir cost आपको इसको complete करने का कितना बनने वाला है 920 तो इसका मतलब आप profit कितना कमाने वाले हो यहाँ पर असी अजार profit कितना कमाने वाले हो अब इसके अंदर दो scenario बन सकते हैं बताओ फटाफट कौन-कौन से एक cash basis पर और एक दूसरे पर तो sir आपको यह भी पता होना चाहिए cash receive कितना है तो सवाल में देखो cash receive आपको दे रखा है कितना 360 और आपको दे रखा है work certified हमने निकाला था कितने का चार लाग का पहले सवाल किया है तो आपको याद होना चीए चार लाग का तो अब यहाँ पर दो सवाल आ सकता है sir एक तो ऐसा हो सकता है कि यह पूरे 80 को profit मान ले अगर मैंने इस पूरे 80 को profit मान लिया तो किस बेसिस पर हो गया एक क्रूवल दूसरा यह हो सकता है कि 80 का तो profit है लेकिन cash तो 36 और यानि आप देखोगे तो ultimately 90% हुआ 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 है तो 90% profit मान लिजिए तो कितना होगा 72 आप बुक में चेक कर यह दो आंसर है पहले यह दो आंसर वेरिफाई करवाईए फिर मैं अगला बता हूँ स्टार्टिंग के दो यही आंसर होंगे पहले दो यह आंसर वेरिफाई कर लीजिए आप कितने कितने आ रहे दिखाऊ एक बार दिखाऊ अच्छा वो तो लगाने भूल गए कि कितने percent completion है completion एक बार देखो completion कितने percent है हमारा यहां पर तो one by three लग जाएगा सर्प्लस का अरे जब आपका पचास percent से बराबर होता है तो एक बटा तीन इंटू में सर्प्लस तो यह सर्प्लस है इसका कितना लग जाएगा और यह भी सर्प्लस है कितना लग जाएगा तो कितना बन रहे बताओ इसका क्या बन रहे इसका क्या बन रहे हैं दिखाओ एक पर में किताब ही दे तो मैंने इसका समझाएगे तो कि कुश्चन देख रहे हैं आप यह 32 और 28 चार लाग रुप्य आपका कैसे रिसीव है असी का प्रॉफिट है और सीपी आपका लाग का है सीपी दस लाग का है कि मैं इसको थोड़ा स्पेस बनानों एक मिनाट रूप के स्पेस बनानों कि अ कि यह देखें कि असी अजार है इसमें आपका हमने प्रॉफिट कैसे निकाला था इस दस लाग को बेस मानके तो नीचे दस लाग आ जाएगा और वर्क सर्टिफाइड कितना था कैस रिसीव कितना था हमारा चार लाग इस बेसिस पर निकलेगा यह यानि 32,000 और 32,000 का यह किस बेसिस पर इसके बेसिस पर आप यह एक्रॉवल है अगर कैस पर लेके जाएं तो आपका 32,000 तो एक्रॉवल है क्योंकि चार लाग का आपका क्या है टोटल ही ले लिया लेकिन अगर आप जानना चाहते हो कोई कैस बेसिस पर क्या मिलेगा तो आपका 80,000 का प्रॉफिट था और कैस मिला 360 और 360 का कॉंटेक्ट प्राइस कितना अगर दस लाग और यह आगर 28,800 दूसरा सर्प्लस की मैं बात करूं तो यह सर्प्लस आपने यहां से निकाला जो कि कितना निकल के आया है सर यह सर्प्लस निकल के आया था आपका 60,000 है ना 60,000 का एक का आंसर तो हम निकाल चुके हैं जो कि अल्रेडी यह है दूसरा आंसर एक्रूवल वाला नहीं निकाला था तो एक्रूवल वाले के लिए क्लिए क्या करेंगे 60,000 इंटू में 1 by 3 क्योंकि वर्क सर्टिफाइड कुछ है नहीं तो कितने आ गई है 20,000 एक आंसर, दो आंसर, तीन आंसर और यह आगे हमारा चार आंसर मैक्समुम पॉसिबल प्रॉफिट दूसरा प्रॉफिट मैं नीट इन क्लीन कर देता हूँ कॉंट्रेक्ट प्राइज है हमारा कॉंट्रेक्ट प्राइज है हमारा 10,000,000 रुपे एस्टीमेटिड कॉस्ट है एस्टीमेटिड कॉस्ट कितने का है 9,20,000 रुपे का थीक है यहां का जो सर्प्लस है यहां का सर्प्लस आया आपका 80,000 और एक जो हमने पूरे अकाउंट से सर्प्लस निकाला वो आया सर साथ हजार और इसी सवाल में अगर मैं बात करूँ कैस रिसीव की तो कैस रिसीव है और आपका वर्क सर्टीफाइड है चार लाग तो ये असी हजार रुपे की आप इंकम तब अर्न करोगे जब आप पूरा कम्प्लीट कर लोगे कॉंट्रेक्ट है ना लेकिन कॉंट्रेक्ट कम्प्लीट तो सिर्फ कितने का कर पाए हो अभी तक आप चार लाग का तो इसके दो पार्टीशन हो जाएंगे अगर आप एक्रूवल बेसिस पे लेते हो तो सर आपका कॉंट्रेक्ट प्राइस जो है ना वो चार लाग का ही कम्प्लीट है लेकिन अगर आप मान के चलते हो सर कैस बेसिस पे हम फ्रॉफिट को रिकॉर्ड करेंगे तो आपका कॉंट्रेक्ट तीन साथ कम्प्लीट है तो अगर आपका चार लाग ही कम्प्लीट है तो आपको क्या करना होगा यानि चालिस परसेंट कम्प्लीट है सीरी बात करू तो मैं और यह प्रॉफिट कितने पे है अगर आप हंड्रिड परसेंट काम कम्प्लीट करोग हमने और इसको जब हमने solve किया तो हमारे पास result आया 32,000 लेकिन अगर cash basis पे करोगे तो आपको profit जो 40% हा वो घटके कितने % हो रहा है 36 तो यहाँ पे क्या करोगे सर 80,000 into में 360 divided by 10,00, तो यहाँ पे आपका कितना आ जाएगा सर 28,800 तो यह तो बात होगे आपका estimated basis पे क्योंकि यह profit आपका actual नहीं है यह estimated cost है अब actual profit आपका यह निकल के आया इसके अंदर भी दो situation लगाओगे या तो आप मानोगे cash basis पे या तो मानोगे आप accrual basis पे है ना अगर cash basis पे मानते हो तो क्या करोगे सर साथ हजार और काम completion जो था वो सिर्फ और सिर्फ 40% ही काम complete हुआ है तो 40% में हमारा 1 by 3 अप्लाई होगा cash receive हमारा 360 अप्लाई होगा work certified हमारा 4 लाख अप्लाई होगा जो कि कितना निकल के आ रहा था हमारा साइद 18,000 निकल रहा था ना यह जो निकला था हाँ 18,000 रुपय इस basis पे करोगे तो 18,000 लेकिन अगर आप इस basis पे आ जाते हो तो आपका profit तो 60 ही है उस case के अंदर आपका सिर्फ 1 by 3 लगेगा आप यह समझी नहीं रहे अगर आप मानते हो कि 100% हमारा profit होगा तो फिर ये वाला part हमें करने की कोई जुरत है क्या नहीं है तो यानि यहाँ पे profit कितना आएगा 20,000 तो सर हमने कितने profit निकाल लिये number 1 निकाल लिया इसके बाद कितने निकाल लिये number 2 निकाल लिया इसके बाद कितने निकाल लिये number 3 और इसके बाद हमारा नंबर 4, 4 profit हो गया maximum possible profit ये हो गया, अब बताइए इसमें doubt, अब बताइए इसमें doubt, झाल झाल है कोई डाउट तुशार का ओके गुलशन का नो डाउट और जितने स्टूडेंट देख रहे हैं किसी का डाउट एक्रूल वाला बता दो एक्रूल वाला कौन सा एक्रूल दो जगह पर है एक्रूल एस्टीमेटिड में भी आएगा एक्रूल एक्चूल में भी आएगा और मैं आप सभी स्टूडेंट को बोल रहें कि होमवक सर होमवक सर मैं आप सभी स्टूडेंट को एक बात बोलूँग कि जितने भी सवाल हमने करें न एक बार इसे अगर सिर्फ मेरे बोर्ड पे करने से अगर आपका कोश्ण सौल होने लगे तो पेपर आपका अच्छा चले जाए तो मैं अगर तीस कोश्ण है तो तीस के तीस सवाल बोर्ड पर कर दूँगा तब भी आपका पेपर वही रह जाएगा एक बार यह मैंने किया है आपको पॉट्टी पटें messing रूल नंबर कौन से लगा वटा हमारा जीर मानो ऑटामारा वुण 2 व informing सरप्लस का के घर दिया अग्र कैस बिसे करता तो यहां लिखता अमैं क्यरेसीं डिवाइडिड वर्क सटीीफा shaken जो कि cash basis पे है नहीं क्योंकि जितना भी profit है हम मान लेते हैं कि यह सारा मिली जाएगा तो इसका मतलब स्रिफ one by three किया और इसको divide करा तो हमारा बीस हजार आगे क्लियर है अब बच्चे क्या कह रहा है सर pdf questions का दे दीजिए आपको कितने questions हो चुके हैं एक बार board पर चेक कर लेते हैं कितने questions हो चुके हैं दे दिया हैं यहां पर तो थे questions तीन चार पांच एक यह भी दे दिया च्छे यह साथ हो गया आठ सवाल थे ना अब हम बुक के question नहीं करेंगे अब सीधा हम 10-year के question करेंगे इसके बाद ठीक है अब सीधा जो question करूँगा मैं 10-year का 10-year का question मैं slide सारा लगा के जिस बच्चे ने अभी 10-year अभी आपको लेना नहीं है और उसके इसाप से तो उसके हिसाप से ठीक है तो हम 10-year की questions करेंगे बुक के नहीं करेंगे बुक के जिसको भी करना होगा एक एकाद सवाल मैं डाल दूगा उसके अंदर practical problem के जो कर लोगे वो ठीक रहेगा बागी हम 10-year के जितने भी है ना past 8-10 सवाल वो कर लेना enough to enough रहेगा बागी जिसको करना है वो बच्चा बुक कर सकता है वो आराम से कर सकता है बुक के अंदर काफि सारे चार से पांच आपके आंसर है जिसके चार या तीन आंसर ऐसे हैं जिसके अंदर answer के अंदर error है तो उसमें confuse मत होना वो भीज देना या फिर मैं ऐसा करूँगा बुक का भी पूरा solution वैस इसके बाद अभी यह चेप्टर में खतम नहीं कर रहा इस चेप्टर का मैं अगली क्लास में भी टेनियर का question करूँगा और फ्राइडे भी टेनियर का question करूँगा और प्रोग्राम का आपको क्लियर हो जाए एक्जाम वाले question हो भी रहे या नहीं हो रहे बस हमने यह चार- एक्रूवल का दोनों estimated वाला एक्रूवल का क्या है देखो पूछने है एक्रूवल का एक्रूवल में मैं सीधी बात करूँ ना तो एक्रूवल वाले के अंदर cash receive का कोई रोल नहीं होता और cash वाले में cash receive का रोल होता है तो एक्रूवल वाले में आपने कितने का काम किया 40% काम किया तो आप मान के यह चल रहे हूं कि जितना काम किया वो पैसा मिलना तय है तो 40% किसका हो गया हमारा 80,000 का 40% निकालो सीधा 32,000 आप यह सिंपल सी बात है corporate की tenure 25 तारिक तक मान के चलो आप कि बागी मैं तो पहले ही करा दूँगा मैं तो आपको विज्वल करा दूँगा 25 तक आ जाएगा बच्चे कह रहे हैं corporate में back है मैं एक बार चेक करा लेता हूं उसका क्या है next chapter मैं Friday कोसिस कर सकता हूं कि Friday स्टार्ट कर दूँगा नहीं तो Monday तो definitely कर लेंगे अभी हमारे पास time है और chapter इतने बड़े नहीं है जो कि आपको time उसमें लगाना पड़ेगा तो उसके लिए आप tension ना ले बिलकुल भी आप जो chapter बोलोगे ना उस दिन वो कर लेंगे जो भी chapter आप बोल दोगे जितने बच्चे ज्यादा कमेंट पर रहेंगे वो कर लेंगे चलिए ठीक है मिलते है next class में question 5 यहाँ पे भीज़ दो आप finish goods वाला cost sheet में आज ना जिस बच्चे का doubt cost sheet में specially मैं बोल देता हूँ जिस बच्चे का doubt cost sheet में है आप साड़े 9 बज़े के बाद मुझे whatsapp पे भीजिए दुबारा भीज दीजिए retag करके साड़े 9 से लेके मैं साड़े 10 बज़े तक आपके doubt ले लूँआ whatsapp पे उसको sort out करके दे दूँए ठीक है चलिए चलिए now voice clear है और question मैं पूरा visualize कर दूँगा अभी पहले मैं concept थोड़ा सा समझा दूँ clear now it's clear okay चलिए अब contract costing के अंदर देखिए program और honors वाले बच्चे पता है क्या आप semester 3 में भी यही रट लगा रहे थे program हमें आएगा PGPP या नहीं आएगा honors में आएगा या नहीं आएगा और आ गया तो आप basically ना program honors का तो पहले दिमाग से निकाल देजे क्योंकि program वाले बच्चे सोचते हैं क्या हम इतना करके क्या करेंगा लेकिन आपके syllabus में है contract costing और contract costing का यह पार्ट है तो करना पड़ेगा बस सीदिसी बात है तो contract costing के अंदर क्या है हमारा हमें जब contract करते थे ना तो हमें एक data given होता था और data का मतलब information given था और उसी information के हिसाब से हम बना देते थे जिसको बोलते थे हम actual information लेकिन examiner या contractor ये भी जानना चाहता है कि चलो हमारा contract जब finish होगा total जब 2 साल का contract खतम करेंगे तो एक तो यहां का तो चलो हमें actual data पता चल गया लेकिन यहीं पर वो जानना ये भी चाहता है कि last में जब contract खतम होगा तो क्या profit होगा तो हम actual profit नहीं निकाल सकते उस case में हम निकालेंगे estimated profit जैसे last class के अंदर निकाला था ना हमने estimated profit तो कैसे करा था इतना खर्चा हो सकता है और इतना हमारा contract था तो हमने निकाल लिया तो इसलिए वो वाला concept हमने last class में किया था अब यहाँ पर हम यह करने वादे अब इसके अंदर क्या ध्यान रखना है फरक क्या है changes क्या है वो देख लिजिए सबसे पहले मान लेते हैं समझिएगा नए page पर कर लेते हैं ठीक है न यहाँ पर आपको बार बार question दिख रहा होगा तो distraction होगा आपको मान लेते हैं हमने एक पूरा time लिया ठीक है और यह हमारा एक साल है और एक साल के कुछ महिनों बाद यह contract खतम हो रहा है मान लेते हैं यह हमारा एक एक दो हजार बीस और यह आगया हमारा 31,3,1,1,2,0,20 और यह मान लेते हैं आ दिया हमारा 30,9,2,0,21 यानि यह तो पूरे साल हमारा contract चला लेकिन ठीक कुछ महिने बाद मेरा contract क्या हो जाएगा finished हो जाएगा हमें यहां से यहां तक हमें सारी जानकारी गीवन है क्या क्या जानकारी गीवन है सर माटिरियल गीवन है और क्या गीवन है सर और हमें labor expenses जो भी whatever है machinery गीवन है यानि हर एक जितनी भी जानकारी हो सकती है वो सारा का सारा गीवन होगा Net Issue यह सेम बच्चे क्या करें Net Issue में समझा नहीं किसी को कोई दिक्कत आ रही है Clarity में तो बता दीजिए मुझे तो बिल्कुल clear visual है यहाँ पे Internet buffering एक और मैं refresh मारता हूँ Shit अब चेक करिए एक बारा अब एक बार चेक करिए Blank screen मेरे पास तो show हो रहा है Clear clear ठीक है चलिए clear है चलिए तो मैं यह कह रहा था मैं दुबारा बता देता हूँ कि मैंने इस date पे एक contract start किया और यह contract इस date पे खतम होगा हम profit and loss तो सरफ एक साल का बनाएंगे जो कि हमारा एक साल यहाँ पे complete होता है यहाँ से यहाँ तक का आपको actual सारा detail given है और इसी आधार पे आप यहाँ भी material बता सकते हो कि कितना लगेगा इसी basis पे आप labor भी बता सकते हो इसका मतलब सर यह estimated होगा यह estimated होगा यानि कुछ जानकारी आपको actual basis पे given है और कुछ information आपको estimated भी given है यहाँ से यहाँ तक आप मुझे profit निकालने बोलेंगे तो मैं actual निकाल लूँगा actual मतलब जो हमारा खर्चा profit minus करके sales में से आ जाएगा लेकिन यहाँ से यहाँ तक का जब आप मुझे बोलेंगे तो मैं actual नहीं निकाल पाऊँगा कौन से वाले निकालूँ हमे और estimated हम हमेशा whole contract का निकालते हैं ऐसा नहीं है कि इसके बाद भी contract चलने वाला estimated हमेशा किसका होगा पूरा ही निकालेंगे मान लेते हैं कि मेरा contract price जो है वो 50 लाक रुपए का है मान लेते हैं contract price है हमारा 50 लाक का here यहां से यहां तक हमारा जो खर्चा हो चुका है वो मान लेते हैं actual खर्चा हो चुका है मान लेते हैं 30 लाक का और जो works WIP है सारा certified not certified वगरा मिला के मान लेते हैं हमारा वो 40 लाक का है तो ultimately यहां पे 10 लाक रुपए का तो actual profit आ जाएगा लेकिन जब यहां पे हमें estimated निकालना होगा न तो खर्चा मान लेते हैं यहां से यहां तक का 5 लाक का है तो अब contract price कितने का है सर 50 लाक का अब आपका estimated में contract price कितना लेना है आपको 50 लाक रुपए का contract price है तो अगर आप total contract price ले रहे हो sale total ले रहे हो तो खर्चा भी कौन कितना लेना पड़ेगा सिर्फ यहां से लेके यहां तक का खर्चा लेना होगा या total लेना होगा total तो खर्चा भी आप total लोगे that is 5 लाग और 35 लाग और यहां से हमारा जो 15 लाग आता है that is estimated costing estimated costing जब हम निकालेंगे तो हमारा सबसे पहले तो simple जैसे question करते थे normal एक contract account बनेगा ही बनेगा estimated contract account के अंदर जितने भी पुराने खर्चे रहे होंगे वो सब क्या होंगे जूड जाएंगे वो आपस में क्या होते जाएंगे add-on होते जाएंगे क्योंकि वहाँ पे आप जो sales लिख रहे हो वो सिर्फ उस 9 महने का sales नहीं है वो पूरे सुरू से लेके end तक का contract price लिया जाएगा तो estimated वाले में कोई formula लगेगा क्या तो जवाब है sir कोई formula apply नहीं करना आपकी किताब में 2 question given है तो उसी question को हम करेंगे अभी कैसे करना है नहीं करना अब जब practical करूँ है न तो बहुत अच्छे से clear हो जाएगा simply question clear हो जाएगा कुछ बच्चे कह रहेते sir visual नहीं है कोई बात नहीं अभी दिखा देते है अब आपको visual भी हो जाएगा यानि sir आपको यहां पर दो account बनाने पड़ेंगे एक जो पहले बनाते थे वो तो बनेगा ही बनेगा उसके साथ साथ एक और बनाएंगे हम पिछले page पे next page पे बना लेंगे ठीक है या फिर जब बनाएंगे तो question यहां से थोड़ा shift कर देंगे इस site क्योंकि यह बन जाएगा तो इसको दे contract account यहां particular ठीक है अब देखते हैं क्या कहता है यह question में कहता है आपका build well limited है और contract लेता है जैन 2016 यानि जैन 2016 का contract है the total contract कितने का है 10 लाख रुपए का यानि सर contract price बता दिया इसने 10 लाख रुपए का ठीक है सर estimated by contract tree और contract tree के थुरू estimated लिया गया सर repeat कर दो please तनीशा जैन सेम buffering गुलसन प्लस वन सर कुछ समझ नहीं आ रहा वीडियो buffer हो रही है एक मिनट buffer तो नहीं होनी चाहिए अब किसी भी student को clear दिख रहा है तो बताईए मुझे buffer होना नीची है मेरे पास तो clear show हो रहा है अब इसे कहरा है clear है दो बच्चे clear दूसरी बात आप कह रहे हैं सर ये हमें अभी clear नहीं हुआ जो इससे पहले समझाए तो कोई बात नहीं है अब मेरे साथ साथ बस सवाल पर focus करिए question पर focus करिए जब तक आपको समझ में नहीं आएगा ना मैं अगले सवाल पर बढ़ूँ आई नहीं एक एक बच्चे से मैं पूछ लूँगा तो आप बस थोड़ा सा focus करिए ठीक है चलिए sir फिर से ये लोग बच्चे कह रहे हैं ये question book में नहीं है वाई ये question देखो मैं करा रहा हूँ अपनी इच्छा से मेरा मन कर रहा है ये question कराने का इसलिए मैं ये question करवा रहा हूँ किताब में है या नहीं उस पर focus नहीं करते है question आपके सामने visual है आप कर लीजिए आपके exam में आ जाएगा तो आप मान के चलिए आप lucky होंगे कि आपको ये सवाल आता होगा जो बच्चे जिसके किताब में नहीं करके जाएंगे तो उनको नहीं आता होगा बाकी इस type का question आता है देखें B.com owners में तो आया हुआ है CA में तो कई वार आता है इस type का question तो उस बात का ध्यान रखें बस आप कर लिए और ऐसा भी इतना tough भी नहीं है देखो बिल्कुल simple है वो लोग के यही question आ जाए बगवान करें तो देखें क्या कहता है आपको यहां पे यहां पे decided estimated के हिसाब से मनाना है decided and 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 बहुत सारी बाते कह रहा है 2016 में जो था एक यहां से line मैं अलग कर रहा हूँ यह actual है तो actual वाले को तो पहले हम करी लेते हैं सर actual वाले को कैसे करना है जैसे सीखा है material to side में आ जाएगा सर कितने रुपे का material डेड़ लाग material के बाद labor एक लाग है ना और labor के बाद इसमें accrued यानि plus outstanding 10,000 और यह आगया एक लाग 10,000 इसके बाद plant भी आपको पता है यहीं आता है सर plant कितने का है 80,000 बड़ा simple से करते है expense देख लेते हैं तो two side में expense आ जाएगा expense आएगा 40,000 expense के अंदर देखा जाए तो और कुछ नहीं है plant return to store 20,000 तो return इस side में आ जाएगा buy return कितने 20,000 का return किया है यह cost है इसने बोल दिया है cost लेकिन आपने return 31 दिसंबर को किया है मतलब सर यह जो start हुआ है वो एक जनवरी को हुआ है और आप return कर रहे हो 31 दिसंबर को means sir आपने plant को तो use कर लिया तो जो 20,000 वाला plant था वो 20 का return थोड़ी न हुआ उसके उपर 20% अब देखो यहाँ पर depreciation क्या कहता है 20% on cost तो as per SLM जो कह रहा है 20% on cost तो कौन सा method लग रहा है SLM तो sir यहाँ पर आपने 2000 रुपे तो use कर लिया तो ultimately return में जो जाएगा वो कितना जाएगा 18,000 तो return में देखो मैं लिखने वाला हूँ 18,000 कैसे minus 2,000 रुपे depreciation 2 नहीं 4,000 होगा 2 नहीं होगा 4,000 होगा depreciation तो minus में 4,000 रुपे और यह minus करने के बाद हमारा यहाँ आ जाएगा that is that is that is that is 16,000 रुपे बताईए कोई समस्य आगे बढ़ते हैं material at site 10,000 रुपे तो normal buy material कितने रुपे 10,000 रुपे आगे work certified चलो कोई बात ने WIP यहाँ से लिख लेते हैं पहले हम top पे लिखते थे work certified कहता है कितने है 4,000 work not certified भी देता है 15,000 तो अभी तक हमने कुछ नहीं सीखा हम simple ही करते जा रहे हैं जैसे कि पहले हमने कर रखा है और एक सवाल नहीं कई सवाल की है cash receive का हम वहाँ पे formula में use करते हैं छीक है न cash receive का हम कहां use करते हैं basically formula के अंदर use करते हैं तो यहां तक इसे मैं मिटा देता हूँ यहां तक सारी जानकारी done कहता है plant subject to annual depreciation plant के उपर annual depreciation रहने वाला है और जो depreciation रहता है वो रहता है 20% on cost the contract is likely to be completed by 30 September 17 यानि सर यह जो September 17 में खतम होगा prepare contract account contract account बनाना है कोई बात नहीं अब सर यहां plant कितने का था देखिए ध्यान दीजिएगा plant कितने का था 80 में से कितना minus हो गया 20 तो अभी भी still 60 का बचा है न तो plant कितने का बचा है सर 60 का बचा हुआ है लेकिन 60 पूरे साल इस्तमाल कर लिया तो कितने डप लग जाएगा 12,000 20% लगेगा तो 12,000 तो बचेगा कितने का 48,000 तो यहां पे plant by side में लिख देंगे by closing plant कितने रुपे 48,000 किसी को दिक्कत यह भी मैं मिटा देता हूँ अब यहां पे क्या निकाल लेंगे surplus बताईए surplus क्या आएगा सबसे पहले total देख लेते हैं total 16,000 10,000 4,000,000 4,000,000 48,000,000 अच्छा आपने यही बताया था 48,000,000 और यह भी आगया 48,000,000 और 2 में आजाएगा net profit sorry surplus लिखते है net profit ने लिखते है surplus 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 कितने आजाएगे surplus आजाएगा आपका 1,500,000 minus minus 1,000,000 minus 80,000 149 कितने आग़ा अच्छा यह 40 इसके उपर मैंने अंदर लिख दिया था चलिए sir 40 यहीं मेरे को लगा कोई outstanding बगर ना हो 1,9,000 चेक कर सकते हैं कितना आज़रा एंसर 1,9,000 अब इस 1,9,000 को क्या करेंगे हम 2 parts में यानि कितने percent काम complete हुआ उसके हिसाब से चलेंगे sir contract था 10,000,000 का और work certified 4,000,000 का था इसका मतलब 40% काम हो गया हमारा done तो 40% वाला formula लगा देंगे न तो यहां पर CPL में आ जाएगा sir CPL में कितना आएगा sir यहीं पर लिखते थे हैं 1,9,000 का 1 by 3 into में cash receive 3 lakh divided by 4 lakh तो यह आ जाएगा मैंने यहीं कर दिया यह लो और मैं कहूंगा exam में भी आप ऐसे कर दो न तो examiner कोई tension ही खता divided by 4 lakh into में नहीं 1,9,000 divided by 3 into 3 divided by 4 यह आ गया हमारा 27,250 27,250 और यहां पर आ जाएगा WIP reserve WIP reserve sir WIP reserve कितना आएगा माइनस कर देते है माइनस कर देते है 1,9,000 यह आ जाएगा 81,750 लोजी यह done हो गया और by surplus लिखेंगे इसमें किसी बच्चे को doubt है तो पूछ जरूर लेना क्या क्या 24,500 यह इसका total करके मैंने गलत कर दिया यह 40% complete हुआ है न यह surplus ठीक है तो फिर रहने तो ठीक है ठीक है बताईए CP 1,000,000-10% नहीं होगा क्या 1,000,000-10% cash price 1,000,000 में से 10% minus क्यों बता रहे हैं बच्चे क्याता है building 10% less क्याता है कि estimated contract was accepted by building at the 10% less it was decided estimated total profit and credit and profit and loss the appropriation estimated profit on the basis of work completed total contract price actual experience okay तो हमारा आजाएगा 1,9,000 कितने आ रहे थे कितने आ रहे थे ब्यालेस पास the total contract was here estimated and was accepted building 10% less estimated total profit and take to credit profit and loss that appropriation estimated profit cash basis which was actual actual expenditure चलिए वो कोई नहीं यहाँ पे कुछ हरे होगा यहाँ तक ठीक है हमारा वो estimated की बात कर रहे है तो एक बच्चे का यहाँ पे सवाल भी आए sir आप 10% less नहीं करेंगे नहीं वो estimated में देखेंगे वो देखना है हमें estimated में कौन सा यह यह plant depreciation लगाने के बाद sir 48 कैसे आया 80 का था 80 में से minus चला गया था 20,000 और अब इसके उपर minus किया हमने depreciation तो हमारा यह आया ठीक है चलिए बताइए sir 2018 के addition चल जाएगा cost में हाँ costing में कोई भी पुराना चल जाएगा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है sir accruid समझ नहीं आया accruid का मतलब क्या है हाँ अभी पहले बच्चोगा ना यह जो अभी करा है वो समझ लीजिए accruid का मतलब होता है sir outstanding accruid का मतलब होता है comment में लिखते जाएए मैं बताता जाऊँगा तो outstanding add हो गया मैं पढ़ रहा हूँ यहाँ पे विश्णू का था accruid उससे पहले जो भी था फटा फट से पूचते जाएए मैं बताते जाऊँगा और किसी बच्चे का doubt है इसमें सवाल में तो बताईए sir costing plant एक बार फिर समझा दो costing का plant sir plant site किस तरफ से आएगा चलिए मैं plant का समझा देता हूँ नए page पे समझा दू plant का चलिए नए page पे plant को बच्चे बोल रहे हैं समझा दे sir तो हमारा plant था कितने का sir 80,000 80,000 को दो टुकडे में बाट दिये जाएंगे एक part हमारा जो return हो गया that is 20,000 और एक part जो कि return नहीं किया इस्तमाल कर लिया हमने 60,000 लेकिन दोनों plant को ही हमने जो भेजा है इसको भी full year use कर लिया मैंने full year use कर लिया और इसको भी तो use किया ही किया है full year अब जब हम full year use कर रहे हैं तो minus depreciation तो बनता है और depreciation कहता है sir 20% बनेगा तो 20% इस पे 4000 लगेगा तो ये बचा यहाँ पे भी depreciation 20% होगा 12,000 that is 48,000 तो return में चला जाएगा 16,000 और यहाँ पे चले जाएगा 48,000 चलिए चेक कर लेते हैं यही लिखा है देखो return में 16 और यहाँ पे 48 किसी question में अगर damage हो चुका हो तो उसका effect नहीं लेंगे balance sheet में damage का balance sheet से कोई लेना देना नहीं damage आपका यहाँ आजाएगा बाई side में चाहे normal हो चाहे abnormal हो हम बाई side में दिखा देंगे उसको सरब plant return समझा दो plant return मैंने देखो अभी करके दिखाए अब बताईए अभी भी किसी का doubt है तो बताईए अभी भी still किसी का doubt है तो बताईए comment में बताईए फटाफट कुछ बच्चे कह रहे थे सर plant का दिक्कत है यह देखे plant का calculation मैंने कर दिया है 80,000 का total था 20,000 का return हो गया 60,000 बच गये 20,000 पूरे साल इस्तमाल किया है डप लगा के 16,000 बच और 60,000 भी पूरे साल इस्तमाल किया है 12,000 करके यह बच गया हमारा सर इसमें estimated value का क्या role है अभी estimated start ही नहीं किया estimated तो हमने सीखना start ही नहीं किया जो आज का main concept सिखाना है वो अभी शुरू ही नहीं किया हमने पुराने वाला ही तरीके सा भी किया है हरियोम और शुरूती आप comment में लिख दीजिए प्लीज और जितने बच्चे भी नए enroll हो रहे हैं वो पुरानी classes देख ले तो समझ में आएगा all clear ठीक है चलिए अब हम estimating की बात करेंगे जो हमारा main role है तो मैं इस सवाल को ना मैं ऐसा करता हूँ इसको इधर लेके चले जाता हूँ सर क्योंकि इसका तो काम ही नहीं है इसलिए इसको इधर लेके आ गए ठीक है चलिए सर ठीक है इस side में estimating कर दूँगा फिर दोनों दिखा दूँगा question बाद में कर लेंगे estimated का मतलब क्या होता है सर estimated का मतलब nothing estimated मतलब एक contract account ही है जिसके अंदर हम total cost, total profit last का पता कर लेंगे कि कितना होने वाला है और इसके अंदर वो formula नहीं लगाना जो कि 3 साल, 4 साल था याद हो अगर आपको तो लगाते थे rule number 1, 2, 3 तो वो नहीं लगाना इसमें है ना चलिए यह आगया estimated पर्टिकुलर अमाउंट अब सबसे पहले जो material लेंगे ना यहाँ पर आप क्या लेने वाले हैं सर material लेने वाले हैं चलिए सर material लेंगे, 2 material तो rule number 1, जो material होगा क्योंकि यहाँ पर मैं पहले ही लिख दूँ बाइ कॉंट्रेक्ट प्राइज और कॉंट्रेक्ट प्राइज देखो मैं 10 लाख लिख रहा हूँ तो बट बिस अगर आप 10 लाख रुपे कॉंट्रेक्ट प्राइज आपने लिखा है तो that is आपका यह sale है क्योंकि buy side में sale जाता है अगर sales आप total ले रहे हो तो खर्चा भी तो आपको क्या लेना पड़ेगा totally लेना पड़ेगा सीधी सी बात है तो sir sale total लिए है तो material भी पता है कितना लेंगे हम इन दोनों को add करके लेंगे इन दोनों को add करके कितना sir एक लाख पचास अजार एक पचास प्लस में दो साथ तो कितने हो गई है चार दस का यह आ गया आप समझिएगा बातों को ठीक है उसके बाद sir और क्या दे रखा है labor sir labor भी total करके लेंगे labor टूटल क्या करेंगे labor हमारा एक लाख था कितने बन गए? 2020 चलिए अब हम आ जाते है plant पे sir plant तो पूरा ही लेना होगा है न plant तो पूरा ही लेना होगा कितना लेना होगा? akukanal expense आपका दे रखा है यहाँ तो two expense भी ले लोते है sir expense कितना है sir? expense कितना है sir? 40,000 और प्लस 71,000 रुपए अब देखिए expense भी हमने ले लिया चलिए कुछ बच्चे पूछ रहे हैं sir outstanding current ही जब लेंगे नहीं तो इसका outstanding और इसका prepaid कामियाब है इसका कुछ नहीं करना ठीक है 7 और 4 ग्यारा 110,000 यहां तक पहुँच गया return में देखिए 20 का था पहले हम return कर चुके हैं पहले हम return कर चुके हैं sir पहले return कितना किया था हमने 16,000 अब बोलता है और return कर दिया हमने कितना 50,000 तो sir और आपने अगर return कर दिया 50,000 तो ऐसे ही थोड़ी ना आपने 50,000 return किया इसको use भी तो किया है आपने तो आप बोलते हैं sir हमने 50 return कर दिया तो actual total contract price जब complete हो रहा है तो आपको देखना चाहिए आपको समझना चाहिए आपका 80 था तो total 80 तो वापसी होता लेकिन यहां देखिएगा तो वापसी कितना हुआ 20 पहले हो गया तो यह हमारा क्या रहेगा assumption तो estimated contract price में क्या करेंगे पहले हम दोनों को compare करेंगे return जो last में जाएगा वो total match हो जाना चाहिए in case match नहीं होता तो जो भी difference balance आ रहा है मान लेंगे कि वो क्या होगे destroyed हो गया अब इसका depreciation थोड़ा सा tricky बन जाता है बच्चों के लिए तो मान लेते हैं हमने return किया किया 50,000 लेकिन 50,000 रुपे return किया तो पहले साल हमने क्या लगाया depreciation तो इसके उपर depreciation कितना लगा होगा सर 10,000 बच्चा कितना सर 60,000 फिर हमने इसको कितने दिनों तक इस्तमाल किया अच्चा मैंने प्लस कर दिया क्या 40, ओके प्लस कर दिया मैंने, यह तो सही था प्लस कर दिया तो कोई बात ने इसको 40 कर दिया ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा हमारा contract 16, 17 यानि मैं अगर यहां बात करूँ तो 16 पूरा चला 12 महिने तक पाया, तो यानि हमने जो 50,000 का जो return कर रहे हैं एक पे तो हमारा लग गया पूरे साल का और एक बार फिर लगेगा इसके उपर depreciation लेखिन लगेगा September तक का, पहले इस बात सेगरी करिए, कितना लगेगा September तक का, मैं दुबारा timeline भी बना देता हूँ, देखें ये contract start हुआ था, यहाँ पे हमारे पास था 80,000 था 80,000 से एक साल ये complete हो गया, तो यहाँ तक जो contract price लग के आया था ने 80,000, तो इसका मतलब सर कुछ plant तो हमने return ही कर दिया तो return कितना कर दिया, 16,000 that is cost 20 था, तो यहाँ पे बचा कितना था हमारा सर, 16 20 माइनस हो गया, तो 60,000 के हिसाब से निप्टा दिया, लेकिन नए वाले contract में, नए वाले contract में तो हम यहाँ पे total लेके चल रहे हैं सर, कितना लेके चल रहे हैं, 80 तो अभी return वाले को minus कर दिया, return कितना था 20 हो गया, एक तरह से 16 दिख रहा है, लेकिन वो तो चार्डप minus 20, तो अभी भी हमारा कुछ plant return होना बाकी है, यानि plant सारा use करना बाकी है, तो क्योंकि अब मैं plant का closing balance रखूँगा क्या यहाँ, जवाब नहीं सर, रख के करोगे क्या, क्योंकि contract ही क्या हो हमारा खतम हो गया, तो अब जो plant है ना हमारा, यह plant यहाँ से लेके, यहाँ तक बोल रहा है कि हमने 50 return किया है सर, समझना बात को, एक तो इस साल के अंदर return की कहानी खतम, और इस साल में खड़े हो कि आप बोल रहे हो सर, मैं अब एक और return कर रहा हूँ 50, that is यह 50 जो return कर रहे हो ना, वो यहाँ से यहाँ तक का बताया होगा उसने जब भी बताएगा ना, शुरू से लेके कब तक का बताएगा वो end तक का, जब शुरू से लेके end तक का बताएगा, तो इस पर depreciation कैसे लगाओगे सर, depreciation लगाने का तरीका यह होगा, सर कैसे लगेगा 40, और depreciation लग जाएगा September तक, तो September तक 9 मन्त होता है, तो 9 मन्त हमारा SLM के basis से लगेगा, तो 50,000 पे divided into में 20% 12 into में 9 plus 1, 75 सो रुपे, 75 सो रुपे, माइनस कर देंगे, 75 सो, 40,000 माइनस 75,000, 32,500 32,500 तो सर, जो यहाँ पे हमारा depreciation आएगा ना जो depreciation से plant माइनस होके आएगा यहाँ से कितना depreciation माइनस होगा एक तो 10,000 पुराने वाला और 1, 75,000 तो इस तरीके से यह आजाएगा हमारा 32,500 32,500 कह रहे हैं, return के side depreciation ना दिखा हूँ, plant के side total नहीं, आपको ऐसे ही करना शुरूती return के side भी आपको दिखाना पड़ेगा क्योंकि आपने use किया है हाँ, आगर एक जनवरी को ही मैं return करता तो नहीं दिखाते हैं पहले यहाँ तक देखें, clear रही है यह 32,500 में बच्चों को doubt है, तो अभी बोल दिजिए मैं दुबारा बता दूँगा, 32,500 कैसे है, इसमें बताईए doubt अगर इस 32,500 में doubt है, तो अभी बता दिजिए सर यहाँ पर CP को 9,000 नहीं दिखाएंगे अभी 9,000 पे आएंगे, हम रुकिए अब 75,000 कैसे आया सर, once more सर, एक बार और बता दे, ठीक है चलिए, depreciation को मैं एक बार फिर से बता देता हूँ यह वाला depreciation तो पुराने हैं जो कि समझ में आ गया इसको side करते हैं पहले इस depreciation से निपट लेता हैं, low delete कर दिया देखिए, ध्यान रखिए अराम से समझते हैं, जल्दबाजी की कोई जूरत नहीं यह हमारा contract जो है यहाँ start हुआ और यहाँ था एक जन्वरी और contract एक साल हो जाता है 31-12 एक साल हो जाता है 31-12 जैसे ही 31-12 होता है, नया साल start हो जाता है एक जन्वरी को इसके बाद हमारा 30 September को हमारा पूरा काम complete हो जाता है तो अगर मैं यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा contract को ध्यान से देखू तो भीया मेरा contract जो चला है वो चला है 12 महिने और प्लस में फिर बाद में 9 महिने यानि सर 21 महिने हमने काम किया है टोटत ठीक है अब 21 महिने में से 12 महिने का हमें अलग हिसाब बनाना है और एक बनाना है पूरे 21 महिने का दो contract बना रहे हैं तो अगर मैं यहाँ पे कहूँ ना के जो ये वाला contract बनाये था ना इसके पीछे चुपा हुआ है ये तो 12 महिने का था और ये वाला contract जो बना रहे है ना वो 21 महिने का पूरा हिसाब किताब निकाल रहे हैं तो बिल्कुल गलत नहीं होगा सिद्य सी बात है ठीक है चलिए सर अब हमारे पास इस date पे plant था plant की कीमत कितनी है सर 80,000 और 80,000 इस date पे plant का इस्तमाल कर रहे था लेकिन हुआ ऐसा कि इसमें से law ने इसमें से question ने कहा कि सर 20,000 का plant तो वापस कर दो कामियाब नहीं है तो अब हमने इस्तमाल करना start किया कितना 60,000 लेकिन 20,000 का जो return भी किया न वो इस date पे हमें दिमाग आया कि इस दिन return करना चाहिए तो यहां से लेके यहां तक पूरे साल इस्तमाल करने के बाद ही तो आप return कर रहे हो तो यह जो 20,000 रुपे का plant था उसके उपर आपका 4,000 depreciation लग चुका है यानि आपने return कितना किया 16,000 अब काईदे से देखा जाए तो आपका plant कितना बच रहा है 60,000 अब यहां पे हमने depreciation इस साल के लिए सिर्फ इस साल के लिए depreciation क्लेम किया है इस साल के लिए इस पे हमने कैसे depreciation निकाला वो निकाला 60,000-12,000 that is 48,000 रुपे जो कि आपको side में दिख भी रहा है यह रहा 48,000 रुपे यह लिख रहा है यहां तक clear हो गया अब हमने क्या करा जब हम पूरे साल का यानि पूरे 21 महिने का कामकाज कर रहे थे तो हमने account के अंदर plant डाला account के अंदर plant डाला और plant डाला कितने का हमने 80,000 का और जो return हो चुका था उसे return भी दिखा दिया return कितना दिखा दिया हमने 16,000 रुपे 16,000 का return दिखा दिया आप देखो तो इस account के अंदर कितना exist कर रहा है? साथ हजार सवाल ने बोला भाईया साथ हजार रुपए exist कर रहा है कोई बात नहीं है इसके अंदर से हम एक काम करते हैं पचास हजार रुपए का और return करते हैं साल के end में यानि यहाँ पे हमने जाके पचास अजार रुपे का रिटन करने का फैसला लिया यानि आपने इसके उपर यहां से लेके यहां तक डैप लगाने के बाद ही तो पचास अजार में से जो बचेगा वही तो रिटन करोगे अब सर सवाल आता है सर 10,000 का क्या हुआ तो हमारा एक अजंशन रहा यहां पर अजंशन यह रहा कि 10,000 रुपे वाला जो था वो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉइड हो चुका होगा हमारे पास होगा ही नहीं बचाई नहीं होगा तो यह खराब हो गया है तो यह हमारा क्या होगा एक अजंशन जिसके लिए हम नोट भी देंगे अब इस पचास अजार रुपय का जब हम 21 महीने के बाद दिखाना चाह रहे हैं अकाउंट में यहां पे हमने साल के स्टार्टिंग में दिखाया इस खाते में तो हम इस पचास अजार पे 21 महीने का डेप्रिशेशन माइनस करेंगे हम टोटल तो सर 21 महीने का डेप्रिशेशन कैसे माइनस करोगे इसमें तो धीरे धीरे करेंगे पहले 50,000 के उपर 12 महीने का डेप्रिशेशन लगा ले यानि एक साल का तो बनता है हमारा 10,000 that is हमारा बचता कितना है sir 40,000 अब लगा लेते हैं इसके उपर minus depreciation कितने महने का sir depreciation लगा लेते हैं 9 मंत का क्योंकि September तक 9 मंत हो जाता है कैसे लगाओगे sir 40,000 के उपर नहीं आप कैसे लगाओगे SLM है तो आप लगाओगे 50,000 के उपर 50,000 into में 20 by 100 into में 9 by 12 तो आपका ये निकल के आएगा 75,000 that is आप आपका पास बच गया 32,500 जो कि मैंने यहाँ पर दिखा दिया 32,500 रुपे अलग अलग करके अब बताईए कोई दिक्कत बच्चे कह रहे है sir actual profit ही अलग आ रहा है दिखा नहीं को और किताब नहीं है आप दिखा दो नहीं वाली बुक में हो पुरानी वाप की बुक में हो actual profit ठीक है आप उसको अलग अलग करके देख रहे हो वो टोटल करोगे तो 109 ही आएगा आप उसकी चिंता मत करो बच्चे कह रहे हैं sir contract price का देख लो एक बाद कर लेंगे कर लेंगे यह लीजे ठीक है उसमें कोई दिक्कत नहीं है उन्हों प्रॉफिट को तोड के दिखा है बाकि 10% वाली जो बात कह रहे हो वो मैं भी चेंज कर दूँगा उसमें कोई दिक्कत नहीं है पहले यहां तक देखिए ठीक है यहां तक बच्चे कह रहे है एक बच्चे ने दिवेज ने कहा एक क्लियर है आप मुझे सिर्फ डेप्रीशेशन मुद्दे की बात बताईए कि डेप्रीशेशन समझ में आया नहीं है बच्चे कह रहे है सर दस परसंट डेटेंशन उसको समझाना भी तो पड़ेगा देखिए सवाल में कहता है कि जब एस्टीमेटिड एकसेप्टिड होगा रहना है तो दस परसंट लेस करके आपको मानना है कॉंट्रेक्ट प्राइज को बस यह कहा था मैंने तो यह स्टार्टिंग में डाल दिया था ताके आपको पता चले यह पूरे 21 महीने का है अब लो मैं 9 लाक रुपए ले ले तो आप कोई समस्या ही नहीं आपकी चलिए ठीक है ठीक है अब सर सारी जानकारी हमने लिख ली अब क्या निकलेगा हमारा यहां से निकल जाएगा सिंपल सी बात है प्रॉफिट और तो कुछ बचानी आगे देखिए वर्क सर्टिफाइड फुल है सब कुछ अंसर्टिफाइड है नहीं कैस रिसिप पूरा मिल चुका है तो कोई रिटेंशन हमारा चल नहीं रहे हाँ पे तो हम क्या करेंगे सर 9,16,32,500 यह अगर 9,48, 9,48,500 9,48,500 माइनस में 41,000 सरी एक चार दस माइनस में 220 माइनस में 80 और यह साथ यह 11,11 होगा ठीक है यह 11,11 होगा यह थोड़ा करेक्टर लेते हैं टोटलिंग में 11,11,11,1,27,500 अब यह जो प्रॉफिट आएगा एस्टीमेटिड 11,27,500 आपने यह करना है 11,27,500 सर वो तो इसलिए अलग होगा ना क्योंकि अभी एस्टीमेटिड प्रॉफिट के अकॉर्डिंग उसे डिस्टीब्यूट नहीं किया है सो और अब आपका कहना है कि इसलिए अलग होगा जो यह अकाउंट बनाया है ना यह सरिफ यह इसका कोई काम है नहीं मतलब एक्जाम में तो बड़ा काम है रियल लाइफ में इसका काम नहीं है बस एक हम एस्टीमेटिड लगा रहे हैं कि इतना मुनाफ़ा हम कमाएंगे और इससे ज़्यादा इसमें बढ़के कुछ नहीं है बस इतना ही करना है हमें कि हम इतना प्रॉफिट कमाने वाले हैं अब इधर वाले नोशनल प्रॉफिट पर भी मैं आऊंगा पहले यहां तक देख लिजिए इस अकाउंट में तो आज का जो कॉंसेप्ट समझने वाला था सरिफ हमने यह समझा है किताब दिखाना यहां तक बताईए कोई डाउट है तो किसी का आपके सामने कुशन है किताब दिखाना यह समझा है झाल औल क्लियर और किसी बच्चे का डाउट है तो बता देजिए चलिए एक और सवाल देख लेते हैं एक थोड़ा सा पॉइंट मुझे यहां डिसकस करना है सर कहां डिसकस करना है आ जाईए इस सवाल को मैं थोड़ा सा जो प्रॉफिट वाला कॉंसेप्ट सान अब लेके आते है इस सवाल को हम इधर कर देते हैं थोड़ी देर के लिए इसकी जुरत है नहीं अब ध्यान रखिए अब यहां पर आ जाते हैं वापस से जो CPL निकाला है हमने ठीक है ना जब कभी भी याद रखिएगा जब कभी भी अब मैं थोड़ा चेंज करूँगा ताकि आपको समझ म पहले हमने इसलिए नहीं चेंज किया चलिए हो कोई नहीं अब ध्यान रखिए जब कभी भी आपको एस्टीमेटिट प्रॉफिट होगा तो आप ना जो CPL में भेजेंगे ना पैसा CPL में भेजेंगे वो इसमें से जितना प्रॉफिट होगा उसके अकॉर्डिंग भेजना है यानि सर CPL में कितना जाएगा एक लाख सत्ताईस अजार पांसो अब काम जब है एस्टीमेटिट में कितना परसेंट कंप्लीट है पूरे हंड्रिड के अप्रॉफिट है ना तो हंड्रिड परसेंट में क्या रूल लगता है जो प्रॉफिट होता है इस सवाल में कहता है फुल मिल गया cash receive कितना था हमारा और इस वाले point पे कितना cash receive था इस वाले point पे 3,00,000 का cash receive था divided by अब बताएं work certified कितना था? 4,00,000 का work certified कितना था? 4,00,000 का तो एक सत्ताईस पांसो divided by 4,00,000 into में 3,00,000 इन्टू नहीं स्वरी एक मिनट एक मिनट हम फॉर्मूला भी लिख लेता है दिवाइड बाइ कॉंटरेक्ट प्राइज आता है that is 9 lakh तो 17,500 divided by 9 lakh into में 3 lakh 42,500 उपर में 3 lakh तो यह जवाब आया 42,500 देखिए फॉर्मूला क्या था आप एक, दो, तीन, चौथा फॉर्मूला देखिए, मैं लिख देता हूँ, surplus into में divided by contract price divided by contract price देखिए, चेक करिए, पहले लिखवाए था contract price, तो अब यहाँ पर जो surplus लेना है ना, वो इसके according निकाल लेंगे surplus यह हो गया यह क्या हो गया सर, cash receive और divided by यह क्या हो गया सर contract प्राइस, जब इसको solve किया तो 2 CPL आ गया CPL कितना आ गया, 42,000 42,000 और बाके 2 डाल दो WIP में, बस एक यह extra काम है, जो कि आपने करना है तो 42,500 minus में minus कितना करे सर minus कर देते हैं हम कितना था, 1,00,000 9,000 यह आगया, 66,000 अब यह ठीक हो गया हमारा एक question और देखेंगे अभी इस पे हम बच्चे कह रहें सर, please show question अभी दिखा देते हैं question पे एकदम clear किसी का पिछले सवाल में doubt रह गया हो तो clear हो जाएगा इसमें, ठीक है बड़े ध्यान से बस आपने देखना है सबसे पहले हम normally तरीके से यह वाला बना लेते हैं material to material to material to material पोर लेक फिफ्टे सिक्स अब लेबर to लेबर पर लेबर कहता है तीन लाग पांच हजार अगर इसमें आउट्स्रेंडिंग है तो add कर दीजिए कहता है चौविस हजार अगर इन केस प्रीपेड होगा तो माइनस कर देंगे अब कहता है plant purchase to plant सर plant कितने का है दो लाग पच्चस हजार plant के बाद आगे देखते है expense paid वो भी इधर ही आ जाएगा expense paid कितने का paid है एक लाग रुपे और इसी में हमें एक बात और कह रहा है prepaid है तो minus prepaid prepaid बाइस हजार पान सो रुपे चलिए बाइस पान सो तो माइनस करके बाद में दिखाएंगे by side में क्या आएगा WIP WIP के बाद वैसे कहते है plant return historical cost का मतलब cost price 75 का return कर दिया तो by return return 75 अब सर 75 में से minus deb बगएरा होगा नहीं होगा हम देखेंगे आगे कहता है material at site यानि सर क्लोजिंग में material भी है सर material कितने का है 30,000 work in progress certified बारा लाक बारा लाक बारा लाक ही है ना बारा लाक पिछटतर यानि contact price बहुत बड़ा है यह आगे कहता है work progress uncertified तिरे फिरे चालेस अजार आगे कहता है cash receive 10 लाक इसका कोई लेना देना है नहीं वो last में use करेंगे हम चलिए सर अब कुछ और रहे गया कहता है depreciation plant subject to annual depreciation 20% WDV पिछली बार कैसे था SLM अब क्या है WDV the cost is likely to be completed on December और जो हमारा complete हुआ December 31, 2010 में हुआ तो सर इसका मतलब December 31, 2010 का मतलब क्या माने इसका मतलब एक साल ये और एक चार से लेके अगर 31, December तो 9 महने ये अगेन ये 21 महने का estimating चला गया prepare contract account 9, 10 के लिए estimated profit contract year 9, 10 for the आपका prudent basis which has to be credit profit and loss prudent basis का मतलब है आप मान के चलिए के आपका profit इतने कम होगा जो हमने last में लगाते है न prudent का मतलब क्या होता है जो सबसे last में हम एक conservative approach करते हैं के cash मिला उसी के हिसाब से profit रखेंगे तो उसे बोलेंगे prudent ठीक है और तो यहाँ पर कुछ है नहीं इस वाले में तो कोई दिक्कत ही नहीं और कोई दिक्कत समझने की जुरत नहीं main estimated वाले में समझेंगे हैं तो यह कितना हो जाएगा तीन लाक 39,000 यह कितना हो जाएगा 77 500 चेक करते जाएगा अब इसके उपर depreciation कितना लगेगा एक return भी था sir return कितने का था return था हमारा कितने का 75,000 का और बाद में हमारा बचा भी तो होगा plant तो sir अगर आपके पास 2,25 का था और 75 का आपने क्या कर दिया return तो कितने का बचा होगा 1,500,000 का 1,500,000 का बच गया होगा अब ध्यान दीजिएगा इस पर पूरे साल का debt minus कर देंगे तो पूरे साल का 20% निकालेंगे तो sir 15,000 होगा न तो ये बचेगा हमारा कितना 60,000 और इसके उपर अगर 15,000 निकालें 15% लगा के minus करें हम इस पर तो बचेगा हमारा 30 यानि 1,20,000 बड़ी simple सी बात है अब देख लेते हैं 12,75 और 40 तो कितने हो गया 13,15,000 13,15,000 12,75,000 प्लस 40,000 13,15,000 30,000,21,000 ये 15,25,000 15,25,000 चलिए माइनस करते हैं 4,5,6,000 32,9,000 22,5 और माइनस 77,500 सर सर प्लस आगया चार लाग 4,37,500 बाइसर प्लस 4,37,500 इसके उपर CPL तो पता ही है कैसे भेजना है और WIP भी estimated से निकाल के भेजेंगे प्रूडेंट बेसिस पे बताईए कोई दिक्कत यहां तक है यहां तक किसी को सर प्लांट में 20% आएगा हाँ बिल्कुल सवाल में कह रखा है नीचे प्लांट पे 20% है 15 क्या अच्छा यह 15 लिख दिया मैंने इसलिए पूछ रहे है बच्चे 20 आएगा जी 20 आएगा माइनस 20% तो 15 मैंने माइनस सी ठीक करा वो लेकिन बस रेट लगा गया बताईए यहां तक कोई दिक्कर अब चलिए estimating अगले पेजिस पे आजाते हैं झाल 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 चलिए सर यह है हमारा एस्टीमेटिड चलिए एस्टीमेटिड में प्लांट माटीरियल कितना हैगा चार लाख चपन हजार चार लाख चपन हजार इसको थोड़ा डार्क ले लेते हैं चार चपन और आठ चौदा तो तू माटीरियल चार चपन प्लस आठ लाख चौदा हजार यह आप ने बताया बारा लाख सतर बारा लाख सतर हजार आगे आजाते हैं लेबर इन दोनों को प्लस करेंगे तीन लाख पांच हजार कैसे कैसे तीन लाख पांच हजार प्लस प्लस क्या करेंगे बता तीन लाख असी और इसमें अगर आउटसेंडिंग है हमारा जो कि current year का हमें outstanding दिख रहा है तो ये भी plus होगा previous वाले का prepaid outstanding किसी काम का नहीं तो current year वाले का outstanding ले लेंगे कितना था ये था हमारा 37,500 37,500 labor कितना आया इसका total बताईए 6,85,000 और इनका total क्या आएगा 7,25,000 ठीक है एक बार किताब दिखा दो मेरे को बार बार पीशे जाना पड़ रहे है 24 कौन सा नहीं चाहिए से total करी आएगा दिखाए क्या total गलत है एक बार दिखा दो किताब दिखा दो वो उन्होंने कुछ कर रखा होगा अपना हिसाब किताब उस 24 को ले सकते हैं नहीं ले सकते हैं आप ये देखे हैं में ऐसे चलना है बहुत सारे ना कई बच्चे देखेंगे बुक का अंसर में भी जासे देख रहा हूं तो बहुत बच्चे परिशान हो जाएंगे तो वहां पर पर परजिस्ट करो और काम खतम हो जाता है हमारा ठीक है चलिए सर इसके बाद क्या दे रखा था हमें हम आजाते हैं again question पे question में देखा जाए तो क्या दे रखा है हमें प्लांट दे रखा है, प्लांट कितने का सह था, दो पच्चिस का, तो टू प्लांट, दो पच्चिस हम पूरा ले रहे हैं, तो सर काईदे से इधर रिटन भी आ जाएगा, बाई रिटन, कितना रिटन कर दिया था, साथ हजार, ठीक है, आगे देखा जाए तो एक्स्पिंस, टू एक्स्पिंस, सर एक्स्पिंस में क्या दे रखा है, दो एक्स्पिंस है यहाँ पर, मैं दिखा भी देता हूँ, देखे आप दो एक्स्पिंस है, एक लाख और एक लाख पच्चितर हजार, दो लाख पच्चितर हजार, और आउट्सेंडिंग पच्चिस हजार है, तो और इसमें अगर मैं outstanding देखूँ तो at the end में outstanding पच्चेस हजार है तो minus oh sorry plus outstanding पच्चेस हजार that is ये कितने का आ जाएगा तीन लाख रुपए का जाएगा ये कितना आ गया सर तीन लाख आ गया अब आगे की बात करें तो आगे कहता है plant आपने return कर दिया सर by return plant किया सर कितना return किया देड़ लाख तो अब देखो ये बिल्कुल सही बोल रहा है सर देड़ लाख का मतलब क्योंकि पहले ही दो पच्चेस में से हम 75 minus कर चुके थे तो बचा कितना था देड़ लाख तो अब ये देड़ लाख minus किया तो अब इस देड़ लाख पे depreciation फूरे charge करोग किस महिने का यानि सर पहले depreciation एक साल का that is 30,000 अब बचा 120 क्योंकि ये WDB है तो अब जो depreciation लगेगा वो 120 के उपर 20% लगने वाला है into 9 by 12 कितने आ रहा है 18 तो ये जो plant बचेगा वो बचेगा 1,2,000 का जो plant बचेगा वो plant बचेगा हमारा minus में 18,000 तो 1,2,000 ये भी return कर दिया हमने ठीक है आगे देखें तो return करने के बाद कहता है material at site 75,000 कोई बात नहीं हमारा closing material बची गया क्या नहीं हाँ जी सर कुश्चन कुश्चन दिखा दें एक मिनट दिखा देंगे कौन सा देप हाँ अच्छा 38,000 यहां 48,000 ओके यहां पर बता रहे हो न ठीक है 48,000 कोश्चन दिखा देते हैं सर material क्योंकि आगे पीछे हो गया मैं अपने book में देख रहा हूं material सर material जो है क्लोजिंग वो है 75 75 वक सटीफाइड वगेरा कुछ नहीं है तो सीधा क्या लिखने हैं बाई साइड में contact price और contact price मैं देख पा रहा हूं है 27,12,500 27,12,500 और कुछ रहा नहीं मैं आपको दिखा देता हूं बच्चे बोल रहे हैं सर question दिखा दिजिए तो और कुछ बचा है नहीं तो कोई बात नहीं चलिए रखे मैं question वहीं दिखा देता हूं देखिए question मैंने क्या लिया था बता देता हूं एक ये plant था और ये return था इसको return कर दिया उसके उपर depth ले लिया ये closing material था ये भी ले लिया बाकी सब हमारा full है ठीक है अब हमारा यहाँ पे जो profit निकलेगा वो कौन सा profit निकलेगा एक estimated profit और उसी profit के basis पे हम वहाँ जाएंगे कहां अपने main account के अंदर तो सर 27,25,000 27,25,000 प्लस 6,000 प्लस 1,2,000 प्लस 75,000 that is आगया 29,49,500 29,49,500 minus में 12,70 minus में 7,22,500 minus 2,25,000 minus 3,00,000 4,32,000 यह आगया 2 estimated estimated profit 4,32,000 और अब इस 4,32,000 के उपर रूल लगा दो 4,32 contract price कितना है सर 27,12,500 cash receive कितना था सवाल में देखना पड़ेगा तो सर cash receive था हमारा कितना 10,00, तो into में 10,00, कैस receive किया था हमारा 10,00, यह formula हमने पहले ही लिख चुके हैं divided by 27,00, 12,500 into में 10,00, तो यह आगया हमारा 159,262 तो सर यहाँ पे जो CPL में जाएगा ना वो जाएगा 159,262 मैं यहाँ भी लिख देता हूं 159,262 अब now final answer निकालेंगे यहाँ जो कि WIP में जाएगा अब final answer निकालेंगे जो WIP में जाएगा 43,75 यह लेजिए माइनस में 159,262 यहाँ गया सर 27, 27, 78, 78 यह गलत आगया माइनस सही नहीं किया माइनस 159,262 CBL चेक करिए अच्छा 78 आएगा यह 27,88, 78 यह तो आ रहा है माइनस सही करिए 200 दिखाओ, दिखाओ, दिखाओ साइध इसमें भी कोई error तो नहीं है 37,500 169,263 नहीं यह क्या करा है इन्होंने नहीं 263, एक मिनट इसका calculation क्या है अरे यहाँ 262 है और मैंने यहाँ पर उठा कर लिख दिया है 600, 622 वो उल्टा पुल्टा हो गया ठीक है यह है मारक क्या राया था 262 169,262 62 अब ठीक हा जाएगा 43,75 262 अब 238 आज़े 27,82 288 चलिए अब देखिया हाँ बिल्कुल सुभम मैंने ठीक कर दिया सर CPL का amount clear कर दो एक बार और हार्दिक का कहना है well will be start new chapter tomorrow next class में हम new chapter कर लेंगे start तर closing material अब नहीं होगा नहीं closing material जो होगा ना हमारा वो edit कर के देगा जैसे हम plant के अंदर closing में edit नहीं कर रहे return के time पे तो इसी तरीके से अब edit नहीं होने वाला हो अब इसमें क्या-क्या सावधानी रखनी है क्या-क्या points याद रखना है मैं एक बार वो clear कर दूँ प्रपसे पहले material दोनों होगा actual भी और plus estimated भी जाएगा labor दोनों होगा actual भी और plus estimated भी जाएगा इसमें plus हो जाएगा outstanding minus हो जाएगा pre-paid लेकिन कौन से वाला plus होगा estimated वाला सारा और ये भी कौन से वाला minus होगा estimated एक तो ये होगे सारे खर्चे होगे plant में जो return होगा वो actual में भी जाएगा और बाद में वो estimated में भी जाएगा अब जो final plant return होगा वो हमारा estimated में जाएगा लेकिन minus total debt करके जाएगा क्या चीज़े add नहीं करेंगे closing stock को हम add नहीं करने वाले add इसको हम नहीं करेंगे closing stock का estimated और उसका दोनों मिलाके हम नहीं करेंगे बस इन बातों का धियान रखना है profit जो cpl में costing profit and loss में जाएगा वो जाएगा estimated estimated profit into में cash received divided by cp यानि contract price से जाएगा हमारा cpm बाकी balancing figure आपका WIP कहेगा जैसे हर बार आता है correct तो इन बातों का बस आपको estimated costing में ध्यान रखना है बाकी सारा आपका same रहेगा sir एक बार WIP account question WIP की last entry बता दो आप सपना इसी सवाल की बात कर रहे है WIP में यह कोई और सवाल है बताईए sir दूसरा आप question number बता दीजिए मैं वही question अभी दिखा के बता दूँगा इसमें बता दीजिए और जिन बच्चों का doubt है आपके सामने कुशन है basically इसमें बोला गया है valid sheet बनाना है और prepare contract account तो मैं format बना लेता हूँ पहले पहले बना ले फार्मेंट काफी बच्चों का doubt में आया था यह सवाल और एक balance sheet तो मैं है टो बना मैं हम आया इस आपके सावप्चों का खीन जिए 얼 बहto है जालो, टूम् साथ-पालो यह है बैलेंच शीट और यह है कॉंट्रेक्ट अकाउंट चलिए कुश्चन पढ़ लेते हैं क्या कहता है कुश्चन में कहता है दफ फॉलविंग ट्राइल बैलेंस ऑफ कंस्ट्रक्शन कंपनी एग्रीड कॉंट्रेक्ट पॉर सेवन पॉर एंडिड अब सबसे पहले ध्यान रखिए देट इस ट्राइल वैलेंस जब कभी भी ध्यान दीजिएगा जब कभी भी आपको ट्राइल बैल कहां गया कुश्चन हर किसी को वीज्वल है बता दे फटा फट से वोईस क्लियर है वोईस क्लियर है वीज्वल है तो मैं आगे स्टार्ट कर दूँ इसको कुश्चन पूरा नहीं दिख रहा ओके चलिए नाव कुश्चन विज्वल है आपको बताइए फटा फट क्लियर चलिए सर बेसिकली इस कुश्चन में ऐसा क्या खास बात है जो कि हम कर रहे हैं है ना कुश्चन पहला यह है सर इस कुश्चन की खास बात आपको दे रखा है ट्राइल बैलेंस तो एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा जब कभी भी आपको ट्राइल बैलेंस देगा तो जो बैलेंस शीट बनाते हैं वो एस सिट इस इकल टू लाइबलिटी आएगा ही आएगा जैसे हमने कहा था कि इसके इंडर बड़ा आसान रहता है कि हमारा बैलेंस इट मैंच नहीं होता लेकिन अगर एक्जामर ने ट्राइल बैलेंस दिया है तब तो मैंच हो गईगा ठीक है यानि कुछ चीजे गीवन है कि कॉंट्रेक्ट अमाउंट रिसीव है यह यानि यह कैश का पैसा है यह पैसा किसका है सर कैश का बिल्डिंग दे रख आपको डैट इस बिल्डिंग कितने का है आपका एक लाख साथ हजार यानि यह एसेट्स में आ जाएगा ट्रेडिटर ल जब कभी भी ट्राइल वैलेंस में कुछ गीवन होगा हमेशा ओल्वेज क्लोजिंग गीवन होता है तो मट्रियल क्लोजिंग हो जाएगा यह इसके बाद वेजिस दे रखा है एक्स्पेंस दे रखा है प्लांट दे रखा है ठीक है अब बात करते हैं क्या कहता है कहता है द जहां मिलेगा इसका अंसर तैसा कुछ नहीं बस कॉंट्रेक्ट का एक नाम रखा है तो मैं इसे अगर हटा भी दू तो मेरे किसी का फरक नहीं पड़ेगा कहता है इसने स्टार्ट किया जनवरी 2016 में और ध्यान दीजिए यह कि है एकलाथ के सक्तर हजार थे आत्रायल को बाद में खाली कर लें Francisco 30 का तक वे कहता है वर सैंट एट साइट कॉंट्रेक्ट thou doz कहता है कि उसको सेंट किया मेरा साइट पे बॉद का कॉंट्रेक्ट बट डो ब्स और सिक ताओसन वर्थ डिस्ट्रॉइड एक्सी वेजिस के आगया माउंट है ना चले मैं एडिटिट कर दूँ हो तो करा कॉंट्रेक्ट छे हजार एक्टेट वेजिस ओफ 180 अच्छा यह नीचे आ गया यह लाइन का है यह लाइन भाई हमारा टाइप इसको अभी अटा देते हैं वेजिस ओफ 180 ऐसे पढ़ेंगे वेजिस ओफ 180 तो सर वेजिस कितने का हुआ अब कहता है छेजार कर डिस्ट्रॉइड हुआ तो सर डिस्ट्रॉइड होगा तो बाई को अब डिस्ट्रॉइड का मतलब एबनॉर्मल लॉस एबी एल लिख दिया लॉस कितने का सर चेह जार का और वेजिस लगाया तो यहां आजाएगा तूवेजस तो वेज़स कितने रुपए गा वेज़स एक लाग 802 वेजस एक एसी आगे कहता है तो अगर इसके अंदर प्लांट आप देखोगे तो प्लांट यहां पर धाई लाग का है तो यह overall इनका होता है हमें बनाना है सर्फ एक contract का ठीक है ना जो हमें बनाना है सर्फ किसका बनाना है एक contract का और यह होता क्या है overall यहां तक किसी को बताइए डाउट चलिए एक पॉइंट और कर देते हैं पूरा पड़ लेते हैं फिर आप पूछना होगा जिसको पूछ लेंगे एक लाख अस्ती हजार प्रे तक हमने कर दिया है कि इसके बाद क्या कहते हैं प्लांट विद कॉस्ट दो लाख वास यूज फूर फर्स जैन टू टीस सेप्टमबर और जो दो लाख का प्लांट है उसका भी इस्तमाल हुआ तो मैं लिख देता हूं टू यहां प्लांट एक और प्लांट प्लांट कितने का तो सर यह दो लाख वाला ना कब तक यूज वा सिर्फ छे महिने यूज चैनी नो महिने यूज हूए है मैं भी अलग से कैलकुलेशन समझाओंगा जिसको समझ में नहीं आ रहा होगा कि क्याओ रिटन टू स्टूर ठीक है सार रिटन कर दिया तो बाए साइड में रिटन कर देंगे हम करते थे ना लाइट रिटन बाई रिटन कि प्लांट ठीक है ठीक सर मचिटेरियल कोस्टिंग 4000 एट साइट 31 डिसंबर दो हजार ऑज़ार थीए कि तने का है हमारा चार हजार रुपए और यहां पे material शो कर रहा है कितना हमें दो लाथ रुपए ठीक है न अब ये जो material देता है कहता है material of four thousand रुपीड's as side 61 दिसंबर को ठीक है सर यहां लिख देंगा material by material चार हजार अभी पूरा पढ़ लेते हैं फिर एक एक करके जितना कर रहा है चला का और जबूद ऑने और दब लू आई-पी और वोग्स वेंटी फाइडब उसने पेंक पर दिया तो चे लाग का सिवेंटी फाइड निकल को चार लाग तो जी यहां रहा अगया शाड़े चार लाग इकाड़े 4 आगे क्यां कहता है क्या अलस्य टीफाइड एिटी परसेनट फटाल töbag यसा व्श काड़ा कऊँट है था transmit पहुंसते पहुंसते असटी परसेंट लास व्असानट में नरड कर भेशेश्य तक हमारा तर कर वीडियो पॉज होगा स्क्रीन अभी को ठीक दीख रहा है एक स्टूडेंट कह रही है मेरे वीडियो पॉस हो गया बागी बच्चे बताते जो बच्चे लाइव है स्क्रीन ठीक है नहीं तो फिर रेफ्रेस करा जाए बताईए ठीक है तो खुशी आप अपना स्क्रीन दुबारा से बंद करके फिर एक बार चालू करें क्योंकि बागी बच्चों के दुखत नहीं आ रहा वो कह रहे हैं सर बिल्कुल ठीक चल रहे हैं हां तक तो चलिए ठीक है कोई बात नहीं चलिए चलिए तो वर्क सर्टीफाइड अब ध्यान दीजिए वर्क सर्टीफाइड का मतलब क्या है हमारा इसने क्या कहा लाइन को पढ़ते हैं कहता है दा कॉंट्रेक्ट वॉस्ट छे लाग हमारा कॉंट्रेक्ट प्राइस च्छे लागता है और आगे कहता है कॉंट्रेक्टी पे 75% बर्ट सेटीफाइड 75% बर्ट सेटीफाइड नहीं है कि कहता है कि कॉंट्रेक्टी जो है ना वह पे करेगा यानि जितना भी हमारा वर्क सर्टिफाइड होगा उसका 75% पेड हो जाएगा लेकिन सर ये इतना तो वर्क सर्टिफाइड ही नहीं तो पहले वर्क सर्टिफाइड निकालो कहता है वर्क सर्टिफाइड जो है वो 80% है 80% इसका सर 80% मतलब 4,80,000 और 4,80,000 का 75% पे करेगा तो आपका इसका पेमिंट देखोगे तो कितना बनता है तीन लाग सही से निकाल लिया ना तो 4,80 तो यहां गया वर्क साटिफाइड में और 4,80 किसी को दिकत 4,80 आगया वर्क साटिफाइड में है क्या हो गूगल राइब बार बार बोल रहा है कांट सेव टूदर ड्राइब फाइल के नौट अप्लोड विकॉज डॉंट इनफ सोड़ आधा यहां तक देखिए पहले जो मैंने लिखा है चार लाख असी हजार रुपे वक सटिफाइड और अन्सर्टिफाइड कहता है बाद में के हमारा जो अन्सर्टिफाइड वर्क है वो यह 15 मैं धीरे धीरे चलूगा इस कुशन में बागने की कोई जल्दी नहीं है आगे कहता है question में expense charge contract 25% of the wages contract में जो charge होगा वो 25% of the wages होगा that is आपका यहां पर two expense लिख देते हैं और 25% wages wages जिस एकस्ती है तो एकस्ती का 25% कितने आगे 45,000 ठीक है इसके बाद आगे देखा जाए तो क्या कहता है हमारा कहता है आगे के हमारा plant and machinery पे depreciation 10% लगेगा entire of year यानि पुल ये का पर एनम है प्रपेर कॉंट्रेक्ट अकाउंट तो depreciation भी लगा देते हैं तो देखिए हमारे पास दो प्लांट है अगर मैं प्लांट की बात करूं तो प्लांट हमारे दो टुकुडों में है बिल्कुल एक प्लांट है पचास हजार जो पूरे साल इस्तमाल हो रहा है और एक प्लांट है हमारा दो लाख रुपे जिसको कि सेप्टेंबर तक इस्तमाल करने एक बार मैं फिर पढ़ लूँगा इसके उपर पूरे साल का डेप्रीशेचन माइनस होगा माइनस डेप्रीशेचन इस पे पूरे साल का मतलब पाँफ जा रुपे गाइशन माइनस हो जाएगा तस्तारिक बंडू select कीया आता हिए कितने आए 15,000 रुपए यह आ गया यानि जो रिटन होगा वो 185 होगा हमारे पास टोटल दो टाइप के प्लांट थे एक पूरे साल का लगना है तो एक देखे रिटन जो होगा वो कितना होगा 185 और जो हमारे पास प्लांट बच जाएगा हमारे पास वो होगा 45,000 तो so that मैं यहां पर क्या लिखने वाला हूं सर यहां पर लिखने वाला हूं में प्लांट रिटन लिखूँगा मैं 185 और जो बच गया प्लांट हमारा बाई साइड्म में प्लांट वो कितना लिखने वाल skilled किसी बच्चे को इसमें डाउट है तो बता दीजिए अभी तक जो यह फिल किया है इसमें क्या आएगा नहीं आएगा वो देख लेंगे पहले यहां तक जो फिल किया है किसी को कोई डाउट है तो बताईए यहां तक किसी बच्चे को डाउट है तो बता दें सर्फ 4,80,000 कैसे आया है बिल्कुल एक एक जिसका भी डाउट है ना पूछ लेकिक डाउट ताकि आगे बढ़ने में फिर बाद में दिक्कत आती हो तो दिक्कत रहता है यह मैं दुबारा बताता हूं 480 कैसे आया है ना हमा हमारा का उंट्रेक्ट प्रैस था देखो ना कितने का का bei जा बात कर रहा है व्हैं receive का वैसे भी कोई ज्यादा लेना देना है नहीं अभी मेरे लिए बोल रहा है इसका 80% हमारा work certified हो गया है work certified हो गया है यह सवाल में कहता है बता दो इसका 75% cash तो यह 360 cash आ रहा है वो हम आगे use करेंगे cash receive में यह हो गया सर cash receive किसी को कोई दिक्कत कोई समस्या है तो बताईए अब मैं पीछे चल लेता हूँ फिर से यह रहां आपके समने account सर material at site मतलब costing material material at site मतलब closing हाँ बिल्कुल material at site का मतलब होता है closing material और ऐसा नहीं material at site, site का मतलब site पे इस्तमाल हो रहा है date के इसाब से decide करो यह closing है कि क्या है बताईए सभी को clear है यह बता दें फटा फट से क्लियर है भाई सभी को बिल्कुल सर क्लियर अभिशेक ने भी बोल दिया निधी ने भी बोल दिया खुशी आप भी बता दीजिए आपके doubt था यह question निधी क्या स्क्लियर क्लियर चलिए निधी ने भी बता दिया निधी ने भी बता दिया ओके अब क्या करा जाए सर इसमें अब करने के लिए बचा क्या है अब बच्चों के मन में जहन में सवाल क्या आएगा सर उस सवाल को निधा आए जाए पहले सर आपने तो बोला था यह closing stock है अब देखिए ध्यान से क्या कहता है यहां पे ध्यान से पढ़ेंगे कहता है the following trial balance of company का trial balance है सर engaging the extract contract 470 मतलब यह सर हमारा जो data गीवन है यह एक साल का गीवन है और यह company का पूरा है तो यहां पे जो material होगा closing वाला यह पूरा company का होगा इसका इस closing से लेना देना नहीं है क्योंकि यह तो इसके बाद काम start हुआ है मतलब यह तो बन चुका था यह पहले कहीं चल रहा था इनकी कोई भी बातें यहां पे पूरी पूरी incorporated नहीं है बिल्डिंग की बात कर रहा है creditor बात कर रहा है balance sheet बात कर रहा है यहां पे देखिए cash receive कितना है contractee से cash receive आ रहा है तीन लाग रुपए जबकि हमने देखा भई यह क्या आ रहा था तीन लाग साथ हजार तो यह दोनों फरक इसलिए आ रहा है मतलब इसको ज़्यादा कॉलिनेट नहीं करेंगे सार इसमें से कुछ इस्तर वेजिस का मतलब क्या है जब हम पी एंडल अकाउंट बनाएंगे जैसे हमने यहाँ पे वेजिस 180 था और यहाँ पे भी वेजिस 180 था तो कॉमन है मतलब यही वाला है अब मैच करोगे ऐसे expense कितना है यहाँ 47 और यहाँ पर expense कितना है 45 इसका मतलब 2000 रुपए का extra expense है जो कि हमने नहीं दिखाए 2000 रुपए का extra expense है जो कि हमने नहीं दिखाए तो यह 2000 रुपए के खर्चे यानि सर इससे बनेगा finance का पी एंडल finance का पी एंडल और जो हम balance sheet बनाते है ना that is also यह finance का होता है सर यह finance का होता है तो अगर कोई खर्चा दिखाना रह गया है balance sheet के अंदर तो हम क्या करेंगे यहां के capital में से minus कर देंगे क्यों सर यहां के capital क्यूंकि सारे expenses सारे losses सब कुछ तो capital में ही चला जाता है तो यहां capital यानि जो 2000 जो एक्स्ट्रा है यहां यहां नहीं है तो हम कहां से minus करेंगे यहां के capital से comparison करके जब बनाएंगे तो हम पहले contract account तो contract account को करने के बाद जब मैं balance sheet करूंगा तो आपको एकदम सब कुछ clear होगा कि क्या करना है contract account complete करते हैं सर चलिए सर complete कर दो contract फिर बात करेंगे contract 180 पटाफ़ टोटल करिए इधर का टोटल क्या है साथ लाख पैंतेस हजार साथ लाख पैंतेस हजार और क्या लिखा तू सर प्लस नब्वे हजार फॉर्मूला देखेंगे सार कुस्टन ने खुदी बोला 80% हमारा work certified 80% काम complete है यानि टू बाई थ्री वाला लग जाएगा तू बाई थ्री वाला फॉर्मूला याद है भूल गए तू बाई थ्री तो सर प्लस कर सकते हो डायरेक 75% भी कर सकते हो नहीं तो आप बोलोगे तो मैं लिख दूँगा 75% पुरानी क्लास जिसने देखियो जो बच्चे नहीं है ना इस क्लास के अंतर उनको समझ में नहीं आएगा उनको स्टार्टिंग से देखेंगे चप्टर बिल्कुल समझ में आएगा और इस चेप्टर का पीछे उच्छे से ज्यादा कुछ यह खास लेना देना है नहीं कितना है बताओ कि इतने आगे है कि बताईए कि इतना रहा है कि इतना रहे हैं तो सर यह जो सीपील में आ जाएगा ना टू सीपील सही से निकाल रहे हो ना और टू डवलू आईपी आ जाएगा ओके पैंतालिस हजार इसको इधर कर देता है को कि अभी जो कि अभी की कि इर्यों टीक है कि लोजी मैंने कॉंट्रेक्ट अकाउंट बना दिया बस अब बैलेंशीट बनाने की बारीए बैलेंशी अभी बना देता हूँ फट आफट balance sheet में कैसे कैसे क्या क्या जाएगा भी देख लेंगे फटा-फट यहां तक बताईए कोई दिकत कि अरे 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 अभी पहुंचने तो दो अहां तक बैले शीट तक पहले ही पूछेंगे तो समझ में आएगा आपको पहले मुझे कॉंट्रेक्ट अकाउंट में क्लिरेंस दे दो आप सब कि अरे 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 इना तक बताईए पहले ही पहले ही आपको सर कॉंट्रेक्ट अकाउंट क्लियर है चलिए अब एक एक करके पढ़ते जाते हैं और करते जाते हैं सर सबसे पहले है कॉंट्रेक्टी कैस रिसीव इसको भी थोड़ी दिर में देखेंगा बिल्डिंग अकाउंट यानि सर बिल्डिंग अकाउंट तो एसेट्स है कोई डप्रिशेशन की बात भी नहीं और बिल्डिंग अकाउंट तोड़ा चोटा कर देते हैं जैसा रचाना चलिए इसको मिटा दे एक पर नीट एंड क्लीन कर दें इसको फिर से समझ में आ जाएं आपको तो सारी बाते दुबारा कर लिए चलिए सर इसमें दे रखा है अमाउंट रिसीव अमाउंट रिसीव किस से मिलाएं कॉंट्रेक्टी से इसके बात कहता है सर हमारे पास बिल्डिंग है अमाउंट रिसीव को बाद में देखेंगे एक साथ का तो वन सिक्स्टी सर हमारे पास बिल्डिंग है कितने का बिल्डिंग है वन सिक्स्टी का एक लाग साथ हजार एक लाग साथ हजार बिल्डिंग और सर जो प्रॉफिट कहां जाएगा भी देखते हैं इसके बाद सर्ट क्रेडिटर है ओके लाइबलिटी है क्रेडिटर है कितने कह हैं सर्ट क्रेडिटर बोल रहा है बहत्तर हजार इसके बाद क्रेडिटर के बाद आगे आते हैं क्रेडिटर के बाद बैंक का बैलेंस यह तो एसेट है तो बैंक का बैलेंस यहां लिखेंगे 35 किस हो जा रहा है सर्कर अब यह तो लाइबिलीटी में जाता है क्का एक कैपिटल आप पांच लाग सर इसमें प्रॉफिट भी तो एड़ करो ओक के पीटल एड़ कर देते हैं कितना 45 टूटल हो पांच लाग ये हो गया टोटल ठीक है क्या हुआ अभी आ रहे हैं आ रहे हैं अभी कैपिटल में बड़े सारे अज्यस्मेंट करेंगे पहले ही आंसर देखके आप घवराई ने आप सर्फ कोश्टन पर फोकस करें कुछ बच्च आंसर देखके करें यह तो किया ही नहीं है मटीरियल कह रहा है सर दो लाग सर अब हमारे पास दो टाइप के मटीरियल हो गए एक मटीरियल यहां पर पड़ा है दो लाग का और एक मटीरियल कहां गया यह रहा चार हजार का एक पर यह पहले देखिए हमारे पास मटीरियल जो है वो कितने मटीरियल हो गए हैं तो मटी प्राइस कोफे ही ऐख़ी इस नहीं है चीज़ इस अग्राइब इस नहीं है चलिए मट्रीयल की बात कर लेते हैं आजाएं मट्रीयल पे सर मट्रीयल जो टोटल था ना हमारे कॉंट्रेक्ट में जो इस्तमाल हुआ वो कितना हुआ एक सत्र हमारे पास था दो लाक का दो लाक में से यूज हुआ एक सत्र अब हमारे पास अभी भी क्लोजिंग बचा हुआ है तीज और जो यह वाला एक सत्र यूज हुआ ना एक सत्र इसमें से भी बच गया चार हजार तो मट्रीयल जो लिखेंगे हम तो तीस हजार तो जो की हमारा कॉंट्रेक्ट तक पहुंची नहीं पाया वो बच गया और जो मट्रीयल इस साइट पे था वो भी आ गया स्पेस कम है बागी चार अजार पहले यह देखिए आप पहले समझे इसको हाँ टोटल मट्रीयल है ना क्लोजिंग का जितना भी था हमारे पास यह था अब इतना मट्रीयल था यानि हमारे पास पड़ा हुआ था अब इसमें से इस्तमाल हुआ इसमें से हमारे पास क्या हुआ इस्तमाल तो इस्तमाल कितना हुआ स्तर और स्रिफ 170 तो सतर तो और 30 तो बची गया देखिए 170 इसमें से भी चार बच गया तो टोटल चौटीस बच गया ना है टोटल कितने बच गए हैं कि 34 पहले माटीरियल वाले कॉंसेप्ट को देखिए माटीरियल का पॉइंट क्लियर है फिर डबलू आईपी पे चलें क्लियर चलिए अब देखते हैं सर माटीरियल भी लिख दिया माटीरियल के बाद ये भी हमने कर दिया अब आगे कहानी आती है सर प्लांट की प्लांट की बात आती है तो प्लांट मैं खटा ही लिख दूँगा पीछे वर्किंग नूट कर देता हूं प्लांट का देखिए ये प्लांट तो पूरे साल का डेप लगा तो इतना बचा इस प्लांट पे नो महने बाद ही हमारा चले गया रिटन में है ना तो एक पिचासी अब मुझे एक बात बताईए प्लांट को यूज फाइनेंस में क्या कहते हैं फाइनेंस में ये कहता है आप इस्तमाल करो या मत करो डेप्रिशेशन तो लगेगा क्योंकि एक हमारा ये भी रूल होता है कि पासिस ऑफ टाइम रीजन ऑफ चार्जिंग डेप् िंगे लिए अगर हम चेक करेंगे ना फाइनेंस के लिए ज technically है थे दो लाख का प्लांट था तुम्हारा और दस परसेंट का डेप्रिशेशन लगा सिंपल सी बात है एक लाग स्थी अजार आपका बचा होगा तो यह प्लांट हमारा जो एक स्थी है यह फाइनेंस और कि दिखाएंगे मैं यहीं पर प्लस कर देता हूं एक लाख अजार जो की बच गया और 45,000 अब यह भी देख लिए किसी बच्चे को डाउट है तो एक अस्य और 45 कितने होगे दो लाख तो पच्चेस किसी बच्चे को डाउट इसमें बता दीजिए किसी बच्चे को डाउट बच्चे कह रहें सर्ड डिस्ट्रॉइड भी तो हो गया हाँ भाई हाँ एक सत्तर का था इसमें से डिस्ट्रॉइड डिस्ट्रॉइड के बाद बचा डिस्ट्रॉइड सब कुछ करने के बाद खर्चा वर्चा नुक्सान के बाद 4,000 बचा लिए इसने सथा आई चलिए डब्लू ऑई-पी पो रहें चलिए तो डब्लू ऑई-पी जब हम निकालते हैं यानि यानि डेटर होता है तो पहले लेते हैं वर्क नॉट सेटिवाइ और 15,000 और फिर Minus कर दिते हैं रिजर्व जिसको हम मानेंगे यह नहीं कितना 45,000 जिसे हमने माना नहीं कौन से वाला रिजर्व ये वाला रिजर्व Minus Cash Receive Question में कहता है Cash Receive जो है वो कितने का है 3,00,00 का चलिए Minus Plus करिए इसको कि इसको माइनेस प्लस करके बताइए है कि अब है कि कि अब इस इस अब चार असी तो अगया लगा कैसे गर रहा एक तो कैल्कुलेटर लेकर करने उकर ओप मोबाइल पर क्या होता है कि अगली ग्लास है हर कोई कैल्कुलेटर लेकर आएगा बिना कैल्कुलेटर के अलाउट निकरूआ मैं किसी को अगर एक पचास एक पचास ठीक है एसेट साइट का तो हो गया अब लाइबली टीब आ जाते है है सर इस प्रॉफिट में ना एक आप ध्यान से देखो एक ध्यान से देखो यहाँ पर एक तो डेप्रीशेशन में फरक हा गया हम्ने रिटरन में किया डेप्रीशेशन ये देट इस पांच हजार अब खर्चे की बात करते हैं सर वेजिस सेम अब में मैच करते जाएंगे वेजिस सेम है एक्सपेंस 47,000 है और जबकि लगा कितना एक्सपेंस हमारा लगा 45 यानि 2000 और कहीं खर्च हो गए होंगे जो हमें स्टॉक कम हुआ न यह एबनॉर्मल लॉस है जो की पर एडल में जाएगा किμन जाएगा तो वेजिस का ही एक्सपेंस आच्छा एक्सपेंस fifteen से स्थी स्थाएमर्य णिम्ल यह निच के डिए इन पाँच पैंटालिस माइनस पाँच हजार माइनस दो हजार माइनस शे हजार यह आगया पाँच लाख बत्तिस हजार पाँच बत्तिस टोटल करिए टोटल करिए एक साथ पैंटिस हजार तीस हजार चार हजार पच्चिस एक पचास छे लाख चार हजार और इधर भी टूटल करिए पांच बत्यस पांच बत्यस पांच बत्यस बहत्तर और ये भी आगया हमारा छे लाग चार हजार अब जितने बच्चों के डाउट से इसमें वह मैं क्लियर करता जाओंगा सर वेजिस रहेगा सर कैपिटल वाला समझा दो चलो कैपिटल वाला समझते हैं देखो सुरू में कैपिटल ट्राइल बेलिंज के अंदर गीवन था पांच लाग प्रॉफिट एड हो गया डेप्रिशेशन पांच हजार आप देखें डेप्रिशेशन की बात करें तो आपने ह हमें तो फाइनेंस में सारा डेप लेना है चाहे आपने कॉस्टिंग में लिया हो चाहे नहीं लिया हो यहां पे अगर मैं बात करूं मुद्दे की बात तो डेप्रिशेशन कितना लिया है सिर्फ आपने इसके अंदर जो डेप्रिशेशन है वो पहले से आप सिर्फ 15 चार् होगा यह वाला हिस्सा 80,000 होगा यह वाला हिस्सा कितना होगा हमारा एक लाक असी अजर तो और चो 5,000 रफे डपरीशिशन हमने कोस्टिंग में नहीं चार्ज किया तो हमें क्या करना पड़ेगा अलग मैं चार्ज करना होगा देखो बड़ी सिंपल सी बात है जो चीजे इसके अंदर हम चार्ज करना भूल गए यह तो यहां पे हम अपने कैपिटल में से क्या कर देंगे माइनेस कर देगा क्यूंकि इसमें टोटल खर्चे माइनेस होंगे चाहे कॉस्टिंग में आया हो चाहे ना आया हो तो सीधी सी बात है कि अब हमने क्या देखा सर डेप्रीशेशन पाँच हजार रुपए इसके अंदर नहीं आया कर दिया है सर 5000 कों से की बात कर रहे हैं 2 लाग पर तुमने 15000 लगाए न जबकि 2 लाग पर कितना लगता टोटल इयर का 20 तो वह 5000 माइनस किया एकस्पेंस कौन सर माइनस कर रहे सर एकस्पेंस यहाँ 45 ही और यहाँ पे 47 तो 2000 और खर्च कर दी होंगे मैंने इदर उदर, वो भी वाइनिस किया, तर abnormal loss यहा नहीं आया, यहाँ खर्चे में थोड़ी नाया, abnormal loss यह तो हमने stock को कम किया है, वस, abnormal loss का हमारा कहीं discussion नहीं था, तो abnormal लॉर्मल लॉस भी माइनस कर दिया इस हिसाब से यह पांच बत्तिस बना हमारा बताईए तर कैस रिसीव तीन सिक्स्टी होगा सायद चार असी का बिल्कुल अब कैस रिसीव यहां पर बैलेंस देता है वो कट पीट के बैलेंस है यहां पे बैलेंस जो दिया इसने काट फीट करके लिया I agree के कैस रिसीव इसके दो आंसर हो सकते है आपका जो कैस रिसीव है वो actual कैस रिसीव है और यहां पे जो हमारे बिजनस में कैस रिसीव पढ़ा था हमने उसके इसाफ़ से माइनस किया आप काओगे सर कैस रिसीव यहाँ पे 360 माइनस कर दो वो बहतर रहेगा तो मैं काओँगा वो भी 100% ठीक है उसमें आंसर देखो कैसे आएगा मैं बता देता हूँ आप यहाँ पे कैस रिसीव अगर 360 करोगे इसका मतलब यह भी चेंज हो जाएगा यह भी चेंज हो जाएगा ना हमारा जब यह वाला चेंज होगा तो यहाँ से प्रॉफिट भी चेंज होगा और यहाँ पे भी चेंज होगा तो दोनों अल्टिमेटली अडिजस्मेंट लग जाएगा तो जिन बच्चों को बोल रहेने का सर यहाँ कैस रिसीव तीन साथ तो आप तीन साथ माइनस कर देना और उसके हिसाब से सारा रिजस्मेंट करके एकुलेंट हो जाएगा आपका सर वेजिस का ट्राइल बैलेंस में है उसका क्या करेंगे अब देखे जो चीजे ट्राइल बैलेंस में और यहां डाला इसका मतलब वह यूस तो होई गया खतम तो होई गया उसका क्या करना है चिक है कि डब्लू आईपी में क्या दिकत है डब्लू आईपी देखो आपका क्या है यह दे रख्टा था यह तो question कुश्चन तो आना ही नहीं चाहिए मैंने जब बैलेंस चीट का कराया था तो उसमें मैंने पूरा एक क्लास लिया था जिसके अंदर मैंने बताया था यह माइनस क्यूं हो रहा है आप उसको देखिए आप आगे बढ़के फिर परेशान रहेंगे इसमें इसका कोई आंसर नहीं है मेरे पास माइनस क्यूं हुआ क्यूंकि आल्रेडी हम बैलेंस चीट वाले में डन कर चुके हैं और पूरे एक घंटे तक लगाया था हमने इसमें करा था तो आप बैलेंस चीट में देखिए ना मैंने बताया था यह डेटर होता है डेटर में से यह डेटर के पैसे नहीं मिलेंगे रिजर्व रख लेते हैं तो हमें डेटर निकालने के लिए इसमें से रिजर्व माइनस करते हैं देखिए Cash Receive Repeat Cash Receive Actual में Actual में हमारा कितने का हुआ था जबकि हमारे पास जो Cash Receive दे रखा था आमने बेसिस पे काम किया है और Rule क्या कहता है कि भईया आपको जो Cash Receive हुआ है 480 का था और 480 का 75% Receive हुआ 480 का 75% That is 360 60 आपको 360 का कैस रिसीव है तो आप बोलेंगे ना कि सर यहां 360 करो तो मैं 360 भी कर दूँआ जब मैं यहां पर 360 लूँआ तो अब हमारा assets के अंदर जादा आ गया कैस रिसीव तो हमें उसके accordingly अपना क्या करना पड़ेगा क्रेडिटर या कॉंट्रेक्ट को भी कंप करना पड़ेगा यानि हमारे यहां पर फॉर्मूले में देखा जाए तो यहां पर भी बदलाव आ जाएगा फिर यहां पर भी चेंज करना पड़ जाएगा थोड़ा सा तो जो कैस रिसीव 360 एना उसको इग्नोर करेंगे हमें जो ट जैसा मिलता जुलता आपका कोश्चन नंबर नाइंटीन भी मिल जाएगा बच्चे का कहना है सर छे हजार माइनस एसेट्स में से लिख सकते हैं क्या सर माटीरियल में तीस हजार में से छे हजार माइनस करके एसेट्स में लिख सकते हैं क्या है मैं नइन थीस हजार तो यह अपना अलग है थीस अजार तो हमारा ओने ने किया तो खतम खान से वा छे जार तो लॉस है यह माटीरियल नी माइनस किया एैमनॉर्मल लॉस ही है तिल्पी जैन चेप्टर 8.16 यह चेप्टर नंबर कौन सा है 8.16 ओनर्स का है प्रोग्राम का सिल्पी बताईए 8.16 एक बार चेक करना यह कुश्चन मैंने करा दिया 8.16 क्या शायद मुझे लग तो रहे करा दिया है एक 8.16 एक पॉइंट टू टू अभी तो चलेगी मान के चलो अभी एक सब गंटा और है तो तो मेरा कहना था के बाकी के कोश्चन देखो अगली क्लास आई है एक और डाउट सेशन रखेंगे अगले संडे को और जिनका इंटर्नल है ना इन सभी का अंसर मैं करके भेजूँगा मैं खुद बना लूँगा सिल्पी ने भेजा है और जैसे भी होता है मैं डाउट सेशन लूँगा पुराने सारे लूँगा मैं और कुछ बच्चों के प्रैक्टिकल में डाउट हो रहा है तो मैं सोच रहा हूं उसको सोलीशन करके पीडिएफ डाल दू जिससे कि अपना आप चेक कर लो कहां गलती कर रहे हैं